हाय एवरीवन, मेरा नाम pratik Jagati और आज की इस वीडियो में हम रिवाइज करेंगे Ind as 103 business combination. That is, इस वीडियो के अंदर लेंथ थोड़ा सा बड़ा होगा, 5 से 6 घंटे का होगा, क्योंकि मैं इस वीडियो में ind as 103 के सारे कंसेप्ट्स आपको डिटेल्ड में रिवाइज करूंगा, ऐसा नहीं हवाबाजी में, अच्छे से सारे कंसेप्ट समझाऊंगा। उसके बाद जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैंने क्वेश्चन बैंक में मार्क करवाया हुआ है, वो सारे इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल क्वेश्चंस में सारे के सारे आपको अच्छे से करवा दूंगा। एंड क्योंकि ind as 103 इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं 16 नंबर के भी, है ना, और कुछ कुछ 8 नंबर के भी क्वेश्चन है जो पूछे जा सकते हैं। तो वो सारे क्वेश्चन जो जो मुझे इंपॉर्टेंट लगेंगे वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कवर करवा दूंगा। और अगर आप में से कोई ये सोच रहा है कि ind as 103 टफ है, तो मैं बता दूं आपकी ये गलत फहमी है, क्योंकि ind as 103 बहुत ही ज़्यादा ईजी है। अगर आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखोगे, आप खुद बोलोगे कि सर ind as 103 तो बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही ईजी है, पानी है एकदम अच्छे से, एंड मजा आता है ind as 103 practical chapter से करके भी मजा आता है, अच्छा लगता है। तो ये चैप्टर बहुत ही ईजी है, टेंशन की कोई बात नहीं, आराम से हो जाएगा। इसका मैंने हैंड रिटन भी सारा नोट्स बना के रखा हुआ, पूरा का पूरा हैंड रिटन नोट्स मैंने रेडी कर रखा हुआ है। आप, अ, Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और वहां से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके साथ साथ मैं क्या करूंगा, नेक्स्ट वीडियो भी मेरा बहुत जल्द आने वाला है, जहां पर मैं ind as 110 कंसोलिडेशन भी आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर पूरा का पूरा डिटेल्ड रिवीजन करा दूंगा। बहुत जल्द वो आ जाएगा, और जैसे आ जाएगा मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी डा-, इसी, अ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ind as 110 का लिंक भी आपको शेयर कर दूंगा मैं। और इसके अलावा, इसके अलावा मैं आपको बस एक चीज बताना चाहता हूं कि ind as 103 और 110 दोनों रिलेटेड है। कैसे रिलेटेड है? ind as 103 हम कब लगाते हैं? मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं एक एंटिटी हूं, मैं जगाती लिमिटेड हूं और आप बन जाओ राहुल लिमिटेड। मान लो आपकी कंपनी को जब मैं पहली पहली बार एक्वायर करूंगा ना, जब आपकी कंपनी का कंट्रोल मैं ले लूंगा, कैसे ले लूंगा? मान लो मैंने मेजोरिटी इंटरेस्ट आपकी कंपनी के मेजोरिटी शेयर्स मैंने ले लिए, तो ऐसा सिचुएशन में जब मैं पहली पहली बार आपकी कंपनी में कंट्रोल लूंगा तो उस दिन मैं क्या करूंगा, उसी एक्विजिशन डेट पे मैं ind as 103 के हिसाब से कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाऊंगा। यानी बिजनेस कॉम्बिनेशन अकाउंटिंग होता है पहली पहली बार, मतलब आपका एसेट्स एंड लायबिलिटीज को पुल किया जाएगा मेरे बैलेंस शीट में। तो वही ind as 103 आपको गाइड करेगा कि कैसे आप कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाओगे। बस ये ध्यान रखना, ind as 103 के हिसाब से हम एक्विजिशन डेट पे, यानी पहली पहली बार जब आपके बिजनेस को खरीदा जाएगा, आपके बिजनेस को एक्वायर किया जाएगा, आपके बिजनेस पे कंट्रोल लिया जाएगा, तब एक्विजिशन डेट पे कैसे कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाना वो ind as 103 आपको बताएगा। इसके अलावा अब आगे जाके हर साल रिपोर्टिंग पीरियड एंड में भी तो मुझे कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा, सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो बनाऊंगा ही, उसके अलावा जबकि मेरा कोई सब्सिडरी कंपनी, मेरा दूसरी कंपनी में कंट्रोल है, तो मुझे हर साल रिपोर्टिंग पीरियड एंड में कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा। तो उसके बारे में ind as 103 गाइड नहीं करेगा, उसके बारे में गाइड करेगा ind as 110, जो कि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा। यानी आप समझो 103, 110 दोनों कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाने में गाइड करते हैं, लेकिन 103 जो है ये एक्विजिशन डेट पे जब पहली पहली बार जिस दिन आप कंट्रोल लोगे उस दिन आप कैसे बनाओगे वो ind as 103 आपको बताएगा। लेटर ऑन हर साल हर रिपोर्टिंग पीरियड एंड में आपको कैसे कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाना है, कंसोलिडेटेड पीएल वगैरह आगे जाके जो बनेगा वो आपको ind as 110 गाइड करेगा। तो चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं ind as 103। तो मैंने सारे नोट्स प्रिपेयर कर रखे हैं और सबसे पहले मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ समझाऊंगा कि बिजनेस combination हम करते कैसे, वो पूरा प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ समझाऊंगा, आपको एकदम क्लैरिटी मिल जाएगी। समझिए मेरी बात को। मान लीजिए मैं एक कंपनी हूँ, मेरा कंपनी का नाम है जगाती लिमिटेड, और मैं आपकी कंपनी के मान लीजिए मेजोरिटी शेयर्स एक्वायर कर ले रहा हूँ। मान लो मेरी कंपनी जगाती लिमिटेड है, आपकी कंपनी का नाम है प्रियंका लिमिटेड, हम दोनों की कंपनी चलने वाली है। जगाती लिमिटेड भी अपनी जगह कंपनी चल रही है, उस पर इंडस लगने वाले, प्रियंका लिमिटेड की भी कंपनी अपनी जगह पे चलेगी, उसका भी इंडस फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनने वाले। It's just that कि आपके जो शेयर होल्डर्स है, जो आपकी कंपनी के शेयर्स होल्ड करते हैं ना, वो शेयर होल्डर्स में मैं भी one of the share holders बन गया और मैंने 70% शेयर्स अगर आपकी कंपनी के एक्वायर कर लिए तो मतलब आपकी कंपनी में मेरा कंट्रोल है, मैं बन गया पेरेंट कंपनी और आप बन जाओगे मेरी सब्सिडरी कंपनी। तो आप देखो क्या हर साल आप अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओगे? जी हाँ, इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगा प्रियंका लिमिटेड, जगाती लिमिटेड भी अपना सेपरेट यानी इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगा। लेकिन जबकि मैंने आपकी कंपनी के कंट्रोलिंग इंटरेस्ट मैंने ले लिए, आपकी कंपनी के 50% से ज्यादा शेयर्स मैंने ले लिए, तो इसलिए अब बिजनेस combination अकाउंटिंग करना पड़ेगा जिस डेट में, जिस दिन मैंने आपकी कंपनी का कंट्रोल हासिल कर, कर लिया। हालांकि अब ind as के हिसाब से 50% होना जरूरी नहीं कि 50% से ज्यादा होने पर भी कंट्रोल आएगा। कितने बार ऐसा भी होता है कि मान लो मैं आपकी कंपनी के 40% शेयर्स एक्वायर कर रहा हूं, लेकिन बाकी सारे शेयर होल्डर्स जो है वो बहुत ही कम परसेंटेज ऑफ शेयर होल्डिंग रख रहे, किसी का 0.2% है, 0.3% है, यानी वाइडली डिस्बर्स्ड है अमोंग अदर शेयर होल्डर्स, है ना। तो यहाँ पर 40% से भी मेरा कंट्रोल एस्टेब्लिश हो सकता है यहाँ पर। तो अगर मेरा, मैं अगर आपकी कंपनी में कंट्रोल एस्टेब्लिश कर देता हूं तो जिस दिन मैंने आपकी कंपनी का कंट्रोल एक्वायर किया है उस दिन मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे उस दिन बनाना पड़ेगा बिजनेस combination अकाउंटिंग करना पड़ेगा, that is मुझे उस दिन कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा। और कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैं कैसे बनाऊंगा, मैं उस दिन आपकी कंपनी को एक्वायर करूंगा, यानी बेसिकली मैं उस दिन बनाऊंगा consolidated balance sheet. Consolidated balance sheet में आपकी कंपनी के जितने भी एसेट्स एंड लायबिलिटीज हैं वो सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को मेरी कंपनी में मर्ज करके एक सिंगल कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाऊंगा। वो कैसे बनाऊंगा वो सारी चीजें मैं आपको समझाऊंगा। जैसे देखिए फॉर एग्जांपल हम एक पार्टिकुलर डेट ले लेते हैं, फर्स्ट अप्रैल 2001 का ये बैलेंस शीट है। फर्स्ट अप्रैल 2001 को मैं जगाती लिमिटेड हूं, मैंने आपकी कंपनी के 70% शेयर्स एक्वायर कर लिए। प्रियंका लिमिटेड अपनी कंपनी अपनी जगह पे चलेगी, मेरी जगाती लिमिटेड अपनी जगह पे चलेगी। मैंने प्रियंका लिमिटेड के जबकि कंट्रोलिंग इंटरेस्ट 70% शेयर्स मैंने हासिल कर लिए, बदले में मैंने टू लाख थ्री थाउजेंड का कैश कंसीडरेशन दिया, तो मुझे अब कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा एक्विजिशन डेट पे। एक्विजिशन डेट वो डेट होता है जिस दिन कंट्रोल एक्वायर करता हूं मैं। तो मैंने आपकी कंपनी का कंट्रोल अगर फर्स्ट अप्रैल 2001 को एक्वायर किया है तो वही मेरे लिए क्या होगा, एक्विजिशन डेट होगा। इसके अलावा मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, इसके लिए मुझे थोड़ा सा स्पेस चाहिएगा। चलो जैसे मान लो यहां पर मैं आपको बता देता हूं, ये आपका जगाती लिमिटेड का बैलेंस शीट है, वो भी क्या है, कैरिंग अमाउंट है जगाती लिमिटेड का। ये प्रियंका लिमिटेड का बैलेंस शीट है, ये भी कैरिंग अमाउंट है। और इधर आप देख रहे हो ना, ये भी प्रियंका लिमिटेड का ही बैलेंस शीट आइटम है, लेकिन ये सारे फेयर वैल्यू है। तो यहां पर हम क्या करेंगे, देखो यहां पर हम करेंगे क्या, ये तो मेरा अपना एसेट्स एंड लाइबिलिटी से मेरा अपना बैलेंस शीट आपको पूरा दिख रहा होगा, property plant and equipment, intangible assets, inventories, receivables, cash हो गया यहाँ पर। और इधर देखिए share capital, other equity, debentures, payable, ये मेरा पूरा बैलेंस शीट हो गया। वही इधर आप देखिए प्रियंका लिमिटेड का बैलेंस शीट आपको दिख रहा है, कैरिंग अमाउंट जो उसके बुक्स में कैरिंग अमाउंट है, और साथ ही साथ इनका फेयर वैल्यू भी मुझे दिया गया, प्रियंका लिमिटेड का फेयर वैल्यू भी मुझे दिया गया। तो मैं आपको एक बात बता दूं, यहाँ पर मैं जगाती लिमिटेड कहलाऊंगा एक्वायरर, क्योंकि मैं बिजनेस को एक्वायर कर रहा हूं, मैं मेजोरिटी शेयर्स एक्वायर कर रहा हूं। और यहाँ पर प्रियंका लिमिटेड जो वो कहलाएगी एक्वायरी। मैं कौन हूं, एक्वायरर, प्रियंका लिमिटेड एक्वायरी। तो एक्वायरी का जब मैं कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाऊंगा तो एक्वायरी के सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को मैं पुल करूंगा। किस में पुल करूंगा, कैरिंग अमाउंट में? जी नहीं, फेयर वैल्यू में। क्योंकि आप सोचो, आप हो प्रियंका लिमिटेड, अब आपके कैरिंग अमाउंट से मुझे क्या मतलब, आपने तो अपना कैरिंग अमाउंट कुछ भी दिखा रखा, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। मैं अगर आज आपका बिजनेस को एक्वायर कर रहा हूं तो मुझे आपके फेयर वैल्यू से मतलब होगा। ऑब्वियसली बात है, जो मैं कंसीडरेशन भी अगर आपको दूंगा तो आपके बुक्स में जो कैरिंग अमाउंट है उसके बेसिस में मैं कभी भी आपको कंसीडरेशन नहीं दूंगा। आपका जो फेयर वैल्यू होगा, है ना, उस दिन का मार्केट वैल्यू जो होगा, फेयर वैल्यू होगा, उसी के बेसिस में तो मैं आपको कंसीडरेशन दूंगा। तो इसलिए जब भी हम बिजनेस कॉम्बिनेशन करेंगे तो आपके जो भी एसेट्स एंड लायबिलिटीज को हम पुल करेंगे वो उसे हम फेयर वैल्यू में पुल करेंगे। लेकिन आप बोलोगे सर अगर फेयर वैल्यू दिया हुआ नहीं है तब हम क्या करेंगे, कैरिंग अमाउंट को फेयर वैल्यू मान लेंगे। For your exam purpose carrying amount को एज्यूम कर लेना कि वो फेयर वैल्यू यहाँ पर। तो यहाँ पर वही होने वाला है। देखो अब हमें सबसे पहले ये देखना है कि प्रियंका लिमिटेड का हमने कितना एसेट्स एक्वायर किया, कितना लायबिलिटीज हमने एक्वायर किया, हम ये चेक करेंगे। तो देखिए क्या पीपीई जो है मैं टू लाख लूंगा? जी नहीं, मैं टू लाख नहीं लूंगा, मैं फेयर वैल्यू दिया हुआ टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड ये वाला लूंगा। इंटेंजिबल एसेट्स भी ट्वेंटी थाउजेंड नहीं लेने वाला, जो फेयर वैल्यू दिया हुआ फिफ्टीन थाउजेंड वो लेने वाला हूं। अब इन्वेंट्रीज में कोई इन्फो दिया हुआ नहीं, देखो मैंने जानबूझ के यहाँ पर नो इन्फो लिखा, अगर कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं तो कैरिंग अमाउंट को ही हम फेयर वैल्यू मान लेंगे, हम फिफ्टी थाउजेंड ही लेंगे। इसी को कैरिंग अमाउंट को मैं एज्यूम कर लूंगा फेयर वैल्यू है। फिर रिसीवेबल्स के मामले में देखो कैरिंग अमाउंट भी टेन थाउजेंड है, फेयर वैल्यू भी टेन थाउजेंड है, चलो टेन थाउजेंड ले लिया। कैश का तो फेयर वैल्यू जो कैरिंग अमाउंट है वही रहता है, तो कैश भी ये पूरा का पूरा आ गया। तो अब मुझे आप बताओ फेयर वैल्यू कितना हुआ, पूरा टोटल एसेट्स कितना एक्वायर हुआ हमारा, ये टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड ले लिया, प्लस फिफ्टीन थाउजेंड टू lakh thirty five thousand, plus fifty thousand two lakh eighty five thousand, plus ten thousand two lakh ninety five thousand हो गया, प्लस थर्टी थाउजेंड थ्री लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का मैंने एसेट्स लिया है। देखा जाए तो प्रियंका लिमिटेड का थ्री लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का मैंने क्या किया, एसेट्स लिया यहाँ पर। अब मैं देखूंगा कि लाइबिलिटी भी तो होगा। लाइबिलिटी क्या होता है, जो हमारे सर पे भार आता है, ऑब्लिगेशन आता है टू पे कैश, जो हमें पेमेंट करना पड़ेगा, कैश या फिर अदर एसेट जो भी देना हो, हमारे सर पे भार है तो वो ऑब्लिगेशन भी हमें चेक करना है। तो हम ये देखेंगे प्रियंका लिमिटेड का हमने एसेट तो थ्री लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का लिया, हम देखेंगे लाइबिलिटीज हमने कितना लिया। तो देखो शेयर कैपिटल अदर इक्विटी ये लाइबिलिटीज नहीं है, ये इससे हमें मतलब ही नहीं है, कागज के टुकड़े हैं। शेयर कैपिटल क्या है, कागज का टुकड़ा जो शेयर होल्डर को इशू किया जाता है, कितना भी कर दे, है ना, और वो लाइबिलिटीज होती नहीं है। और अदर इक्विटी भी क्या है आपका, ये रिजर्व्स हो गए, है ना, तो इसका भी अपना कोई एग्जिस्टेंस होता नहीं है। और इन सब के बदले में तो उनको हम कंसीडरेशन देंगे। और ये किसको रेफर करता है, जो नेट एसेट्स होता है उसी को तो रेफर करता है। जो ऑल एसेट्स माइनस लाइबिलिटी जो आपका आएगा वही तो फिगर यहाँ पर दिखेगा आपका कैरिंग अमाउंट के हिसाब से। तो हमें शेयर कैपिटल अदर इक्विटी से कभी मतलब नहीं होता, आप अपने दिमाग में डाल लो, एक्वायरी का शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी से हमें मतलब नहीं है। इवन मैं तो कहता हूं कि एक्वायरी के पूरे बैलेंस शीट से मुझे मतलब नहीं है, मुझे मतलब है तो सिर्फ एक्वायरी के एसेट्स एंड लाइबिलिटीज, भले उसने वो अपने बुक्स में दिखाया हो या नहीं दिखाया हो, डजेंट मैटर टू मी। अगर उसने अपने बुक्स में वो एसेट्स एंड लाइबिलिटीज नहीं भी दिखाया, पर वो एसेट्स या लाइबिलिटीज मुझे मिल रहा है तो मैं उसे कंसिडर करूंगा। यानी सारे एसेट्स का एग्जिस्टेंस होता है तो सारे एसेट्स का फेयर वैल्यू मैं लूंगा, सारे लाइबिलिटीज का भी मैं फेयर वैल्यू लूंगा, है ना, और उससे जो नेट एसेट्स आएगा मुझे पता चलेगा कि मेरे घर पे नेट एसेट्स कितना है। तो देखो ये सारे एसेट्स मैं उठा के ले आया, समझ लो, है ना, मेरे घर पे टोटल एसेट्स आया थ्री लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, लाइबिलिटी कितना आया, क्या कैरिंग अमाउंट ऑफ लाइबिलिटी लूंगा? जी नहीं, मैं ये दोनों लूंगा, जो फेयर वैल्यू ऑफ लाइबिलिटी है फोर्टी सिक्स थाउजेंड नाइन थाउजेंड। फिर वही बात, अगर फेयर वैल्यू दिया हुआ नहीं है तो कैरिंग अमाउंट को फेयर वैल्यू मान लेंगे। तो यहाँ पर फोर्टी सिक्स थाउजेंड और नाइन थाउजेंड फिफ्टी फाइव थाउजेंड का मैंने लाइबिलिटी लिया। स्टार्टिंग में जहां जहां जरूरत पड़ेगी वहां मैं थोड़ा सा टाइम लूंगा, बाद में जहां जरूरत नहीं पड़ेगी वहां पर मैं फास्ट भी चला जाऊंगा, तो वो मेरे पे छोड़ दीजिए, आप उसके बारे में ज्यादा ऑडिट मत कीजिए अभी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फिफ्टी फाइव थाउजेंड का मैंने लाइबिलिटी एक्वायर किया, मतलब थ्री लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का मैंने एसेट्स लिया प्रियंका लिमिटेड का, और फिफ्टी फाइव थाउजेंड का मैंने क्या किया, लाइबिलिटी लिया यहाँ पर। तो नेट एसेट्स मेरे पास कितना है, आप कर लो three lakh twenty five thousand minus fifty five thousand, यानी टू लाख सेवेंटी थाउजेंड का मैंने नेट एसेट्स लिया है। अब देखो टू लाख सेवेंटी थाउजेंड का मैंने क्या लिया, नेट एसेट्स एक्वायर किया है, बदले में मैं पैसा कितना दे रहा हूँ, बदले में मैं पैसा दे रहा हूँ टू लाख थ्री थाउजेंड में पैसा दे रहा हूँ। अब मेरी बात सुनो, ये two lakh seventy thousand net asset सारा मेरा तो होगा नहीं, क्योंकि मेरे पास तो सेवेंटी परसेंट शेयर्स ही आने वाले, थर्टी परसेंट शेयर्स तो बाहर वालों का होगा। मैं कंट्रोलिंग इंटरेस्ट ले रहा हूं सेवेंटी परसेंट स्टेक के साथ, यानी बाकी जो है वो कौन होगी, नॉन कंट्रोलिंग स्टेक, क्योंकि मेरे पास कंट्रोलिंग पावर है, बाकियों के पास क्या हो गया, नॉन कंट्रोलिंग पावर। तो बाकियों को हम क्या कहते हैं पता है, नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट कहते हैं। और उनके पास हक कितना है, थर्टी परसेंट हक है, क्योंकि सेवेंटी परसेंट हमारा है। यानी हम ये कह सकते हैं कि ये जो टू लाख सेवेंटी थाउजेंड का जो टोटल एसेट्स है 2,70,000 का जो टोटल एसेट्स है, इसमें पूरा हमारा हक नहीं है, इसमें हमारा तो 70% हक है, बाकी एनसीआई वालों का 30% हक है। तो एनसीआई वालों का कितना होगा, 2,70,000 का 30% देख लो कितना आता है। मैं ऐसे कहना चाहता हूँ 2,70,000 में 70% हक हमारा है, 30% हक एनसीआई वालों का है। कितना आएगा, 20 40 60 81,000 एनसीआई वालों का है। और जो मेरे पास कंट्रोलिंग इंटरेस्ट आया 70%, मुझे हक कितना मिल रहा है, 1,89,000 का देखा जाए तो मुझे हक मिल रहा है, है ना, ये मुझे हक मिल रहा है। अब देखो मैं जो पेमेंट कर रहा हूं, कंसीडरेशन दे रहा हूं, इस हक के लिए मैं कंसीडरेशन दे रहा हूं, मैं इस हक के लिए क्या कर रहा हूं, कंसीडरेशन दे रहा हूं यहां पर। तो 1,89,000 मुझे क्या मिल रहा है, देखा जाए तो मेरा हिस्सेदारी जो आ रहा है नेट एसेट्स में वो 1,89,000 का आ रहा है। और बदले में मैं, मैं बैलेंस शीट बना के भी समझाऊंगा, टेंशन बिल्कुल ना लो। बदले में मैं कंसीडरेशन कितना दे रहा हूँ, 2,03,000 का मैं कंसीडरेशन दे रहा हूँ। तो ये हक को पाने के लिए, ये हक को पाने के लिए मैं 2,03,000 का कंसीडरेशन दे रहा हूं। तो बताओ क्या मैं ज्यादा कंसीडरेशन दे रहा हूं कि कम दे रहा हूं? जितना मुझे हक मिल रहा है उससे ज्यादा मैं कंसीडरेशन दे रहा हूं। कितना ज्यादा मैं कंसीडरेशन दे रहा हूं, 14,000 का मैं कंसीडरेशन ज्यादा दे रहा हूं। तो जितना ज्यादा आप कंसीडरेशन देते हो उसको हम गुडविल मानते हैं। इसके पीछे का भी रीजन ये है क्योंकि हम ज्यादा फोकट का नहीं दे रहे, ये हम इसलिए ज्यादा दे रहे हैं क्योंकि फ्यूचर में हमें बेनिफिट मिलेगा। तो जो भी हम एक्सेस पेमेंट करते हैं, है ना, एक्विजिशन डेट पे, वो हम गुडविल दिखाते हैं, उसे हम खर्चा नहीं मानते, लॉस नहीं मानते, हम उसे गुडविल दिखाते हैं। तो 14,000 का मैं एसेट खड़ा कर देंगे, मतलब मैं ये मानूंगा कि मैंने 2,03,000 जो कंसीडरेशन दिए है, 1,80,000 तो मुझे शेयर ऑफ नेट एसेट्स मिला, बाकी 14,000 का मेरा गुडविल रहेगा। मैं बाकी 14,000 गुडविल दिखा दूंगा और इस तरीके से मेरा बैलेंस शीट पूरा का पूरा मैच हो जाएगा। अब मैं आपको क्या करूंगा, सीधा बैलेंस शीट बनाऊंगा मैं और बैलेंस शीट आपको मैच करा के दिखाऊंगा मैं आपको। तो बैलेंस शीट मैच करने का मैं आपको बता दूं, 3-4 सिंपल स्टेप आपको मैं बताऊंगा, आपका बैलेंस शीट हमेशा पूरा का पूरा मैच होगा, मैं इस बात की गारंटी दे सकता हूं। आपको एंड में टैली भी नहीं करना पड़ेगा, टोटल भी करने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। और सबसे पहली चीज, पहला स्टेप आपको क्या करना है, सबसे पहला स्टेप आप अपने बैलेंस शीट के अंदर जो जगाती लिमिटेड के अपने एसेट्स एंड लाइबिलिटीज है with share capital and equity, क्योंकि देखो जगाती लिमिटेड वही का वही है, वो ना किसी को वो थोड़े ना बिक रहा है, तो जगाती लिमिटेड जहां था वो वहीं का वहीं है, इसलिए जगाती लिमिटेड के सारे के सारे एसेट्स, लाइबिलिटीज और शेयर कैपिटल अदर इक्विटी, ये सारे आइटम को हम एज इट इज अपने बैलेंस शीट में उतारेंगे। क्या फेयर वैल्यू में लेंगे? जी नहीं, फेयर वैल्यू में क्यों लेंगे यार, जगाती लिमिटेड थोड़ी ना बिक रहा है, तो जगाती लिमिटेड तो मेरा खुद का है, तो मेरे खुद के आइटम्स मेरे कैरिंग अमाउंट पे ही रहेंगे। तो इसलिए मैं क्या कर रहा हूं, देखो अब मैं यहाँ पर कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बना रहा हूं एक्विजिशन डेट पे, जिस दिन हमने कंट्रोल एक्वायर किया उस दिन मैं कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बना रहा हूं।
तो इस दिन हम क्या करेंगे, इस दिन हम सबसे पहले तो सारे एसेट्स का नाम लिख दिया मैंने, शेयर कैपिटल का नाम लिख दिया, एनसीआई भी अलग से लिख के छोड़ दिया मैंने एक बार, है ना, और सारे लाइबिलिटीज का भी नाम मैंने लिख दिया। हालांकि जब आप एग्जाम में बनाओगे तो वहां पर थोड़ा शेड्यूल थ्री के हिसाब से आपको बनाना, वो बाद में देख लेंगे, है ना। शेड्यूल थ्री के हिसाब से आपको पता है कैसे बनाना है, है ना, अभी तो हम रिवीजन कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये सारे आइटम मैंने डाला देखो, और एज it is जो फिगर है जगाती लिमिटेड का five lakh, two lakh, eighty thousand, sixty thousand, three lakh, sixty thousand, ये एज it is figure मैंने अंदर की तरफ लिखा, बाहर नहीं लिखा क्योंकि बाहर कुछ अलग आने वाला है। मैंने अंदर की तरफ, एग्जाम में भी ऐसे ही करना है आपको, पूरे मान नंबर मिलेंगे, टेंशन बिल्कुल ना लो, आप एज it is figure लिख दोगे। ये सारे के सारे फिगर मैंने as it is Jagati limited के उठा के डाल दिए। शेयर कैपिटल, अदर इक्विटी भी, डिबेंचर्स, पेबल, सारे के सारे एज it is मैंने उठा के डाल दिए यहाँ पर, सारे के सारे एज it is उठा के डाल दिए। बताओ हमारा बैलेंस शीट दोनों साइड मैच है या नहीं? मैं गारंटी दे सकता हूं हमारा बैलेंस शीट दोनों साइड मैच है। देखो मैं आपको गारंटी दे सकता हूं, अभी तक हमारा, मैं रफ में एक बार लिख दे रहा हूं, इधर भी आप देखो कि हमारा बैलेंस शीट कितना seven eighty eight forty nine twelve lakh हो रहा है, इधर भी सारे एसेट्स मिला के और इक्विटी एंड लाइबिलिटी मिला के भी देख लो सेवन टेन ट्वेल्व लाख हो रहा है। तो बैलेंस शीट हमारा हंड्रेड परसेंट मैच ही रहेगा ये तो, है ना। तो मैंने क्या किया, मैंने एक्वायरर के सारे आइटम्स कैरिंग अमाउंट पे डाल दिया। तो पहला स्टेप ये है कि आप क्या करोगे, एक्वायरर के सारे के सारे आइटम, चाहे एसेट हो, लाइबिलिटी हो, इक्विटी हो, अदर इक्विटी, सारे के सारे आइटम एज it is आप उठा के डाल दो। सारे के सारे मैंने उठा के डाल दिए, मेरा बैलेंस शीट मैच है। अब मुझे क्या करना है, मुझे कंसोलिडेशन करना है ना, तो मैं क्या करूंगा, एक्वायरी के सारे आइटम को यहां पर इंक्लूड करूंगा। सारे आइटम क्या नहीं, क्या शेयर कैपिटल अदर इक्विटी कभी भी नहीं, ध्यान रखना। आगे मैं आपको कॉमन कंट्रोल पढ़ाऊंगा, कॉमन कंट्रोल अलग चीज हो गई, उसको छोड़ दो। अगर कॉमन कंट्रोल का केस नहीं है तो आप ध्यान रहे हमेशा एसेट्स एंड लाइबिलिटीज ही सिर्फ लोगे, शेयर कैपिटल अदर इक्विटी से मतलब नहीं है। एक्वायरी का सिर्फ, और ये कान में डाल लो, समझ लो, एक्वायरी का सिर्फ और सिर्फ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज लोगे, वो भी किसमें, फेयर वैल्यू में। सर फेयर वैल्यू दिया हुआ नहीं है तो कैरिंग अमाउंट को फेयर वैल्यू मान लो, तो हम डालेंगे उठा के। तो अब देखो मैं ये सारे आइटम जो फेयर वैल्यू वाले उठा के डाल दूंगा, two lakh twenty thousand, fifteen thousand, fifty thousand, ten thousand, thirty thousand, है ना। फेयर वैल्यू नहीं दिया हुआ तो कैरिंग अमाउंट ले लिया। तो देखो टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड का मैं अलग पेन से लिखता हूँ, देखो एक्वायरी का टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड का फेयर वैल्यू पीपी मैंने ले लिया। इंटेंजिबल एसेट्स कितने का है, फिफ्टीन थाउजेंड फेयर वैल्यू मैंने ले लिया, ठीक है। इसके अलावा inventories fifty thousand, receivables ten thousand, carrying amount कोई फेयर वैल्यू मान ले रहे क्योंकि दिया हुआ नहीं है। रिसीवेबल्स का तो फेयर वैल्यू भी टेन थाउजेंड ही बता दिया उन्होंने, और कैश थर्टी थाउजेंड का थर्टी थाउजेंड ही रहेगा।
तो मैंने सारे एसेट्स डाल दिए फेयर वैल्यू में। अब क्या लाइबिलिटी पे डालूंगा? जी हाँ, हम लाइबिलिटी पे डालेंगे forty six thousand nine thousand का। तो देखो यहाँ पर फोर्टी सिक्स थाउजेंड का मैंने डिबेंचर्स डाल दिया, पेबल्स भी डाल दिया मैंने नाइन थाउजेंड का। आप चेक कर लो, इनको अगर हम डालेंगे तो अब हमारे बैलेंस शीट पे नेट पे three lakh sorry two lakh seventy thousand हमारा नेट एसेट्स दिख रहा है, इतने का ही फर्क आएगा क्योंकि एसेट्स टोटल 3,25,000 है, लाइबिलिटी टोटल 55,000 है। तो नेट इफेक्ट हमारे बैलेंस शीट में कितने का, 2,70,000 का है। ये नेट इफेक्ट तो हमें अब एडजस्ट करना है। 2,70,000 का नेट इफेक्ट को हम कैसे एडजस्ट करेंगे? देखो मैं यहाँ पर एक बार लिख रहा हूँ, मैं बोलूंगा नेट एसेट्स मेरा 2,70,000 का है, है ना, इतने का नेट एसेट्स है मेरा। अब मैं बोलूंगा ये जो 2,70,000 का नेट एसेट्स है इसमें से एनसीआई को सबसे पहले बंटवारा करेंगे। एनसीआई को सबसे पहले कितना दे देंगे, हमने लिखाया था यहाँ पर एनसीआई के हक में 30% जाएगा क्योंकि हमने 70% ही लिया है, तो एनसीआई को 81,000 मिलेगा। तो इस 2,70,000 में से मैं क्या करूंगा, एनसीआई को 81,000 एलोकेट कर दूंगा। ये रहा, यहां पर मैं लिखता हूं 81,000 मैंने एनसीआई को एलोकेट कर दिया। तो नेट एसेट जो था 2,70,000, एनसीआई को अगर मैं 81,000 एलोकेट कर दूंगा तो अब 1,89,000 का फर्क दिखेगा हमारे बैलेंस शीट पे। तो अब इस फर्क को कैसे करेंगे, हम बोलेंगे अब ये जो फर्क दिख रहा है हमने इसके बदले में क्या दिया, कंसीडरेशन दिया है। कितने का कंसीडरेशन दिया ये एसेट्स हासिल करने के लिए, 2,03,000 का कंसीडरेशन दिया है। तो ये नेट एसेट्स को हासिल करने के लिए मैंने 2,03,000 का कैश दिया है, तो मेरा कैश बैलेंस 2,03,000 से कम हो जाएगा। ये जो 3,60,000 का मेरा कैश बैलेंस था ये 2,03,000 से मेरा कम हो जाएगा, तो मेरा 2,03,000 से मैंने कैश दे दिया। अब भी फर्क आएगा, है ना। अब मैंने क्या किया, मेरा नेट एसेट्स था 270 का, मैंने 81,000 एनसीआई को डाल दिया और कैश 2,03,000 का मैंने माइनस कर दिया। अब मेरा पे नेगेटिव फर्क आ रहा है 14,000 का, 14,000 का ज़्यादा एसेट्स दे दिया मैंने। तो ये 14,000 का जो ज़्यादा एसेट्स दे दिया ये मैं क्या दिखा दूंगा, गुडविल दिखा दूंगा। ये रहा यहाँ पर मैंने गुडविल दिखा दिया। यही चीज अब मैं करा, मेरा बैलेंस शीट मैच है। अब मुझे कुछ नहीं करना, अब आपको मैं गारंटी देके बोलता हूं हमारा बैलेंस शीट बन चुका है। अब बस टोटल करना है। गुडविल 14,000 है, सबको बंद करो, सबको बंद करके टोटल करेंगे 7,20,000 आपका पीपीए इंटेंजिबल एसेट्स 2,15,000 का है, इन्वेंट्रीज आपका 1,30,000 का है, है ना, 70,000 का रिसीवेबल्स है आपका, कैश आपका कितना हो गया, छः तीन लाख साठ हज़ार से तीस तीस हज़ार प्लस थ्री नाइन्टी और इधर टू लाख माइनस करेंगे one ninety, one lakh eighty seven thousand. हाँ सही है। और अब आपका इधर टोटल भी कर लेते हैं हम, एसेट्स का टोटल कितना होगा हमारा, देखो seven twenty, seven thirty four, nine forty nine, ten thousand sixty nine, seven ten thousand seventy nine, और eleven thousand, uh, forty, seventeen, eleven thousand forty nine हो गया, ठीक है, eleven thousand forty nine thousand, eleven lakh forty nine thousand, रुक जाओ, सेवन लाख, नाइन लाख, टेन लाख, टेन लाख, इलेवन लाख इधर हो रहा है आपका, fourteen thousand, thirty four thousand, thirty nine thousand, sixty nine thousand और वन थर्टी नाइन थाउजेंड, यानी ट्वेल्व थर्टी नाइन थाउजेंड हो गया, और इधर eighty seven thousand plus eighty seven thousand, ये थर्टीन लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड हो रहा है। और इधर देखो शेयर कैपिटल हमारा जो है वही रहेगा, अदर इक्विटी भी हमारा जो वही रहेगा टू लाख का, क्योंकि उनका तो हम लेंगे नहीं। अदर इक्विटी भी हमारा छः लाख पचास हज़ार का है। एनसीआई हमने एटी वन थाउजेंड एलोकेट कर दिया, और इधर आपका थ्री लाख फोर्टी सिक्स थाउजेंड आ रहा है, इधर आपका फिफ्टी नाइन थाउजेंड आ रहा है। तो इधर भी करेंगे एट लाख, इलेवन लाख इधर हो रहा है आपका, और इधर कितना हो गया fifty thousand, one thirty one thousand, twelve lakh thirty one thousand हो गया, fifty six, sixty, seventy, seventy seven thousand हो गया, और सेवेंटी सेवन थाउजेंड, और इधर fifty nine thousand plus fifty nine thousand, उधर ट्वेल्व थाउजेंड है ही, ट्वेल्व लाख है उधर, हाँ थर्टीन लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड हो रहा है। अच्छा thirteen lakh thirty six thousand आ रहा है क्या, उधर भी ये था कि एक बार चेक कर लेता हूँ। Seven lakh twenty thousand plus fourteen thousand, दस हज़ार का गड़बड़ हुआ होगा शायद, दो लाख पंद्रह हज़ार plus one lakh thirty thousand plus seventy thousand plus one lakh eighty seven thousand, thirteen lakh thirty six thousand ही था, थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया था। चलो तो दोनों साइड हंड्रेड परसेंट मैच करेगी, नहीं करने से भी चलेगा आपका, ये हंड्रेड परसेंट ही आपका मैच करेगा। अब मैं आपको एकदम ब्रीफ में भी आपको मैं समझा दूंगा ये बैलेंस शीट, क्योंकि एकदम सिंपल है, कुछ नहीं है बैलेंस शीट बनाना, बिल्कुल भी सिंपल चीज़ है, फालतू का आप डरते हो, कुछ भी नहीं है बैलेंस शीट बनाना, बिल्कुल सिंपल चीज़ है, आप आराम से बना सकते हो। मैं एक बार फिर से आपको एग्जाम के लिए रिकॉल करा रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ अभी कंसोलिडेशन की नहीं, जो एक्विजिशन डेट पे जो आप बैलेंस शीट बनाओगे उसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो जब भी आप एक्विजिशन डेट पे बैलेंस शीट बनाओगे आप क्या करोगे, सबसे पहले सर पहला स्टेप हम ये करेंगे कि एक्वायर के सारे आइटम डाल देंगे, share capital, other equity, assets and liability, सारे आइटम डाल देंगे। पहला स्टेप में हमने एक्वायर के सारे आइटम डाल दिए। सेकंड स्टेप में सर हम क्या करेंगे, जो एक्वायरी है ना उसके equity, share capital, other equity को नहीं लेंगे, उसके सिर्फ और सिर्फ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज ही हमें मिलने वाला है, तो सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को फेयर वैल्यू में ले लेंगे सर। कैरिंग अमाउंट दिया हुआ, फेयर वैल्यू नहीं दिया हुआ तो कैरिंग अमाउंट को फेयर वैल्यू मान लेंगे। तो सेकंड एसेट, सेकंड स्टेप में हम एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को पुल करेंगे, अपने कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में पुल कर दिया। अब नेट एसेट्स पता चल जाएगा, जैसे यहां पर पता चला कि टू लाख सेवेंटी थाउजेंड का नेट एसेट्स आया। अब हम देखेंगे एनसीआई को कितना एलोकेट करना है, तो थर्टी परसेंट एनसीआई का हिस्सा, तो प्रोपोर्शनेटली थर्टी परसेंट एनसीआई को डाल दिया हमने, एटी वन थाउजेंड एनसीआई को डाल दिया।
थर्ड स्टेप में हम एनसीआई को एलोकेट कर देंगे। ये कर दिया। अब उसके बाद देखेंगे हमने परचेज कंसीडरेशन क्या दिया, जबकि यहाँ पर हमने कैश दिया परचेज कंसीडरेशन में भी आगे हम क्वेश्चन करेंगे, हम वहां पर परचेज कंसीडरेशन में शेयर्स भी दे सकते हैं, एसेट भी दे सकते हैं, डिबेंचर भी दे सकते हैं, वो अलग बात है। यहाँ पर हमने परचेज कंसीडरेशन में टू लाख थ्री थाउजेंड का कैश दिया है, तो वो टू लाख थ्री थाउजेंड का परचेज कंसीडरेशन हम डाल देंगे। फिर हम देखेंगे जो भी डिफरेंस आ रहा है, difference between net asset minus NCI minus purchase consideration, जो भी डिफरेंस आ रहा है वो गुडविल होगा या फिर कैपिटल रिजर्व होगा। यहाँ पर फोर्टीन थाउजेंड का डिफरेंस है, वो गुडविल बन गया हमारा, बस बैलेंस शीट बन गया, बात खत्म। और इसी का मैंने स्टेप भी आपको नीचे लिख रखा हुआ है, ये स्टेप को आपको एग्जाम में रिवाइज करके जाना है। देखो अभी रिवाइज हो गया, अभी दिमाग में सेट हो गया होगा। एक्वायरर के सारे आइटम, सारे के मतलब सारे item, share capital, other equity सब, एसेट लाइबिलिटी सब, सारे आइटम में कोई फेयर वैल्यू नहीं लगेगा, कैरिंग अमाउंट में आप रिकॉर्ड करोगे। फिर स्टेप टू में आप क्या करोगे, एक्वायरी के एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को सिर्फ फेयर वैल्यू में इंक्लूड करोगे। अगर फेयर वैल्यू नहीं दिया हुआ तो कैरिंग अमाउंट को ही फेयर वैल्यू मान लोगे। ध्यान रहे share capital other equity acquiree का को पुल नहीं करेंगे, उससे हमें मतलब नहीं है। हाँ आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा डेफर्ड टैक्स का इंपैक्ट अगर आएगा तो डीटीए डीटीएल भी बनेगा आपका, जो सरकार के हिसाब से जो डिफरेंस है और हमारे हिसाब से जो डिफरेंस है उसके हिसाब से आपका डीटीए डिटेल बनेगा। उसका भी रिवीजन वीडियो यूट्यूब में आप देख सकते हो, इंडस ट्वेल्व, उससे आपको पूरा क्लियरली समझ में आ जाएगा। तो डीटीए डिटेल भी कुछ बनेगा तो वो भी, क्योंकि डीटीए डिटेल भी एसेट्स एंड लाइबिलिटीज है तो वो भी कुछ बनेगा, तो उसका भी हम एसेट या लाइबिलिटी बनाएंगे एक्विजिशन डेट पे, वो अलग बात है। फिर थर्ड स्टेप में हम क्या करेंगे, एनसीआई कैलकुलेट करेंगे। देखो एनसीआई कैलकुलेट करने का दो तरीका है, एक तो प्रोपोर्शनेट नेट एसेट्स मेथड है और दूसरा फेयर वैल्यू है। अभी जो मैंने क्वेश्चन करा है उसमें मैंने एज्यूम किया प्रोपोर्शनेट नेट एसेट्स मेथड। अगर फेयर वैल्यू होगा तो कुछ अलग होगा, वो भी मैं आपको सिखाऊंगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। तो मैं एनसीआई को स्टेप थ्री में रिकॉर्ड करूंगा। फिर स्टेप फोर में मैं देखूंगा कि मैंने क्या कंसीडरेशन दिया, वो क्या जो कंसीडरेशन मैंने दिया है पीसी, परचेज कंसीडरेशन, मैं शॉर्ट में पीसी बोलूंगा बार बार। जो मैंने पीसी दिया वो मैं पीसी किसी भी फॉर्म में दे सकता हूं, वो पीसी को मैं इंक्लूड कर दूंगा। फिर डिफरेंस जो भी आएगा वो गुडविल या कैपिटल रिजर्व होगा। और ये डिफरेंस कैसे आएगा, नेट एसेट्स कितना लिया, less NCI less PC paid. जैसे यहां पर भी मैं अगर लिख के दिखा दूं, नेट एसेट्स हमारा टू लाख सेवेंटी थाउजेंड का था, हमने एनसीआई प्रोपोर्शनेट के हिसाब से एटी वन थाउजेंड माना और पीसी हमारा टू लाख थ्री थाउजेंड हम कैश दे रहे थे सिर्फ यहाँ पर, तो टू लाख थ्री थाउजेंड का आपका था। तो ये देख लो आप, कर लो यहाँ पर two lakh seventy thousand minus eighty one thousand minus two lakh three thousand, आपका नेगेटिव फोर्टीन थाउजेंड आएगा, इसलिए गुडविल है। अगर पॉजिटिव आता तो कैपिटल रिजर्व बन जाता। नुकसान हो रहा है, नुकसान मतलब गुडविल, फायदा मतलब कैपिटल रिजर्व दिखाएंगे। पीएनएल का कोई काम नहीं है, ठीक है। कैपिटल रिजर्व या गुडविल दिखाओगे आप यहाँ पर, उसी कैपिटल रिजर्व को हम गेन ऑन बार्गेन परचेज बोलते हैं। और थोड़ा मैं तेजी से बोल रहा हूँ ना, तो थोड़ा तेजी से तो बोलूंगा क्योंकि रिविजन वीडियो ही है, ठीक है, तो थोड़ा तेजी से तो मैं बोलना ही पड़ेगा मुझे, मैं बोलूंगा। तो मैंने एक बार के लिए क्या, आप बताओ, मैंने एक बार के लिए आपको समझा दिया जी हाँ, मैंने एक बार के लिए आपको एकदम अच्छे तरीके से समझा दिया आपको।
कि हम कैसे बैलेंस शीट बनाएंगे। अब जैसे कि मैं आपको अब और थोड़ा सा इसी में डिटेल में कुछ कुछ बात मुझे करना है, शॉर्ट में भी कुछ कुछ बैलेंस शीट मुझे बना के दिखाना है, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। जैसे मैंने आपको कहा कि बैलेंस शीट का इंपैक्ट हमने क्या डाला, उसका एक शॉर्ट बैलेंस शीट भी मैं आपको बना के दिखा रहा हूं ताकि आपका दिमाग खुल जाए एकदम अच्छे। देखो अल्टीमेटली क्या हुआ, हमारा अपना बैलेंस शीट तो पूरा मैच रहेगा एक्वायर का, उसमें कोई डाउट नहीं है। एक्वायरी का हमने क्या किया, सारे एसेट्स उठा के डाल दिए हमने बैलेंस शीट में। 2,70,000 का तो नेट एसेट्स हमने उठा के डाला। अब देख लो जो भी आइटम आपने इंडिविजुअली डाला है, जो भी एसेट्स एंड लायबिलिटीज, उसका नेट तो 2,70,000 होते हैं, तो हमने नेट एसेट्स 2,70,000 का उठा के डाला। फिर हमने क्या किया, एनसीआई हमने डाल दिया, है ना। एनसीआई ये फेयर वैल्यू वाला, ये वाला नहीं, ये वाला होगा, ये ये केस वन वाला है। देखो 2,70,000 का हमने एसेट्स डाला, एनसीआई हमने प्रोपोर्शनेट मेथड लगा के 81,000 का एनसीआई भी डाला था, आपको याद होगा। केस टू मत देखो एक बार, केस वन ही देखो एक बार। ये देखो एनसीआई 81,000 का मैंने डाला यहाँ पर, है ना, एनसीआई 81,000 डाला। फिर मैंने क्या किया, मैंने पीसी जो दिया 2,03,000 वो मैंने इफेक्ट दिखाया, और जो डिफरेंस है वो मैंने गुडविल दिखा दिया। आप इस गुडविल की जगह बैलेंसिंग फिगर भी लिख सकते हो, गुडविल की जगह यहाँ पर बैलेंसिंग फिगर ही आपका गुडविल या कैपिटल रिजर्व बनता है। तो ये चार चीजों का इंपैक्ट ही तो दिया मैंने, वही चीज यहाँ पर हो रहा है। देखो ये बैलेंस शीट में भी यही हो रहा है। आप अगर बोलोगे तो मैं एक बार फिर से आपको मार्क कर देता हूँ। देखो पहले मैंने ये सारे एसेट्स डाले, तो नेट एसेट्स मैंने सारे डाल दिए, ये स्टेप वन हो गया हमारा, नेट एसेट्स मैंने सारे डाल दिए, है ना। स्टेप टू मतलब स्टेप वन तो ये सारा था, है ना। स्टेप टू में मैंने सारे नेट एसेट्स डाले। फिर मैंने क्या किया, एनसीए डाला, एनसीए कहाँ गया, ये एनसीए डाला 81,000 का। फिर मैंने देखा कि कितना पीसी दे रहा हूँ, पीसी 2,03,000 का दे रहा हूँ, ये मैंने एडजस्ट किया, और जो डिफरेंस था वो डिफरेंस मैंने गुडविल दिखा दिया, बात खत्म। तो कितना सिंपल है। तो ये जो सारी चीजें मैं यहाँ पर डाल रहा हूं ना, ये आपको इस बैलेंस शीट से पता चल जाएगा। अल्टीमेटली यही मैंने डाला, मैंने सबको तोड़ के एसेट्स लाइबिलिटीज दिखा दिया जो कि नेट एसेट 2,70,000 का है, मैंने एनसीआई दिखा दिया, मैंने पीसी दिखा दिया, जो डिफरेंस है वो गुडविल कर दिया। और आप देखो दोनों साइड ये हमारा मैच भी करेगा। ये देख लो, इधर भी अगर आप देखो कि कैश तो दिया है ना तो माइनस होगा, तो कितना आएगा 2,84,000, यानी 81,000 इधर आएगा, 81,000। यानी कहने का मतलब एक्वायरर का तो balance sheet as it is बन रहा है, उसमें सिर्फ यही इफेक्ट आ रहा है, ये तोड़ तोड़ के जा रहा है, बस एसेट्स तोड़ तोड़ के गया, इसलिए आपको लंबा लगा। अगर ये तोड़ तोड़ के नहीं जाता तो आपको छोटा लगता। तो चार चार आइटम में तो खत्म हो जाता पूरा का पूरा, कौन सो चार आइटम में खत्म हो जाता है। उसी का अगर आप पूछोगे मेरे से जर्नल एंट्रीज, तो जर्नल एंट्रीज भी हम बनाते हैं। जर्नल एंट्रीज हम कैसे बनाते हैं, हम बोलते हैं कि देखो एसेट्स हमारा आया, एसेट्स आता है तो डेबिट होता है, तो आपने बचपन में सीखा होगा, शुरुआत में थोड़ा सा टाइम झेल लो, ठीक है। अगर आप होशियार हो तो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर लो, पर मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, आप थोड़ा सा झेल लो, आगे आपको फिर बहुत आसान लगेगी जर्नी, क्योंकि बहुत कुछ यहाँ पर जरूरी चीजें मैं आपको बताते जाऊंगा। तो आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स 2,70,000 का मेरा आया, मैंने दिखा दिया। तो इसको मैं पता है ऐसे लिख सकता हूँ यहाँ पर भी, जब आप लिखोगे आप ऐसे लिख देना कि ये पहला आपका स्टेप हो गया। सबसे पहले आप आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स लिखोगे 2,70,000 का, फिर आप लिखोगे एनसीआई।
एटी वन थाउजेंड का जो प्रोपोर्शनेट एनसीआई, मतलब आप बोलोगे इस नेट एसेट्स में एनसीआई का कितना अधिकार है, थर्टी परसेंट है, तो टू लाख सेवेंटी थाउजेंड का थर्टी परसेंट मैंने एटी वन थाउजेंड दिखा दिया। फिर थर्ड इंस्टेंस में आप दिखाओगे थर्ड स्टेप में कि कितना आपने कंसीडरेशन दिया, consideration in the form of cash assets कुछ भी हो सकता है, तो मैंने कंसीडरेशन दिया टू लाख थ्री थाउजेंड, कैश तो गया तो क्रेडिट होगा, एनसीआई भी क्रेडिट होता है क्योंकि इक्विटी एंड लाइबिलिटी क्रेडिट ही होता होता है आपका, और कैश अगर जाएगा माइनस कैश एसेट होता है, जाएगा तो क्रेडिट होता है, है ना, तो टू लाख थ्री थाउजेंड का गया, मैंने क्रेडिट कर दिया। अब जो भी डिफरेंस है ये पॉइंट नंबर फोर में बैलेंसिंग फिगर, ये आपका क्या बन गया, गुडविल बन गया। तो आपको मैंने ये वन टू थ्री फोर लिखवा दिया जिससे आपको रिवाइज करने में आसानी होगी। सर समझ में आ गया, पहले आई ने इतने का हुआ, फिर एनसीआई इतने का हुआ, हमने पीसी इतना दिया, डिफरेंस आपका गुडविल बन गया, ये मेरा जर्नल एंट्री हो गया, बस बात खत्म। तो एकदम सिंपल वे में आपका बन रहा है, इसी से ही आपका पूरा बैलेंस शीट मैच होने वाला है। अब दूसरा केस भी मैं आपको बता दूं, एनसीआई को एक्विजिशन डेट पे, सिर्फ और सिर्फ एक्विजिशन डेट पे हम एनसीआई को दो तरीके से मेजर कर सकते हैं। एक एनसीआई को या तो आप प्रोपोर्शनेट नेट एसेट्स मेथड से मेजर करो, या फिर आप एनसीआई को फेयर वैल्यू में भी मेजर कर सकते हो, है ना। और आगे आपको पता चलेगा कि एनसीआई को जब हम प्रोपोर्शनेट मेथड से मेजर करते हैं तो जो गुडविल निकल के आता है वो पार्शियल गुडविल निकल के आता है, और जब हम एनसीआई को फेयर वैल्यू से मेजर करते हैं तो जो गुडविल निकल के आता है वो फुल गुडविल निकल के आता है। उसका भी लॉजिक मैं समझाऊंगा, रुको जरा, पर पहले ये तो समझ लो एनसीआई को अगर हम फेयर वैल्यू में मेजर करेंगे तो कितना करेंगे। जैसे आपको पता तो चल गया एनसीआई जब प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड में मेजर होगा तो जितने नेट एसेट्स है उसका थर्टी परसेंट यानी एटी वन थाउजेंड का एनसीआई हुआ, नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट। अगर एनसीआई फेयर वैल्यू में मेजर करना तो कैसे करेंगे, उसके लिए हम ये देखेंगे। ये देखो आप, एक उपाय ऐसा है निकालने का, जब जगाती लिमिटेड ने सेवेंटी परसेंट शेयर्स खरीदने के लिए टू लाख थ्री थाउजेंड दिए हैं तो बाकी थर्टी परसेंट का क्या फेयर वैल्यू होगा। आप बताओ two lakh three thousand rupees अगर सेवेंटी परसेंट शेयर्स खरीदने के लिए दिया जा रहा है तो पूरे एंटायर बिजनेस का फेयर वैल्यू क्या होगा। तो हम यहाँ पर ऐसे करेंगे, हम कहेंगे two lakh three thousand equal to seventy percent है, क्योंकि सेवेंटी परसेंट शेयर्स खरीदने के लिए इतना पैसा दिया गया है, तो मैं डिवाइड बाय सेवेंटी परसेंट कर दूंगा ना तो मेरा हंड्रेड परसेंट वैल्यू आ जाएगा। मतलब two lakh ninety five ninety thousand is the business का वैल्यू, प्रियंका लिमिटेड का हंड्रेड परसेंट बिजनेस का वैल्यू टू लाख नाइन्टी थाउजेंड है। तो थर्टी परसेंट का कितना होगा, इंटू पॉइंट थ्री कर दूं, इंटू थर्टी परसेंट कर दूं, एटी सेवन थाउजेंड। यानी fair value of NCI eighty seven thousand है, जबकि हमने क्या दिखा था नेट एसेट्स के हिसाब से अगर हम एनसीआई निकाले तो एटी वन थाउजेंड आया था, पर फेयर वैल्यू के हिसाब से एटी सेवन थाउजेंड आ रहा है। तो यहाँ पर हम अब क्या बोलेंगे, एनसीआई को हम कैसे करेंगे मेजर। देखो मैंने कहा अगर सेवेंटी परसेंट के लिए टू लाख थ्री थाउजेंड दिया जा रहा है तो थर्टी परसेंट के लिए कितना दिया जाएगा, एटी सेवन थाउजेंड दिया जाएगा। तो आप देखिए proportionate share of net assets method के हिसाब से जब मैंने एनसीए निकाला तो मैंने कहा कि नेट एसेट्स इतने का है, इसका थर्टी परसेंट एटी वन thousand NCA आया, लेकिन फेयर वैल्यू के हिसाब से निकाला तो ये एटी सेवन थाउजेंड आया। तो क्या एनसीए बढ़ गया? जी हाँ बढ़ गया, सिक्स थाउजेंड से एनसीए बढ़ गया।
कि एनसीआई को भी हम फेयर वैल्यू में निकाल रहे हैं। तो एनसीआई अब मैं कितना में मेजर करूंगा, 87,000 में मेजर करूंगा। तो आप बोलोगे सर बैलेंस शीट में क्या होता फिर, तो बैलेंस शीट में कुछ नहीं होता, हम 87,000 का एनसीआई दिखाते हैं इंस्टेड ऑफ 81,000, और अगर हम 87,000 का एनसीआई दिखाते तो डिफरेंस जो है आपका 20,000 का आता, गुडविल 14,000 की जगह 20,000 होता, बस बात खत्म। कैसे देखो, हम बोलते 2,70,000 का हमने नेट एसेट्स डाला, उसमें से अगर हम 87,000 का एनसीआई दिखा देंगे तो डिफरेंस बचेगा कितना, 1,83,000 बचेगा। अब अगर मैं 2,03,000 का परचेज कंसीडरेशन दे दूंगा तो 20,000 का डिफरेंस आएगा और वो गुडविल मैं 14,000 की जगह 20,000 दिखाऊंगा, यानी बैलेंस शीट वही का वही बनने वाला है, बस एनसीआई 81,000 की जगह 87,000 हो जाएगा, जिसके चलते गुडविल भी आपका 20,000 हो जाएगा। बस वही चीज़ है और कुछ भी फर्क नहीं है, यही चीज़ यहाँ पर होने वाला है। यानी कौन सा बैलेंस शीट बनाने में कोई आपत्ति आपको नहीं आने वाली, आप आराम से बना सकते हो, है ना। डन, हम इसे आराम से बना लेंगे। अब मैं देखो, अब मैं वही केस टू भी मैंने लिख रखा है, टेंशन की कोई बात नहीं। देखो केस टू में वही आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स 2,70,000 का है। इस बार एनसीआई में 2,70,000 का 30% नहीं लूंगा, इस बार मैं एनसीआई फेयर वैल्यू में ले रहा हूँ। तो एनसीआई जब मैं फेयर वैल्यू में ले रहा हूँ तो 87,000 का मेरा एनसीआई आया। चलो ठीक है, ये एनसीआई आया। मैंने परचेज कंसीडरेशन तो 2,03,000 ही दिया, तो जो भी बैलेंसिंग फिगर आएगा मेरा वो क्या होगा, गुडविल होगा। और आप देख लो यहाँ पर भी ये 87,000 होगा, ये ब्रैकेट में है, और यहाँ पर भी 87,000 में बैलेंस शीट मैच है। तो वही बैलेंस शीट में क्या होने वाला है, एनसीआई इतना में जाएगा तो गुडविल ऑटोमेटिकली 20,000 हो जाएगा। जनरल एंट्रीज की अगर आप बात करोगे करोगे तो क्या करोगे, आईएनए 2,70,000 का, एनसीआई फेयर वैल्यू के हिसाब से 87,000 है, हमने कैश दे दिया 2,03,000 का, तो डिफरेंस आपका बैलेंसिंग फिगर गुडविल आ जाएगा 20,000 का। तो अब देखिए गुडविल का कारनामा मैं आपको समझा रहा हूँ। यहाँ पर देखो गुडविल आया 14,000 और यहाँ पर जो गुडविल आया 20,000, तो दोनों में फर्क क्या है, क्यों ऐसा हो रहा है, वो सारा चीज मैं आपको समझाऊंगा। इसको हम पार्शियल गुडविल कहते हैं, इसको हम फुल गुडविल कहते हैं, क्यों कहते हैं वो भी मैं आपको भी समझा दूंगा यहाँ पर, है ना, क्यों कहते हैं ये भी देखो पूरा डिटेल में मैंने लिखा, पर मेन चीज जो मुझे आपको समझाना है वो मैं अभी आपको समझा दूंगा, यहाँ पर आप देख सकते हो। अब इस एग्जाम्पल से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि क्या पार्शियल गुडविल है, फुल गुडविल है। देखिए 2,70,000 का टोटल आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स था, उसमें से जो पेरेंट है जगाती लिमिटेड, पेरेंट को 70% हिस्सा मिला, है ना, यानी पेरेंट को कितना मिला, 1,89,000 का हिस्सा मिला। अब बताओ मेरी बात, अगर मैं जगाती लिमिटेड, मुझे नेट एसेट्स 1,80,000, 1,89,000 का मुझे हक मिला है नेट एसेट्स का, अगर मैं उतना ही पेमेंट कर देता तो कोई गुडविल अराइज नहीं होता। मैंने पर उतना नहीं, उससे ज़्यादा मैंने पेमेंट किया है, कितना 1,89,000 की जगह मैंने 2,03,000 का पेमेंट किया है, तो इसी वजह से गुडविल जो आया 14,000 का है। और ये गुडविल किसका है, पेरेंट का गुडविल है।
ये पेरेंट का गुडविल है, हमने समझा। अब मेरी बात सुनो, अब मैं एनसीआई की बात करता हूँ। एनसीआई को देखो टू लाख सेवेंटी थाउजेंड का नेट एसेट्स पे थर्टी परसेंट एनसीआई का हक है, एट्टी वन थाउजेंड देखा जाए तो एनसीआई का हक है। जैसे मैंने कहा पेरेंट का हक one lakh eighty nine thousand है, पेरेंट का हक one lakh eighty nine thousand है, वैसे इस एनसीआई का हक एट्टी वन थाउजेंड का है। अगर मैं एनसीआई का जितना हक है उतना ही मैं मेजर कर दूं, that is proportionate net assets में मेजर कर दूं, तो एनसीआई का कोई गुडविल अराइज नहीं होगा, क्योंकि एनसीआई को हक 81,000 का मिल रहा है और एनसीआई को मेजर कर दूं मैं प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड में, तो एनसीआई को मैं 81,000 में मेजर करूंगा। तो अगर मैं एनसीआई को 81,000 में मेजर करूंगा, उसको हक भी 81,000 का मिल रहा है, तो बताओ क्या एनसीआई का गुडविल आएगा बुक्स में? नहीं आएगा। लेकिन अगर मैं एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर करूं, मैं बोलूं कि अगर एनसीआई वाले अपना स्टेक को बेचते हैं तो उनको कितना पैसा मिलेगा, है ना। अगर हम कहेंगे कि उनको बेचने पर 87,000 पैसा मिलेगा, क्योंकि इधर इतना हिस्सा को बेचने पर टू लाख थ्री थाउजेंड मिल रहा है, तो आपका इतना हिस्सा को बेचने पर 87,000 मिलेगा। हमने तो फेयर वैल्यू निकाल लिया। मतलब एनसीआई को अगर मैं प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड में मेजर करूं तो भाई जितना उनका नेट एसेट्स एलोकेटेड है उतना ही मैं, मैं मेजर कर दूंगा, तो एनसीआई का गुडविल कहां से आएगा? नहीं आएगा। लेकिन अगर मैं एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर करूं, मतलब जितना उनका नेट एसेट्स है उसे ज्यादा फेयर वैल्यू में मेजर कर दूंगा, तब तो उनका भी गुडविल मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं ना। तो इसी वजह से देखो इनको नेट एसेट्स मिला 81,000 का, पर हम अगर इनको 87,000 में मेजर कर देंगे तो डेट मीन्स 6,000 हम ज्यादा मेजर कर रहे हैं ना, तो वो 6,000 एनसीआई का गुडविल है यहाँ पर। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर आप नेट एसेट मेथड में मेजर करोगे, ये रहा नेट एसेट मेथड एनसीआई का, तो 14,000 हमारा गुडविल और उनका गुडविल कुछ भी नहीं रहेगा, टोटल 14,000 ही दिखाएंगे, जिसे हम पार्शियल गुडविल मेथड कहते हैं। पार्शियल गुडविल मेथड का मतलब सिर्फ पेरेंट का गुडविल, और वो तब होता है जब आप एनसीआई को नेट एसेट मेथड में मेजर करते हो, प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड में मेजर करते हो, क्योंकि वहां पर एनसीआई को फेयर वैल्यू में नहीं दिखाया जाता, जितना नेट एसेट है उसका प्रोपोर्शनेट दिखा दिया जाता है, तो एनसीआई का गुडविल निकल के नहीं आता है, तो पार्शियल गुडविल निकल के आता है, सिर्फ और सिर्फ पेरेंट का गुडविल निकल के आता है, इसलिए सिर्फ 14,000 आएगा। लेकिन अगर आप एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर करोगे तो हमारा तो 14,000 गुडविल निकल के आया ही, एनसीआई का भी 6,000 का गुडविल निकल के आया, और दोनों का मिला के ये फुल गुडविल हो गया। फुल गुडविल मतलब 70% हमारा ये गुडविल है, 30% 6,000 उनका गुडविल है। आप देख भी लो 70% 14,000 होता है तो 30% 6,000 होगा, तो उस हिसाब से फुल गुडविल हो गया। तो वही चीज यहां पर हो रहा है। अब आपको बैलेंस शीट देख के समझ में आएगा। अब देखो यहां पर बैलेंस शीट में हमने एनसीआई को मेजर किया प्रोपोर्शनेटली।
तो आपका जो गुडविल निकल के आया ये कौन सा आएगा, पार्शियल गुडविल आएगा, सिर्फ और सिर्फ पेरेंट का होगा ये, सिर्फ और सिर्फ पेरेंट का। क्यों? क्योंकि एनसीआई को तो नेट एसेट्स का हिस्सा दिया है, एनसीआई का तो गुडविल निकल के आएगा ही नहीं, प्रोपोर्शनेटली उनका हिस्सा दिया है, तो ये जो गुडविल आएगा सिर्फ और सिर्फ किसका होगा, पेरेंट का होगा, ये सिर्फ और सिर्फ पेरेंट का गुडविल होगा। लेकिन अगर केस टू में आप एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर करोगे तो हमारा गुडविल के अलावा एनसीआई का भी गुडविल निकल के आ रहा है, क्योंकि एनसीआई को प्रोपोर्शनेट हिस्सा 81,000 का मिल रहा है, पर हम एनसीआई को 87,000 दिखा रहे हैं, तो 6,000 रुपए एनसीआई का भी गुडविल निकल के आ रहा है। इसलिए ये जो गुडविल निकल के आया ये कौन सा हो जाएगा, ये बैलेंसिंग फिगर में मिटा रहा हूं, इसकी जरूरत नहीं, ये फुल गुडविल हो गया, ये फुल गुडविल हो गया। और इसको अगर आप कहीं पर दिखाने सकते हो अगर, तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ पेरेंट का 14,000 गुडविल है और एनसीआई वालों का 6,000 गुडविल है। हमने पूरा गुडविल दिखाया दोनों का मिला के, है ना। तो अब क्या आपको याद रहेगा? जी हाँ, क्रक्स आपको क्या समझ में आया? आपको क्रक्स ये समझ में आया हमें, आप मैंने लिखा हुआ भी वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, क्रक्स मैंने लिख रखा था, ये देखो, एक बार रुक जाओ, ये क्रक्स मैंने नीचे लिख रखा हुआ है। देखो अगर एनसीआई को मेजर करोगे प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड में, तो ऐसे सिचुएशन में आप उल्टा लिख दिया, पार्शियल गुडविल होगा आपका, क्योंकि आपने सिर्फ और सिर्फ पेरेंट का गुडविल निकल के आएगा। लेकिन अगर आप एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर करोगे ना, तो आपने एनसीआई का गुडविल भी रिकॉर्ड कर दिया, तो आपका फुल गुडविल निकल के आएगा, parent as well as NCI का गुडविल निकल के आएगा। इसलिए ध्यान रखना, जब भी एनसीआई मेजर हो रहा है प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड में, तो आप जो गुडविल रहेगा आप उसको क्या बोलोगे, किसका गुडविल है, वो सिर्फ और सिर्फ आपका पेरेंट का गुडविल है। लेकिन अगर एनसीआई फेयर वैल्यू में मेजर होगा तो एनसीआई का भी गुडविल निकल के आएगा, और वो गुडविल फिर दोनों का होगा, पेरेंट और एनसीआई दोनों का गुडविल होगा। तो अब आपको ये पूरा समझ में आ गया कि पार्शियल गुडविल कब होगा और आपका फुल गुडविल कब होगा। एक दो क्वेश्चन और मैं रिवाइज करा दूंगा तो पूरा आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। तो यहाँ पर ये सारी चीजें तो मैंने आपको समझा दी, ये क्वेश्चन बस मैंने आपको दिमाग खोलने के लिए। आप ये मत समझना सर इतना लंबा चौड़ा आंसर है, आंसर कोई लंबा चौड़ा नहीं है, मैंने इसको खोल के रख दिया, अलग अलग एंगल से आपको समझा दिया। फिर देखो ना आगे और बैलेंस शीट बनाया मैंने, इस बैलेंस शीट में मैंने जनरल एंट्री जो पास किया है, यहाँ पर देखो मैंने आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स एक सिंगल वैल्यू लिखा ना जनरल एंट्री में, यहाँ पर मैंने तोड़ के लिख दिया सबका, अलग अलग से आइटम लिख दिया मैंने, टेबल वगैरह। तो ये सारे जो फिगर है इन सबको जब आप प्लस करोगे तो आपका टू लाख सेवेंटी थाउजेंड ही आएगा, ठीक है। तो ये अब यहाँ पर भी लिख सकते हो, ये आपका देखो मैंने लिखा हुआ भी है one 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 one, ये सारे नेट एसेट्स वाले हो गए वन, ठीक है। टू वाला एनसीआई हो गया, ये प्रोपोर्शनेट, ये फेयर वैल्यू वाला। फिर आपका क्या आ गया, कंसीडरेशन, देखो दोनों तरफ कंसीडरेशन सेम है, गुडविल आपका निकल के आ गया, इधर चौदह हजार है, इधर बीस हजार है, फोर्टीन थाउजेंड, इधर ट्वेंटी थाउजेंड। ये वाला प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड था, इसलिए ये गुडविल किसका, सिर्फ और सिर्फ पेरेंट का गुडविल है, पार्शियल गुडविल है। और इधर आपने एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर किया है, तो ये फुल गुडविल आया ट्वेंटी थाउजेंड फुल गुडविल है, मतलब इसमें फोर्टीन थाउजेंड तो पेरेंट का है, सिक्स थाउजेंड एनसीआई का गुडविल है, तो पूरा गुडविल निकल के आया। तो I think अब आपको ये पूरा समझ में आ गया, जब आप रिवाइज करोगे अच्छे से तो आपको और ये नोट्स के साथ पूरा क्लियर हो जाएगा। देख लो, since NCI measure at proportionate share of net assets, goodwill of rupees fourteen thousand relates only to parent. लेकिन अगर एनसीआई मेजर होगा फेयर वैल्यू में इंस्टेड ऑफ नेट एसेट्स, तो आपका गुडविल एनसीआई को भी एलोकेट हुआ सिक्स थाउजेंड का, पेरेंट का तो फोर्टीन थाउजेंड है, दोनों मिला के ट्वेंटी थाउजेंड हो गया, और वही ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पर आ रहा है। तो I think अब आपको समझ में आ गया कि फुल गुडविल क्या होता है, पार्शियल गुडविल क्या होता है। एक बार दिमाग के कोने में बोल दो सर, जब प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड में एनसीआई को मेजर करेंगे तो पार्शियल गुडविल निकल के आएगा, सिर्फ और सिर्फ पेरेंट का गुडविल निकल के आएगा, क्योंकि एनसीआई को तो आपने जितना नेट एसेट था उतना ही में एलोकेट किया है, उसको तो फेयर वैल्यू में रखा ही नहीं है, जितना नेट एसेट था उसी का हिस्सा दे दिया। लेकिन अगर एनसीआई को हम फेयर वैल्यू में हिस्सा दें, है ना, तब तो एनसीआई को नेट एसेट मेथड पे रखा नहीं, प्रोपोर्शनेट आपने तो पूरा फेयर वैल्यू में रखा है। तो जब आप एनसीआई को फेयर वैल्यू में रखोगे तो उसका भी गुडविल होगा, और तब जो गुडविल निकल के आएगा वो फुल गुडविल निकल के आएगा, जिसके अंदर parent as well as NCI दोनों का गुडविल होगा। डन, एकदम अच्छे से मैंने क्वेश्चन आपको करवा दिया, एकदम अच्छे से, ये स्टेप भी आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गया। अब इसके बाद मैं चाहता हूं एक क्वेश्चन आपको करवाऊं, एक आध क्वेश्चन आपको कंसोलिडेशन वाले करवाऊं इसी टाइप के, उसके बाद मैं आपको एसेट एक्विजिशन बिजनेस कॉम्बिनेशन समझाऊंगा। चलिए एक दो क्वेश्चन करवा देता हूं आपको मैं पहले। देखिए ये कंसोलिडेशन का दो क्वेश्चन है, वो मैं आपको करवा देना चाहता हूँ। कंसोलिडेशन प्रोसीड्यूर से इलस्ट्रेशन थ्री और इलस्ट्रेशन टू में आपको करवाऊंगा। देखिए illustration three, X limited acquires eighty percent of Y limited by paying cash consideration of rupees four hundred lakh. मतलब मैं एक्स लिमिटेड हूँ, आप वाई लिमिटेड हो, मैंने आपको फोर हंड्रेड लाख रुपीज कैश दिया है और एट्टी परसेंट शेयर्स खरीद लिए, मतलब कंट्रोल आ गया है, एट्टी परसेंट शेयर्स खरीद लिए। The fair value of non controlling interest on the date of acquisition is rupees hundred lakh. NCI का फेयर वैल्यू उन्होंने बता दिया मैं। आगे the value of subsidiaries identifiable net assets, यानी आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स का भी फेयर वैल्यू में बता दिया उन्होंने, कितना फाइव ट्वेंटी लाख का आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स का फेयर वैल्यू है। Determine the value of gain on bargain purchase and pass the journal entry. देखो गेन ऑन बार्गेन परचेस या गुडविल दोनों आ सकता हो तो डिपेंड करेगा, और हमें जर्नल एंट्री भी पास करना है। तो हम क्या करेंगे, हम दोनों मेथड करेंगे। यहाँ पर हम क्या करेंगे, दोनों मेथड देखेंगे। अगर मान लो एनसीआई को प्रोपोर्शनेट नेट एसेट्स मेथड पे मेजर करें और अगर एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर करें, दोनों सिचुएशन में क्या होना है। देखिए आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स तो मेरा 520 लाख रहेगा दोनों ही जगह पे, आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स 520 लाख का रहेगा, मैंने दिखा दिया, मैं 520 लाख अपने बैलेंस शीट में ऐड कर दूंगा। अब एनसीआई में किस पे दिखाऊं, प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड का मतलब क्या है, जो ये आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स है इसका प्रोपोर्शनेट 20% एनसीआई का, क्योंकि हमने 80% एक्वायर किया तो 520 का 20% होता है 104, 52 52 104 होता है, 104 का मैं एनसीआई दिखा दूंगा। मैंने कंसीडरेशन कितना दिया, 400 का मैंने कंसीडरेशन दिया 80% खरीदने के लिए, तो जो डिफरेंस होगा वो गुडविल या गेन ऑन बार्गेन परचेस होगा। अब मैं आपको सिंपल वे में समझा देता हूं। देखिए 520 का नेट एसेट्स लिया, उसमें से तो 104 एनसीआई का दिखा दिया, तो बचा कितना, 416 बचा। तो मुझे 416 का नेट एसेट्स मुझे मिला हिस्सा, जिसके लिए मैंने पैसे दिए सिर्फ 400, यानी कम पैसे दिए ना, मिला नेट एसेट्स का शेयर मुझे, मेरा जो शेयर ऑफ नेट एसेट्स है वो 520 माइनस एनसीआई हटा दो, 520 का 80% शेयर ऑफ नेट एसेट्स है और मुझे देना पड़ा 400 ही, तो 416 मिला, देना पड़ा 400, यानी फायदा हो गया। फायदा यानी गेन ऑन बार्गेन परचेस होता है, जिसे हम कैपिटल रिजर्व के अंदर दिखा देते हैं। ये गेन ऑन बार्गेन परचेस से कहां जाएगा, कैपिटल रिजर्व में हम दिखा देंगे, बात खत्म, है ना। अब इसकी एंट्री क्या होगी, जर्नल एंट्री। देखिए आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स 520 का, एनसीआई 104 का दिखा देंगे, कंसीडरेशन हमने 400 दिया, फायदा हुआ, फायदा हुआ तो क्रेडिट हो गया, गेन ऑन बार्गेन परचेज जो कि कैपिटल रिजर्व के अंदर चला जाएगा, बात खत्म। अब अगर मैं एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर करूं तो ऐसा सिचुएशन में एनसीआई प्रोपोर्शनेट नहीं होगा, फेयर वैल्यू यहां पर 100 लाख दिया हुआ है। देखो the fair value of NCI on the date of acquisition 100 lakh है, तो आईएनए तो 520 रह गई। अब मैं एनसीआई को फेयर वैल्यू में 100 में मेजर करूंगा, कंसीडरेशन मैंने 80% के लिए 400 दिया है, तो जो डिफरेंस इस बार कैपिटल रिजर्व आया और ये कैपिटल रिजर्व 20 आया, तो यहां पर समझ लो ये भी कैपिटल रिजर्व है तो पार्शियल है, ये सिर्फ पेरेंट का पार्ट का कैपिटल रिजर्व आया, और यहां पर अगर हम देखें तो ये फुल कैपिटल रिजर्व है, जहां पर एनसीआई को भी हमने फेयर वैल्यू में मेजर किया तो दोनों का मिल के आया। आप ऐसे भी समझ लो 80% हमने होल्ड किया, पार्शियली 80% में 16 का कैपिटल रिजर्व आ रहा है, तो 100% में कितने का आएगा, 20 का आएगा टोटल, क्योंकि 80% 16 तो 20% 4, तो एक्स्ट्रा से 20% का 4 ऐड होकर 20 हो गया। तो इसमें हम कह सकते हैं कि एनसीआई का कैपिटल रिजर्व 4 है और बाकी आपका पेरेंट का कैपिटल रिजर्व 16 है। Entry identifiable net assets 520, NCI 100 दिखाया, कैश आपका 400 है, बाकी डिफरेंस 20 का गेन ऑन बार्गेन परचेज। तो सिंपल क्वेश्चन है, देखो एकदम अच्छे से मैंने समझा दिया। अब एक और क्वेश्चन मैं आपको कराने जा रहा हूँ, इलस्ट्रेशन 2, ये भी फटाफट से मैं आपको करवा दूंगा। देखिए राम लिमिटेड ने 60%, मैं हूं राम लिमिटेड, आप हो राजा लिमिटेड, मैंने आपके 60% शेयर्स खरीद लिए, आपको बदले में 750 लाख का कंसीडरेशन दिया। अब मेरी बात सुन लो, हम पता है एक चीज और देते हैं, कंट्रोल प्रीमियम देते हैं। मतलब कहने का मतलब मैं आपको समझा दूंगा, रुक जाओ एक बार मैं आपको समझा दूंगा। 480 अगर 40% है, रुक जाओ।
फोर एट्टी अगर फोर्टी तो बारह सौ होगा आपका, सेवन ट्वेंटी। देखो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, राम लिमिटेड ने सिक्सटी परसेंट शेयर्स खरीदा राजा लिमिटेड का और इसने कंसीडरेशन कितना दिया, सेवन फिफ्टी लाख का। आगे इंक्लूडिंग कंट्रोल प्रीमियम लिखा हुआ समझाऊंगा मैं आपको। आगे the fair value of NCI on the date of acquisition is rupees four hundred eighty lakh. देखो ना एनसीआई का फेयर वैल्यू कितना है, फोर एट्टी लाख है। एनसीआई के पास हक कितना है, फोर्टी परसेंट है, क्योंकि मैं सिक्सटी परसेंट ले रहा हूं तो एनसीआई के पास फोर्टी परसेंट है और फोर्टी परसेंट का फेयर वैल्यू फोर एट्टी लाख है, तो आप बताओ हंड्रेड परसेंट का कितना होगा। फोर एट्टी लाख आपका फोर्टी परसेंट का फेयर वैल्यू है, तो हंड्रेड परसेंट का ट्वेल्व हंड्रेड लाख होता है। सिक्सटी परसेंट का कितना होगा, सेवन ट्वेंटी लाख होगा। तो देखा जाए तो राम लिमिटेड ने जो सिक्सटी परसेंट एक्विजिशन किया इसको देना चाहिए था सेवन ट्वेंटी लाख ही, पर ये दे रहा है सेवन फिफ्टी लाख। पता है क्यों दे रहा है? क्योंकि जब आप कंट्रोल हासिल करना चाहते हो ना तो उसके लिए आपको प्रीमियम देना होता है। आप बताओ आपके पास पहले से ज्यादा शेयर्स पड़े हुए, अब आप अपने शेयर्स को निकालोगे नहीं या बेचोगे नहीं? क्यों नहीं बेचोगे? आप बोलोगे यार आप अगर अपने शेयर्स मेजोरिटी निकाल दोगे कंट्रोल आपके हाथ से चला जाएगा। कंट्रोल मतलब पावर, और पावर कौन खोना चाहता है? तो हमें जब पावर चाहिए होता है ना तो पावर के लिए हमें फेयर वैल्यू के ऊपर भी एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ता है, दैट इज कंट्रोल प्रीमियम हम उसे कहते हैं। कंट्रोल हासिल करने के लिए आपको प्रीमियम देना पड़ेगा ओवर फेयर वैल्यू। तो वही प्रीमियम की बात हो रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखो 750 लाख दिया जा रहा है, पर 720 लाख ही देखा जाए तो फेयर वैल्यू बनता है। ये 30 लाख एक्स्ट्रा कंट्रोल हासिल करने के लिए प्रीमियम दे रही है। और वो हमें पता कैसे चला, अगर 40% का फेयर वैल्यू 480 लाख है तो ऑब्वियस सी बात है 60% का फेयर वैल्यू 720 लाख होगा। आप ऐसे वापस से कर लो, 480 डिवाइडेड बाय 40% इंटू 60%, 720 लाख होगा। लेकिन 750 दे रहा है मतलब 30 लाख का कंट्रोल प्रीमियम दिया जा रहा है। अब हम ये तो समझा दिया मैंने। अब देखिए fair value of identifiable net assets कितना है, 1000 लाख का है। तो अब यहां पर भी मैं लूंगा NCI proportionate NCI fair value में। देखो आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स तो 1000 लाख दोनों के केस में रहेगा आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स। एनसीआई अगर हम प्रोपोर्शनेट नेट एसेट्स की बात करें तो एनसीआई क्या होगा, 40% होगा, है ना, किसका, 1000 लाख का 40% होगा, 400 होगा आपका एनसीआई। और अगर इधर हम बात करें तो इधर हम एनसीआई फेयर वैल्यू ले रहे हैं और फेयर वैल्यू क्वेश्चन में दिया हुआ 480 लाख, यहाँ पर 480 ले लिया हमने। अब कंसीडरेशन हम कितना दे रहे हैं, जो 60% हासिल किया उसके लिए कंसीडरेशन हम 750 दे रहे हैं, दोनों यहाँ पर लिख लिया हमने। अब डिफरेंस क्या होगा, गुडविल होगा। तो गुडविल देखो यहाँ पर 150 आ रहा है। आप बताओ ये जो गुडविल यहाँ पर 150 आ रहा है ये क्या, ये पार्शियल गुडविल है, ये आपका पार्शियल गुडविल है, किसका, सिर्फ और सिर्फ पेरेंट का गुडविल है। पर यहाँ पर जो ये गुडविल आ रही है फुल गुडविल है, इसमें एनसीआई का भी गुडविल है। तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं, यहाँ पर आपका प्रोपोर्शनेट बैठेगा नहीं, पता है क्यों, क्योंकि यहाँ पर पेरेंट का जो गुडविल है वो 150 है 60% के लिए और एनसीआई का गुडविल जो है वो 80 है। तो 40% के लिए एनसीआई का गुडविल 80 है तो पेरेंट का 60% के लिए 120 होना चाहिए। पर पेरेंट का गुडविल 150 क्यों हुआ पता है? क्योंकि वो 30 का एक्स्ट्रा कंट्रोल प्रीमियम दिया ना कंट्रोल हासिल करने के लिए। तो इसलिए यहाँ पर आप समझ जाओ, यहाँ पर इसका देखा जाए तो एक्स्ट्रा से 30 ये प्रीमियम दे रहा कंट्रोल हासिल करने के लिए, वो गुडविल बना, और 120 इसका असल में फेयर वैल्यू के हिसाब से गुडविल बना। तो 60% का 120 तो 40% का 80 होगा। तो वही यहाँ पर अब आपको समझ में आ गया, ये जो 230 का गुडविल है इसमें पेरेंट का 150 और एनसीआई का 80 है। ये फुल गुडविल, ये पार्शियल गुडविल। अब एंट्री तो जनरल एंट्री अब ऐसे पास कर लोगे। देखो एनसीआई 1000 लाख का, sorry identifiable net asset 1000 lakh का है, एनसीआई हम दिखा देंगे 400 का, है ना, और कैश हमने दे दिया 750 का, तो डिफरेंस आपका गुडविल 150 आ गया। यहाँ पर, यहाँ पर भी ये दिखाएंगे 1000 लाख का हमने दिया, मैं नंबरिंग कर देता हूँ 1 2 एनसीआई दिखाएंगे, तो नेट पे देखो यहाँ पर भी पता चला 1000 का नेट एसेट से एनसीआई को एलोकेट कर दिया 400, तो 600 का नेट एसेट्स बचा, है ना, 600 का नेट एसेट्स बचा। अच्छा यहाँ पर गड़बड़ लिख दिया मैंने, ये 400 नहीं है, ये 480 है। 1000 का नेट एसेट्स था, 480 एनसीआई को एलोकेट कर दिया, तो 520 का नेट एसेट्स हमारे हक में आया। उसके लिए हमने पैसे दिया 750 का, तो कितना एक्स्ट्रा दिया, 230 एक्स्ट्रा दिया, वो गुडविल आ गया आपका। तो कितना सिंपल है, सोचो ना, ये बैलेंस शीट बना लेना एकदम सिंपल हो जाएगा। बैलेंस शीट बना लेना, आईने दिखा देना, एनसीआई दिखा देना, कैश कितना दिया दिखा देना, और लास्ट में बचा हुआ डिफरेंस गुडविल या कैपिटल रिजर्व होगा, बात खत्म। तो ये पार्ट मैंने आप लोग को अच्छी तरीके से फटाफट 7-8 मिनट और लिया मैंने, और आपको अच्छी तरीके से मैंने करा दिया। तो देखो दो चार दो चार क्वेश्चन कराते जाऊंगा तो आपका पूरा क्लैरिटी आ जाएगा, और उससे मैं मानता हूँ कि ओवरऑल हमारा ड्यूरेशन जितना होना चाहिए उससे थोड़ा लंबा होगा, बट फायदा, उतना फायदा भी तो मिलेगा ना आपको, ड्यूरेशन बढ़ेगा तो, है ना। आप खुद से भी करते तो ज़्यादा समय लगाते हैं, मेरे से तो ज़्यादा समय लगाते, इतना मुझे भरोसा है। चलो नेक्स्ट अब मैं आपको समझाने वाला हूँ difference between asset acquisition and business combination. कितनी बार आपको पता है क्या होता है, आगे हम डिस्कस भी करेंगे लास्ट में, क्योंकि अभी मैं प्रैक्टिकल चीजें समझा रहा हूँ। कितनी बार क्या हो रहा है कि मतलब मान लो आपकी कंपनी है, उस कंपनी के अंदर एक लैंड है या बिल्डिंग है, जो भी है, लैंड एंड बिल्डिंग है उस कंपनी के अंदर। तो मेरा पर्पस है लैंड एंड बिल्डिंग खरीदने का ही, पर मैं उस कंपनी को खरीद ले रहा हूँ, उस कंपनी के अंदर मुझे लैंड एंड बिल्डिंग अपने आप ही मिल जाएगा, पर उस कंपनी का अपना कोई बिजनेस का एग्जिस्टेंस नहीं है। देखा जाए तो उस बिजनेस के अंदर आपका कोई प्रोसेस नहीं है, कोई आउटपुट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इनपुट है, एसेट है, कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है। तो ऐसा सिचुएशन में हम कंपनी थोड़ी ना खरीद रहे हैं, हम तो एसेट खरीद रहे हैं। तो वो डिफरेंस आगे जाके आपको पता चलेगा, आगे मैं डिस्कस करूंगा बाद में, थ्योरेटिकल एस्पेक्ट्स है जो मुझे डिस्कस करना है। हमें बिजनेस क्लासीफाई करने के लिए किसी भी, सिर्फ कंपनी नाम दे देने से वो बिजनेस नहीं हो जाता है। कंपनी का अंदर बिजनेस तब कहलाया जाता है जब उसके अंदर बिजनेस के एलिमेंट्स हो, जैसे कि इनपुट हो, इनपुट मतलब सारे रिसोर्सेज, एसेट्स हो गए, इंटेंजिबल एसेट्स, टेंजिबल एसेट्स, ये सारे रिसोर्सेज एसेट्स हो गए। उसके अलावा प्रोसेस हो, प्रोसेस मतलब एक्टिविटीज हो, है ना, वर्क फोर्स हो आपका, है ना, ऑर्गेनाइज वर्क फोर्स हो, वहां पर स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट वाले पर्सनल हो, स्ट्रेटेजी वगैरह हो, एक प्रोसेस हो जिसके तहत काम होगा।
तब वो बिजनेस कहलाएगा। और उस प्रोसेस और इनपुट को मिला देने पर एक आउटपुट निकल के आना चाहिए जिससे आप कमाओगे अल्टीमेटली, है ना। तो इसलिए पूरा बिजनेस होगा तब हम उसे बिजनेस combination मानेंगे। अगर बिजनेस ही नहीं है वो तो फिर वो बिजनेस combination ही कहलाता है, वो सिर्फ एक एसेट एक्विजिशन कहलाता है। तो सिंपल सी बात है, अगर मैं आपकी कंपनी को खरीद रहा हूं और उस कंपनी के अंदर लैंड बिल्डिंग मशीनरी है, पर उस कंपनी में कोई एक्टिविटीज नहीं हो रही, बिजनेस एक्टिविटीज नहीं हो रही है, उस कंपनी के अंदर कोई बिजनेस प्रोसेसेस नहीं है, आउटपुट नहीं है, तो फिर कंपनी खरीदने का मतलब मैं ये नहीं कहूंगा कि मैंने बिजनेस खरीदा है, मैं मानूंगा मैंने एसेट्स खरीदा है। वो तो बस कंपनी का फॉर्मेशन तो कोई भी कर देगा। ऐसे तो मेरे पास एक गाड़ी पड़ी है, मैं सोचूंगा कि नहीं काम करता हूं, एक कंपनी फॉर्म करता हूं, उस कंपनी में उस गाड़ी को ट्रांसफर करता हूं, फिर कंपनी को बेच देता हूं, तो थोड़े ना बिजनेस हुआ वो। तो ऐसे तो कोई भी करने लगेंगे फिर। तो इसलिए स्टैंडर्ड जबकि सब्सटेंस को ज्यादा इंपॉर्टेंस देता है, वो कहता है कि देखो ऐसे चलते फिरते हम किसी को भी बिजनेस combination नहीं कहेंगे, बिजनेस combination होने के लिए बिजनेस होना पड़ेगा। तो अगर बिजनेस नहीं तो बिजनेस combination नहीं कहलाएगा, वो एसेट एक्विजिशन कहलाएगा। तो उसके बारे में थोड़ा सा तो मैंने हिंट दे दिया, बाकी लास्ट में हम डिस्कस थोड़ा सा और कर लेंगे, है ना। कंसंट्रेशन टेस्ट जब मैं समझाऊंगा तब कर लेंगे, पर फिलहाल के लिए आप ये समझो अगर एसेट एक्विजिशन होगा तो कैसे अकाउंटिंग होगा, बिजनेस combination होगा तो कैसे अकाउंटिंग होगा। सिंपल सी बात है, अगर बिजनेस combination हुआ तो accounting as per Ind AS 103, यहाँ पर हम एक्वायरी के सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में पुल करेंगे, एनसीआई को मेजर करेंगे एज प्रोपोर्शनेट नेट एसेट्स या फेयर वैल्यू में, परचेज कंसीडरेशन कितना दे रहे, डिफरेंस क्या होगा, गुडविल या कैपिटल रिजर्व होगा। लेकिन अगर एसेट एक्विजिशन हुआ तो ind as 16 लगेगा या ind as 38 लगेगा। अगर टेंजिबल एसेट्स है तो ind as 16, intangible assets है तो ind as 38 लगेगा। वो एसेट एक्विजिशन में ind as 103 नहीं लगेगा, ind as 16 या ind as 38 लगेगा, और उसके प्रोविजन के हिसाब से हम अकाउंटिंग करेंगे। तो वही यहां पर हो रहा है। मान लो एक कंपनी है, मान लो एक कंपनी है, उस कंपनी के अंदर लैंड है, मशीनरी है, इंटेंजिबल एसेट्स है, तीन एसेट्स है उस कंपनी के अंदर, ठीक है, और उसके फेयर वैल्यू भी हमें दे दिए गए यहाँ पर। अब मैंने इस कंपनी को मान लो खरीदा है, कंसीडरेशन मैंने दिया 4,60,000 का, और खरीदने का मेरा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का भी खर्चा लग गया, ये भी मैंने पे कर दिया, डायरेक्ट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन भी मैंने पे कर दिया, डायरेक्ट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन भी मैंने क्या किया, पे कर दिया, ठीक है, ये मेरा खर्चा लगा यहाँ पर। तो यहाँ पर हमें चेक करना पड़ेगा इसके एलिमेंट्स क्या है, बिजनेस के एलिमेंट्स है भी या नहीं है, इनपुट प्रोसेस आउटपुट है भी या नहीं है। अगर हमें दिखा कि हाँ बिजनेस है ये, तो बिजनेस combination मान के बिजनेस combination अकाउंटिंग करेंगे। अगर हमें दिखेगा कि नहीं बिजनेस combination का मामला नहीं है, इसके अंदर इनपुट प्रोसेस आउटपुट नहीं है, मेनली इनपुट और प्रोसेस होना चाहिए, वो अगर नहीं है तो हम इसे एसेट एक्विजिशन का नाम देंगे, और एसेट एक्विजिशन का नाम देंगे तो वैसे सिचुएशन में हम ind as 16 लगाएंगे। तो चलो मान के चलते चलो एक बार के लिए एसेट एक्विजिशन का मामला है, तो अगर एसेट एक्विजिशन का मामला होगा तो हम क्या करेंगे, हमने पढ़ा है कि हम ind as 16 के हिसाब से पीपी, हम इसे फिर क्या मानेंगे, एसेट एक्विजिशन। एसेट एक्विजिशन मतलब प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, और उसे इनिशियली मेजर किया जाता है कैसे, एट कॉस्ट।
इनिशियली कॉस्ट मॉडल लगता है, सबसेक्वेंटली आप कॉस्ट या रिवैल्यूएशन मॉडल लगा सकते हो, पर इनिशियली जितना आप कॉस्ट इनकर करोगे वो आपका कॉस्ट पे ही आप मेजर करोगे। और पीपीई में हमने पढ़ा था जो भी डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट होता है वो भी हम कैपिटलाइज करते हैं, है ना, एग्रीड। जो भी डायरेक्ट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है, जो भी डायरेक्टली यानी परचेज प्राइस जो एसेट का लगा वो तो लगा ही, उसके अलावा जो भी डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट है उसको भी हम ऐड करते हैं और वो कॉस्ट प्राइस में मेजर करते हैं। तो आप देखो मैंने क्या किया, मैंने मान लो एसेट को खरीदने के लिए फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड दिया और पंद्रह हजार रुपए दिए, तो डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट पंद्रह हजार हो गया, परचेज प्राइस फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड हो गया, दोनों मिला के मैंने कितने दिए, मैंने दोनों मिला के फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड दिए। तो मैं क्या करूंगा, ये एसेट्स को फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड में मेजर करूंगा एज पर इंड एस 16, क्योंकि मेरा कॉस्ट लगा फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड, <clears throat> यानी property plant and equipment, all three property plant and equipment cumulatively, है ना, will be measured initially using cost model at rupees four lakh seventy five thousand. तो मैं देखा जाए तो एक सिंगल लाइन में ऐसे लिख सकता हूँ, PPE four lakh seventy five thousand to bank four lakh seventy five thousand. बोलो एग्री हो या नहीं हो? एग्री हो? हाँ, क्योंकि पीपीई के अंदर अब ये किस, इसके अंदर सब कुछ आ गए, इसके अंदर लैंड आ गया, मशीनरी आ गया, इंटेंजिबल एसेट्स आ गया, मैं इन तीनों को फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड में दिखा दूंगा। पर ऐसे आप दिखा नहीं सकते, आप एटलीस्ट ब्रेकअप करके बताओ। हम मान लेते हैं कि पीपीई के अंदर क्या है, इसके अंदर लैंड है, मशीन है, इंटेंजिबल एसेट्स है, मैं मानता हूं आपकी बात, मैं समझता हूं, मैं मानता भी हूं तीनों चीजें, पर हमें ब्रेकअप करके दिखाना पड़ेगा। तो हम ब्रेकअप कैसे करेंगे? हम सिंपल सी बात है, स्टैंड अलोन प्राइस में ब्रेकअप कर देंगे, जो उसका स्टैंड अलोन फेयर वैल्यू है उसे आपसे ब्रेकअप कर दो, बात खत्म। यानी ये जो फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड है, इस वैल्यू पे हमें तीनों आइटम को दिखाना है। तो हम सबसे बेस्ट रहेगा, जैसे ind as 115 भी मैंने पढ़ाया था स्टैंड अलोन प्राइस में, अब जैसे ट्रांजैक्शन प्राइस को एलोकेट करते थे स्टैंड अलोन वैल्यू पे, वैसे हम क्या करेंगे, इन तीनों के जो स्टैंड अलोन वैल्यू है, फेयर वैल्यू, कैरिंग अमाउंट से मतलब नहीं है, कैरिंग अमाउंट भाड़ में जाए वो तो कुछ भी हो सकता है, उससे क्या मतलब, इन तीनों के स्टैंड अलोन फेयर वैल्यू में हम एलोकेट कर देंगे। यानी जिस प्रोपोर्शन में इनका फेयर वैल्यू है उसी प्रोपोर्शन में आप क्या करो, फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड को एलोकेट कर दो। तो मैंने क्या किया, देखो फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड को three lakh divide by four forty, ninety divide by four forty, five lakh divide by four lakh forty thousand, उस हिसाब से हमने एलोकेट कर दिया, प्रो राटा एलोकेशन कर दिया हमने। तो हमें पता चल गया, देखो ब्रेकअप मिल गया हमें। और ये तीनों का टोटल क्या होगा पता है, फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही होगा। तो एसेट एक्विजिशन का मामला एकदम सिंपल है, आप क्या करो, जितना आपने प्राइस पे किया है उतना में आपका एसेट्स रिकॉर्ड होगा। तो आपने फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड अगर प्राइस पे किया है तो उसको आप तीनों में ब्रेकअप कर दो उसके स्टैंड अलोन फेयर वैल्यू में। हमने ब्रेकअप करके ये निकाल लिया हमने। अब हम क्या करेंगे, लैंड को दिखा देंगे जो ब्रेकअप वैल्यू है three two three eight six three, machinery nine seven one five nine, intangible asset five three nine seven seven, तो बैंक दिखा दिया। तो यही एंट्री देखो, ये एंट्री आपको एग्जाम में पास नहीं करना है, तो मैंने समझाने के लिए आपको किया, इससे आपको इजीली समझ में आ गया। अब इस पीपीई की जगह पे मैंने ये तीन आइटम्स तोड़ के लिख दिया, और टू बैंक तो वही का वही रहेगा आपका, ये रहा। तो ये एंट्री हमारी एसेट एक्विजिशन में होगी। तो एसेट एक्विजिशन में आप ध्यान रहे, आपको ये समझना है कि वहां पर ऐसा नहीं कि हम फेयर वैल्यू में लिख लेंगे, गुडविल वगैरह दिखा देंगे, नहीं, वहां पर हम ind as 16 लगाएंगे, एसेट एक्विजिशन में ind as 16 लगाएंगे। लेकिन अगर कोई बिजनेस कॉम्बिनेशन होता ही है, अगर इसके अंदर बिजनेस के सारे गुण होते तो हम बिजनेस कॉम्बिनेशन कैसे करते? तो वैसा सिचुएशन में तो हम क्या करते, सारे आइटम को फेयर वैल्यू में ही रिकॉर्ड करते, और जो कंसीडरेशन पे किया वो किया, डिफरेंस जो रहेगा वो गुडविल या कैपिटल रिजर्व दिखाया जाएगा, ये मैं पता है। अब मैं आपको एक नई चीज बताना चाहता हूँ। ind as 103 हमें ये कहता है कि जो भी आपका डायरेक्ट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है ना, आप उसको पीएनएल में दिखाओगे, आप ये कैपिटलाइज नहीं कर सकते। हालांकि ind as 16 के हिसाब से तो आप कैपिटलाइज कर सकते हो, पर ind as 103 के हिसाब से आपको ये अलाउड नहीं है। इसके पीछे का रीजन भी है, लॉजिक भी है, इसके पीछे का कारण ये कि आप ऑलरेडी सारे एसेट्स को फेयर वैल्यू में दिखा रहे हो, है ना। जो आप कंसीडरेशन दे रहे हो उसका डिफरेंस भी आप गुडविल तो दिखा ही रहे हो, है ना। और ये वाला डायरेक्ट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ये देखा जाए तो कभी आपका रिकवर होने वाला नहीं है। क्यों नहीं रिकवर होने वाला? क्योंकि आगे जाके जब आप बेचोगे तो जो बंदा खरीदेगा उसका भी ये डायरेक्ट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लगना ही है। तो स्टैंडर्ड जबकि ind as 103 में आपको अलाउ करता है कि फेयर वैल्यू में दिखाने को, वो कहता है कि आप ऑलरेडी फेयर वैल्यू में दिखा रहे हो, है ना। आप क्या करो, ये वाला जो भी आपका डायरेक्ट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लगता है, इसका मतलब होता है जैसे लीगल फी वगैरह हमारा लगता है, या हम सक्सेसफुल एक्विजिशन कर लिया, हमने बोला एम्प्लॉय आप लोग को बोनस देंगे, या जो दलाल वगैरह एजेंट लोग को लगाते थे ढूंढने पर फाइंडर फीस जो होता है, तो ये सारे जो भी एक्विजिशन करने से रिलेटेड जो भी हमारे डायरेक्ट कॉस्ट लगे, है ना, ये सारे जो भी डायरेक्ट कॉस्ट हमारे लगे वो मतलब ये वो डायरेक्ट कॉस्ट है जो नहीं लगते अगर हम एक्विजिशन नहीं करते तो। तो इससे रिलेटेड जो भी डायरेक्ट कॉस्ट हमारे लगे हम इसे पीएनएल में डालेंगे, सिंपल सी बात है। तो ind as 103 सेज कि जो भी आपका डायरेक्ट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आप पीएनएल में डाल, डालो। तो कहने का मतलब ये जो 15,000 हमारा बैंक से गया ना, हम सीधा क्या दिखाएंगे पता है, direct cost of acquisition PL के अंदर जाएगा ये टू, टू बैंक 15,000। यानी इसकी एंट्री सिंपल सी बात है ind as 103 के हिसाब से होगी, direct cost of acquisition to bank 15,000 रुपया, और ये खर्चा पीएनएल में आप ट्रांसफर करोगे। इसका आपका ind as 103 से कोई लेना देना नहीं, ind as 103 कहता है आप इसे पीएनएल में डालो, बात खत्म। तो ये हमने पीएल में डाल दिया। अब हम करेंगे क्या, अब हम ind as 103 अगर लगाते हैं तो जो हमारे एसेट्स हैं इन सबको तो हम फेयर वैल्यू में रिकॉर्ड करेंगे 4,40,000 में, तो फेयर वैल्यू में हम रिकॉर्ड करेंगे, है ना। तो आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स हमारा 4,40,000 का होगा, कंसीडरेशन हमने दिया 4,60,000, तो डिफरेंस 20,000 गुडविल होगा। वही हुआ यहाँ पर देखिए, आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स 4,40,000 का है, एनसीआई यहाँ पर कुछ है नहीं क्योंकि मान रहे हैं हमने 100% एक्वायर कर लिए, है ना, और कैश हमने दिया है 4,60,000, तो जो भी डिफरेंस है वो गुडविल होगा। अब आप चाहो तो यहाँ पर इस आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स की जगह ब्रेक करके थोड़ा सा डिटेल में दिखा सकता हूँ, वो भी मैं आपके लिए कर देता हूँ। देखो इसको कैसे कर सकते हैं।
आइडेंटिफाइबल नेट एसेट नहीं दिखाने की जगह आप ऐसे कर सकते हो, आप पीपी दिखा दीजिए और क्या machine, land machinery intangible asset, sorry आप दिखाइए लैंड मशीनरी इंटेंजिबल सबको फेयर वैल्यू में दिखाएंगे three lakh ninety thousand fifty thousand, ये हमने दिखा दिया है ना। तो ये तीनों मिला के फोर लाख फोर्टी थाउजेंड दिखाया, कैश हमने दिया four lakh sixty thousand, NCA तो है नहीं, तो डिफरेंस जो होगा वो गुडविल होगा, बात खत्म। तो वही मैंने थोड़ा शॉर्ट किया था, पहले आई नहीं लिख दिया था इन तीनों की जगह भी मैंने डिटेल में लिख दिया, लिख के खत्म। और सेकंड एंट्री तो मैंने आपको समझाया था, जो भी डायरेक्ट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है वो कहाँ जाएगा, पीएनएल में जाएगा। यहाँ पर तो आपको कोई परेशानी होगी नहीं। तो बोलो ना कितना सिंपल है, कितना आसान है। मैंने एसेट एक्विजिशन आपको एकदम अच्छे से समझा दिया, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आप एसेट एक्विजिशन के मामले में ind as 16 लगाओगे, initially measured at cost, cost है फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड, उसको फेयर वैल्यू के हिसाब से ब्रेकअप कर दो और दिखा के बैंक दिखा दो, गुडविल वगैरह का कोई काम नहीं है। ind as 103 होगा तो आपको तो ind as 103 से इसकी आपको फेयर वैल्यू में दिखाना है, तो सारे आइटम फेयर वैल्यू में दिखा दिया हमने, सारे आइटम फेयर वैल्यू में दिखा दिए, पैसे दिए इतने, डिफरेंस गुडविल हो गया, बस बात खत्म। तो कितना अच्छे से समझा दिया मैंने, बात खत्म, किस्सा खत्म। अब आगे मैं थोड़ी सी थ्योरी में बात करूंगा कि परचेज कंसीडरेशन का डिटर्मिनेशन हम कैसे करेंगे, कंटिंजेंट कंसीडरेशन के बारे में डिस्कस करूंगा, फिर स्टेप एक्विजिशन आपको पढ़ाऊंगा, इसके क्वेश्चन भी मैं आपको कराऊंगा, एंड उसके बाद आपको थोड़ा सा थ्योरी पढ़ाऊंगा, प्रैक्टिकल भी कराऊंगा, एंड उसके बाद सारे क्वेश्चन भी हम अच्छे से करेंगे। थोड़ा सा थ्योरी का ज्ञान मिल जाएगा ना तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन आप आराम से संभाल पाओगे। चलिए डिटर्मिनेशन ऑफ परचेज कंसीडरेशन अब हम निकालना सीखिए, मतलब हम डिटरमाइन करना सीख रहे हैं कि परचेज कंसीडरेशन में क्या क्या आएगा। सिंपल सी बात है, जो मैं आपको दूंगा, अगर मैं आपका बिजनेस एक्वायर करूंगा और बदले में जो भी मैं आपको दूंगा वो परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा होगा। मान लीजिए मैं आपको कैश दे रहा हूँ, मान लीजिए आपका मैंने बिजनेस के सेवेंटी परसेंट शेयर्स खरीद लिए, कंट्रोल आ गया मेरे पास, बदले में मैंने पता है क्या क्या किया, मैंने आपको टेन लाख रुपीज कैश दे दिए, मैंने आपको शेयर्स दे दिए, फेयर वैल्यू ऑफ शेयर्स थे फिफ्टीन लाख के, फिफ्टीन लाख के मैंने शेयर्स दे दिए आपको, मैंने आपको डिबेंचर्स दे दिए, मेरी कंपनी के डिबेंचर्स इशू कर दिए ट्वेंटी लाख रुपीज के, मैंने आपको मशीनरी वगैरह दे दिया टू लाख रुपीज का, है ना। तो ये सारे तो परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा है, मतलब कैश दिया वो भी परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा है, मशीनरी दिया वो भी परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा है, मैंने शेयर्स दिया वो भी परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा है, मैंने डिबेंचर्स दिया वो भी परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा है। तो जो भी इंस्ट्रूमेंट मैं आपको इशू करूंगा वो परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा होगा। और मान लीजिए जो नॉन कैश आइटम है, जैसे डिबेंचर्स देना, शेयर्स देना, एसेट्स देना, उसको हम क्या वैल्यू में लेंगे, फेयर वैल्यू में, जिस वैल्यू में मार्केट में ट्रेड कर रहा है फेयर वैल्यू में लेंगे। अब कैश का तो फेयर वैल्यू वही होता है और बाकी चीजों को किस में लेंगे, फेयर वैल्यू में लेंगे। ये तो सब चीजें आपको समझ में आ गई। इसके अलावा एक और चीज है, पता है मैं कितनी बार क्या करता हूँ, मान लीजिए मैं आपके बिजनेस का मेजोरिटी शेयर्स खरीद लूँ, खरीद रहा हूँ, सेवेंटी परसेंट शेयर्स खरीद रहा हूँ।
मैंने आपसे कहा कि मैं आपको कैश भी दूंगा, शेयर्स भी दूंगा, डिबेंचर्स भी दूंगा, और एक बात मैंने आपसे कह दिया, मैंने आपसे ये कह दिया कि आने वाले 2 सालों में या 3 सालों में अगर मेरी कंपनी ने अच्छा प्रॉफिट कमाया, यानी कुछ कुछ कंडीशंस है, कंटिजेंसीज है कुछ कुछ, आने वाले टाइम में अगर वो कंटिजेंसीज ओकर हो गई है ना, जो, जो, जो कंटिजेंट इवेंट है अगर वो ओकर हो गया, तो मैंने कहा कि मैं आपको एक्स्ट्रा से और 20 लाख रुपीस भी दूंगा। मतलब मैंने कंटिजेंट कंसीडरेशन भी रखा है जो मैं आपको दे भी सकता हूं, नहीं भी दे सकता हूं, वो डिपेंड करेगा on the future events. Future में अगर वो इवेंट ऑकर हुआ या नहीं हुआ, जो भी ये टर्म्स एंड कंडीशंस के हिसाब से। जैसे मैंने कह दिया कि अगर फ्यूचर में हमारी कंपनी ने करोड़ रुपए से ज्यादा का प्रॉफिट कमाया तो हम आपको 20 लाख रुपीस देंगे, नहीं कमाया तो नहीं देंगे। तो अब अगर मैं इंड एस 37 को रिलेट करूं तो ind as 37 कहता है कि जो भी किसी भी प्रकार की कंटिजेंसी अगर है तो वहां पर आप क्या करो, वहां पर आप देखो प्रोबेबिलिटी, अगर 50% से ज्यादा प्रोबेबल है तो आप उसका प्रोविजन बनाइए, अगर 50% से ज्यादा प्रोबेबल नहीं तो आप उसका प्रोविजन मत बनाइए। ये ind as 37 कहता है। पर ind as 103 उसको ओवरराइड कहता है, करता है। ind as 10 कहता है कि ind as 37 की बात नहीं सुनेंगे। आपने अगर किसी प्रकार का कंटिजेंट कंसीडरेशन देने का वादा किया है, भले उसकी प्रोबेबिलिटी 50% से कम हो चलेगा, आपको उसको फेयर वैल्यू में मेजर करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि फ्यूचर में अगर हमारी कंपनी ने बहुत अच्छा काम किया, प्रॉफिट वॉफिट अर्न किया, तो हम आपको 20 लाख देंगे। तो 20 लाख जो हम आपको देंगे ये दे भी सकते नहीं भी दे सकते, ये कंटिजेंट कंसीडरेशन है। और मान लो प्रोबेबिलिटी है आपको देने की सिर्फ 10%, सिर्फ 10% प्रोबेबिलिटी की हम आपको देंगे। तो ind as 37 तो कहता है कि ना जी ना प्रोविजन मत बनाओ, पर ind as 103 जो हम पढ़ रहे हैं for the purpose of business combination, Ind as 103 कहता है कि जो मैंने आपको कंटिजेंट कंसीडरेशन देने का वादा किया है उसका आज के डेट में फेयर वैल्यू क्या है, उसका आज की डेट में जितना फेयर वैल्यू ना उतना फेयर वैल्यू को हम पीसी में इंक्लूड करेंगे, उसका प्रोविजन बनाएंगे। कैसे पीसी में इंक्लूड करेंगे वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, हम उसका प्रोविजन बनाएंगे। मान लो अगर हमें लगता है कि उसका फेयर वैल्यू 2 लाख रुपीस है, जो मैंने 20 लाख रुपीस आपको देने का वादा किया, मान लो उसका फेयर वैल्यू 2 लाख रुपीस है, तो 2 लाख रुपीस जो है वो पीसी का हिस्सा बनेगा, हम उसका प्रोविजन बनाएंगे, वो परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा बनेगा। तो वही चीज यहां पर देखिए आप, fair value of the assets transferred including cash, equity interest हो सकता है, कोई भी प्रकार का लाइबिलिटीज जैसे डिबेंचर्स वगैरह, साथ ही साथ कंटिजेंट कंसीडरेशन भी आ गया। और जो कंटिजेंट कंसीडरेशन है वो हम क्या करेंगे, एक्विजिशन डेट में, जिस डेट में हमने आपका बिजनेस एक्वायर किया, एक्विजिशन डेट पे हम फेयर वैल्यू में मेजर करेंगे। उसके लिए मैंने एक एग्जांपल भी रख रखा हुआ, ये मैंने क्वेश्चन से उठाया है समझाने के लिए। देखो कंपनी ए ने एग्री किया है कि वो एडिशनल कंसीडरेशन देगा 7 लाख रुपीज का, कितना, ये 7 लाख रुपीस दे भी सकता हूं नहीं भी दे सकता हूं। If the cumulative profit of company B exceeds rupees 70 lakh over the next 2 years, यानी आने वाले 2 सालों में 70 लाख से ज्यादा प्रॉफिट हुआ तो ही देंगे, अदरवाइज नहीं देंगे। मतलब ये 7 लाख रुपीस दे भी सकते नहीं भी दे सकते, कंटिजेंट कंसीडरेशन है। अब क्या हुआ, at the acquisition date it is not probable प्रोबेबिलिटी नहीं है, पर फिर भी ind as 103 के हिसाब से भले वो प्रोबेबल ना हो, पर फिर भी उसको हम फेयर वैल्यू में मेजर करेंगे। देखो इसका फेयर वैल्यू उन्होंने बताया थ्री लाख रुपीस इसका फेयर वैल्यू है, तो इसका अगर three lakh rupees fair value है तो ind as 103 के हिसाब से even if it is not probable, contingent consideration अगर हमने कुछ देने का वादा किया है उसे हम फेयर वैल्यू में मेजर करेंगे, तो थ्री लाख रुपीस आपका पीसी का हिस्सा बनेगा। तो अगर मैं आपको बताऊं, मान लो एक छोटा सा बैलेंस शीट आपको बना के दिखा देता हूं। मान लो फॉर एग्जांपल मैंने आपका identifiable net assets fifty lakh rupees का लिया, ठीक है, और एनसीआई मान लो टेन लाख रुपीस का है, मैंने एट्टी परसेंट लिया, twenty percent NCI ten lakh rupees का है। मैंने आपको परचेज कंसीडरेशन में क्या दिया, कैश दे दिया मैंने आपको फोर्टी टू लाख रुपीस का, मान लो मैंने आपको कैश दे दिया फॉर एग्जाम्पल, और मैंने आपको ये कंटिंजेंट कंसीडरेशन देने का वादा भी किया है जो प्रोबेबल नहीं है, पर उसका फेयर वैल्यू आज की डेट में मान लो जैसे थ्री लाख है तो थ्री लाख है, तो ये थ्री लाख भी पीसी का हिस्सा बनेगा, ये थ्री लाख को हम प्रोविजन करके दिखा देंगे, ये दिया थोड़े ना, कैश से कम नहीं होगा, है ना, ये प्रोविजन बना के दिखा देंगे, ये भी पीसी का हिस्सा बनेगा। तो ये ये कैश जो दिया ये भी परचेज कंसीडरेशन है, ये प्रोविजन जो ये भी परचेज कंसीडरेशन है। तो परचेज कंसीडरेशन कितना दे रहे हैं, in the form of cash दे रहे हैं फोर्टी टू लाख, और जो हमारा ऑब्लिगेशन उसका फेयर वैल्यू थ्री लाख है, तो in the form of liability three lakh है, फोर्टी फाइव लाख का पीसी दे रहे हैं, है ना। तो देखो हमारे हाथ आया कितना, फिफ्टी माइनस टेन, फोर्टी लाख का नेट एसेट्स आया, और हम कंसीडरेशन दे रहे हैं फोर्टी फाइव लाख का, तो डिफरेंस फाइव लाख क्या होगा, गुडविल हो जाएगा। फाइव लाख का डिफरेंस आप देख लो, बैलेंस शीट मैच करें, इधर थर्टीन हुआ उधर भी थर्टीन, आपका बैलेंस शीट मैच कर रहा है। ये मैंने छोटा सा बैलेंस शीट आपको बना के दिखाया, देखो यहाँ पर मैंने प्रोविजन भी लिया, ये भी पीसी का हिस्सा है। तो वही चीज आपको समझाना था, कंटिंजेंट कंसीडरेशन भी मैंने आपको समझा दिया, और आगे एक क्वेश्चन कराऊंगा मैं आपको, एक कंसेप्ट और समझाना स्टेप एक्विजिशन, उसके बाद में TYK का क्वेश्चन नंबर वन कराऊंगा। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन की सबसे अच्छी बात क्या है, इसके अंदर स्टेप एक्विजिशन भी इंक्लूड हो जा रहा है, और इसके अंदर जो कंटिंजेंट कंसीडरेशन पार्ट है वो भी इंक्लूड हो जाएगा। तो ये मसालेदार बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मैं करवाऊंगा ये क्वेश्चन आपको, एंड उससे पहले मैं आपको स्टेप एक्विजिशन पढ़ा देता हूँ। चलो स्टेप एक्विजिशन अब हम समझते हैं, बहुत ही आसान है भी। कैसे स्टेप एक्विजिशन का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि स्टेप वाइज आपने एक्विजिशन किया, मैंने एक साथ आपकी कंपनी का कंट्रोल नहीं लिया। मान लो फॉर एग्जांपल मैंने स्टार्टिंग में आपकी कंपनी के सिर्फ थर्टी परसेंट शेयर्स खरीदे, तो बताओ अगर मैं आपकी कंपनी के थर्टी परसेंट शेयर्स खरीदूंगा तो क्या मेरे पास कंट्रोल आ जाएगा? नहीं आएगा। अगर मैं आपकी कंपनी का थर्टी परसेंट शेयर्स खरीदूंगा तो मेरे पास क्या आएगा? सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस आएगा, जिससे मैं एसोसिएट्स का रिश्ता बना सकता हूं। मैं इसे इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स दिखाऊंगा, और कंसोलिडेशन पर्पस के लिए हम ind as 28 लगाते हैं, जिसमें हम इक्विटी मेथड अप्लाई करते हैं, ठीक है। इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स मैं इसको मेजर करके दिखाऊंगा। जब मेरे पास कंट्रोल आएगा तभी तो मैं बिजनेस कॉम्बिनेशन करूंगा। तो वही हुआ, स्टार्टिंग में मान लो फर्स्ट अप्रैल 2001 को मैंने क्या किया, आपकी कंपनी के, मैं हूं मान लो एबीसी, आप हो एक्सवाईजेड, मैं हूं एबीसी, आप हो एक्सवाईजेड, मैंने आपकी कंपनी के थर्टी परसेंट शेयर्स खरीदे एट लाख रुपीस में, कंट्रोल नहीं आया तो मैं अपने बैलेंस शीट में पता है कैसे दिखाऊंगा, मेरे बैलेंस शीट में क्या होगा आपको मैं बता देता हूं। देखो मेरे पॉकेट से पैसे जाएंगे कितने, कैश मेरा जाएगा आठ लाख रुपया, तो एट लाख रुपीस मेरा कैश जाएगा।
कैश कम हो जाएगा और मैं इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट दिखा दूंगा 8 लाख रुपीस का। 8 लाख रुपीस का मैं क्या दिखा दूंगा, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट दिखा दूंगा। यानी स्टार्टिंग में हम क्या करते हैं, कॉस्ट अप्रोच लगाते हैं, कॉस्ट में मेजर कर देते हैं, जितना पैसा गया उतना का इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स दिखा दिया। और इंड एस 27 की बात करें तो वो हम कॉस्ट में उसको रख देते हैं। और अगर इंड एस 28 की बात करें कंसोलिडेशन पर्पस के लिए, तो हम उसमें क्या करते हैं, इक्विटी मेथड लगाते हैं। यानी आगे जब जब वो कंपनी कमाएगी उसका शेयर ऑफ हिस्सा हम अपने बुक्स में दिखाते रहते हैं। तो वो सारी चीजें वहां पर अभी हम ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, I hope उतना तो आपको पता होगा। आगे देख लेते हैं, फिर भी मैं आपको जितना होगा मैं समझा दूंगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। अब देखो फर्स्ट अप्रैल 2002 को एक साल के बाद मैंने मान लो एबीसी लिमिटेड में हूं, मैंने अनदर 40% शेयर्स खरीद लिया 20 लाख रुपीस कैश देके। पहले मेरे पास 30% शेयर्स था ही, अब मैंने और 40% शेयर्स खरीद लिया तो टोटल मिला के कितना हो गया, 70% हो गया। मतलब कंट्रोल आ गया मेरे पास। स्टेप वाइज आया, पहले 30% खरीदा फिर 40% खरीदा तो 70% हो गया ना। तो फर्स्ट अप्रैल 2002 को क्या हुआ, कंट्रोल एस्टैब्लिश हो गया है। फर्स्ट अप्रैल 2002 को कंट्रोल एस्टैब्लिश हो गया, मतलब मुझे बिजनेस कॉम्बिनेशन अकाउंटिंग करना पड़ेगा। तो पता है जिस दिन आपका कंट्रोल एस्टैब्लिश हो जाता है हम क्या मानते हैं, हम ये नहीं मानते कि हमने 40% खरीदा, हम ये मानते हैं हमने 70% खरीदा। कैसे पता है, हम पहले ये जो 30% हमने पहले से खरीद रखा था ना, मतलब क्या हुआ, पहले मैंने 30% खरीदा फिर मैंने 40% खरीदा, टोटल हुआ 30 प्लस 40 70। हम पता है इसमें क्या समझते हैं, हम ये समझते हैं कि जो पहले 30% खरीदा उसको मान लो बेच दिया और उसके बाद हम कहेंगे हमने 70% पूरा खरीदा। इस तरीके से हम करते हैं। तो हम क्या करते हैं, जो पुराना हमारा इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स है उसको हम मानते कि हमने फेयर वैल्यू में सोल्ड कर दिया। उसको हम क्या मानते हैं कि हमने फेयर वैल्यू में सोल्ड कर दिया। वो हम कैसे करते हैं वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। तो आप देखो, जिस दिन मैंने कंट्रोल एक्वायर किया उस दिन जो मेरा पहले से 30% इंटरेस्ट होल्ड किया हुआ था उसका फेयर वैल्यू 15 लाख हो गया मान लो। ये देखो fair value previously held 30% interest 15 lakh हो गया। तो हम क्या समझेंगे, मतलब देखा जाए तो मतलब आपको ये समझना है कि कंट्रोल हासिल करने के लिए आपने कितने पैसे लगाए। एक तो 15 लाख रुपीस का आपके पास ऑलरेडी 30% इंटरेस्ट था फेयर वैल्यू में, ये 15 लाख एक गया आपका, और दूसरा 20 लाख रुपीस अपने कैश दिया, तो देखा जाए तो 35 लाख रुपीस हम परचेज कंसीडरेशन मानते हैं यहाँ पर। तो इसका करने का तरीका भी है, देखो यहाँ पर आपको सबसे पहली बात एक्विजिशन डेट पे आपको एक और चीज चाहिए होता है, ऑब्वियसली बात है उस दिन बिजनेस कॉम्बिनेशन करोगे तो आपको ये भी चाहिए कि आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स कितना है उस दिन। उस दिन जो जिस कंपनी को आप एक्वायर करो उस कंपनी का टोटल एसेट्स एंड लाइबिलिटीज मिला के फेयर वैल्यू कितने का है, ये देखो 42 लाख का fair value of assets and. तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, हम स्टेप वाइज मैं आपको समझाऊंगा जो आपको एग्जाम में भी करना है। सबसे पहला स्टेप में हम क्या करते हैं, जो हमारा प्रीवियसली हेल्ड इंटरेस्ट है ना 30%, उसे हम फेयर वैल्यू में मेजर करते हैं और जो भी डिफरेंस होता है वो हम पीएनएल में दिखा देते हैं। तो आप देखो आपका investment in associates 8 lakh rupees का था, हम इसे पहले फेयर वैल्यू में लेके जाएंगे।
कितना? 15 लाख इसका फेयर वैल्यू है, तो मैं कितना बढ़ाना पड़ेगा? 8 लाख रुपए का सामान 15 लाख रुपए हो गया, 7 लाख रुपीस बढ़ गया आपका, तो फेयर वैल्यू इंक्रीज हुआ 7 लाख का। तो हम क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स को 7 लाख से बढ़ाएंगे और corresponding effect profit and loss में दिखाएंगे, investment in associates to profit and loss. कैसे 15 लाख हो गया, पहले 8 लाख था, 15 लाख हो गया, तो 7 लाख का फायदा जो है पीएनएल में दिखा देंगे। तो आप मुझे बताओ, ये एंट्री पास करने के बाद आपका इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स का कैरिंग अमाउंट अब 8 लाख नहीं दिखेगा, अब रिवाइज कैरिंग अमाउंट आपका 15 लाख दिखेगा, क्योंकि आपने और 7 लाख से इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स को डेबिट कर दिया। तो देखिए revise carrying amount of investment in associates कितना होगा, 15 लाख रुपया होगा, 8 लाख प्लस 7 लाख 15 लाख रुपीस हो जाएगा। और इसका मैंने बैलेंस शीट में भी इफेक्ट रखा। पहले मेरा investment in associates 8 lakh rupees का था, अब मैं क्या करूंगा, फेयर वैल्यू इंक्रीज 7 लाख का हुआ, उसका कॉरेस्पॉन्डिंग पीएल में इफेक्ट दिखा दिया, अब मेरा इन्वेस्टमेंट जो है वो 15 लाख का होगा। तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा, जो मेरा पुराना प्रीवियसली हेल्ड इंटरेस्ट है उसे मैं फेयर वैल्यू में लेके जाऊंगा और जो भी डिफरेंस है वो पीएनएल में दिखा दूंगा। अब मेरा इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स कितने का, 15 लाख रुपए। अब मैं क्या करूंगा, ये रिश्ता को करूंगा खत्म, इसलिए तो मैंने पीएनएल में डाला, क्योंकि अब मेरा इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स का रिश्ता हो जाएगा खत्म, अब मेरा नया रिश्ता चालू होगा पेरेंट सब्सिडरी का। क्योंकि पहले मेरे और आपके बीच में रिश्ता था क्या चीज का, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस का। आप मेरे एसोसिएट्स था, मैं आपकी कंपनी में सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस कर रहा हूं विद 30% इंटरेस्ट, बट अब, अब मैं आपकी कंपनी का पुराना रिश्ता को करूंगा टाटा बाय बाय, अब मेरा नया रिश्ता चलेगा पेरेंट सब्सिडरी का, आप मेरे सब्सिडरी कहलाओगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हम ये पुराना जो हमारा 15 लाख का इन्वेस्टमेंट है उसे हम डी रिकॉग्नाइज करेंगे, है ना, और कैश जितना दे रहे वो भी हम दिखाएंगे। और हम अब चलो समझा दूंगा मैं आपको, देखो एकदम सिंपल वे में आपको समझा रहा हूँ, बैलेंस शीट के थ्रू मैं आपको समझा रहा हूँ। मान लो एनसीआई को मेजर करेंगे proportionate share of net assets, NCI को देखो कंट्रोल हासिल हो गया। हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो ये वाला एंट्री पास करना ही सही रहेगा। एक बार रुक जाओ, मैं आपको समझा रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स ही दिखाऊंगा। मेरे पास आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स आया कितने का, 42 लाख रुपीस का मेरे पास आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स आया। इसमें एनसीआई का हक कितना है, उनके पास 30% इंटरेस्ट है, तो एनसीआई का हक हो गया 12,60,000। एकदम सिंपल रखते, एकदम सिंपल, ठीक है। आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स मेरे पास 42 लाख का आया, जिसमें से 12,60,000 तो एनसीआई को एलोकेट कर दिया, तो मेरे खाते में कितना आया 42 लाख। ये 100% नेट एसेट्स है, ध्यान रखना, ये 100% नेट एसेट्स है सब मिला के टोटल, ठीक है। तो 42 लाख का नेट एसेट्स मुझे मिला, जिसमें से मैंने 12,60,000 तो एनसीआई का खाता में रहेगा, उनको एलोकेट कर देंगे। ट्वेंटी लाख, ट्वेंटी नाइन लाख फोर्टी थाउजेंड का नेट एसेट्स मुझे मिल रहा है। बदले में मैं क्या गवा रहा हूँ, देखो बदले में एक तो मैं कैश दे रहा हूँ 20 लाख रुपीस, दूसरा मेरा इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स भी तो डी रिकॉग्नाइज होगा। ये भी देखा जाए तो एक एसेट जा रहा है मेरा, कैश जा रहा है, इसके अलावा एक एसेट्स भी तो जा रहा है। एक एसेट हुआ करता था इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट जो मेरे बुक में था 15 लाख का, अब इसको मैं डी रिकॉग्नाइज करूंगा क्योंकि इसके जगह अब मैं एक एक एसेट्स को इंडिविजुअली दिखाऊंगा, एक एक लाइबिलिटी को इंडिविजुअली दिखाऊंगा, ये देखिए, और एनसीआई दिखाऊंगा। तो इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स का रिश्ता खत्म, तो इसको भी फेयर वैल्यू में डी रिकॉग्नाइज करते हैं। इसी वजह से हमने पहले क्या किया, इसको फेयर वैल्यू में लेके गए, कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट पीएल में दिखा दिया। अब जितना फेयर वैल्यू उतना मैं डी रिकॉग्नाइज किया। एक बार इसे मैं मिटा रहा हूँ। अब देखो मेरी बात सुनो, मेरे पास आया कितना, 29,40,000 का शेयर ऑफ नेट एसेट्स आया। मैंने पीसी कितना दिया, 20 लाख कैश दिया, 15 लाख का investment in associate de recognise हो गया मेरा, है ना। यानी 35 लाख रुपीस मैंने देखा जाए तो कंसीडरेशन दिया, तो कितना ज़्यादा दिया मैंने, 5,60,000 ज़्यादा दिया। तो ये जो 5,60,000 मैंने ज़्यादा दिया ये मेरा क्या होगा, गुडविल होगा। अब बताओ ये गुडविल पार्शियल गुडविल होगा कि फुल गुडविल? पार्शियल गुडविल होगा। क्यों? क्योंकि एनसीआई को मेजर कर रहे हैं प्रोपोर्शनेट नेट एसेट्स मेथड में। अगर वही हम एनसीआई को मेजर करते फेयर वैल्यू में, तब ऐसे सिचुएशन में आपका फुल गुडविल होता। तो आप बताओ समझ में आया यानी हाँ सर समझ में आ गया, कुछ नहीं है। स्टेप एक्विजिशन के मामले में जो प्रीवियसली हेल्ड इंटरेस्ट होता है उसको हमें फेयर वैल्यू में लेके जाना होता है और जो भी डिफरेंस है वो पीएनएल में दिखाते हैं, बात खत्म। और फिर बाद में हम क्या करेंगे, जब हम कंट्रोल लाएंगे तो आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स दिखाया जाएगा, एनसीआई दिखाया जाएगा, जो भी कंसीडरेशन दे रहे in the form of cash या फिर in the form of investment in associates, ये डी रिकॉग्नाइज हुआ, ये दोनों पीसी का हिस्सा है, ये 35 लाख का हमने कंसीडरेशन दिया, डिफरेंस आपका गुडविल बन गया आपका। तो यहाँ पर बात खत्म, किस्सा खत्म। तो चलिए ये चीज आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गई यहाँ पर। अब मेरी बात सुनो, अब जर्नल एंट्रीज हम कैसे पास करेंगे इसके, इसका जर्नल एंट्रीज देखो दो एंट्री होगा, एक तो मैंने ऊपर पास कर ही दिया, पर फिर भी आप बोलोगे तो मैं एक साथ पास करके दिखा देता हूँ आपको। दो एंट्री इसका पास होगा, एक तो पहले कर दिया था ऐसे भी, चलो फिर भी मैं वापस से जर्नल एंट्रीज आपको दिखा देता हूँ क्या क्या होगा। देखो पहली जर्नल एंट्री तो यही होगी कि आपको इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स को फेयर वैल्यू में लेके जाना है। कितना, 8 लाख था, 15 लाख पे लेके जाना है, यानी 7 लाख से बढ़ाना है। ये एंट्री पास करते अब आपका इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स 15 लाख का हो जाएगा। फिर नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करोगे, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आप ये करोगे कि आप अब कंट्रोल आपके हाथ में आ गया तो एसेट्स पूरा दिखाओगे, एनसीआई दिखा दोगे 30% आपका, कंसीडरेशन जो आपने दिया ये हमने दिखा दिया, 20 लाख कैश दिया, investment in associate de recognise किया 15 लाख का, जो डिफरेंस है वो हमने गुडविल दिखा दिया। ये दो एंट्री हम पास करते हैं। आपको बता दूं आईसीआई इसको शॉर्टकट वे में पास करता है। वो क्या करता है, एक सिंगल एंट्री पास करता है। वो पहले investment in associates to PL नहीं दिखाते। हालांकि हुआ क्या, पहले मैंने इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स को 7 लाख से बढ़ाया, फिर बाद में मैंने पूरा का पूरा 15 लाख से घटाया। आईसीआई क्या करता है, शॉर्टकट लगाता है, वो उसमें कंसेप्ट कम रहता है, शॉर्ट ज्यादा रहता है, तो वो वैसा शॉर्टकट क्या काम का। आईसीआई कहता है आप एक काम करो, आइडेंटिफाइबल नेट एसेट दिखा दो सीधा 42 लाख का, एनसीआई दिखा दो आप twelve lakh sixty thousand, thirty percent जो आपको दिखाना नेट एसेट्स का, ये दिखा दो। कंसीडरेशन आपने कितना दिया, कंसीडरेशन आपने एक तो कैश दिया ट्वेंटी लाख का, और आपका जो इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स जो है ना डी रिकॉग्नाइज आप करोगे, वो आप कैरिंग अमाउंट ही डी रिकॉग्नाइज करो, और बाकी का पीएल आप सीधा दिखा दो सेवन लाख का, है ना। और गुडविल आपका बैलेंसिंग फिगर आपका गुडविल आ जाएगा कितने का, फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड का आ जाएगा। मतलब आईसीएआई ने कुछ नहीं किया, इन्होंने पीएल सीधा यहाँ पर दिखा दिया। हमने ऐसा नहीं किया, हमने पहले investment in associates to PL दिखाया, फिर बाद में हमने पूरा डी रिकॉग्नाइज किया। पर ये क्या करे देखो, डेबिट सेवन लाख हो रहा है, क्रेडिट फिफ्टीन लाख हो रहा है, डेबिट और क्रेडिट का नेट इफेक्ट कितना आएगा, एट लाख ही होगा, इन्होंने सीधा एट लाख दिखाया। मतलब हमने ज्यादा डिटेल दिखाया, मेरे हिसाब से ये ज्यादा सही है। पर आपको एग्जाम में अगर ये ध्यान में रहे तो आईसीएआई के हिसाब से चले जाना, आप दो एंट्री पास करने की जगह एक सिंगल एंट्री पास कर देना आईसीएआई के हिसाब से, वो भी मैंने आपको समझा दिया यहाँ पर। तो बोलो समझ में आया? यानी हाँ सर ये वाला थोड़ा कंसेप्चुअल नहीं बैठता है, पर याद रहे तो अच्छी बात है। कंसेप्चुअल ये बैठता है कि पहले एसोसिएट्स को फेयर वैल्यू में लेके जाइए, डिफरेंस है वो पीएनएल में जाएगा, और फिर बाद में जितना फेयर वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट है वो पूरा का पूरा डी रिकॉग्नाइज होगा। ये दोनों पीसी का हिस्सा है, ये भी पीसी है, ये भी पीसी है। तो देखो ये सेवेंटी परसेंट के लिए पीसी है और ये बाकी एनसीआई तो थर्टी परसेंट का है ही। तो देखो एकदम अच्छे से मैंने समझा दिया यहाँ पर आपको। अब अगर आप बोलोगे सर अगर मान लो एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर करते तो क्या करते, सिंपल सी बात है, तब हम देखते हैं एनसीआई कितना में मेजर होता, तब हम देखते कि अगर फोर्टी परसेंट के लिए ट्वेंटी लाख रुपए कैश दिया जा रहा है, कंट्रोल प्रीमियम को अगर आप इग्नोर करो, फोर्टी परसेंट के लिए ट्वेंटी लाख दिया जा रहा है, तो थर्टी परसेंट का कितना होगा फेयर वैल्यू, पंद्रह लाख होगा। हम एनसीआई को कितने में दिखाते हैं, एनसीआई को ट्वेल्व लाख सिक्सटी थाउजेंड की जगह फिफ्टीन लाख में दिखाते हैं, क्योंकि एनसीआई थर्टी परसेंट है। तो अगर फोर्टी परसेंट के लिए ट्वेंटी लाख आज के डेट में दिया जा रहा है तो थर्टी परसेंट के लिए कितना दिया जाएगा, फिफ्टीन लाख। और अगर ये पंद्रह लाख होगा तो ऐसे सिचुएशन में गुडविल भी आपका बढ़ जाएगा, कितना, टू लाख फोर्टी थाउजेंड से इसको बढ़ाओगे गुडविल भी टू लाख फोर्टी थाउजेंड से बढ़ जाएगा आपका, क्योंकि ट्वेल्व लाख सिक्सटी थाउजेंड की जगह फिफ्टीन लाख अगर आप एनसीए दिखाओगे तो गुडविल आपका कॉरेस्पॉन्डिंग कितना हो जाएगा, एट लाख का हो जाएगा, फिर ये फुल गुडविल बन जाएगा। तो वो मुझे बताना नहीं, मैंने एक बार आपको समझा दिया कि इसी में अगर आप एनसीआई को फेयर वैल्यू में रखते तो क्या होता, वो मैंने आपको बता दिया। चलो अगर फिर भी आप बोलोगे तो फटाफट से एक बैलेंस शीट बना देता हूँ, एनसीआई एट फेयर वैल्यू। देखो आईएनए हम कितना दिखाएंगे, फोर्टी टू लाख आईएनए है। एनसीआई हम कितना दिखाएंगे, हम बोलेंगे ट्वेंटी लाख अगर फोर्टी परसेंट खरीदने के लिए हमने अभी दिया, क्योंकि थर्टी परसेंट तो पहले से था, तो थर्टी परसेंट एनसीआई का कितना होगा हमारा, पंद्रह लाख आएगा। तो एनसीआई पंद्रह लाख हो गया। कंसीडरेशन में हम कैश दे रहे हैं ट्वेंटी लाख, है ना, और इन्वेस्टमेंट डी रिकॉग्नाइज करें पंद्रह लाख का, तो बाकी का बैलेंसिंग फिगर क्या होगा, गुडविल होगा। तो गुडविल आप देख लो इधर फिफ्टीन है, फिफ्टीन फोर्टी टू ट्वेंटी यानी ट्वेंटी टू कितना आ रहा है।
थर्टी फाइव आ रहा है, थर्टी फाइव सेवन और इधर सेवन फिफ्टीन एट लाख आएगा, गुडविल एट लाख आ गया। और इसी के अंदर मैं आपको समझा देता हूँ, फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड पेरेंट का गुडविल है और two lakh forty thousand NCI का गुडविल है, है ना। ये आपका फुल गुडविल हो गया। और समझ लो ना, सेवेंटी परसेंट का गुडविल बन रहा है पेरेंट का, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, थर्टी परसेंट एट थ्री जा टू फोर्टी, क्योंकि अब अब तो पेरेंट का तो सेवेंटी परसेंट हिस्सा ही है पूरा, थर्टी परसेंट एनसीआई का, तो ब्रेकअप मैंने दिखा दिया। तो बात करता मैंने एनसीआई को फेयर वैल्यू में भी करके दिखा दिया, और ये कंसेप्ट मैंने स्टेप एक्विजिशन अब आपको मैंने समझा दिया ना। अब आप रेडी हो फाइनली क्वेश्चन नंबर वन करने के लिए। अब आपको एकदम सिंपल लगेगा, फटाफट कराऊंगा मैं आपको, एकदम भी टाइम नहीं लगाएंगे। देखो कंपनी ए और कंपनी बी पावर बिजनेस में, कंपनी ए ऑलरेडी होल्ड करता है twenty five percent shares of the company B, twenty five percent shares already hold करता है। अब क्या हुआ, फर्स्ट नवंबर को, फर्स्ट नवंबर को कंपनी ए ने फर्दर सिक्सटी फाइव परसेंट खरीदा, पहले से पच्चीस परसेंट था और सिक्सटी फाइव खरीद लिया, तो टोटल नाइन्टी परसेंट हो गया। तो एनसीआई का कितना रहेगा, टेन परसेंट रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, हमारा नाइन्टी परसेंट एनसीआई का टेन परसेंट रहेगा, thereby resulting in a total holding of ninety percent. अब हमने कंसीडरेशन क्या क्या दिया, देखो कैश दिया फिफ्टी नाइन लाख का, तो मैं पीसी नीचे बताते जा रहा हूँ। देखो कैलकुलेशन ऑफ पीसी, कैश दिया मैंने फिफ्टी नाइन लाख का, ये रहा, मैंने वन लाख शेयर्स भी इशू किया है जिसका मार्केट प्राइस एक शेयर का दाम टेन रुपीज है, तो ये भी तो पीसी है। तो वन लाख शेयर्स दिया into rupees ten market price, ten lakh rupees का मैंने शेयर्स दिया है, ये रहा टेन लाख रुपीज आ गया। इसके अलावा देखो कंटिंजेंट कंसीडरेशन, वही मैंने इसका एक्सट्रैक्ट निकाल के समझाया था कि सेवन लाख का कंसीडरेशन देने का वादा है कि अगर प्रॉफिट आने वाले दो सालों में सेवेंटी प्लस जाएगा, हालांकि ये प्रोबेबल नहीं है, लेकिन इसका फेयर वैल्यू थ्री लाख है, तो थ्री लाख पीसी का हिस्सा बनेगा। तो आपका थ्री लाख देखो कंटिंजेंट कंसीडरेशन में लाइबिलिटी थ्री लाख पीसी का हिस्सा बना, ये भी मैंने ले लिया। इसके अलावा और क्या, ट्रांजेक्शन कॉस्ट, मैंने कहा था ना बिजनेस कॉम्बिनेशन में ट्रांजेक्शन कॉस्ट सीधा पीएनएल में जाएगा, direct cost of acquisition transaction cost कहाँ जाएगा, पीएनएल में जाएगा, ये मैंने पहले भी बता दिया था आपको। ये आप सीधा पीएनएल में दिखा लोगे, इसका ind as 103 से कोई लेना देना नहीं, सीधा पीएनएल में दिखाओगे। यानी ये क्या होगा, transaction cost to bank one lakh दिखाओगे, और ट्रांजेक्शन कॉस्ट जाएगा कहाँ पर, पीएनएल में जाएगा, पीएल टू ट्रांजेक्शन कॉस्ट, ये आपका पीएनएल में जाएगा। ठीक है, बात खत्म। अब देखो एनसीआई इन्होंने बोल दिया, इसका फेयर वैल्यू में बता दिया सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड बोला कि एनसीआई का फेयर वैल्यू है। फिर इन्होंने हमें बताया कि प्रीवियसली हेल्ड जो नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, पहले से आप जो पच्चीस परसेंट होल्ड करते थे ना, उसका इन्होंने बोला कि आज का डेट में तो इन्होंने बोला कि कैरिंग अमाउंट सिक्स लाख है, आज के डेट में इसका कैरिंग अमाउंट सिक्स लाख है, पर फेयर वैल्यू इसका ट्वेंटी लाख है। तो हम क्या करेंगे, पहले फेयर वैल्यू में लेके जाएंगे, मतलब पहले से इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स हमारे बुक्स में सिक्स लाख का दिख रहा है, हमारे बुक्स में पहले से इक्विटी मेथड के हिसाब से जो बुक्स में हमारा दिख रहा है वो सिक्स लाख का दिख रहा है, लेकिन इसका फेयर वैल्यू जो है, इसका फेयर वैल्यू जो है कितना, ट्वेंटी लाख रुपीस का है, तो फेयर वैल्यू उसका ट्वेंटी लाख का है, तो ये भी तो पीसी का हिस्सा बनता है ट्वेंटी लाख का जो फेयर वैल्यू मैंने कहा था ना, ये भी पीसी का हिस्सा बनेगा क्योंकि हम इतना का investment in associates de recognise कर रहे हैं, तो ये ट्वेंटी लाख रुपीस भी आएगा। तो इसका मैंने आपको एकदम सिंपल तरीके से बताया था। पहले आप क्या करोगे, जो सिक्स लाख से ट्वेंटी लाख हो रहे हैं, फोर्टीन लाख का इंक्रीमेंट हो रहा है, आप उसका एंट्री पास करोगे कैसे, investment in associates to PL. तो मैं पहले दिखाऊंगा investment in associates to PL fourteen lakh rupees का मैं दिखा दूंगा। उसके बाद मैं क्या करूंगा, इसके बाद मैं आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स मैं अपना कंट्रोल आया उसकी एंट्री पास करूंगा। आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स कितने का है, दिया हुआ है क्या, ये देखो दिखा हुआ है, आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स दिया हुआ है हमें सिक्सटी लाख का। मैं आइडेंटिफाइबल नेट एसेट सिक्सटी लाख का दिखा दिया। एनसीआई में कितना दिखाऊंगा, एनसीआई जबकि इन्होंने फेयर वैल्यू दिया है, हम एज्यूम कर लेते कि फेयर वैल्यू में हमें एनसीआई को मेजर करना है। हालांकि प्रोपोर्शनेट भी हम चाहे तो कर सकते हैं, अगर प्रोपोर्शनेट करते हैं एनसीआई को तो एनसीआई के पास टेन परसेंट है, तो सिक्सटी लाख का टेन परसेंट वैसे भी सिक्स लाख होता, और इन्होंने एनसीआई सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड दिया। हाँ देखो एनसीआई फेयर वैल्यू सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, अगर एनसीआई प्रोपोर्शनेट मेजर करते हैं तो आप सिक्सटी लाख का टेन परसेंट सिक्स लाख लेते हैं, बट जबकि हम एनसीआई को फेयर वैल्यू में मेजर कर रहे हैं, हम सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड क्वेश्चन में दिया हुआ हमने ले लिया। अब कंसीडरेशन हम क्या दे रही है, देखो ये पीसी है सारा, ये सारा का सारा पीसी है। हम पीसी क्या क्या दे रहे हैं, कैश दे रहे हैं फिफ्टी नाइन लाख का, ये देखो फिफ्टी नाइन लाख का कैश दे रहे हैं, शेयर्स दे रहे हैं हम टेन लाख रुपीस का, जो प्रोविजन बनाएंगे ना कंटिंजेंट कंसीडरेशन का थ्री लाख का, ये कंटिंजेंट कंसीडरेशन का प्रोविजन हमने बता दिया, ये दे रहे हैं। और investment in associate de recognise twenty lakh का, क्योंकि अब ट्वेंटी लाख का हो चुका है, फोर्टीन लाख प्लस करके ट्वेंटी लाख का बना दिया, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट ट्वेंटी लाख का डी रिकॉग्नाइज करेंगे, जो भी डिफरेंस आएगा वो गुडविल हो जाएगा। हाँ सिंपल है, वापस से रिपीट कर रहा हूँ। पहले तो आप सिक्स लाख से ट्वेंटी लाख में पहुंचाने के लिए इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स को फेयर वैल्यू में मेजर करोगे, तो फोर्टीन लाख आपका प्रॉफिट एंड लॉस में चला गया, आपका इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स अब ट्वेंटी लाख का दिखेगा। अब हम क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स का रिश्ता को करेंगे खत्म, तो इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट जो ट्वेंटी लाख का आपका दिख रहा है वो डी रिकॉग्नाइज हो जाएगा, है ना। कैश शेयर्स प्रोविजन वो भी हम दिखा देंगे और डिफरेंस आपका गुडविल हो जाएगा। आईसीए सिंगल एंट्री पास करते हैं। आईसीए क्या कहते हैं, आईएनए दिखाओ सिक्सटी लाख, एनसीए इतना रहेगा, कैश शेयर्स प्रोविजन तो वही रहेगा। वो क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट सिक्स लाख दिखाता है, पीएल फोर्टीन लाख दिखा के एक एंट्री को चुरा के वो एक साथ ही दिखा देते हैं। ये आईसीए की एंट्री है। और मैंने कहा था ना ट्रांजेक्शन कॉस्ट वाला जो हमारा लगा है डायरेक्ट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, वो तो ट्रांजेक्शन कॉस्ट टू बैंक जाएगा। सीधी सी बात है, बात खत्म यहाँ पर। अब मैं आपको एक बार बैलेंस्ड अप्रोच से भी समझाने की चाहत रखता हूँ। मैं देखो मैं आपको समझा दे रहा हूँ। देखो मेरा पहले बुक्स में क्या था, सिक्स लाख का मैंने पैसा दिया था शुरुआत में, जो भी दिया था, और मेरा इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स भी सिक्स लाख का, ठीक है बुक्स में। अब ये बैंक नहीं भी मानो तो आपके बुक्स में आज के डेट में सिक्स लाख का इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स है, लेकिन इसकी फेयर वैल्यू आज की डेट में हो गई है ट्वेंटी लाख। तो मैं फोर्टीन लाख से इंक्रीज करूंगा और पीएनएल में फोर्टीन लाख दिखा दूंगा मैं। इससे मेरा अब इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स कितने का हो जाएगा, ट्वेंटी लाख का मेरा इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट दिखेगा। अब मैं क्या करूंगा पता है, मैं आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स दिखाऊंगा। अब मैं मुझे बैलेंस शीट बनाना है तो मैं आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स, या फिर मैं ऐसा कर सकता हूँ, एक बार रुक जाऊँ, मैं अलग से नया बैलेंस शीट बनाता हूँ। ये तो मेरा बैलेंस शीट रहेगा ही, मैं अलग से एक बैलेंस शीट बना, तब ज़्यादा क्लैरिटी रहेगी। देखो मेरे पास आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स कितने का है, सिक्सटी लाख का आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स है। एनसीआई में दिखा दूंगा फेयर वैल्यू में सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये मैंने दिखा दिया। तो मेरे हक में कितना आ रहा है, सिक्सटी लाख का आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स था, उसमें से seven lakh fifty thousand NCI को एलोकेट कर दिया, वो भी फेयर वैल्यू में, तो फिफ्टी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का शेयर ऑफ नेट एसेट्स है। अब मैं पीसी क्या दे रहा हूँ, मैं पीसी क्या क्या दे रहा हूँ, in the form of cash दे रहा हूँ मैं। कितना कैश मैंने दे दिया, फिफ्टी नाइन लाख का मैंने कैश दे दिया। मैंने शेयर्स इशू किया है, शेयर्स तो आपका इक्विटी में जाएगा, मैंने शेयर्स इशू कर दिया टेन लाख रुपीज़ का, ठीक है। मैंने लाइबिलिटी जो मेरा प्रोविज़न है, प्रोविज़न बनाऊंगा मैं, मैंने कंटिंजेंट कंसीडरेशन दिया है, उसका मैं प्रोविज़न बनाऊंगा लाइबिलिटी का, थ्री लाख का लाइबिलिटी मेरा प्रोविज़न आएगा। ये दिया मैंने कैश शेयर्स प्रोविज़न, कैश डाल दिया, शेयर्स डाल दिया, प्रोविज़न, और आपका इन्वेस्टमेंट इन एसेट्स डी रिकॉग्नाइज होगा ना आपका, कितने का है ये देखो, ये रहा ट्वेंटी लाख का, ये आप डी रिकॉग्नाइज करोगे, ये मैं डी रिकॉग्नाइज करूंगा कितने का, ट्वेंटी लाख का। ये जो मेरा ट्वेंटी लाख का इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स था, इसे मैं डी रिकॉग्नाइज कर दे रहा हूँ, ये मैंने डी रिकॉग्नाइज कर दिया। बाकी बैलेंसिंग फिगर मेरा क्या होगा, गुडविल होगा, है ना। अब देख लो इधर आपका बैलेंसिंग फिगर वो fifty two lakh fifty thousand net assets मिला, मैंने इसमें से दे दिया फिफ्टी नाइन लाख का कैश दे दिया मैंने, टेन लाख और थ्री लाख थर्टीन लाख का शेयर्स और प्रोविज़न, और मेरा ट्वेंटी लाख का इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स, यानी थर्टी नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड का मेरा गुडविल आएगा। और आप देख लो दोनों साइड बैलेंस शीट मैच करेगा। इधर कितना हो रहा है, टेन थ्री सेवन फिफ्टी, कितना ट्वेंटी लाख फिफ्टी थाउजेंड। इधर कितना हो रहा है, sixty minus fifty nine one lakh, twenty one lakh, eighteen lakh fifty thousand हो रहा है। इधर आपका कुछ गड़बड़ हुआ है क्या? अच्छा वन लाख है ये, नहीं टेन लाख है, ट्वेंटी लाख फिफ्टी थाउजेंड है, तो इधर भी तो ट्वेंटी लाख फिफ्टी थाउजेंड होना चाहिए। गड़बड़ क्या हो रहा है, sixty minus fifty nine one lakh है, वन लाख और फोर्टी लाख फिफ्टी थाउजेंड, हाँ सही है, ट्वेंटी लाख फिफ्टी थाउजेंड, दोनों साइड मैच हो रहा है, ट्वेंटी लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये बैलेंस शीट भी मैंने आपको बना के दिखा दिया और ये क्वेश्चन भी मैंने आपको अच्छे से करवा दिया। तो आई थिंक अब आपका ये क्वेश्चन पूरा अच्छी तरीके से हो चुका है। यहाँ पर ये सब बैलेंस शीट बनाने की आवश्यकता नहीं आपको, तो ये एंट्रीज पास करनी है तीन, बस बात खत्म। ये आपका एग्जाम का रहेगा, ठीक है। बाकी आप चाहो तो आईसीआई ओरिएंटेड भी एंट्री पास कर सकते हो। ये तो रफ है, ये रफ है फॉर अंडरस्टैंडिंग।
तो बोलो जी, एक बार आप बोलोगे डिटेल्ड रिवीजन है तो एक बार फटाफट रिवाइज करा देना चाहिए आपको मुझे। मैंने आपको ये कहा कि मैं पीसी पहले निकाल लूंगा, कैश मैंने कितना दिया, शेयर्स दिया, कंटिंजेंट कंसीडरेशन, और ये भी भूलना मत जो पुराना इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स का रिश्ता खत्म हो रहा है तो वो भी जितना फेयर वैल्यू मानेंगे वो हमारा गया, तो वो भी तो पीसी का हिस्सा है, क्योंकि ये ट्वेंटी लाख का हमारा इन्वेस्टमेंट हुआ करता था वो चला जाएगा हमारी जिंदगी से, गया, तो पीसी तो दिया हमने। ये भी हमारे क्यों गया, क्योंकि हमने कंट्रोल हासिल किया तभी तो क्या, अगर कंट्रोल नहीं होता तो हम ये दिखाते रहते, तो कंट्रोल हासिल करने की वजह से ये भी गया है ना, तो ये भी आएगा पीसी का हिस्सा, यानी 92 लाख हमने पीसी दिया है। अब आप और शॉर्टकट करना चाहो तो आप ऐसे कर सकते हो, आईएनए 60 लाख, एनसीआई माइनस कर दोगे आप कितने का, एनसीआई सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड हमने दिया, तो हमारे हक में आया फिफ्टी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, और हमने अब पीसी दे दिया 92 लाख का, चारों मिला के, तो हमारा एक्सेस जो है थर्टी नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड आपका गुडविल हो गया। कितना शॉर्ट में मैंने करवा दिया, देखो कितना शॉर्ट में करवा दिया। बस ये आपको बड़ा क्यों लग रहा है पता है, इन चार को आप तोड़ के दिखा रहे हो, जैसे आपने चार बार दिखाया cash, shares, provision, investment in associate, इसलिए बड़ा लग रहा है, अदरवाइज एकदम छोटा होता है ये। तो I hope अब आपका ये भी क्वेश्चन अच्छे से हो चुका है। अब मैं आपको इलस्ट्रेशन 11 भी फटाफट से करा देता हूँ। ये भी सिंपल क्वेश्चन है, ये एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये भी क्वेश्चन सेम टू सेम ही, बस इसमें एक दो एंट्री है, बस वो मुझे आपको सिखाना है। स्टार्ट करते हैं illustration 11। On first April 2001 PQR limited 30% acquire किया। देखिए पीक्यूआर लिमिटेड ने क्या किया, 30% शेयर्स एक्वायर किया एक्सवाईजेड का। कितने में एक्वायर किया, 8000 करोड़ रुपीस में एक्वायर किया, यानी कैश से चले गए 8000 करोड़। देखिए मैंने लिख रखा है कैश से 8000 करोड़ गया, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स हम 8000 करोड़ का दिखा देंगे। फिर आगे क्या हुआ, PQR limited account its investment in XYZ limited using equity method. अब इक्विटी मेथड क्या कहता है, इक्विटी मेथड ये कहता है कि आगे जाके, अब मान लो आप एक कंपनी हो जिसमें मैंने 30% शेयर्स खरीदा, मैंने 8000 करोड़ रुपीस देके खरीदा, तो इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स 8000 दिखा दूंगा और मेरा कैश से 8000 चला जाएगा। अब आगे जाके मान लो आप कमाओगे 500 रुपीज़, आपने अर्निंग की 500 रुपीज़, आपने मुझे पैसे नहीं दिए, आपने अगर 500 रुपीज़ अर्निंग की है तो उसमें मेरा हक कितना है, 30% हक है मेरा, क्योंकि मेरा 30% इन्वेस्टमेंट है, तो 150 रुपीज़ मेरा हक है ना। मैं क्या करूंगा, अपने इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स को 150 से बढ़ा दूंगा, अपने पीएल को 150 रुपीज़ से बढ़ा दूंगा। यानी जब जब आप कमाओगे उसका प्रोपोर्शनेट अर्निंग मैं क्या करूंगा, इक्विटी मेथड के हिसाब से मैं अपने इन्वेस्टमेंट को बढ़ा दूंगा, कॉरेस्पॉन्डिंग पीएल या ओसीए को बढ़ा दूंगा। तो वही चीज यहाँ पर इक्विटी मेथड का अकाउंटिंग करा बताया। अब देखो 31 मार्च 2002 में पीक्यूआर लिमिटेड, यानी मैं पीक्यूआर हूं, आप एक्सवाईजेड हो, मैंने क्या किया, मैंने रिकॉग्नाइज किया share of the net asset changes of XYZ limited, यानी आपने कमाया उसका कॉरेस्पॉन्डिंग मैंने अपना प्रॉफिट दिखाया। तो मान लो आपने जो भी प्रॉफिट कमाया 700 डिवाइडेड बाय 30% करता हूँ एक बार रुको, मान लो आपने twenty three two double three sorry two triple three point three three आपने कमाया करोड़, उसका थर्टी परसेंट मेरा सेवन हंड्रेड करोड़ बनता है, क्योंकि ये share of profit and loss लिखा है, मतलब आपने जितना कमाया उस पर मेरा हक बनता है सेवन हंड्रेड करोड़ का। तो मैं क्या करूंगा पता है, मुझे मिली नहीं है पर फिर भी मैं सेवन हंड्रेड करोड़ का पीएनएल में दिखा दूंगा, सेवन हंड्रेड करोड़ से इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स को बढ़ा दूंगा। मतलब जब आप कमाओगे तब मेरा इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स बढ़ जाएगा, कॉरेस्पॉन्डिंग मेरा पीएल बढ़ जाएगा। यही इक्विटी मेथड और कुछ भी नहीं है। इक्विटी मेथड बस आपको ये अलाउ करता है कि जब एसोसिएट्स या जॉइंट वेंचर में आपका इन्वेस्टमेंट है तो कंसोलिडेशन पर्पस के लिए, है ना, क्योंकि सब्सिडरी में ही हम प्रॉपर कंसोलिडेशन बनाते हैं, सारे इंडिविजुअल एसेट लाइबिलिटी दिखाते हैं। आपका अगर हम एसोसिएट जॉइंट वेंचर की बात करें तो वहां पर कंसोलिडेशन वैसे नहीं बनता जहां पर इंडिविजुअल एसेट्स एंड लाइबिलिटीज दिखाया जाता है, वहां पर एक सिंगल वैल्यू दिखाया जाता है इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स। बट हाँ, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स को कंसोलिडेशन करते समय हम इक्विटी मेथड अप्लाई करते हैं, जहां पर आप जैसे जैसे पैसे कमाओगे उसका प्रोपोर्शनेट अर्निंग में अपना हिस्सा दिखाते रहूंगा। तो मान लो आपने टू ट्रिपल थ्री करोड़ कमाया था, उसका थर्टी परसेंट मेरा सेवन हंड्रेड करोड़ बना, तो सेवन हंड्रेड करोड़ का मैंने इन्वेस्टमेंट बढ़ा दिया, पीएनएल में दिखा दिया। फिर आगे share of exchange difference in OCI, अब आपका ट्रांसलेशन डिफरेंस हुआ, जैसे जब आपकी कोई सब्सिडरी होगी तो आपका ट्रांसलेशन डिफरेंस में आपका कमाई हुआ है ना, तो आपका ट्रांसलेशन डिफरेंस में हंड्रेड करोड़ नहीं, आपका ज्यादा का कमाई हुआ, उसमें मेरा हंड्रेड करोड़ का शेयर है। मान लो आपका अराउंड पकड़ लो थर्टी थ्री करोड़ समथिंग का आपका कमाई हुआ, तो उसका थर्टी परसेंट मेरा थर्टी थ्री नहीं थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री करोड़ का आपका कमाई हुआ, उसका थर्टी परसेंट मेरा हंड्रेड करोड़ का कमाई हुआ, तो मैं क्या करूंगा हंड्रेड करोड़ इन्वेस्टमेंट में दिखा दूंगा, मेरा शेयर ऑफ है ना इनकम। और अब देखो मेरी बात सुनो, जो ट्रांसलेशन डिफरेंस है वो हम ओसीआई में आपने दिखाया होगा, क्योंकि ट्रांसलेशन डिफरेंस आपने एफसीटीआर में दिखाया होगा, तो मैं भी क्या करूंगा उसे एफसीटीआर में ही दिखाऊंगा, ओसीआई के अंदर दिखाऊंगा एक्सचेंज डिफरेंस। और ind as 21 जब आप पढ़ोगे तो एक्सचेंज डिफरेंस जो है वो ओसीआई में दिखाया जाता है, लेकिन कौन सा एक्सचेंज डिफरेंस, ट्रांसलेशन वाला एक्सचेंज डिफरेंस की बात कर रहा हूं, ठीक है। जब हम, जब आप फॉरेन ऑपरेशन को ट्रांसलेशन करोगे तो उससे रिलेटेड जो ट्रांसलेशन डिफरेंस आएगा वो ओसीआई में आप दिखा रहे हो तो मैं भी ओसीआई में दिखाऊंगा। जब ये डिस्पोज हो जाएगा, जब मैं इसे डिस्पोज कर दूंगा, मतलब, मतलब आपकी कंपनी को मैं डिस्पोज कर दूंगा, तो ऐसे सिचुएशन में ये पीएल में रिक्लासीफाइड होता है, यानी ट्रांसलेशन डिफरेंस पीएल में रिक्लासीफाई होता है। तो चलो एक बार तो मैंने ओसीआई में दिखा दिया हंड्रेड करोड़ और इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स भी हंड्रेड करोड़ से मैंने बढ़ा दिया। फिर रिवैल्यूएशन रिजर्व जो ind as 16 में हमने पढ़ा था ना, रिवैल्यूएशन मॉडल फॉलो करते हैं, तो रिवैल्यूएशन रिजर्व में भी आपने जो कमाई किया उसका कॉरेस्पॉन्डिंग मेरा शेयर हुआ फिफ्टी करोड़ का। रिवैल्यूएशन रिजर्व भी ओसीआई में जाते हैं, बट आपको पता है ind as 16 में हमने देखा था ये ओसीआई कभी रिक्लासीफाई नहीं होता पीएल में। जब डिस्पोजल भी हो जाता है तो ये ओसीआई आपका सीधा रिटेन अर्निंग में जाता है, ये रिक्लासीफाइड नहीं होता है। मतलब ट्रांसलेशन डिफरेंस रिक्लासीफाई होता है।
to PL, ये आपका रिक्लासीफाई नहीं होता है। रिवैल्यूएशन रिजर्व मैंने आपको समझाया था ind as 16 में रिक्लासीफाई नहीं होता है, सीधा ये रिटेन अर्निंग में जाते हैं। तो 50 करोड़ मैं क्या करूंगा, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स 50 करोड़ से बढ़ा दूंगा, ओसीआई में दिखा दूंगा 50 करोड़ का। तो आप देखो मेरा पहले 8000 का इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स था, फायदा का हिस्सा डाला, ट्रांसलेशन डिफरेंस का हिस्सा डाला, इसे मैं एफसीटीआर लिख देता हूँ साइड में, फॉरेन करेंसी ट्रांसलेशन डिफरेंस ये डाला, रिवैल्यूएशन रिजर्व डाला, मेरा इन्वेस्टमेंट बन गया डबल एट फाइव जीरो का, और कॉरेस्पॉन्डिंग कहाँ का इफेक्ट गया वो भी मैंने दिखा दिया पीएल और ओसीआई में। अब देखो ये भी इन्होंने लिख रखा, फिर भी मैंने बैलेंस शीट बनाया आपको समझाने के लिए। देखो carrying amount of the investment in associates on thirty first March two thousand two कितना है, डबल एट फाइव जीरो करोड़ का लिख रखा हुआ इन्होंने, और मेरा भी डबल एट फाइव जीरो का carrying amount of investment in associates आ चुका है। अब क्या हुआ आगे जाके, आगे फर्स्ट अप्रैल 2002 को जो रिमेनिंग 70% था वो भी मैंने खरीद लिया 25,000 करोड़ देके। रिमेनिंग 70% यानी पहले से 30% तो था ही और 70% भी मैंने खरीद लिया, मतलब पूरा 100% मेरा हो गया। अब एनसीआई नहीं यहाँ पर, पूरा का पूरा 100% मेरा हो गया। 25,000 करोड़ मैंने पैसे दिए। आगे क्या लिखा हुआ है, जो प्रीवियसली हेल्ड 30% इंटरेस्ट है ना उसका फेयर वैल्यू 9,000 करोड़ का हो गया, और नेट एसेट्स का फेयर वैल्यू आज के डेट में 3,000 करोड़ है। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बोला कि जो आपका इन्वेस्टमेंट डबल एट फाइव जीरो का, इसे हम फेयर वैल्यू में लेके जाएंगे, कितना में, 9,000 करोड़ में। तो पहली एंट्री क्या होगी, हमें डबल एट फाइव जीरो को 9,000 में पहुंचाना है, यानी 150 करोड़ से हमें इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स को बढ़ाना है। इन एंट्री क्या होगी, investment in associates to PL, ये तो पहले भी सिखाया हुआ है। देखिए investment in associates to PL 150 हम दिखा देंगे। अब रिवाइज कैरिंग अमाउंट इन्वेस्टमेंट कितना हो जाएगा हमारा, 9,000 करोड़ का हो जाएगा। अब बताओ परचेज कंसीडरेशन क्या होगा, ये भी इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स भी डी रिकॉग्नाइज होगा, और मैंने 25,000 क्या कैश दिया, ये भी आपका पीसी होगा। तो पीसी के अंदर 25,000 आएगा और 9,000 आएगा। कैसे इसकी एंट्री करेंगे ये भी मैं आपको समझा देता हूँ। देखो आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स पहले दिखाएंगे, पहला पॉइंट है ना, 30,000 का मैंने दिखा दिया, मुझे मिला। एनसीआई कुछ होगा नहीं, इसलिए मैंने लिख के काटा ताकि आप समझो कि एनसीआई कुछ होगा नहीं, पूरा 100% एक्विजिशन मेरा हो रहा है, एनसीआई कुछ होगा नहीं। अब मैंने पीसी में क्या दिया, कैश दे दिया 25,000 करोड़ का, और मेरा इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट जो है ये मेरा डी रिकॉग्नाइज हो रहा है, ये मेरा डी रिकॉग्नाइज होगा 9,000 का। तो आपका जो बैलेंसिंग फिगर है वो क्या बन जाएगा, गुडविल बन जाएगा, 4,000 का गुडविल हो गया। तो बात खत्म। अब मेरी बात सुनो, हम क्या इस इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स को डी रिकॉग्नाइज कर दे रहे हैं? जी हाँ, क्योंकि कंट्रोल आने पर हम इस इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स को डी रिकॉग्नाइज कर देंगे। इन्वेस्टमेंट इन डी रिकॉग्नाइज होने का मतलब इन्वेस्टमेंट डिस्पोजल होना। तो अगर ये इन्वेस्टमेंट डिस्पोजल हो जाएगा ना, तो इससे रिलेटेड जो भी आपका ओसीआई का बैलेंस है ये भी आपका ट्रांसफर हो जाएगा रेस्पेक्टिव रिजर्व में। तो आप देखो जो ट्रांसलेशन डिफरेंस है, मैंने कहा था डिस्पोजल के बाद ये पीएल में क्लासीफाई होता है, रिक्लासीफाई। तो हम क्या करेंगे, ये जो 100 करोड़ का एफसीटीआर बैलेंस है ये हम पीएल में रिक्लासीफाई कर देंगे। तो इसका एंट्री क्या होगा, एफसीटीआर टू पीएल।
F C T R to P L हो गया आपका, क्योंकि रिक्लासीफाइबल है इंड एस 21 के हिसाब से। बट अगर मैं रिवॉल्यूशन रिजर्व की बात करूं, इंड एस 16 के हिसाब से ये अलाउड नहीं है पीएल में रिक्लासीफाई होना। ये रिवॉल्यूशन रिजर्व का बैलेंस जब आप डिस्पोज कर दोगे उस इन्वेस्टमेंट को, तो इससे रिलेटेड जो रिवॉल्यूशन रिजर्व आपने दिखा रखा है ये रिटेन अर्निंग में सीधा जाएगा। तो आप क्या करोगे, इसे आप रिवॉल्यूशन रिजर्व को पीएल में नहीं सीधा रिटेन अर्निंग में डालोगे। तो ये चार एंट्री मैंने तोड़ के आपको समझा। आपको पता है आईसीए ने एक सिंगल एंट्री पास किया है, सबको मर्ज कर दिया। वो एंट्री भी आप बोलोगे मैं कर सकता हूं, लेकिन मैं नहीं करना चाहता, आप आईसीए का देख लेना, या फिर आप चाहोगे तो मैं फटाफट आपको रफ में करवा देता हूं। देखो उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला, उन्होंने पहले तो ये एंट्री पास ही नहीं की, उन्होंने बोला I N A thirty thousand है, एनसीआई तो हमारा कुछ भी नहीं रहेगा, हम कैश दे रहे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ये दिखा दिया, और इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स वो क्या करते हैं, वो दिखाते हैं डबल एट फाइव जीरो का, और पीएल को वो अलग से दिखाते हैं, वन फिफ्टी पीएल को अलग से दिखा दिया। तो ये दो एंट्री को तो मर्ज कर देते वो जो डिफरेंस आएगा वो गुडविल दिखा देंगे फोर थाउजेंड का, ठीक है। ये दो एंट्री को कर दिया उन्होंने मर्ज, और बाकी एंट्री को भी उन्होंने मर्ज किया। कैसे किया पता है, ये F C T R to P L है तो एफ सी टी आर यहाँ पर लिख दिया हंड्रेड का, और पीएल में यहाँ पर हंड्रेड जोड़ दिया, तो ये हंड्रेड जोड़ देने पर ये टू फिफ्टी हो जाएगा ये, क्योंकि पहले से वन फिफ्टी था और हंड्रेड और आ गया, क्योंकि F C T R P L में रिक्लासीफाई होता है आपका। फिर अब क्या हुआ, रिवॉल्यूशन रिजर्व, तो रिवॉल्यूशन रिजर्व आपका फिफ्टी का, ये रिटेन अर्निंग में जाएगा, तो ये रिटेन अर्निंग में दिखा दिया। ऐसे करके इन्होंने एक सिंगल एंट्री पास कर दिया। ये सिंगल एंट्री आपको आईसी की बुक में दिखेगी, बट समझाने के लिए मैंने ब्रेक करके आपको चार एंट्री मैंने दिखाया। तो आपको ये एंट्री आपकी नई एंट्री नहीं, पहले भी आपने सीख लिया था, ये एंट्री भी आपको पहले से पता था। ये दो एंट्री नई चीज है कि एफसीटीआर डिस्पोजल कर दोगे, investment in associate D recognise हो गया, मतलब डिस्पोज हो गया, तो उससे रिलेटेड जो एफसीटीआर है वो पीएल में चला गया, और पीएल के थ्रू फिर रिटेन अर्निंग जहां जाना जाएगा, पीएल के थ्रू रिक्लासीफाई हो गया, फिर पीएल का बैलेंस तो net profit ultimately retain earning में जाता ही है। और रिवॉल्यूशन रिजर्व आपका जो है ये पीएल के थ्रू रूट नहीं होगा, ये सीधा रिटेन अर्निंग में जाएगा। मतलब ये एफसीटीआर पीएल में जाएगा, फिर पीएल के थ्रू नेट प्रॉफिट होते हुए रिटेन अर्निंग में जाएगा। मतलब ये स्टेटमेंट ऑफ पीएल में दिखेगा, लेकिन ये स्टेटमेंट ऑफ पीएल में नहीं दिखेगा, ये सीधा बैलेंस शीट के अंदर रिवॉल्यूशन रिजर्व से रिटेन अर्निंग में चला जाएगा आपका। डन। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको अच्छे से करा दिया। I think मैंने स्टेप एक्विजिशन के सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से करा दिया। अब मुझे नहीं लगता आपको स्टेप एक्विजिशन में कोई परेशानी आएगी। अब आगे हम बात क्या करेंगे, आगे contingent payment to employee share holder ये सिखाऊंगा, थोड़ा सा रुक जाओ, इसमें कुछ है नहीं पर सिखाऊंगा। पर इससे पहले मैं आपको अभी मैं आपको एक छोटा सा बस कुछ एक एक्विजिशन मेथड मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। थोड़ा सा थ्योरी है, बर्दाश्त कर लेना, फटाफट से थ्योरी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। एक्विजिशन मेथड, हालांकि मैंने जब आपको स्टार्टिंग में पढ़ाया था ना बैलेंस शीट, वहां पर मैंने आपको समझा दिया था, मैंने आपको ये बताया था कि एक्विजिशन डेट पे एक्वायरर क्या करेगा, बिजनेस कॉम्बिनेशन का कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाएगा, जहां पर वो क्या करेगा, सारे आइडेंटिफाइबल एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को मेजर करेगा एक्वायरी का, एनसीआई मेजर करेगा, है ना। एनसीआई को दो तरह से मेजर किया जाता है, प्रोपोर्शन नेट एसेट्स मेथड या फिर फेयर वैल्यू में, और फाइनली गुडविल या फिर गेन ऑन बार्गेन परचेज दिखाया जाएगा।
अब मुझे आपको ये समझाना मेनली इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्या, आइडेंटिफाई द एक्वायरर और determining the acquisition date. Determining acquisition date मैं आपको बाद में पढ़ा दूंगा, आगे डिस्कस कर लेंगे हम थ्योरी में। पहले मुझे आपको ये समझाना है कि एक्वायरर, ये जो आइडेंटिफाई करना होता है एक्वायरर को, ये हम कैसे करेंगे। आप बोलोगे सर सिंपल सी बात है, जो बिजनेस खरीदेगा वही तो एक्वायरर, आपने ये तो पढ़ाया था। हाँ, जो बिजनेस को खरीदेगा वो एक्वायरर है, जो बेच रहा है वो एक्वायरी है, यानी जो कंट्रोल जिसके पास आएगा वो एक्वायरर है। बट यहाँ पर भी कुछ कुछ रिवर्स एक्विजिशन का मामला है और कुछ कुछ यहाँ पर गाइडेंस आपको दिया गया है जिसके बेसिस में हम डिटरमाइन करेंगे कि कौन एक्वायरर है। तो चलो हम ये समझेंगे कि एक्वायरर कौन है, यानी एक्वायरिंग एंटरप्राइज कौन है। एक्वायरिंग एंटरप्राइज मतलब एक्वायरर कौन है। ऑब्वियसली बात है एक्वायरर वही होगा जो कंट्रोल ऑब्टेन करेगा, क्योंकि अगर आपका कंट्रोल आएगा तभी तो आप बोलोगे कि हाँ बिजनेस कॉम्बिनेशन हुआ है, और तभी आपको business combination Ind AS 103 का अकाउंटिंग करना है, उसके लिए आपको कंट्रोल ऑब्टेन करना पड़ेगा। और कंट्रोल का मतलब क्या, देखिए पहले एएस के जमाने में तो कंट्रोल का मतलब ये था 50% से ज्यादा वोटिंग रेट अगर आपके पास है तो मतलब आपके पास कंट्रोल आ गया। बट अब ऐसा नहीं होता, अब ind as 110 में आगे कंट्रोल इवैल्यूएशन का एक टॉपिक है, वहां पर हम समझते हैं, उसका मैं ब्रीफ आइडिया आपको मैं अभी दूंगा। कंट्रोल का मतलब अब ये नहीं रहा, अब ऐसा हो गया कि चलो ठीक है 50% से ज्यादा वोटिंग राइट है तो आपके पास कंट्रोल हो सकता है, एग्री करता हूं। पर कितने बार ऐसा भी होता है कि मान लो आपके पास 40% का वोटिंग राइट है तो भी आपका कंट्रोल एस्टेब्लिश हो सकता है। पर पुराने अगर एएस की बात करो तो पुराने एएस में ऐसा नहीं था, 50% से ज्यादा वोटिंग राइट तो कंट्रोल है, अदरवाइज कंट्रोल नहीं। पर अब ऐसा नहीं है। अब अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल मैं आपकी कंपनी का 40% वोटिंग राइट मेरे पास है तो भी कंट्रोल आ सकता है। कैसे आ सकता है मैं बता दूं आपको, कुछ कुछ एग्जाम्पल लेता हूँ। मान लो मेरी कम, मेरा आपकी कंपनी में 40% वोटिंग राइट है और दो बंदे, दोनों बंदों का 30% 30% वोटिंग राइट है, तो मेरे पास कंट्रोल नहीं है। क्यों? क्योंकि वो दोनों बंदे मिल जाएंगे, मिलके एक हो गए 60% के वोटिंग राइट से क्या पता वो सारे रिसोल्यूशन पास कर लेंगे। यहाँ पर मेरे पास कंट्रोल नहीं है। बट सोचो ना, मान लो मेरे पास 40% का वोटिंग राइट है, बाकी सभी के पास जो बाकी जो 60% रिमेनिंग इंटरेस्ट है ना, रिमेनिंग शेयर्स है 60%, वो वाइडली डिसबर्स है मान लो among many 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 share holders, है ना, और वो भी बहुत ही छोटा छोटा रेशियो में, है ना, बहुत ही छोटा छोटा रेशियो में, यानी 0.2% किसी के पास है, 0.1% किसी के पास है, यानी वो पब्लिक में डिसबर्स किया गया है वाइडली, है ना, छोटा छोटा रेशियो में। तो अब बताओ, तो वहां पर तो बाकी सब तो पब्लिकली डिसबर्स किया हुआ है, तो वो तो ऐसे भी कंपनी में कंट्रोल नहीं ला सकते। और मैं क्या करूंगा, मैं 40% से मेजोरिटी के साथ में मैं कंट्रोल एस्टेब्लिश कर लूंगा। कल को रिसोल्यूशन वगैरह पास करना होगा तो इतने सारे लोग मिलके मेरे खिलाफ नहीं जा पाएंगे, है ना, और कितने सारे लोग तो आते ही नहीं है, है ना, रिसोल्यूशन पास मीटिंग में आते ही नहीं है। तो इसमें क्या होता है कि अगर मान लो मेरे पास भले ही 50% वोटिंग राइट नहीं है, मेरे पास माइनॉरिटी है वोटिंग राइट 50% से कम, but largest minority voting right है 40% का, और बाकियों के पास वाइडली डिसबर्स्ड, तो ऐसे सिचुएशन में भी कंट्रोल आ जाएगा। तो यहां पर कंट्रोल के लिए ind as 110 ने एक डेफिनेशन बनाया, उन्होंने बोला है कि ये तीन पॉइंट है।
ये तीनों पॉइंट अगर सेटिस्फाई होगा तो हम मानेंगे कंट्रोल है। इसके अलावा और भी कुछ कुछ फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस देखने में आपको बता दूं कि इसका मतलब क्या है। पहला बात तो ये कहता है कि कंट्रोल होने के लिए तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होना पड़ेगा। पहला कंडीशन है कि पावर ओवर द इन्वेस्टी, यानी जो एक्वायरी है, है ना, मैं एक्वायरर हूं, मेरी कंपनी जगाती लिमिटेड, आप बन जाओ प्रियंका लिमिटेड, तो आपकी कंपनी में मेरे पास पावर है। कैसे पावर है? आपकी कंपनी का जो रेलेवेंट एक्टिविटीज है, है ना, जो मेजर डिसीजंस है, उसको डायरेक्शन मैं दूंगा। मतलब आपकी कंपनी के, मैं कौन हूं, जगाती लिमिटेड हूं, आप हो प्रियंका लिमिटेड। अब आपकी कंपनी के जो भी मेजर डिसीजन होने वाले हैं, रेलेवेंट एक्टिविटीज मतलब इंपॉर्टेंट डिसीजंस, इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज, उसको मैं डायरेक्ट करने वाला हूं। तो मालिक ही तो इंपॉर्टेंट डिसीजन लेते हैं। अब डे टू डे डिसीजंस की बात नहीं हो रही, छोटे मोटे डिसीजंस है ना, जो बड़े बड़े स्ट्रेटेजिक डिसीजंस लिए जाते हैं, जैसे फंडिंग कहां से करवाना है, शेयर इशू करके फंड करे, डिबेंचर इशू करके फंड करे, फंड कराए कि नहीं कराए, बैंक से पैसा ले क्या करे, फाइनेंसिंग डिसीजंस हो गया, या फिर मान लो बड़े बड़े प्लांट्स वगैरह खरीदने तो किन से प्लांट्स खरीदे, कितना इन्वेस्टमेंट करे प्लांट वगैरह खरीदने में, जो बड़े बड़े मेजर डिसीजंस होते हैं, है ना, तो वो अगर मान लो मैं ले सकता हूं, मैं जगाती लिमिटेड अगर प्रियंका लिमिटेड का मेजर डिसीजंस लेता हूं, मैं उसके रेलेवेंट एक्टिविटीज को डायरेक्ट करता हूं, मतलब मेरा प्रियंका लिमिटेड पे पावर है। तो पहला तो ये होना पड़ेगा, सिर्फ ये होने से नहीं चलेगा। दूसरी चीज, मेरे पे, मेरे पास वेरिएबल राइट होना चाहिए, एक्सपोजर या राइट होना चाहिए वेरिएबल इंटरेस्ट का, मतलब वेरिएबल रिटर्न्स की बात करूं मैं, वेरिएबल रिटर्न्स, इसका मतलब क्या है, मतलब आपकी कंपनी पे मैंने कुछ शेयर्स लिए हुए जो कि एकदम रेसिडुअल शेयर्स होते हैं ना, एकदम एंड में जो ऑर्डिनरी शेयर्स होते हैं, और ऑर्डिनरी शेयर्स को रेसिडुअल इंटरेस्ट मिलता है लास्ट में, जितना कमाया उसका प्रोपोर्शन उनको मिल जाता है। तो मान लो मैंने आपकी कंपनी में शेयर्स भी लेके रखा हुआ है, यानी कितनी बार ऐसा होता है यार किसी दूसरे को बैठा देते, बोलते तू ही सारे डिसीजंस ले, तेरे पास पावर है, तू ही मेजर डिसीजंस लेना, पर वो मालिक नहीं, क्या पता वो एजेंट है, क्या पता मुकेश अंबानी ने एक जन को बोल दिया देख तू इस कंपनी का सारा डिसीजन लेना, मेजर डिसीजन, पर उसका मतलब थोड़े ना वो मालिक बन जाएगा। मालिक जनरली मालिक कौन होता है, जैसे आज मेरा इंस्टीट्यूशन से, मेरा इंस्टीट्यूशन है जगाती डिजिटल एजुकेशन, तो मेरे पास पावर होने के साथ साथ जो भी वेरिएबल रिटर्न है, जो कमाई होती है वो भी मुझे मिलता है, तभी तो मैं मालिक हूँ। क्योंकि मालिक कौन होता है, मालिक वो होता है, कंट्रोल का मतलब मालिक है ना, मालिक कौन होगा, जो कंट्रोल करे, जिसके पास पावर हो, है ना, सारे डिसीजंस लेने का, और जो आगे जाके जो भी कमाई हो उस पर उसका हिस्सा मिले। अगर कंपनी कमाएगी तो मेरा फायदा, कंपनी का नुकसान होगा तो मेरा नुकसान। तो इसलिए एक्सपोजर या फिर राइट टू वेरिएबल रिटर्न्स होना चाहिए from its involvement within the investing. मतलब अगर नुकसान हुआ तो उसका एक्सपोजर भी मेरे सर पे होगा, अगर फायदा हुआ तो उसका भी फायदा, जो राइट भी मुझे मिलेगा, है ना। ये यूजुअली कैसे आता है, अगर मान लीजिए मैंने 10, 15, 20% शेयर्स लेके रखा हुआ है, वो तो ज़्यादा ही शेयर्स होना चाहिए, पर फिर भी मैंने बोला कि शेयर्स भी होना चाहिए हमारे पास और हमारे पास पावर भी होना चाहिए टू डायरेक्ट रेलेवेंट एक्टिविटीज। इसके अलावा जो हमारे पास पावर है उसको यूज करने की एबिलिटी भी होनी चाहिए, औकात होनी चाहिए। इसका मैं आपको सिंपल सा मतलब समझाता हूं। मान लीजिए क्या किया मुकेश अंबानी ने।
अपने बेटे को लगा दिया एक कंपनी में कि बेटे को कह दिया कि देख तुझे ट्वेंटी परसेंट इंटरेस्ट भी तेरा यहाँ पर और तुझे हम पावर भी देते, सारा मेजर डिसीजन तू लेना। तो मुकेश अंबानी ने अपने बेटे को लगा दिया, तो बेटे के पास पावर ओवर द इन्वेस्टी भी है कंपनी में और बेटे के पास एक्सपोजर भी है टू वेरिएबल रिटर्न्स। लेकिन अगर उसका बेटा उल्टा पुल्टा डिसीजन लेगा जिससे कंपनी नुकसान में चलेगी, तो वो बोलेगा बेटा बेटा कुछ नहीं, धंधे के आगे कोई बेटा बेटा नहीं होता है, वो उसे लात मार के हटा देगा, है ना। तो यहाँ पर आप समझो मुकेश अंबानी का बेटा यहाँ पर देखा जाए तो वो कंट्रोल नहीं करते। क्यों? क्योंकि अगर वो उल्टा पुल्टा डिसीजन लेगा तो मुकेश अंबानी उसे लात मार के निकाल देगा। लेकिन अगर मुकेश अंबानी खुद से उल्टा पुल्टा डिसीजन लेगा, उसे लात मार के निकालने वाला कौन है? यानी कहने का मतलब ये तीसरा पॉइंट ये कहता है कि सबका बाप कौन, जो सबका बाप है वही मालिक है, है ना। क्योंकि कितने बार बाप जो है वो किसी और को पावर ऑफ अटॉर्नी देके कुछ कुछ देके उसे दे देते हैं, पर उसके पास अधिकार भी रहता है, कल कोई बदमाशी करेगा मैं इसे निकाल दूंगा यहाँ पर, है ना। आप देखना यहाँ पर जैसे बीजेपी की अगर हम बात करें तो बीजेपी में आजकल जैसे अमित शाह हो गए और नरेंद्र मोदी जी हो गए, उन्होंने अपनी सरकार जहां जहां पर है वहां पर वो सीएम बना देते कि चल ठीक है महाराष्ट्र का सीएम तू बन जाएगा, वहां का सीएम तू बन जाएगा। अब वो अगर महाराष्ट्र का सीएम है, अब उसके पास एक्सपोजर भी है, मान लो फायदा भी है उसको, अगर कमाई होगी स्टेट में तो उसको भी फायदा मिलेगा, पावर भी है सारे मेजर डिसीजन लेने का, पर उल्टा पुल्टा पावर लेगा तो मोदी लात मार के निकाल देगा ना, बोले तू हट, तेरी जगह दूसरे को सीएम बना देंगे। तो इसलिए यहाँ पर ऐसा होना चाहिए कि हमारे पास पावर होने के अलावा हमारे पास एबिलिटी भी होनी चाहिए। तो इसलिए ये यूजुअली जब भी आप कोई केस स्टडी पढ़ोगे आपको पता चल जाएगा कि वो बाप है या नहीं है। मतलब मालिक वो होता है, कंट्रोल उसके पास होता है जब वो किसी भी तरीके से अपना डिसीजंस को वो लगा सकता है, उसे कोई रोकने वाला नहीं है। जैसे आज मेरा इंस्टीट्यूशन है जगाती डिजिटल एजुकेशन, मैं कह सकता हूं कि हाँ मेरा कंट्रोल है, क्योंकि मुझे रोकने वाला कोई नहीं है। अगर मैं अपना धंधा जगाती डिजिटल एजुकेशन को चौपट भी कर दूं तो मुझे रोकने वाला कोई नहीं है। बट अगर मान लो मेरे इंस्टीट्यूशन के अंदर और भी कुछ कुछ टीचर्स हैं, ठीक है, अगर मान लो अगर होंगे, ठीक है, और उनको अगर वो उल्टा पुल्टा डिसीजन लेंगे तो मैं तो साइड कर दूंगा ना। मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, मुझे साइड करने वाला कौन है। तो इसलिए मैं यहाँ पर कंट्रोल रखता हूँ। तो कंट्रोल होने के लिए पावर के साथ साथ एबिलिटी भी होनी चाहिए और साथ साथ एक्सपोजर और राइट टू वेरिएबल रिटर्न्स, ये तीनों चीजें होगी तो ही कंट्रोल माना जाएगा। अभी रिवीजन वीडियो तो मैं इससे ज्यादा डीप नहीं जाने वाला, ठीक है। और ये तो होगा, चलो इससे कंट्रोल, कंट्रोल एस्टेब्लिश हो जाएगा। इसके अलावा स्टैंडर्ड कहता है कंट्रोल असेसमेंट सिर्फ ऊपर के पॉइंट पे डिपेंडेंट नहीं है, इसके अलावा और भी कुछ कुछ केसेस कंसिडरेशन को आपको ध्यान में रखना है टू डिटरमाइन कंट्रोल। उसके लिए आपको पोटेंशियल वोटिंग राइट को भी कंसिडर करना है। अब मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ। मान लो फॉर एग्जांपल क्या हुआ, मेरे पास मान लो हम तीन लोग हैं, मेरे पास फोर्टी परसेंट का वोटिंग राइट है आपकी कंपनी पे, दूसरा पर्सन है उसके पास भी फोर्टी परसेंट का वोटिंग राइट है आपकी कंपनी में, तीसरे के पास ट्वेंटी परसेंट का वोटिंग राइट।
अब मेरे पास एक पोटेंशियल वोटिंग राइट है, मान लो मेरे पास मैं कुछ वारंट्स होल्ड करता हूं और वो वारंट जो है ना वो करंटली एक्सरसाइजेबल है, मैं चाहूं तो आज ही उस वारंट से शेयर्स ले सकता हूं कंपनी से, और अगर मैं उस वारंट को एक्सरसाइज कर लूं आज के दिन में तो मेरे पास इतने शेयर सफिशिएंट हो जाएंगे जिससे मेरा कंट्रोल आ सकता है। यानी मैं फिर से समझा रहा हूं, मान लो फॉर एग्जांपल एक कंपनी है जेडी लिमिटेड, इस पे मेरे पास 40% है, एक और बंदा उसके पास 40%, एक बंदे के पास 20% है। क्या मेरे पास कंट्रोल है? नहीं है कि ये दोनों मिलके क्या पता डिसीजन पास कर लेंगे, तो मेरे पास कंट्रोल नहीं है। लेकिन मेरे पास कुछ कुछ वारंट भी है, वो वारंट मैंने अभी तक एक्सरसाइज नहीं किया है, लेकिन वो वारंट को क्या माना जाएगा, पोटेंशियल वोटिंग राइट। मतलब अगर उस वारंट को मैं एक्सरसाइज कर लूं तो मुझे आज शेयर्स मिल जाएंगे। वो करंटली एक्सरसाइजेबल होना चाहिए आज के दिन में, आज ही मैं चाहूं तो उसको शेयर्स में कन्वर्ट करा सकता हूं। और अगर मैं इस वारंट को आज ही शेयर्स में कन्वर्ट कराऊंगा तो मान लो मेरा इससे 15% इंटरेस्ट और बढ़ जाएगा और इन लोगों का 15% कम हो जाएगा, और मेरा बढ़ के कितना हो जाएगा बता, 55% हो जाएगा ओवरऑल परसेंटेज वाइज, अगर मैं इस वारंट को एक्सरसाइज कर लूँ। तो स्टैंडर्ड बोलता है कि जबकि ये वारंट भले ही आप इसे मत करो कन्वर्ट इनटू शेयर्स, इसे आज एक्सरसाइज मत करो, पर फिर भी आप चाहो तो एक्सरसाइज कर सकते हो ना, आपके पास पावर तो है करंटली एक्सरसाइजेबल राइट। तो अगर ज्यादा ये बदमाशी करेंगे दो लोग, मुझे देखेंगे दो लोग मिलकर डिसीजन पास कर रहे हैं, बदमाशी कर रहे हैं, मैं सीधा वारंट को एक्सरसाइज करके अपना कंट्रोल ला सकता हूँ। तो इसलिए स्टैंडर्ड कहता है कि आप पोटेंशियल वोटिंग राइट को भी कंसिडर करोगे, ठीक है, अगर वो करंटली एक्सरसाइजेबल है। हाँ ऐसा है कि वारंट मेरे पास है, मैं आज एक्सरसाइज नहीं कर सकता, वो एक साल के बाद ही कर सकता हूँ, तो वो नहीं होगा। ऐसे वारंट जो आज ही मैं चाहूँ तो एक्सरसाइज कर सकता हूं, तो वो वारंट से रिलेटेड जो आपको पोटेंशियल, जो आपको वोटिंग राइट एक्स्ट्रा मिलेंगे वो भी इंक्लूड होगा टू डिटरमाइन कंट्रोल। कंट्रोल को डिटरमाइन करने के लिए आप उसको भी इंक्लूड करोगे। दूसरा राइट्स ऑफ एनसीआई, मैंने कहा ना बाकी लोगों के पास, जैसे अगर मान लो मेरे पास 45% इंटरेस्ट है, अब बाकी लोगों के पास वाइडली डिस्बर्स है, छोटा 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 छोटा, तो मैं 45% में कंट्रोल मान लूंगा, है ना। तो वही बाकी, बाकी लोगों के पास ज्यादा राइट नहीं होना चाहिए। और या फिर आप देखना कितने बार माइनॉरिटी वेटो राइट वगैरह होते हैं, है ना। तो जैसे मान लो मेरे पास 60% वोटिंग राइट है, अब हमने आर्टिकल्स में डाल रखा हुआ है कि जो एनसीआई वाले 40% है उनसे पूछे बगैर हम कोई भी डिसीजन नहीं पास कर सकते, तो उनको हमने ऐसे अधिकार कुछ कुछ दे दिए हैं आर्टिकल्स के तहत, जिसके तहत मेरे पास 60% होने के बावजूद भी वो कोई काम का नहीं है। तो इसलिए हमें एनसीआई के पास क्या क्या राइट है कुछ क्लॉजेस में डाले हुए आर्टिकल्स वगैरह में, वो भी हमें ध्यान में रखना पड़ेगा। तीसरा, और भी कोई प्रकार का कॉन्ट्रेक्चुअल राइट हमारे पास या एनसीआई के पास जो भी है वो अगर सब्सटेंटिव इन नेचर है तो हम ले सकते हैं, जो आप कंट्रोल इवैल्यूएशन में देखो, क्योंकि हम सब्सटेंस ओवर फॉर्म, सब्सटेंस को ज्यादा अहमियत दी जाती है ओवर फॉर्म। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, बस आपको इतना ध्यान में रखना है कि कंट्रोल का मतलब सर अब हमें समझ में आ गया, हमारे पास पावर होना चाहिए, एक्सपोजर और राइट टू वेरिएबल रिटर्न्स होना चाहिए, और दूसरा पावर के साथ साथ एबिलिटी, औकात भी होनी चाहिए कि उस पावर का इस्तेमाल करके हम हमारे रिटर्न्स को अफेक्ट कर सकते हैं और हमें कोई भी हमारा बाल बाका नहीं कर सकता। हम चाहे तो नुकसान कराने के लिए बड़े बड़े डिसीजन ले लेंगे, उससे क्या पता हमारा नुकसान भी हो सकता है, फायदा भी हो सकता है।
तो हमारे पास उतनी एबिलिटी कि हमें किसी से पूछना नहीं पड़ेगा, है ना, हमें किसी से पूछना नहीं पड़ेगा, तो वो वाली चीज़ है। अब मैं आपको यहाँ की भी सरकार की बात बताता हूँ। मैं आसाम में रहता हूँ, आसाम में मान लो बीजेपी की सरकार है, तो <clears throat> जितना भी करो बीजेपी का जो सीएम भी है, चलो बहुत रेस्पेक्टेबल पर्सन है, पर जितना भी करो उन्हें कहीं ना कहीं एक होता है ना, थोड़ा सा तो दबदबा रहेगा, मोदी जी इन लोगों की बात सुननी पड़ेगी, है ना। तो मतलब तो समझ रहे हो ना, वहां पर पूरा कंट्रोल नहीं आ रहा। कंट्रोल का मतलब किसी की बात नहीं सुनना, है ना, किसी की भी बात सुनने वाला नहीं है। वहां पर आता है कंट्रोल, मतलब हम जैसे मोदी जी आज चाहे तो किसी की भी बात नहीं सुने, हाँ वो मान सम्मान रखने के लिए सबकी बात सुने वो अलग बात है, पर वो चाहे तो डिसीजंस ले सकते हैं क्योंकि पूरे देश के पीएम है, इससे बढ़कर कोई नहीं है। उसी तरीके से आपको समझना है हमारे पास औकात भी होना पड़ेगा पावर होने के साथ साथ, है ना, कि हम उस पावर का जैसे भी चाहे यूज कर सकते हैं और अपने रिटर्न्स को अफेक्ट कर सकते हैं, तो ठीक है हमारे पास कंट्रोल है। <clears throat> Done, याद रहेगा? यस सर याद रहेगा। Power to direct relevant activities यानी मेजर एक्टिविटीज, वेरिएबल रिटर्न्स का exposure, ability to use power. फिर पोटेंशियल वोटिंग राइट को भी ध्यान में रखना है आपको, राइट्स ऑफ एनसीआईबी, है ना, वो मैंने समझा दिया आपको। इसका एक क्वेश्चन है वो मैं कराऊंगा नहीं, आप खुद कर लोगे, अब आपको हो जाएगा वो क्वेश्चन, आप देखना वो हो जाएगा खुद से। अब इसके अलावा जैसे कि यहाँ पर और भी इंडिकेशन हमें दिया कि एक्वायरर कौन होगा। एक्वायरर यूजुअली कौन होते हैं, जो कंपनी को खरीद के बदले में कंसीडरेशन में कैश दे देते हैं या फिर डिबेंचर्स वगैरह दे देते हैं। तो बोल रहा है कि एक्वायरर यूजुअली द एंटिटी जो कि कैश का पेमेंट करती है या फिर जो डिबेंचर्स वगैरह इशू कर देती है ऐसे परचेज कंसीडरेशन, या फिर वो इक्विटी इंस्ट्रूमेंट इशू कर देती है। तो कुछ वॉइस में बफर हो रहा था, I think अभी परफेक्ट है। देखिए मैं कह रहा था कि इक्विटी इंस्ट्रूमेंट यानी एक्वायरर कौन होगा जो इक्विटी इंस्ट्रूमेंट इशू कर दे, है ना। जैसे मान लीजिए मैंने आपकी कंपनी को खरीदा, बाद में मैंने आपको इक्विटी शेयर्स दे दी, और जैसे मैंने कहा रिवर्स एक्विजिशन के मामले में मैं आपको समझाऊंगा, रुक जाओ जरा। अभी आप देखो, अभी मुझे सबसे पहले आपको अदर फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस भी डिस्कस करना आपके साथ, फिर आपको रिवर्स एक्विजिशन भी मैं आपको समझाऊंगा। अभी तक मैंने आपको ये कहा कि देखो एक्वायरर कौन होता है जिसके पास कंट्रोल है, और यूजुअली जो कैश दे के कंपनी खरीद लेता है, ऑब्वियसली बात है मैंने आपका बिजनेस को खरीदा, आपको कैश दे दिए, या फिर मैंने आपको डिबेंचर्स इशू कर दिए, या फिर मैंने आपको इक्विटी शेयर्स दे दिए, तो मैं ही एक्वायरर हूं यहाँ पर। रिवर्स एक्विजिशन का केस लास्ट में डिस्कस करेंगे। अब अदर फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस भी मुझे आपको अच्छे से समझाना है। ये थ्योरी पढ़ाने से पहले मैंने नीचे आपको थोड़ा सा मैंने कुछ एग्जाम्पल बनाया, वो मैं आपको फटाफट समझा देता हूँ, वो थ्योरी फिर क्लियर हो जाएगा। मान लो एक कंपनी है ए लिमिटेड और एक कंपनी है बी लिमिटेड, दो अलग अलग कंपनी है। ए लिमिटेड अलग कंपनी है, बी लिमिटेड अलग कंपनी है, और इन दोनों ने मर्ज हो गई है और इन्होंने नई कंपनी बना दी ए बी लिमिटेड। अब आप बोलोगे सर यहाँ पर ए बी लिमिटेड नई कंपनी बन गई है और ये नई ए बी लिमिटेड जो है ना यही ए लिमिटेड बी लिमिटेड को एब्जॉर्ब कर लेगी, मतलब एक नई कंपनी बना दिया ए बी लिमिटेड और वो क्या कर लेगी, ए लिमिटेड को खरीद लेगी।
बी लिमिटेड को खरीद लेगी। तो लीगल वाइज अगर हम देखें, लीगली यहाँ पर A, A B limited is the acquirer है, लीगली अगर हम देखें, क्योंकि ए बी लिमिटेड ए और बी दोनों को एब्जॉर्ब कर लेगी और ए लिमिटेड बी लिमिटेड यहाँ पर लीगली एक्वायरी है, पर अकाउंटिंग पर्पस में ऐसा नहीं है। यहाँ पर भी वो रिवर्स एक्विजिशन का मामला थोड़ा सा आएगा, पर भी, भी मैं वो लास्ट में फिर से समझाऊंगा। अभी अब ये समझो, यहाँ पर सब्सटेंस वाइज अगर आप देखोगे तो आपको ढूंढना पड़ेगा कि इन दोनों में से ही कोई एक्वायरर है, क्योंकि पता है ऐसा घपलाबाजी पहले होता था। एएस की बात करें, अब ए लिमिटेड ने सोचा कि मैं अपने सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में दिखाना चाहता हूँ, बी लिमिटेड ने भी सोचा मैं सारे अपने एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में दिखाना चाहता हूँ। तो इन्होंने सोचा एक काम करते हैं, हम दोनों है ना क्या करते हैं, मतलब ए बी को खरीदना चाहता था या फिर बी ए को खरीदना चाहता था। तो ए ने सोचा कि अगर ए बी को खरीदेगा तो बी का तो सारे एसेट्स लायबिलिटीज फेयर वैल्यू में आ जाएंगे, पर ए का तो कैरिंग अमाउंट में रखना पड़ेगा। तो दोनों को फेयर वैल्यू में लाने के लिए इन्होंने क्या किया, एक नया कंपनी बनाया ए बी लिमिटेड, और सोचा ए बी लिमिटेड एक्वायरर, इसका तो कोई आइटम रहेगा नहीं, और ये क्या करेंगे ए लिमिटेड बी लिमिटेड दोनों को फेयर वैल्यू में पुल कर लेंगे। तो स्टैंडर्ड बोला नहीं ऐसा नहीं चलेगा, ये फ्रॉड हो रहा है। ए बी लिमिटेड को तो अपने कोई अस्तित्व नहीं था, ये तो अपने अभी जस्ट नया नया बनाया। जरूर ए लिमिटेड और बी लिमिटेड इन दोनों में से ही कोई एक एक्वायरर है जो आगे जाके कंट्रोल करेगा, जो आगे जाके डोमिनेट करेगा। हमें इन दोनों में से ही कोई ढूंढना है, कौन है इन दोनों में से अकाउंटिंग एक्वायरर। तो वो हमें कैसा पता चलेगा? मान लो देख लो ए बी लिमिटेड जब नया कंपनी फॉर्म होगा, जब ए बी लिमिटेड इन दोनों को एब्जॉर्ब कर लेगा तो बदले में ए बी लिमिटेड शेयर्स भी तो इशू करेगा। तो हम देखेंगे कि ए लिमिटेड के शेयर होल्डर को कितना शेयर दिया गया है, बी लिमिटेड के शेयर होल्डर को कितना शेयर दिया गया है। तो ए बी लिमिटेड ने क्या किया, सिक्सटी परसेंट शेयर इशू किया ए लिमिटेड के शेयर होल्डर को, फोर्टी परसेंट शेयर इशू किया बी लिमिटेड के शेयर होल्डर को। तो इससे पता चलता है लार्जेस्ट मेजोरिटी वोटिंग राइट किसको मिला है, ए लिमिटेड के शेयर होल्डर को। तो यहाँ पर ए लिमिटेड जो है वो अकाउंटिंग एक्वायरर माना जाएगा और बी लिमिटेड यहाँ पर अकाउंटिंग एक्वायरी माना जाएगा। तो अब आगे जाके अकाउंटिंग कैसे होगा, ए लिमिटेड के तो सारे assets and liabilities, equity, other equity सब कैरिंग अमाउंट में रहेंगे, एज इट इज बनेगा, और बी लिमिटेड के हम एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में दिखाएंगे, उसको क्या पीसी दे रहे हैं वो डिटरमाइन करेंगे, और अल्टीमेटली गुडविल कैपिटल रिजर्व होगा। आगे ऐसा क्वेश्चन भी मैं आपको करवाऊंगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। एक आपका A X limited, B X limited, A B X limited करके क्वेश्चन है, मैं करवाऊंगा। आई थिंक इलस्ट्रेशन थर्टी सेवन या थर्टी एट ऐसा कुछ है, ठीक है। तो ये हमने समझ में आ गया कि आप देखो यहाँ पर वही पहला वाला पॉइंट में लिखा हुआ है कौन एक्वायरर होगा, जो largest portion of voting right receive करेगा कंबाइंड एंटिटी में। तो देखो combined entity A B limited के अंदर ए लिमिटेड को ज्यादा वोटिंग राइट मिला है तो ये एक्वायरर होगा। फिर दूसरा पॉइंट, फिर से ए लिमिटेड मान लो मर्ज हो रहा है बी लिमिटेड के साथ और नया कंपनी बना रहा है ए बी लिमिटेड, तो फिर से A B limited legal acquirer है, ये दोनों एक्वायरी हो गया, पर हमें ढूंढना पड़ेगा इन दोनों में से ही कोई एक्वायरर होगा। तो इसमें हमें पता चला ए लिमिटेड के पास फोर्टी फाइव परसेंट शेयर्स है, बी लिमिटेड के पास टेन परसेंट शेयर्स है, और बाकी सारे रिमेनिंग जो है वो वाइडली डिस्बर्स है पब्लिकली मान लो।
तो यहाँ पर आप समझो मेरी बात, यहाँ पर आप बोलोगे सर ए लिमिटेड के पास तो लार्जेस्ट मेजोरिटी वोटिंग राइट नहीं है, ठीक है, पर लार्जेस्ट माइनॉरिटी वोटिंग राइट तो है, और बाकी लोगों के पास तो वाइडली डिस्बर्स है। ये बी अकेला दस परसेंट से क्या ही उखाड़ लेगा, और बाकी तो पब्लिक के, बाकी जो रिमेनिंग फोर्टी फाइव परसेंट है वो पब्लिक में एकदम वाइडली डिस्बर्स है, इनका तो कोई काम ही नहीं। तो अल्टीमेटली यहाँ पर भी ए लिमिटेड एक्वायरर है, यहाँ पर कौन होगा, A limited is the accounting acquirer. तो देखो पॉइंट नंबर टू में ये लिखा हुआ है holds largest minority voting right, यानी 45% ले लिया, एंड नो एंड एंड भी है, no other has significant voting interest, बाकी किसी के पास सिग्निफिकेंट वोटिंग इंटरेस्ट नहीं है। चलो तो हमने ये भी समझ लिया। फिर तीसरा, मान लो ए लिमिटेड मर्ज हुआ बी लिमिटेड के साथ और नया कंपनी फॉर्म हुआ ए बी लिमिटेड। अब इन दोनों से भी आइडिया नहीं लग रहा है, तो आप एक काम करो, आप ये देख लो कि जो गवर्निंग बॉडी होगी ना, उसके मैनेजमेंट को, गवर्निंग बॉडी के मेंबर्स को अपॉइंट करने का, रिमूव करने का पावर किसके पास है, ए लिमिटेड के लोगों के पास है कि बी लिमिटेड के लोगों के पास है? आपको दिख रहा है कि ए लिमिटेड के पास है, तो मतलब ए लिमिटेड के पास ही एक्वायरर ए लिमिटेड ही हुआ। या फिर मैनेजमेंट ऑफ ए लिमिटेड, क्या ए लिमिटेड का मैनेजमेंट बी लिमिटेड के मैनेजमेंट को डोमिनेट करेगा? तो मतलब ए लिमिटेड के पास एक्वायरर है, वो उसके पास कंट्रोल है। और या फिर आप साइज भी देख लो, साइज भी मैटर करता है, है ना। जैसे आज मान लो मैं आपको समझा रहा हूँ कि मेरे पास सेवेंटी थाउजेंड सब्सक्राइबर है मान लो, और दूसरा कोई टीचर है टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर वाला। अब हम दोनों मर्जर होंगे तो बताओ मैं ही बॉस बनूंगा ना, मैं बोलूंगा मेरे ज़्यादा बड़ा साइज है, मेरा ज़्यादा सब्सक्राइबर बेस है। तो वैसे यहाँ पर आप देख लो, मान लो ए लिमिटेड क्या एसेट्स कंपैरेटिवली बी लिमिटेड से ज़्यादा है, रेवेन्यू कंपैरेटिवली बी लिमिटेड से ज़्यादा है, इनकम कंपैरेटिवली बी लिमिटेड से ज़्यादा है, यानी ए लिमिटेड का साइज बड़ा है, मतलब ये एक्वायरर होगा। ये सारे इंडिकेशन आपको बाकी अदर फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस सब कुछ देख के आपको डिटरमाइन करना कौन एक्वायरर है, सब्सटेंस वाइज आपको चेक करना है। और एक पॉइंट है कि कौन कंट्रोल का प्रीमियम दे रहा है। मैंने एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन में भी करवाया था कि मान लो फॉर एग्जांपल मैं शेयर जो एक्वायर कर रहा हूँ, फेयर वैल्यू पचास रुपए पर मैं फिफ्टी टू रुपीज करके दे रहा हूँ, मतलब मैं प्रीमियम दे रहा हूँ, और यूजुअली प्रीमियम वही देता है जो एक्वायरर होता है। तो यहाँ पर वही थ्योरी में सारे पॉइंट लिखे हुए, मैंने सारा पॉइंट आपको समझा दिया है। आप एक बार जैसे इसको गो थ्रू नहीं करने से भी चलेगा, इसका एग्जाम्पल बना के मैंने आपको ऐसे भी समझा दिया सारा पॉइंट को, तो इससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि कौन एक्वायरर है। तो I think अब आपको समझ में आ गया एक्वायरर कौन है। सबसे पहले तो जो कंट्रोल करता है वो एक्वायरर है, और potential voting right, rights of NC, इन सबको भी देख लेना। और दूसरी बात, जो कैश देता हो या फिर डिबेंचर्स वगैरह इशू करता हो या फिर इक्विटी इंस्ट्रूमेंट देता हो, पर आपको यहाँ पर इक्विटी इंस्ट्रूमेंट के मामले में बेसिकली आपको अदर फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस देखना चाहिए। तो मैं यहाँ पर ये पॉइंट फोर हटा देता हूँ, ये पॉइंट नंबर थ्री का ही कंटिन्यू देखा जाता हूँ, जहाँ पर आपको अदर फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस देखना चाहिए। अब रिवर्स एक्विजिशन समझाने की तो जरूरत नहीं, पर फिर भी समझा देता हूँ रिवर्स एक्विजिशन का मतलब क्या है, ये भी मैं आपको समझा देता हूँ। देखो क्या हो रहा है, मान लो एक कंपनी है ए लिमिटेड, ये प्राइवेट कंपनी है।
और एक कंपनी है बी लिमिटेड, ये पब्लिक कंपनी। अब ए लिमिटेड जो है ना वो एक्वायर करना चाहता है बी लिमिटेड को। ए लिमिटेड, आप बोलोगे अगर ए लिमिटेड बी लिमिटेड को एक्वायर करेगा तो ए लिमिटेड क्या बन जाएगा, एक्वायर, बी लिमिटेड एक्वायरी बन जाएगा। पर पता है यहाँ पर ए लिमिटेड ने गेम खेला, उसने क्या बोला, बी लिमिटेड से कहा कि एक काम कर तू मुझे खरीद ले। मतलब यहाँ पर बी लिमिटेड क्या करेगा, ए लिमिटेड को एक्वायर कर लेगा, मर्ज हो जाएगा, ए लिमिटेड बी लिमिटेड के अंदर मर्ज हो गया। और फिर बाद में क्या करेगा, बी लिमिटेड जो है ना वो इतने सफिशिएंट शेयर्स दे देगा ए लिमिटेड को कि वो अल्टीमेटली मालिक हो जाए। मान लो यहाँ पर बी लिमिटेड के शेयर होल्डर के पास टोटल 5000 शेयर्स इशू किए हुए। अब बी लिमिटेड ने क्या किया, एब्जॉर्ब कर लिया ए लिमिटेड को, दोनों कंपनी एक हो गई। बी लिमिटेड के ऑलरेडी जो शेयर होल्डर है उनके पास 5000 शेयर्स हैं, और इसने क्या किया, ए के ए लिमिटेड को है ना इसने 6000 शेयर्स दे दिए। तो आगे जाके सोचो बी लिमिटेड ने भले ए लिमिटेड को एब्जॉर्ब किया है, आगे जाके जो गद्दी है, जो हॉट सीट है, उस पर कौन बैठेगा, ए लिमिटेड बैठेगा। ए लिमिटेड ही उसको रेगुलेट करेगा, मॉनिटर करेगा, कंट्रोल करेगा, क्योंकि ए लिमिटेड के पास ज़्यादा शेयर्स है। तो बोलोगे सर ऐसा किया ही क्यों, क्योंकि ए लिमिटेड को पब्लिक कंपनी बनना था, अब वो है तो प्राइवेट कंपनी, किसी कारण से पब्लिक नहीं बन पा रही है। तो उसने सोचा कि एक काम करता हूँ, पहले ए लिमिटेड को कह, ए लिमिटेड क्या करेगा, पहले घुल मिल जाएगा बी के अंदर, है ना, ए लिमिटेड घुल मिल जाएगा बी के अंदर, और फिर बाद में बी लिमिटेड का मालिक कौन बन जाएगा, ए लिमिटेड का जो ऑनर है। अल्टीमेटली ये रिवर्स एक्विजिशन का मामला हुआ। हमें यही देखना होता है कि यहाँ पर कौन ज़्यादा मेजोरिटी वोटिंग रेट रखता है वही कंट्रोल करेगा। एक और एग्जांपल इसी को एक बार रब करके एक और सिंपल वे में रखता हूं मैं। देखो ए लिमिटेड है, मान लो इसका शेयर्स इशू किया हुआ है 5000 शेयर्स, बी लिमिटेड ने भी अपने शेयर होल्डर को शेयर्स दे के रखा हुआ है 5000 शेयर्स। अब ए ने क्या किया, ए एंड बी मर्ज हो गया, जहां पर यह दिखाया जा रहा है कि ए लिमिटेड ही एक्वायरर है, लेकिन ए लिमिटेड के तो शेयर होल्डर 5000 है ही, इन्होंने क्या किया, बी के शेयर होल्डर को 6000 शेयर्स दे दिए। तो अब जो मर्ज कंपनी है उसमें देखा जाए तो बी के शेयर होल्डर के पास जबकि ज़्यादा शेयर्स है, तो माना जाएगा कि बी लिमिटेड यहाँ पर अकाउंटिंग एक्वायरर है, ए लिमिटेड यहाँ पर अकाउंटिंग एक्वायरी होगी क्योंकि इसके पास ज़्यादा शेयर्स है। यही रिवर्स एक्विजिशन का मामला। एक दो क्वेश्चन है मैं करवाऊंगा लास्ट में, टेंशन की कोई बात नहीं, पर पहले मैं थोड़ा सा थ्योरी और डिस्कस कर लेता हूँ। एक और अभी प्रैक्टिकल कंसेप्ट मुझे आपको समझाना है, that is share based payment award, ये हम समझ लेते हैं। आगे मैं क्वेश्चंस भी सारा कराऊंगा, टेंशन ना लो आप। तो अभी मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट समझाने वाला हूँ, that is शेयर बेस्ड पेमेंट अवार्ड का जो कंसेप्ट इसके अंदर है, हालांकि शेयर बेस्ड पेमेंट अवार्ड हम कहाँ पढ़ते हैं, ind as 102 में पढ़ते हैं। और I hope मैं अज्यूम करता हूँ कि आप ind as 102 का आपका नॉलेज है, आपको हल्का फुल्का। ऑब्वियसली बात है, अभी आप डिटेल रिवीजन कर रहे हो तो 102 का नॉलेज होगा आपके पास। तो यहाँ पर आप समझिए, इस टॉपिक को समझाना बहुत ज़रूरी है अच्छे से, क्योंकि इसका इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस क्यों है। एक तो 16 नंबर के क्वेश्चन के अंदर भी ये कंसेप्ट डाल के पूछा जाता है, और कितनी बार डायरेक्टली इसी कंसेप्ट के 4 नंबर या 6 नंबर के क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। तो ये कंसेप्ट में हम थोड़ा सा अच्छे से समझेंगे। इसके अंदर दो हिस्से हैं, इसके अंदर एक है रिप्लेसमेंट अवार्ड और एक है नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड। दोनों मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा। तो सुनिए मेरी बात, बात किसकी हो रही है, शेयर बेस्ड पेमेंट अवार्ड की बात हो रही है। मैं आपको आराम से समझाऊंगा। इसके लिए मैं बन जाता हूँ जगाती लिमिटेड, मैं एक एंटिटी हूँ, मैं कौन हूँ, जगाती लिमिटेड हूँ, आप हो एबीसी लिमिटेड, ठीक है। अब मान लो मैं जगाती लिमिटेड हूँ, आप हो एबीसी लिमिटेड, मैंने आपके बिजनेस को एक्वायर कर लिया। कैसे? आपकी कंपनी के 80% शेयर्स मैंने खरीद लिए, तो एनसीए वालों के पास कितना रहेगा, 20% शेयर्स रहेगा। कितने में खरीदा? कैश कंसीडरेशन 10 लाख रुपीस देके खरीदा, और इसका आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स का फेयर वैल्यू भी बता दिया 8,50,000। तुम बैलेंस शीट बनाएंगे तो हम कैसे लिखेंगे, देखो अभी तक तो मुझे ये समझ में आया, बैलेंस शीट बनाएंगे तो हम आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स लिख देंगे 8,50,000 का। अगर मैं एनसीआई को प्रोपोर्शनेट नेट एसेट मेथड में मेजर करूं तो मैं क्या करूंगा, एनसीआई 20% है, ये दे दिया क्वेश्चन में आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स, एनसीआई 20% है, 8,50,000 का 20% मैं एनसीआई दिखा दूंगा 1,70,000, मैंने एनसीआई भी दिखा दिया, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और मैंने कंसीडरेशन कितना दिया है, मैंने 10 लाख रुपीस का कंसीडरेशन दिया, ये हमें यहाँ पर डेटा मिला हुआ है। देखो आप 80% शेयर्स खरीदा है, 10 लाख रुपीस का कंसीडरेशन देके आइडेंटिफाइबल नेट एसेट से 8,50,000, तो नेट एसेट 8,50,000 दिखाया, एनसीए दिखा दिया 20% में 1,70,000, कंसीडरेशन दिया मैंने 10 लाख। तो आप इसी से निकालोगे, आप बोलोगे अच्छा सर समझ में आ गया, 8,50,000 का नेट एसेट्स है जिसमें से एनसीए को मिल गया 1,70,000, तो हमारे हिस्से में आया 6,80,000 और हम कंसीडरेशन दे रहे हैं 10 लाख रुपीस, तो डेट मीन्स 3,20,000 का हमारा सर गुडविल होना चाहिए। आपका कहना रहेगा सर 3,20,000 का गुडविल होना चाहिए, बट यहाँ पर 5,20,000 क्यों है वो मैं आपको समझाऊंगा। तो देखो ये तो हमने समझ ली यहाँ पर, ये तो हम पहले से जानते थे, अभी तक मैंने रिप्लेसमेंट अवार्ड आपको पढ़ाया नहीं है। बट आपको बता दूं कंसीडरेशन का मतलब क्या होता है कि किसी भी प्रकार का मैं आपको फेवर कर रहा हूं, अगर मैं आपका बिजनेस खरीद रहा हूं और किसी भी प्रकार का मैं आप पे फेवर कर रहा हूं फ्री में, तो वो परचेज कंसीडरेशन है। अगर मैं आपको शेयर्स दे रहा हूं वो परचेज कंसीडरेशन है। अगर मैं कोई कंटिंजेंट कंसीडरेशन देने की बात कर रहा हूं वो परचेज कंसीडरेशन है। अगर मैंने किसी भी प्रकार का ऑब्लिगेशन अप, अप, अपने सर पे लिया वो भी परचेज कंसीडरेशन है। अगर मैं कोई आपको एसेट्स डिबेंचर्स कुछ भी देता हूँ, किसी भी फॉर्म का कंसीडरेशन अगर मैं आपको देता हूं तो वो पीसी का हिस्सा बनता है। अब मुद्दा क्या है, अब मुझे आपको समझाना है रिप्लेसमेंट अवार्ड क्या है जो इसके अंदर रोल प्ले करेगा। सुने मेरी बात, मैं हूं जगाती लिमिटेड, आप हो एबीसी लिमिटेड। आपने क्या किया अपने एम्प्लॉइज को, आपकी कंपनी तो चल रही है, आपकी कंपनी थोड़ी ना बंद हो गई, आपकी कंपनी चल रही है एबीसी लिमिटेड, मेरी कंपनी भी चल रही है। अब मान लो एक्विजिशन से पहले ही आपने एक्विजिशन से 2 साल पहले, मान लो आज डेट ऑफ एक्विजिशन है, आज से 2 साल पहले आपने अपने एम्प्लॉइज से पता है क्या कहा, आपने अपने एम्प्लॉइज को कहा कि एम्प्लॉय लोग सुन लो सबको मेरी बात, आप सभी को पांच साल तक कंपनी में काम करना है। अगर आप सभी फाइव इयर्स तक कंपनी में काम करोगे तो आप उनको शेयर्स देने वाले हो बहुत सारा, मतलब वो अगर कंपनी में काम करोगे तो आप उनको क्या दोगे, शेयर्स दोगे। मैं नहीं दूंगा, आप एबीसी लिमिटेड हो, आप हो एक्वायरी, आप उनको शेयर्स दोगे अगर वो पांच साल तक कंपनी में काम करेंगे। अब मान लो जो शेयर्स आप दोगे ग्रांट डेट में उसका फेयर वैल्यू है मान लो फाइव लाख रुपीस, है ना। ओरिजिनल अवार्ड जो आपने दिया उसका फेयर वैल्यू जो है कितना, फाइव लाख रुपीस है। तो फाइव लाख रुपीस उसका फेयर वैल्यू है, है ना। और आप उनसे कितने साल का सर्विस लोगे, बदले में पांच साल का वो सर्विस भी तो दे रहे। तो देखा जाए तो फ्री में आप उनको शेयर्स नहीं दे रहे। जो फाइव लाख रुपीस का आप खर्चा उठा रहे हो, जो ऑप्शन आपने दिया उसका फेयर वैल्यू फाइव लाख रुपीस है। अगर आप फाइव लाख रुपीस का खर्चा उठा रहे हो तो बदले में वो आपको पांच साल तक आपकी कंपनी को छोड़ के नहीं जाएंगे, वेस्टिंग कंडीशन पांच साल का वो सेटिस्फाई करेंगे। तो हम आप क्या करोगे, हर साल आप खर्चा दिखाओगे, employee compensation expense account debit to share based payment reserve, है ना, एज पर ind as 102, ये तो एंट्री होती है, employee compensation expense to SBPR. अगर ind as 102 नहीं आता तो पहले वो देखो, वो भी यूट्यूब में आपका रिविजनरी वीडियो डिटेल में समझाया हुआ है। तो वहां पर employee compensation expense to SBPR आप वन लाख रुपीस आपने फर्स्ट ईयर में दिखाया होगा, सेकंड ईयर में भी आपने employee compensation expense to SBPR आपने one lakh rupees second year में भी दिखाया होगा, तो दो लाख रुपए आपने दिखा दिया होगा, मतलब दो साल कंप्लीट हो चुका है। अब क्या हुआ, दो साल के बाद दो साल का आपने खर्चा भी दिखा के रखा होगा एसबीपीआर में टू लाख रुपीस का, और तीन साल जब बीतेगा तब आप तीन साल का खर्चा दिखाओगे। अब दो साल के बाद क्या हुआ, मैंने आपकी कंपनी को एक्वायर कर लिया, मतलब आपकी कंपनी के 80% शेयर्स मैंने खरीद लिए। तो मैं अब आपको पूछ रहा हूँ, मेरा तो आप पे कंट्रोल आ गया, तो एक्विजिशन डेट पे मैं आपको पूछ रहा हूँ क्या आपने एम्प्लॉय को वादा किया है? तो आप बोलोगे जी हाँ, आपने एम्प्लॉय को वादा किया है शेयर बेस्ड पेमेंट अवार्ड देने का, आप शेयर्स दोगे उनको फ्यूचर में। तो मैंने आपसे पूछा कि कितना साल उन्होंने सर्विस दे दिया, आपने कहा दो साल तो सर्विस दे दिया और तीन साल का सर्विस देंगे। तो मैंने आपसे क्या कहा पता है कि ये अवार्ड को मैं रिप्लेस कर रहा हूं, रिप्लेसमेंट अवार्ड, मतलब अब आपको शेयर्स देने की आवश्यकता नहीं है, आपका कंपनी रहेगा, आपका कंपनी रहेगा, पर आपको शेयर्स देने की आवश्यकता नहीं, शेयर्स अब मैं खुद दूंगा। मतलब मैं जगाती लिमिटेड, मैं उनको शेयर्स दूंगा। मैं एम्प्लॉय लोग को कह दूंगा कि अब एबीसी लिमिटेड से शेयर्स मत मांगना, आप मेरे से शेयर्स मांगना, मैं उनको अब शेयर्स दूंगा। तो आप बताओ अगर मैं उनको शेयर्स दूंगा क्या वो मुझे और पांच साल की सर्विस देंगे? नहीं देंगे, वो वो तो मुझे तीन साल की सर्विस देंगे। तो आपके सर पे ऑब्लिगेशन था, वो ऑब्लिगेशन मैंने अपने सर पे ले लिया, तो मुझे तो उनसे पांच साल की सर्विस मिलनी थी, पर मुझे अब उनसे थ्री इयर्स की सर्विस मिलेगी, क्योंकि टू इयर्स की सर्विस आपने ऑलरेडी कंज्यूम कर लिया। तो खाया आपने, पिया आपने, अब खर्चा उठाऊंगा मैं, पॉकेट से भरूंगा मैं। तो बताओ ये तो देखा जाए तो एक प्रकार का मैं आपको कंसिडरेशन ही दे रहा हूं। मतलब मैं बोलूंगा आपसे साफ साफ खुल के बात करूंगा, आप हो एबीसी में, मैं आपसे ये बात करूंगा कि देखो एम्प्लॉइज लोग मुझे देंगे तीन साल की सर्विस, क्योंकि उन्होंने आपको ऑलरेडी दो साल की सर्विस दे दी है। तो जो दो साल की सर्विस आपने खाया पिया है, आगे जाके शेयर्स तो सारे मैं देने वाला हूं, तो ये जो दो साल का जो अमाउंट बनता है वो देखा जाए तो मैं आपको पीसी तो दे रहा हूं, परचेज कंसीडरेशन जैसा तो हुआ, क्योंकि आपने खाया, प्लेट आपने तोड़ा, उसका भुगतान मैं करूंगा, क्योंकि आगे जाके एम्प्लॉय को मैं पूरा का पूरा 5 साल सर्विस कंप्लीट होने पर मैं एम्प्लॉय को शेयर दूंगा। लेकिन देखा जाए तो वो आपको ऑलरेडी 2 साल की सर्विस दे चुके हैं जब मैंने आपको एक्वायर नहीं किया था। अब मुझे वो अवार्ड रिप्लेस करने पर वो मुझे 3 साल की सर्विस देंगे, क्योंकि 2 साल की सर्विस उन्होंने आपको ऑलरेडी दे चुके हैं। वो तो जो 2 साल का सर्विस वो आपको ऑलरेडी दे चुके हैं वो आपने खाया है, पर मैं भुगतान करूंगा, इसलिए आपको मैं आपके बिहाफ में मैं कुछ भी पेमेंट कर रहा हूं, दैट इज परचेज कंसीडरेशन। तो मैं आपकी कंपनी को एक्वायर कर रहा हूं, इसलिए तो मैं मान गया कि चल ठीक है एम्प्लॉय, तूने एक्वायरी को 2 साल का सर्विस दिया, कोई बात नहीं, मैं तुझे पैसे पूरे दूंगा। तो वो जो 2 साल की सर्विस आपने कंज्यूम किया है ना, उसका जो पेमेंट बनता है वो परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा होगा। वही चीज मुझे यहां पर समझाना है। तो आप देखो यहां पर, यहां पर क्या हुआ, एबीसी लिमिटेड का existing equity settled share based payment scheme है जो कि वेस्ट हो रहा है after 5 year of service. पांच साल के पांच साल के बाद आपका वेस्ट होगा, 5 साल की वेस्टिंग कंडीशन है। एबीसी के जो एम्प्लॉइज है, आपके जो एम्प्लॉइज है, ऑलरेडी आप लोगों ने 2 साल की सर्विस डिलीवर कर दी है आपके एम्प्लॉइज ने, तो वो और मुझे 3 साल की सर्विस देंगे, 5 साल की नहीं देंगे, क्योंकि 2 इयर्स की सर्विस उन्होंने दे दिया। अब जगाती लिमिटेड मैं क्या कर रहा हूं, अवार्ड को रिप्लेस कर रहा हूं। आगे मैं नेक्स्ट एक और पढ़ाऊंगा नॉन रिप्लेसमेंट, अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूं रिप्लेसमेंट। मैं अवार्ड को रिप्लेस कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि अब मैं अपने खुद के शेयर्स दूंगा, मैं ओन एसबीपी अवार्ड्स अब मैं खुद के शेयर्स दूंगा। अब देखो जो ओरिजिनल अवार्ड था उसका, जो ओरिजिनल अवार्ड था उसका मार्केट वैल्यू था 5 लाख। मार्केट वैल्यू कितना है, 5 लाख है जो ओरिजिनल अवार्ड था। जबकि मैंने आपको पढ़ाया था कि एक्वायरी के सारी चीज को हम मार्केट वैल्यू में देखते हैं, हालांकि ग्रांट डेट में जो भी रहा होगा, मैं मानता हूं कि जो ओरिजिनल स्कीम था उस ओरिजिनल स्कीम के हिसाब से, क्योंकि क्या होता है जब मैं अवार्ड को रिप्लेस करूं तो क्या पता कंडीशन थोड़ी बदल दूं, मैं मैं बोल दूं 5 साल की जगह आपको 4 साल की सर्विस देनी है, 5 साल की जगह टोटल आपको 6 साल की सर्विस देनी है, तो मैं रिप्लेस करूंगा तो आपका कुछ फेयर वैल्यू मार्केट वैल्यू भी बदल सकता है। तो हम वो नहीं लेंगे, क्योंकि एक्वायरी ने जो स्टार्टिंग में टर्म्स एंड कंडीशंस रखा था, जो ओरिजिनल अवार्ड एक्वायरी ने रखा था, उसके हिसाब से आज की डेट में मार्केट वैल्यू 5 लाख रुपीज से मान लो। तो बताओ ये 5 लाख रुपीज जो है ये तो देखा जाए तो टोटल 5 साल की सर्विस का था, इसमें से 2 साल की सर्विस तो आपने कंज्यूम की है, पर बिल मेरे नाम पे फटेगा। तो ये जो है ये पीसी का हिस्सा है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, हम बोलेंगे कि ये जो 5 लाख रुपए का मार्केट वैल्यू बनता है ओरिजिनल अवार्ड के हिसाब से, ये 5 लाख रुपीस के बदले 5 इयर्स की सर्विस मिलनी थी, लेकिन 2 इयर्स की सर्विस आपने ऑलरेडी कंज्यूम कर लिया है। तो मैं क्या लिखूंगा पता है, मैं लिखूंगा 5 लाख रुपीस में 5 साल की सर्विस मिलनी थी, 2 इयर्स की सर्विस आपने ऑलरेडी कंज्यूम कर लिया है, तो 2 इयर्स बाय 5 इयर्स यानी देखा जाए तो 2 लाख रुपीस का तो अब सर्विस आपने कंज्यूम किया है तो बिल मेरे पे फटेगा। तो ये जो 2 लाख रुपीस है ना, जिसका बिल मेरे ऊपर फट रहा है, इसको हम पीसी का हिस्सा मानते हैं, इसको हम पार्ट ऑफ परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा मानते हैं। इसको हम बैलेंस शीट में कैसे अकाउंटिंग करते हैं वो भी मैं समझाऊंगा, पर एक बार के लिए क्या आपको समझ में आया? हाँ सर समझ में आ गया, ये 2 लाख रुपीस आपका पार्ट ऑफ पीसी होगा। तो यहां पर देखो वेस्टेड पार्ट जबकि 2 ईयर्स है ऑफ कंप्लीटेड सर्विस, क्योंकि 2 साल की सर्विस वेस्ट हो चुकी है, 2 साल की सर्विस आपने एम्प्लॉय ने दे दी है, तो ये पीसी का पार्ट बनेगा। तो यहाँ पर एक फॉर्मूला भी है, उसकी जरूरत नहीं, पर फिर भी मैं आपको यहाँ पर फॉर्मूला लिख के समझाऊंगा, क्योंकि आगे जाके अगर रिप्लेसमेंट अवार्ड में ईयर्स बदल जाएंगे तो क्या होगा समझाऊंगा मैं आपको, टेंशन ना लो, समझाऊंगा, सब कुछ समझाऊंगा। देखो यहाँ पर पहले मैंने आपको सिंपल वे में समझा रहा हूँ, 5 लाख रुपीज ओरिजिनल अवार्ड के हिसाब से आज के डेट का मार्केट वैल्यू है, क्योंकि रिपीट कर रहा हूँ, एक्वायरी के सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज भी तो अपने मार्केट वैल्यू में लिया था। वैसे ही जो original award original terms and condition के हिसाब से एक्विजिशन डेट पे मार्केट वैल्यू 5 लाख है, जिसमें से 2 इयर्स की सर्विस आपने कंज्यूम किया है आउट ऑफ 5 इयर्स, तो आपका 2 लाख रुपीस का बिल मेरे ऊपर फट रहा है, आया आपने, बिल मेरे ऊपर फट रहा है, तो ये पार्ट ऑफ पीसी होगा। अब बोलोगे सर बाकी 3 लाख रुपीस का क्या, 5 लाख के ऊपर बाकी, वो तो आगे मैं सर्विस लूंगा ना, अब कंट्रोल आ गया, अब तो मेरे अपने हिसाब से चलाऊंगा, अब मैं अवार्ड को रिप्लेस कर रहा हूं, तो मैं अब उनसे सर्विस लूंगा, मैं उनको जो बोलूंगा उनको वो करना पड़ेगा, तो वो तो फ्यूचर में दिखाया जाएगा। बट डेट ऑफ एक्विजिशन में 2 लाख रुपीस तो मेरा फोकट का गया, क्योंकि खाया एक्वायरी और बिल मेरे नाम पे फटा, तो ये परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा है, पार्ट ऑफ पीसी है 2 लाख रुपीस। तो आप बताओ मुझे टोटल परचेज कंसीडरेशन कितना होगा। देखो 10 लाख रुपीस तो मैं कैश दे रहा हूं, है ना, 80% शेयर्स खरीदने के लिए 10 लाख रुपीस तो मैं कैश दे रहा हूं, और दूसरा ये 2 लाख रुपीस भी मेरा पीसी का हिस्सा बनेगा। तो ओवरऑल टोटल परचेज कंसीडरेशन कितना हो जाएगा, 12 लाख रुपीस। अब देखो मैं बैलेंस शीट आपको बता रहा हूं, अब देखो बैलेंस शीट कैसा बनेगा। मैंने आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स लिया 8,50,000 का, जिसमें से एनसीआई मैंने दिखा दिया 20%, 1,70,000 का मैंने एनसीआई दिखा दिया यहाँ पर। अब परचेज कंसीडरेशन मैं क्या दे रहा हूं, in the form of cash मैं परचेज कंसीडरेशन दे रहा हूं 10 लाख रुपीस का। और दूसरी चीज जो मैं मेरे ऊपर भार है शेयर्स देने का फ्यूचर में, तो उसका मैं इक्विटी के अंदर, क्योंकि मैं पैसा नहीं दूंगा, मैं शेयर्स दूंगा फ्यूचर में उनको, तो वो लाइबिलिटी में नहीं आएगा, इक्विटी के अंदर क्लासीफाई होगा। मैं इक्विटी के अंदर दिखा दूंगा कि S B P R 2 lakh rupees का। एक मैं आपको प्रोफेशनल एंड डायनेमिक का क्वेश्चन कराऊंगा, उसमें ये पार्ट भी है, वो कराऊंगा आगे मैं, वहां पर भी आपको बैलेंस शीट में मैं दिखाऊंगा कि देखो ये जो आपका 2 लाख रुपीस जो पार्ट ऑफ पीसी बनेगा, ये इक्विटी के अंदर एसबीपीआर में चला जाएगा 2 लाख रुपीस। तो अब यहां पर हमने क्या किया, SBPR share based payment reserve है ना, ये 2 लाख रुपीस हमने दिखा दिया। देखो आगे भी जाके अगर मान लो मैं ही, अगर मान लो मैं खुद ही स्टार्टिंग से देता तो मैं क्या करता, employee benefit expense to SBPR दिखाता, employee benefit expense to SBPR का एंट्री दिखाता। अब मैं एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस क्यों नहीं दिखा रहा, क्योंकि सर्विस तो मुझे मिली नहीं है, वो तो एक्वायरी को मिला है।
पर एसबीपीआर में तो आएगा क्योंकि आगे शेयर्स तो देना पड़ेगा, दो साल का वेस्टिंग कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। तो ये एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस टू एसबीपीआर नहीं हुआ, ये परचेज कंसीडरेशन के हिस्से में जाके ये एसबीपीआर आ गया, ये पीसी का हिस्सा बन गया, इसलिए एसबीपीआर आ गया यहाँ पर। और जो डिफरेंस है अब बैलेंसिंग फिगर आपका गुडविल फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड होगा। इसका एंट्री भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स 8,50,000 का है, एनसीए हम 20% में दिखा देंगे 1,70,000। कंसीडरेशन, ये दोनों परचेज कंसीडरेशन है। बैंक में आपका 10 लाख गया, एसबीपीआर में आप दिखाओगे इक्विटी के अंदर 2 लाख रुपए का, तो जो डिफरेंस होगा बैलेंसिंग फिगर वो आपका गुडविल हो जाएगा। डेट सेट, बस बात खत्म। तो यहां पर हम क्या करते हैं, हम वही ओरिजिनल अवार्ड के हिसाब से जितना प्रो राटा एक्वायरी ने सर्विस लिया है उतना पीसी का हिस्सा बनाएंगे। अब आगे क्या करना है वो भी मैं समझाऊंगा आपको। आफ्टर डेट ऑफ एक्विजिशन आगे क्या करना है, देखो आगे अब मैंने अवार्ड को रिप्लेस कर दिया। अवार्ड को रिप्लेस करने पर थोड़े बहुत टर्म्स एंड कंडीशंस भी बदल गए होंगे और उस हिसाब से आपका फेयर वैल्यू जो आ रहा है वो मान लो 6 लाख रुपीस का आ रहा है, है ना। ये यूजुअली कब होता है, जब हम अवार्ड को रिप्लेस करके वेस्टिंग ईयर भी, वेस्टिंग का ड्यूरेशन बदल देते हैं तो नॉर्मली आपका मार्केट वैल्यू चेंज हो जाता है, है ना। रिप्लेसमेंट अवार्ड का देखो अवार्ड रिप्लेस किया एक्वायरर ने, जिसके चलते अब इसका मार्केट वैल्यू 6 लाख हो गया। तो अब देखो, अब इसमें एक्वायरी की गलती नहीं है, एक्वायरी बोलेगा मेरे हिसाब से तो 5 लाख था, तो यहां पर आप 6 लाख नहीं ले सकते, आपको 5 लाख इंटू टू बाई फाइव ही लेना पड़ेगा, क्योंकि 6 लाख तो मैंने रिप्लेस करके कंडीशन वगैरह बदला तब 6 लाख हुआ है, अदरवाइज एक्वायरी के हिसाब से तो 5 लाख ही था। तो जब पीसी निकालोगे तो आप ओरिजिनल अवार्ड ही लोगे, ध्यान रखना, आप यहाँ पर रिप्लेसमेंट अवार्ड का मार्केट वैल्यू नहीं लोगे, यहाँ पर आप लोगे market value of original award. जो ओरिजिनल अवार्ड दिया गया था उसका आज का डेट का मार्केट वैल्यू क्या है। अब हमने 2 लाख रुपीस तो दिखा दिया एसबीपीआर के अंदर, अब आगे जाके हमें और कितने साल का सर्विस मिलेगा, 3 साल का सर्विस और हमें मिलेगा। टोटल देखो 6 लाख रुपीस देखा जाए तो हमारा खर्चा होगा रिप्लेसमेंट अवार्ड का। तो अब मैं एक्वायर हूं, मैं तो रिप्लेसमेंट अवार्ड को ध्यान में रखूंगा, मैं कहूंगा 6 लाख रुपीस टोटल मेरा खर्चा होगा, जिसमें से 2 लाख रुपीस मेरा ऑलरेडी मैंने एसबीपीआर में दिखा रखा है। अब और 4 लाख रुपीस मुझे दिखाना है, 6 माइनस 2 लाख, 6 लाख में से 2 लाख मैंने दिखा दिया एसबीपीआर में, अब और 4 लाख रुपीस दिखाना है, बताओ कितने साल में दिखाऊंगा, जितना रिमेनिंग वेस्टिंग पीरियड है। रिमेनिंग वेस्टिंग पीरियड कितना, 3 साल है, तो बाकी जो 4 लाख है, बाकी जो 4 लाख है उसको 3 सालों में दिखाया जाएगा, कितना आ जाएगा 133,333, 133,333 करके मैं हर साल दिखाऊंगा। तो ये देखिए रिमेनिंग रुपीज 4 लाख रिकॉग्नाइज करूंगा मैं एम्प्लॉय कंपेंसेशन एक्सपेंस। आप बोलोगे सर एम्प्लॉय कंपेंसेशन एक्सपेंस क्यों दिखाऊंगा, क्योंकि आगे जाके वो एम्प्लॉय मुझे 3 साल सर्विस देंगे, तो ये एम्प्लॉय कंपेंसेशन एक्सपेंस दिखाया जाएगा जो कि पीएल में चार्ज होगा, टू एसबीपीआर दिखा दूंगा मैं 1333 का। तो अब मुझे बताओ अगर मैं ऐसा करूंगा, अगर मैं ऐसा करूंगा, मुझे थोड़ा सा चाहिए यहां पर स्पेस, रुक जाओ।
मैं थोड़ा सा आपको समझा ही देता हूँ फटाफट से। अगर मैं ऐसा करूंगा तो मेरा क्या होगा पता है, मेरा हर साल एंट्री ये होगा employ compensation expense to SBPR, और जो मेरा बैलेंस शीट है ना, बैलेंस शीट के अंदर जो मेरा एसबीपीआर इक्विटी के अंदर पहले से 2 लाख था, डेट ऑफ एक्विजिशन में ये देखो 2 लाख था मेरा एसबीपीआर, हर साल आपका इंक्रीज होगा one triple three double three triple three करके। First year after acquisition, second year after acquisition, third year after acquisition, क्योंकि हर साल employ compensation expense to SBPR में 3 साल तक डालूंगा, तो आगे जाके मेरा एसबीपीआर डेट ऑफ एक्विजिशन के बाद 3 साल के बाद ये एसबीपीआर मेरा 6 लाख का हो जाएगा। और जब मैं शेयर्स दे दूंगा तो ये एसबीपीआर जो है ये आपका 6 लाख पूरा खत्म हो जाएगा। ये खत्म करके मैं शेयर कैपिटल और सिक्योरिटीज प्रीमियम के अंदर दिखा दूंगा 6 लाख रुपीस, बस बात खत्म, बस बात खत्म, ये मैं दिखा दूंगा यहाँ पर। तो यानी वही एसबीपीआर के अंदर आप हर साल डालते रहोगे, वही चीज मुझे आपको सिखाना है कितने सालों में over the remaining vesting period आप ऐसे करके ये दिखाते रहोगे। तो बताओ क्या आपको समझ में आ गया? जी आपको समझ में आ गया, मैं श्योर हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया कि क्या करना। मैं फिर से एक बार रिवाइज करा देता हूँ। देखो पहले तो original award, original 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 ध्यान रखना, ओरिजिनल अवार्ड के बेसिस में पीसी निकालोगे कितना पार्ट ऑफ पीसी बनेगा। ओरिजिनल अवार्ड था 5 लाख, 2 इयर्स का वेस्टिंग कंडीशन सेटिस्फाई हो गया 5 इयर्स के अंदर, टोटल 5 इयर्स था जिसमें से 2 इयर्स का कंडीशन सेटिस्फाई हो गया, तो आपका 2/5 हम 2 lakh rupees part of PC मानेंगे। उसके बाद जितना बचा हुआ रहेगा उसके बाद हम देखेंगे रिप्लेसमेंट अवार्ड के हिसाब से कितना बचा हुआ है, है ना। रिप्लेसमेंट अवार्ड के हिसाब से 6 लाख लगेगा, 2 लाख हमने दिखा दिया और 4 लाख रिमेनिंग वेस्टिंग पीरियड में 3 सालों में हम दिखा देंगे, एसबीपीआर 6 लाख हो जाएगा, फिर शेयर देके मामला खत्म करेंगे। तो ये मैंने आपको समझा दिया। अब मैं इसको कर देता हूँ रब, क्योंकि इसकी आवश्यकता नहीं है, मैंने समझाने के लिए रखा था, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। और मैं वो वाला भी वापस से लेके आ जाता हूँ जो मैंने, जो मेरा केस है वो भी मैं वापस से लेके आ जाता हूँ। ये देखो, तो अब I think आपको ये समझ में आ गया। अब मैं थोड़ा सा केसेस को बदलना चाहता हूँ। मान लो for example again if all condition same except that replacement vesting period reduce to 4 years instead of 5 years. तो मान लो सारा कंडीशन सब कुछ सेम है, हमने पता है आपने तो एम्प्लॉय से कहा था कि 5 साल की सर्विस देना, उन्होंने 2 साल की सर्विस दे दी और वो 3 साल की सर्विस देंगे। अब मैंने अवार्ड को रिप्लेस कर दिया, मैंने अवार्ड को रिप्लेस कर दिया। अब मैं उनको क्या कह रहा हूं एम्प्लॉय को कि तुझे टोटल चार फोर इयर्स की सर्विस देनी पड़ेगी, 2 ईयर सर्विस ऑलरेडी दे दिया आप लोगों ने और 2 इयर्स की आप सर्विस देना। लेकिन जब आप पार्ट ऑफ परचेज कंसीडरेशन निकालोगे तो जो ओरिजिनल अवार्ड का ड्यूरेशन था ना 5 साल, आपको वो तो मिनिमम लेना है, उससे कम आप नहीं ले सकते। यानी कहने का मतलब स्टैंडर्ड की कोशिश रहती है कि पार्ट ऑफ पीसी जितना हो सके वो कम ही है। तो आप समझो अगर मान लो 5 लाख है टोटल ओरिजिनल अवार्ड का मार्केट वैल्यू 5 लाख है, 2 इयर्स उन्होंने सर्विस दे दिया, अगर मैं डिवाइड बाय 5 इयर्स करूं तो मेरा आएगा 2 लाख पीसी का हिस्सा।
है ना। लेकिन अगर मैं डिवाइड बाय फोर इयर्स करूं तो आपका कितना आएगा, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पीसी का हिस्सा आएगा, जो कि स्टैंडर्ड अलाउ नहीं करता। वो कहता है कि आपको फाइव इयर्स ही लेना है। आप मिनिमम तो फाइव इयर्स लोगे क्योंकि ओरिजिनल अवार्ड के हिसाब से फाइव इयर्स था। अब अगर आप ड्यूरेशन को कम करो तो उसका भुगतान बाद में आप खुद उठाना, मतलब आपको फ्यूचर में उसका फायदा मिलेगा। तो ऐसे सिचुएशन में मान लो अगर फोर इयर्स कर दिया जाता है, मान लो अगर रिप्लेसमेंट करके फोर इयर्स कर दिया जाता है, तो भी जब आप पार्ट ऑफ पीसी निकालोगे तो ओरिजिनल अवार्ड का पांच साल ही लोगे। जैसे फाइव लाख ओरिजिनल लिया, ये भी फाइव इयर्स ही लोगे, तो उस हिसाब से आपका टू लाख आएगा और जितना रिमेनिंग आपका फोर लाख रहेगा वो रिमेनिंग जो आपका पीरियड, अब तो रिमेनिंग दो साल ही बचेगा, चार साल में से दो साल गया तो फोर लाख को रिमेनिंग टू इयर्स में टू लाख टू लाख करके हम employ compensation expense to SBPR दिखाएंगे। लेकिन, लेकिन अगर मान लो एक्वायर ने छह साल कर दिया, ऐसा रेयर है, मैं बता रहा हूँ, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ऐसा होता नहीं है, क्योंकि एम्प्लॉय पीटेंगे पकड़ के, वो बोलेंगे पांच साल का वेस्टिंग कंडीशन था, मजाक है, अब आप छह साल बना दे रहे हो। पहली बात तो ये रेयर है, नहीं होता ऐसा, पर स्टैंडर्ड बोलता है अगर फिर भी ऐसा हुआ तो आपको क्या करना है, five lakh into two years divide by six years करना है। उससे क्या होगा, आपका आएगा अमाउंट कितना, one double six double six seven ही पीसी का हिस्सा बनेगा। मतलब कोशिश की जाएगी कि पीसी कम है। अगर आप बोलोगे नहीं सर हम तो फाइव इयर्स ही लेंगे ओरिजिनल वाला, तब आपका कितना आता है, टू लाख पीसी का पार्ट बनता, बट छह साल से डिवाइड करने पर आपका और पीसी का पार्ट कम हो रहा है। मतलब डिवाइड जो आपको करना है वो लॉन्गर ड्यूरेशन वाला से करना है। तो आप ये समझ लो, इसलिए मैंने जो फॉर्मूला यहाँ पर बना के रखा हुआ वो आपको इसलिए बना के रखा। देखो यहाँ पर तो आप हमेशा ओरिजिनल अवार्ड का ही मार्केट वैल्यू लोगे। मार्केट वैल्यू कौन सा लोगे, ओरिजिनल अवार्ड का, मतलब रिप्लेसमेंट अवार्ड कभी भी नहीं आएगा, फाइव लाख ही आएगा यहाँ पर। ऊपर तो ऑब्वियसली बात है टू ईयर्स ही आएगा, वेस्टिंग पीरियड कंप्लीटेड। नीचे बड़ा वाला आएगा ईयर। अगर मान लो आपका रिप्लेसमेंट अवार्ड का पीरियड छोटा है तो ओरिजिनल अवार्ड लेना, अगर रिप्लेसमेंट अवार्ड का पीरियड बड़ा है तो वो वाला लेना, मतलब बड़ा वाला लेना आपको। इसलिए लिखा हुआ है देखो ओरिजिनल वेस्टिंग पीरियड या फिर new vesting period whichever is greater, आपको ग्रेटर वाला लेना है। स्टैंडर्ड आपको कहता है आपको ग्रेटर वाला ही लेना पड़ेगा। तो अब मैं बता रहा हूं, आप आराम से निकाल लो कि पीसी क्या करना है सर, समझ में आ गया सर, एकदम आराम से दिमाग में हम डाल लेंगे एग्जाम के लिए। सर हमें ये करना है, मार्केट वैल्यू जो भी हम पीसी का पार्ट होगा वो क्या होगा, ओरिजिनल अवार्ड का मार्केट वैल्यू ले लेना है, कितना फाइव लाख है, इनटू क्या करेंगे, ऊपर तो टू इयर्स ही आएगा जितना वेस्टिंग पीरियड कंप्लीट हो गया, इनटू टू इयर्स आएगा, डिवाइडेड बाय क्या करें सर, डिवाइड बाय बड़ा वाला ड्यूरेशन लेंगे, विच एवर इज ग्रेटर लेंगे। अगर ओरिजिनल वेस्टिंग पीरियड पांच साल था, नया वाला चार साल है तो पांच साल ही लेंगे। अगर ओरिजिनल पांच साल था, नया वाला छह साल है तो छह साल लेंगे, बड़ा वाला लेंगे। क्यों बड़ा वाला? क्योंकि जितना बड़ा से डिवाइड करोगे उतना छोटा फिगर आएगा, पीसी छोटा आएगा, क्योंकि हम डिवाइड हमेशा बड़ा से करते हैं तो छोटा फिगर आता है। आप टेन को डिवाइड बाय टू करोगे तो फाइव आएगा, टेन को डिवाइड बाय फाइव करोगे तो टू आएगा, जितना, और टेन को डिवाइड बाय टेन करोगे तो वन आएगा। जितना बड़ा अमाउंट से डिवाइड करते हो उतना छोटा फिगर आता है। तो ध्यान रहे नीचे आप डिवाइड जो करोगे बड़ा वाला ईयर से डिवाइड करोगे।
ओरिजिनल वेस्टिंग पीरियड या नया vesting period whichever is greater. तो अब I think आपको समझ में आ गया। तो ये मैंने केस टू लिखा हुआ है कि अगर सब कुछ कंडीशन सेम है, आपका वेस्टिंग पीरियड टू ईयर्स है, फाइव ईयर्स से चार साल हो गया, फिर भी हम फाइव ईयर्स ही लेंगे, फाइव ईयर्स ही लेंगे, हम फोर ईयर्स नहीं लेंगे, ठीक है, हम फाइव ईयर्स ही लेंगे ग्रेटर वाला, क्योंकि ये ग्रेटर है। वैसे यहाँ पर केस थ्री में अगर सारा कंडीशन सेम है excepted replacement vesting period reduce to, ये गलत लिखा मैंने, ये फोर नहीं होगा, सिक्स ईयर्स होगा, सिक्स ईयर्स हो गया अगर आपका, तो आप सिक्स ईयर्स लोगे, फाइव ईयर्स नहीं लोगे आप, क्योंकि सिक्स ईयर्स क्यों लोगे, क्योंकि ये ग्रेटर है। आप यानी पार्ट ऑफ पीसी निकालने के लिए आप ग्रेटर से डिवाइड करोगे। बोलोगे सर आगे क्या करना, आगे तो रिप्लेसमेंट का जो डेट है, है ना, अगर मान लो यहाँ पर टोटल फोर ईयर्स ही है तो आगे बचेगा दो साल, तो जितना रिमेनिंग खर्चा दो सालों में बांटोगे। अब यहाँ पर जबकि सिक्स ईयर्स लिया है तो दो साल बीत चुका, बचेगा चार साल, जितना रिमेनिंग खर्चा चार सालों में बांटोगे, बस बात खत्म, डेट्स it. तो अब I think आपको ये पूरा समझ में आ गया एकदम अच्छे से। ये जबकि इंपॉर्टेंट था रिप्लेसमेंट वाला पार्ट, इसलिए मैंने आपको एकदम अच्छे से समझा दिया। अब हमें नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड पढ़ाना है मुझे आपको, कोई नहीं वो भी अच्छे से पढ़ा दूंगा। चलो तो ये एकदम अच्छे समझ में आ गया। सर एक बार प्लीज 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 एक बार, हमारे भविष्य का सवाल है, एक बार बस रिपीट कर दो। मैं रिपीट कर रहा हूँ, अब आपको थ्योरेटिकली मैं रिपीट कर रहा हूँ। करना है कि आपको, आपको देखना कितना वेस्टिंग पीरियड कंप्लीट हुआ। सर दो साल का वेस्टिंग पीरियड कंप्लीट हो गया। ओरिजिनल अवार्ड का मार्केट वैल्यू कितना है सर, पांच लाख रुपए है। अब आप क्या करोगे, आप ये निकालोगे five lakh into two years divide by क्या करोगे, बड़ा वाला न्यू वेस्टिंग पीरियड या original vesting period whichever is greater. तो इससे आपका पार्ट ऑफ पीसी निकल जाएगा, वो तो पीसी का हिस्सा बनेगा। रिमेनिंग जो भी अमाउंट होगा रिप्लेसमेंट अवार्ड वाला और नया वाला आप देखिए जो छह लाख था ना, रिमेनिंग जो भी रहेगा वो over the remaining vesting period आप खर्चा दिखा दोगे, बस बात खत्म। इतना ही आपको क्रक्स देना था, क्रक्स भी मैंने आपको दे दिया। अब मैं आपको पढ़ाऊंगा नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड, ये पन्ने की जरूरत नहीं है, मैं करता हूँ डिलीट। अब मुझे आपको करवाना है कि नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड। देखिए अब मैं आपको नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड समझाऊंगा। ये रिप्लेसमेंट अवार्ड से थोड़ा सा अलग है, ज्यादा नहीं, सब कुछ सेम है, बस थोड़ा सा डिफरेंट है। इसको समझाने के लिए पहले मैं आपको ये बात समझाना चाहता हूँ, मेरी बात सुनो। मैं हूं जगाती लिमिटेड, आप हो एबीसी लिमिटेड। अब अगर आपकी कंपनी के टोटल मान लो टेन थाउजेंड शेयर्स हैं, टोटल आपकी कंपनी के टेन थाउजेंड शेयर्स हैं, मैंने कितने शेयर्स लिए थे, मैंने एट्टी परसेंट शेयर्स खरीदा था ना, स्टार्टिंग में बताया था। देखो मैंने आपका एट्टी परसेंट शेयर्स खरीदा था, तो बताओ मेरे पास कितने शेयर्स हुए, मेरे पास एट थाउजेंड शेयर्स हुए, मतलब मैंने आपकी कंपनी के एट थाउजेंड शेयर्स खरीद लिए। बाकी टू थाउजेंड शेयर्स क्या दिखाऊंगा मैं, जब मैं कौन बनाऊंगा तो बाकी टू थाउजेंड शेयर्स क्या होंगे, एनसीआई, नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, ये तो हमें पता ही है, और वही नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट का भी तो हमने दिखाया था एनसीआई ट्वेंटी परसेंट, है ना। तो बाकी जो शेयर्स है वो एनसीआई होंगे, ये हमने समझ में आ गया। अब मेरी बात सुनो, अगर आप एबीसी लिमिटेड फ्यूचर में भी कोई शेयर्स इशू करोगे, क्योंकि आपकी कंपनी बंद नहीं हो रही है, आपकी कंपनी आपकी चलेगी, मेरी कंपनी भी चलेगी, मैं अपना इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाऊंगा, आप भी अपना इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओगे, है ना, क्योंकि आपकी कंपनी के पास कंट्रोलिंग शेयर्स मेरे पास है, कंपनी थोड़ी ना बंद हो रही है। तो अगर आप फ्यूचर में भी शेयर्स इशू करोगे, अगर मुझे शेयर्स इशू करोगे तो ठीक है, वो कंट्रोलिंग इंटरेस्ट होगा। अगर आप बाहर किसी को शेयर्स इशू करोगे तो वो तो एनसीआई होगा ना मेरे लिए, जब मैं कॉन्सो प्रिपेयर करूंगा। क्योंकि जब मैं कॉन्सो प्रिपेयर करूंगा, जितने भी शेयर्स आपके इशू किए हुए बाहर वाले को, आउटसाइडर को, वो मेरे लिए एनसीआई है। और जो मेरे वो तो चलो ठीक है, बाकी जो भी बाहर वाले को शेयर्स किए हुए वो क्या है, एनसीआई। बस अब इतना समझो। अब मेरी बात सुनो, वही एग्जाम्पल रखते हैं। मैं हूं जगाती लिमिटेड, आप हो एबीसी लिमिटेड। आपने अपने एम्प्लॉय से कहा है कि वो आपको फाइव इयर्स की सर्विस देंगे और बदले में आप उनको शेयर्स दोगे, है ना, पांच साल के बाद उनको शेयर्स दोगे। अब मैंने क्या किया पता है, मैंने कहा कि मैं रिप्लेस नहीं करूंगा। पहले वाले केस में तो मैंने कहा था रिप्लेसमेंट अवार्ड है, मैं रिप्लेस करूंगा, अब आपको शेयर्स नहीं देना, अब जगाती लिमिटेड शेयर्स देगा। पर इस केस में मैं कहता हूं कि मैं रिप्लेस नहीं करूंगा, फ्यूचर में भी आप ही उनको शेयर्स दोगे, मैं शेयर्स नहीं दूंगा, तो रिप्लेसमेंट अवार्ड की बात ही नहीं आती है। तो अब जो आपका ऑलरेडी एम्प्लॉय ने वेस्टिंग पीरियड खत्म कर दिया है ना, टू लाख रुपीस का मान लो खर्चा भी दिखा दिया कि वेस्टिंग पीरियड खत्म कर दिया, उसको मैं पीसी नहीं मान सकता क्योंकि मैं थोड़े ना आगे उनको शेयर्स दूंगा, शेयर्स तो आप दोगे उनको। अब मेरी बात सुनो, अगर आप फ्यूचर में उनको शेयर्स दोगे तो वो शेयर्स कौन सो बनाते समय किस में आएंगे, एनसीआई में आएंगे कि नहीं आएंगे बताओ? क्योंकि आप जो भी शेयर्स इशू कर रहे हो, अगर आप मुझे शेयर्स इशू करोगे तो ठीक है, लेकिन बाहर जितने को भी शेयर्स इशू करोगे वो तो मेरे लिए कौन सो में एनसीआई होगा। और आप शेयर्स किसको दोगे, एम्प्लॉइज को दोगे। एम्प्लॉय जब पांच साल की वेस्टिंग कंडीशन सेटिस्फाई करेगा तो एम्प्लॉइज को आप शेयर्स दोगे। क्या एम्प्लॉइज मेरे लोगे नहीं, वो तो आउटसाइडर है एम्प्लॉइज। तो एम्प्लॉइज को जब शेयर्स मिलेगा तो वो शेयर्स तो एनसीआई के अंदर दिखाया जाएगा जब कंसोलिडेशन बनाया जाएगा। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, जो हमने पार्ट ऑफ पीसी निकाला था ना टू लाख, वैसे यहां पर भी टू लाख निकलेगा, बट ये पार्ट ऑफ परचेज कंसीडरेशन ही होगा क्योंकि मैं थोड़ी ना दूंगा उनको, आप ही दोगे और आप उनको फ्यूचर में शेयर्स दोगे, वो मेरे लिए क्या होगा, एनसीआई होगा। तो इसलिए ये जो टू लाख रुपीज है ना, ये हम पीसी में नहीं दिखाएंगे, ये हम एनसीआई में दिखाएंगे। यानी अप्रोच सब कुछ सेम है, बस फर्क इतना है कि अगर वो रिप्लेसमेंट अवार्ड होगा तो मैं पार्ट ऑफ परचेज कंसीडरेशन मानूंगा। क्यों? क्योंकि मैं दूंगा अवार्ड तो मेरा पार्ट ऑफ परचेज कंसीडरेशन होगा, मेरे बुक्स में मुझे एसबीपीआर दिखाना पड़ेगा। क्योंकि अवार्ड अगर मैं दूंगा तो टू लाख रुपीस का अगर ऑलरेडी एम्प्लॉय कंपनसेशन एक्सपेंस आपने बुक कर रखा है तो वो एसबीपीआर तो मेरे बुक्स में दिखाना पड़ेगा। तो मेरे बुक्स में अगर मैं एसबीपीआर दिखाऊंगा तो वो कॉरेस्पॉन्डिंग तो उसका मैं पीसी मानूंगा ना उसको। लेकिन अब तो एसबीपीआर आप ही दिखाओगे, आप शेयर्स दोगे। हाँ, आपका दिया हुआ जो भी शेयर्स है वो मेरी नजर में क्या होगा, एनसीआई होगा। आपका दिया हुआ जो भी शेयर्स है, आपका शेयर कैपिटल से मुझे मतलब नहीं है, आपके एसबीपीआर से मुझे मतलब नहीं है, लेकिन आउटसाइडर को जो भी आप शेयर्स वगैरह देने वाले हो कुछ भी, वो मेरे लिए क्या है, एनसीआई है। क्योंकि एनसीआई के अंदर हम क्या दिखाते हैं, share capital plus other equity, सारी चीजें हम दिखाते हैं।
एनसीआई के अंदर होता है क्या, share capital plus other equity होता है। अब यहां पर देखो, हमने यहां पर एनसीआई 1,70,000 दिखाया, कैसे दिखाया, नेट एसेट्स का 20%, और नेट एसेट्स मतलब क्या, share capital plus other equity. यानी देखा जाए तो ये 20% share capital plus other equity तो है आपका। और आपने अगर एसबीपीआर में 2 लाख रुपीस दिखा के रखा हुआ, वो भी आपका अदर इक्विटी का हिस्सा है, पर वो मेरा उसमें कुछ भी हक नहीं, वो पूरा का पूरा एम्प्लॉय का है और वो आउटसाइडर हो गए, और आउटसाइडर पूरा का पूरा वो क्या होगा, एनसीआई होगा। तो इसलिए हम क्या करेंगे, वो जो 2 लाख रुपीस है ना, वो अदर इक्विटी के अंदर पड़ा हुआ है, पर वो 2 लाख रुपीस में मेरा कोई हक नहीं है, वो एम्प्लॉय का है और एम्प्लॉय मेरे लिए एनसीआई है, इसलिए वो 2 लाख रुपीस हम क्या करेंगे, एनसीआई के अंदर दिखा देंगे। और यहां पर, यहां पर अभी हम क्या करेंगे, सब कुछ सेम है। अब मैं अगर बैलेंस शीट बनाऊंगा, नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड, देखो मैं आपको समझा भी देता हूं। देखो आपने 10,000 शेयर्स इशू कर रखा हुआ है रुपीज 10 ईच करके, उसमें से मान लो 80% इंटरेस्ट मेरा है तो मेरा 8,000 शेयर्स है, एनसीआई की होल्डिंग 2,000 शेयर्स है, तो उस हिसाब से प्रोपोर्शनेटली हमने शेयर कैपिटल का 20% दिखा देंगे, अदर इक्विटी का भी 20% दिखा देंगे। लेकिन जो आपने एम्प्लॉय को वादा किया है शेयर्स देने का, जिसका आज के डेट तक में 2 लाख रुपीस आपका वैल्यू वो हो चुका है एसबीपीआर में आपका, तो वो जो एसबीपीआर वो तो पूरा आउटसाइडर का है एम्प्लॉय का, और आउटसाइडर का जो भी शेयर कैपिटल अदर इक्विटी होगा वो मेरी नजर में एनसीआई है। मतलब आपका जो भी शेयर कैपिटल अदर इक्विटी है उसका 80% तो मेरा है, 20% मैं एनसीआई में दिखाता हूं, लेकिन जो एसबीपीआर है वो आउटसाइडर है पूरा का पूरा, तो वो पूरा का पूरा एसबीपीआर जो है 2 लाख रुपीस कहां दिखाया जाएगा, एनसीआई के अंदर दिखाया जाएगा। इसलिए हम एनसीआई में दिखाते हैं। मैं इसके लिए काम करता हूं, मैं छोटा सा आपको समझाऊंगा, मैं चाहता हूं आप पूरा क्लियर हो जाओ। देखो एबीसी लिमिटेड का मान लो शेयर कैपिटल है 10 लाख का, मान लो, ठीक है। टोटल हमने कितना लिखा था, 8,50,000 था क्या, चलो ठीक है 10 लाख नहीं लेता हूँ, 1 लाख का शेयर कैपिटल 1 लाख का है। अदर इक्विटी जो है ना इन लोगों का, उसके अंदर बाकी जो भी रिटेन अर्निंग मान लो मुझे कितना करना है थाउजेंड अदर इक्विटी, और मैंने लिखा इक्विटी के अंदर ही एक एसबीपीआर भी है जो कि एम्प्लॉय को देने का वादा किया हुआ है, वो कितने का है, 2 लाख का है, ये है मेरा। और मैं नेट एसेट्स भी उसके हिसाब से बोल देता हूँ, चलो ठीक है, जो भी नेट एसेट्स है उसके हिसाब से आपका 1 से 850 1050 हो गया, इंक्लूडिंग आपका एसबीपीआर नेट एसेट, चलो जो भी ये दिख रहा है। तो हम क्या करते हैं, मैं आपको ये बोलूंगा कि इस 1 लाख और 7,50,000, ये 8,50,000 में तो मैंने एनसीआई 20% एलोकेट कर दिया। मैंने कहा एनसीआई जो होगा वो कितना होगा, 1,70,000, मैंने पहले भी दिखाया था नेट एसेट्स का। अगर ये 8,50,000 है तो उस हिसाब से। अब ये जो एस है ये एसबीपीआर भी अदर इक्विटी का हिस्सा, पर इसमें मेरा हक नहीं है, पूरा एम्प्लॉई है। तो इसका मतलब ये नहीं कि इसका 20% मैं एनसीए में डालूंगा, पूरा का पूरा एनसीए में डालूंगा 2 लाख रुपीस, क्योंकि ये पूरा का पूरा आउटसाइडर को मिलेगा। शेयर कैपिटल में मेरा हिस्सा है, रिटेन अर्निंग में भी मेरा 80% हिस्सा है, पर ये एसबीपीआर में मेरा 0% हिस्सा है, कुछ भी हिस्सा नहीं, पूरा का पूरा बाहर वालों का है, इसलिए पूरा का पूरा 2 लाख जो है वो एनसीआई में जाएगा। तो इसलिए आप समझो जब अवार्ड रिप्लेस नहीं होगा तब जितना भी आपका एसबीपीआर है पूरा का पूरा एनसीए में जाएगा। अब देखो यहां पर हम क्या करें, हम इसे पीसी में नहीं दिखाएंगे, एनसीए में कितना दिखाएंगे, 5 लाख रुपीस आपका ओरिजिनल अवार्ड का मार्केट वैल्यू। अब तो रिप्लेसमेंट अवार्ड की बात ही नहीं आएगी क्योंकि रिप्लेस तो हो ही नहीं रहे, तो ओरिजिनल अवार्ड का मार्केट वैल्यू 5 लाख है, टोटल 5 साल है जिसमें से 2 इयर्स कंप्लीट हो चुका है, तो यानी 2 लाख रुपीस आपका पार्ट ऑफ एनसीआई होगा। अब बोलोगे सर इसमें रिप्लेसमेंट वाली बात तो आएगी नहीं, तो ये भी 5 इयर्स का 5 इयर्स ही रहेगा क्योंकि रिप्लेस तो हो ही नहीं रहा, तो ड्यूरेशन भी बदलने वाला नहीं, ये तो नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड है, है ना, तो ये भी 5 इयर्स का 5 इयर्स ही रहेगा। तो ये जो 2 लाख रुपीस है ये एनसीआई का हिस्सा होगा। अब कैसे दिखाएंगे इसको हम, बैलेंस शीट में आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स 8,50,000 दिखाया, एनसीआई 1,70,000 हम दिखाएंगे 20% आईने का, कैश हम दे रहे हैं 10 लाख रुपीस, और एक एनसीआई में दिखाऊंगा ये वाला, ये पिछली बार मैंने रिप्लेसमेंट अवार्ड में ये मैंने पीसी का हिस्सा माना था, ये देखो पिछली बार मैंने इक्विटी के अंदर दिखाया था एसबीपीआर क्योंकि ये पीसी का हिस्सा था, इस बार मैं इसे एनसीआई मान रहा हूँ, तो ये एनसीआई 2 लाख में जाएगा, जो कि गुडविल बाकी डिफरेंस गुडविल वही आने वाला 5,20,000। तो देखो यहाँ पर मैंने एंट्री दोनों का पास किया, रिप्लेसमेंट नॉन रिप्लेसमेंट का। अगर अवार्ड रिप्लेसमेंट अवार्ड होगा तो जो आपका एसबीपीआर है वो इक्विटी के अंदर जाएगा 2 लाख, लेकिन अगर नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड है तो मैं क्यों एसबीपीआर दिखाऊंगा, मैं मेरा मैं थोड़ी ना दूंगा, नॉन रिप्लेसमेंट आप लोग ही दोगे, तो आप जो भी दोगे वो एनसीए में आएगा, इसलिए एनसीए के अंदर 2 लाख दिखा दिया। तो देखो सब कुछ सेम है, 8,50,000 8,50,000 सेम है, गुडविल भी सेम ही आएगा, एनसीआई 1,70,000 की जगह 3,70,000 हो जा रहा है, और यहाँ पर हमने 2 लाख अलग से इक्विटी के अंदर दिखाया, यहाँ पर हम एनसीए के अंदर डाल रहे हैं। तो इससे मैंने कंपैरिजन करने के लिए भी रख लिया कि रिप्लेसमेंट अवार्ड में क्या होगा, नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड में क्या होगा, ये भी मैंने कंपैरिजन कर दिया यहाँ पर। अब मैं आपको दो एग्जाम्पल एक्सट्रैक्ट मैंने निकाला है बुक से, ये इलस्ट्रेशन 40 का एक्सट्रैक्ट जो प्रोफेशनल एंड डायनेमिक लिमिटेड वाला क्वेश्चन है, और ये इलस्ट्रेशन 28 का आपका इलस्ट्रेशन 28 यहाँ पर दोनों में करवा दूंगा, एक रिप्लेसमेंट एक नॉन रिप्लेसमेंट है। देखो पहला वाला तो क्या हो रहा है, इन्होंने बोल ही दिया यहाँ पर विच गॉट रिप्लेस्ड, यानी certain equity settle service payment है, ओरिजिनल अवार्ड जो कि रिप्लेस करा नया अवार्ड से। प्रोफेशनल यहाँ पर कौन है, एक्वायरर है, डायनेमिक यहाँ पर एक्वायर है, तो प्रोफेशनल लिमिटेड ने कहा मैं रिप्लेस कर दूंगा, रिप्लेसमेंट अवार्ड है। तो ओरिजिनल टर्म 4 साल का था, लेकिन अब नया टर्म जो है वो 3 साल का हो गया। कैसे, 2 साल ऑलरेडी एम्प्लॉय ने सर्विस दे दिया और वो आगे जाके उनको 2 साल देना है ना, लेकिन प्रोफेशनल ने अवार्ड को रिड्यूस करके दो साल से एक साल कर दिया, तो मतलब यहाँ पर डायनामिक के एम्प्लॉय ने, एक्वायरी के एम्प्लॉय ने दो साल की सर्विस दे दी, उनको और दो साल की सर्विस देनी थी पर अब उनको एक साल ही देना रिप्लेसमेंट करके। तो हम पार्ट ऑफ पीसी क्या मानेंगे, हम बोलेंगे ओरिजिनल अवार्ड का फेयर वैल्यू पांच लाख है, ये फाइव लाख ले लेंगे। दो साल की वेस्टिंग पीरियड कंप्लीट हो चुकी है, तो into two years divide by क्या करें, ओरिजिनल अवार्ड ले कि जो रिप्लेसमेंट करने का नया वेस्टिंग पीरियड वो ले, ओरिजिनल वेस्टिंग पीरियड ले कि नया वेस्टिंग पीरियड ले। मैंने कहा था विच एवर इज ग्रेटर, तो ग्रेटर आपका फोर ईयर्स है, तो यहाँ पर ये वाला नहीं ले सकते हम, है ना, हम लेंगे five lakh into two years by four years, two lakh fifty thousand part of PC होगा। बाकी जो भी रिमेनिंग है वो रिमेनिंग किससे कंपेयर करेंगे, एट लाख से। तो एट लाख में से हमने टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तो पीसी का हिस्सा मान लिया, बच्चा कितना five lakh fifty thousand. Remaining vesting period में फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड खर्चा दिखाएंगे, जबकि रिमेनिंग वेस्टिंग पीरियड एक साल ही है, तो एक साल में फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड का खर्चा पूरा का पूरा employ compensation expense to SBPR दिखा दिया जाएगा first year post business combination, यानी बिजनेस कॉम्बिनेशन के एक साल के बाद, है ना, जो नेक्स्ट रिपोर्टिंग पीरियड एंड आएगा तब हम ये खर्चा दिखा देंगे। डन। तो ये वाला रिप्लेसमेंट अवार्ड था, लेकिन इलस्ट्रेशन ट्वेंटी एट जो ये रिप्लेसमेंट अवार्ड नहीं है, ये क्या आप देखो, P a real estate company acquires Q another construction company जिसका equity settle service payment scheme है, यानी पी एक्वायरर है, क्यू एक्वायरी यहाँ पर। टोटल अवार्ड पांच साल का वेस्टिंग पीरियड था, कंपनी ने ऑलरेडी दो साल का सर्विस दे दिया यहाँ पर, और यहाँ पर पी रिप्लेस नहीं कर रहा, रिप्लेसमेंट नहीं कर रहा, ठीक है, बट आपका यहाँ पर रिड्यूस हो रहा है तीन साल से, चलो रिप्लेस नहीं होने पर भी रिड्यूस हो सकता है यहाँ पर, जैसे बोला रिड्यूस करके तीन साल, हालांकि यूजुअली नहीं होता अगर रिप्लेस नहीं हो रहा है तो, पर फिर भी तीन साल से दो साल का रिड्यूस हो गया। हमें तो क्या करना है, ग्रेटर वाला फिगर लेना है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, आपका ओरिजिनल अवार्ड का वैल्यू कितना है, पाँच सौ है, तो मैं बोलूंगा फाइव हंड्रेड आपका ओरिजिनल अवार्ड है, vesting period two years completed, divided by हम या तो फाइव ईयर्स लेंगे या फिर फोर ईयर्स नया वाला, कौन सा लेंगे, ग्रेटर वाला लेंगे, फाइव ईयर्स, तो उसके हिसाब से कितना आएगा, टू हंड्रेड आएगा। तो ये जो टू हंड्रेड है बताओ ये पीसी का पार्ट बनेगा, नहीं बनेगा, क्योंकि ये नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड है, ये एनसीआई का पार्ट बनेगा, हम इसे एनसीआई में दिखाएंगे, वही क्वेश्चन में यहाँ पर लिखा हुआ है। The market based measure और the fair value of the award five hundred is allocated to NCI, तो एनसीआई में देखो टू हंड्रेड आएगा, ठीक है, टू हंड्रेड आपका एनसीआई में आएगा, और बचा हुआ जो थ्री हंड्रेड है वो remaining vesting period, remaining vesting period दो साल ही, क्योंकि तीन साल से घटा के दो साल कर दिया, रिमेनिंग वेस्टिंग पीरियड दो सालों में आपका एक्वायरी दिखाएगा खर्चा, मैं एक्वायरर नहीं दिखाऊंगा, एक्वायरी खर्चा दिखाएगा। हाँ, जब मैं कंसोलिडेशन करूंगा तब मैं एनसीआई में डालते जाऊंगा, यानी फर्स्ट ईयर में भी पोस्ट बिजनेस कॉम्बिनेशन में वन फिफ्टी एनसीआई में डालूंगा, सेकंड ईयर में भी मैं एनसीआई में डालूंगा, एंड तक पूरा का पूरा एनसीआई में पाँच सौ रहेगा आपका पूरा, और बाद में सेट्स भी तो इशू होगा उसका, तो वो मैं एनसीआई के अंदर डाल दूंगा। तो समझ में आया आपको, यानी ये खर्चा मैं नहीं दिखा रहा, एक्वायरी खर्चा दिखाएगा, लेकिन जब जब एक्वायरी खर्चा दिखाएगा मैं एनसीआई में डालूंगा कौन सो बनाते समय।
क्योंकि ये रिप्लेस नहीं हो रहा है। तो मैंने अपना बेस्ट कोशिश किया, मुझे टाइम कंस्ट्रेंट भी है, फिर भी मैंने अपना बेस्ट कोशिश किया कि मैं आपको अच्छे से ये शेयर बेस्ड पेमेंट अवार्ड पूरा अच्छे से आपको मैं समझा दूं, और मैं मुझे लगता है मैंने समझा दिया आपको अच्छे से। अब मैं आपको छोटे छोटे टॉपिक कराऊंगा, उसके क्वेश्चन भी मैंने करवा दिए, आराम से हो जाएगा। मतलब अब आपको ज्यादा लोड नहीं लेना, मैंने आधा घंटा लिया क्योंकि वो इंपॉर्टेंट चीज है। आपको बस ये देखना है क्वेश्चन में रिप्लेसमेंट अवार्ड है कि नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड है। अगर रिप्लेसमेंट अवार्ड है तो वो जाएगा किसमें, पीसी के अंदर जाएगा, पार्ट ऑफ परचेज कंसीडरेशन। अगर नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड है तो वो एनसीआई के अंदर जाएगा। बाकी वैल्यू वगैरह सब सेम ही आने वाला है, बस डिपेंड ये करता है कि वो पीसी में जाएगा कि एनसीआई में जाएगा। और वैल्यू कैसे निकलेगा एक्विजिशन डेट पे, market based measure of original award का मार्केट वैल्यू, जैसे कि आपका इस क्वेश्चन में फाइव मिनट था, इनटू आपका vesting period completed divided by original या फिर new vesting period whichever is greater, निकल जाएगा आपका, बात खत्म। चलो अभी हम परचेज प्राइस एलोकेशन डिस्कस करेंगे। इसमें छोटे छोटे थ्योरी के पॉइंट है, मैं फटाफट से डिस्कस करूंगा। ये पॉइंट क्यों करवा रहा हूँ, क्योंकि इसका रेलेवेंस क्वेश्चन में रहेगा। ये सारे पॉइंट आपके क्लियर रहेंगे तो क्वेश्चन कैसा भी ऐसे फ्रेम करेगा, बड़ा क्वेश्चन आप कर लोगे, इसलिए ये जरूरी है करवाना। तो अभी हम परचेज प्राइस एलोकेशन यानी हम कुछ कुछ मेजरमेंट प्रिंसिपल के बारे में डिस्कशन करेंगे। जैसे मैं एक्वायरर हूँ, आप एक्वायरी हो। अब मान लीजिए मैं आपके बिजनेस का मेजोरिटी शेयर्स मैंने एक्वायर कर लिया, मतलब आपको मैं कंट्रोल कर रहा हूँ। तो ऐसा सिचुएशन में मुझे एक्विजिशन डेट पे बिजनेस कॉम्बिनेशन करना होता है, आपके सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को मैं पुल करूंगा। बट आपके बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स रहते हैं, जैसे आपके लीज कॉन्ट्रैक्ट हो गए, या फिर आपका कुछ कुछ कंटिंजेंट लाइबिलिटी हो सकता है, कुछ हम देखेंगे इंडेमनिफिकेशन ऑफ एसेट होता है, टैक्सेस का, टैक्सेशन का कुछ कुछ मैटर रहता है, डीटीए डीटीएल। तो इन सब चीज़ों को हम कैसे डील करेंगे। इवन आपके कुछ कुछ आपके नॉन करंट एसेट्स रहेंगे जो हेल्ड फॉर सेल रहेंगे आपके, तो कुछ कुछ ऐसे पॉइंट्स है जिसके बारे में हमें डिस्कस करना होगा कि उन सब मैटर में हम कैसे डिस्कशन करेंगे। तो छोटे छोटे पॉइंट एक एक करेंगे, फटाफट हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात मैं कंटिंजेंट लाइबिलिटी के बारे में डिस्कशन करना चाहता हूँ। इसका मतलब क्या है, जैसे कि हमें पता है कंटिंजेंट लाइबिलिटी क्या होता है। मान लो फॉर एग्जाम्पल आपका कोई प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है, किसी कस्टमर ने आपके ऊपर केस फाइल कर दिया और आप पे प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है, लेकिन मान लो ऐसा हुआ है कि वो प्रोबेबल नहीं है, आपके वकील साहब ने आपको बताया है कि 50% से ज्यादा प्रोबेबिलिटी नहीं है कि आपको पैसे भरने पड़ेंगे, तो ऐसे सिचुएशन में उसे कंटिंजेंट लायबिलिटी मानते हो और आपने उसे अपने बुक्स में नहीं दिखाया होगा। इंड एस 37 का ज्ञान ये कहते हैं, है ना। लेकिन अगर हम बात करें ind as 103 की, तो मेरी बात सुनो, ind as 103 के हिसाब से अगर मान लो आप एक्वायरी बन जाओ, मैं एक्वायरर हूं, आप पे कस्टमर ने केस किया है, तो बोलेंगे अगर प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है, भले ही वो प्रोबेबल ना हो, जैसे मैंने कंटिंजेंट कंसीडरेशन में समझाया था ना, प्रोबेबिलिटी ना हो चलेगा, even if it is not probable, अगर कस्टमर ने आप पे केस किया है आप पे मतलब प्रेजेंट ऑब्लिगेशन आ गया है और उसकी फेयर वैल्यू अगर हम मेजर कर सकते हैं तो हम fair value of the liability को हम एक्विजिशन डेट पे उस लाइबिलिटी को हम कंसीडर करेंगे। जैसे मैं सारा एसेट्स एंड लाइबिलिटीज आपका पुल करूंगा ना, वैसे अगर आपका कोई कंटिंजेंट लाइबिलिटी है तो वो भी मैं अपने बुक्स में दिखाऊंगा at fair value acquisition date में, प्रोवाइडेड अगर प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है और उसका लाइफ ऑब्लिगेशन का फेयर वैल्यू मेजर किया जा सकता है तो। लेकिन ind as 37 में ऐसा नहीं है। ind as 37 में प्रोविजन हम तभी बनाते हैं जब वो प्रोबेबल भी हो, यानी 50% से ज्यादा प्रोबेबिलिटी भी होनी चाहिए तभी हम प्रोविजन बनाते हैं। लेकिन ind as 103 में आपको प्रोबेबिलिटी चेक करने की आवश्यकता नहीं, आपको सिर्फ प्रेजेंट ऑब्लिगेशन देखना है और दूसरी चीज आपको क्या देखनी है कि उसका फेयर वैल्यू रिलायबली मेजर हो सकता है कि नहीं हो सकता है। तो इसके लिए आप देखो, contrary, contrary to Ind as 37, Ind as 103 allow करता है कि आप कंटिंजेंट लायबिलिटी को रिकॉग्नाइज कर सकते हो even if it is not probable कि आपका आउटफ्लो ऑफ रिसोर्सेज होगा। प्रोबेबल नहीं होने से भी चलेगा, लेकिन हाँ क्राइटेरिया कि आपका प्रेजेंट ऑब्लिगेशन होना चाहिए और fair value of the obligation जो वो रिलायबली मेजर होना चाहिए। इसके लिए मैं एक एग्जांपल भी आपके साथ डिस्कस करूंगा। चलिए, a suit for damages worth rupees 10 million was filed on company B for alleged breach of, uh, certain contract provision. Company B had disclosed the same as contingent liability. यानी आप कंपनी बी हो, आप पे मान लो कस्टमर ने 10 मिलियन का केस कर दिया आप पे और आपने इसे डिस्क्लोज किया कंटिंजेंट लायबिलिटी, क्योंकि ये प्रेजेंट ऑब्लिगेशन तो है लेकिन प्रोबेबल नहीं है, ये प्रोबेबल नहीं है कि आपका अमाउंट पेएबल होगा, इसलिए आपने इसे डिस्क्लोज किया, इसने आपने इसका रिकॉग्निशन नहीं किया। लेकिन जब हम बिजनेस combination करेंगे, अगर इसका फेयर वैल्यू 2 मिलियन है तो जब हम बिजनेस combination अकाउंटिंग करूंगा तो मैं 2 मिलियन की लायबिलिटी एज्यूम किया, मैं उसे कंसिडर करूंगा। यानी जब मैं आपके सारे एसेट्स को अपने बुक्स में दिखाऊंगा, आपके सारे लायबिलिटी को अपने बुक्स में दिखाऊंगा, तो ये कंटिंजेंट लायबिलिटी भी अपने बुक्स में दिखाऊंगा। कितने में? 2 मिलियन में मैं आपका ये कंटिंजेंट लायबिलिटी भी अपने बुक्स में दिखाऊंगा। तो आप देखिए कंपनी ए यानी acquirer would recognize rupees 2 million in its financial statement as part of acquisition accounting, even if it is not probable. Even if it is not probable that payment will be required to settle the obligation. यानी probability 50% से ज़्यादा नहीं हो चलेगा, 10% की probability हो तो भी चलेगा। Probability criteria आपको चेक नहीं करना है, प्रेजेंट ऑब्लिगेशन और उसकी फेयर वैल्यू रिलायबली मेजर होना चाहिए। फिर देखो अब समझो मैंने क्या किया, 2 मिलियन मैंने लायबिलिटी रिकॉग्नाइज कर दिया। अब एक्विजिशन डेट पे तो बिजनेस combination कर दूंगा, जो भी डिफरेंस होता है गुडविल या कैपिटल रिजर्व हो जाता है। अब सबसेक्वेंटली आगे क्या करें, सबसेक्वेंट रिकॉग्निशन, यानी आफ्टर एक्विजिशन डेट आगे जाके at the end of each reporting period हम क्या करें, तो आगे जाके at the end of each reporting period हमें क्या करना है, सबसेक्वेंट रिकॉग्निशन में कंटिंजेंट लायबिलिटी जो मेजर करेंगे हायर ऑफ करेंगे, मतलब क्या, अमाउंट इनिशियली रिकॉग्नाइज, मान लो इनिशियली तो हमने 2 मिलियन रिकॉग्नाइज किया अमाउंट।
इनिशियली हमने अमाउंट रिकॉग्नाइज किया कितना, 2 मिलियन हमने रिकॉग्नाइज किया, लेकिन मान लो एज पर ind as 37 तो आगे जाके भी क्या पता जीरो रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा, क्योंकि आगे भी जाके प्रोबेबिलिटी ना हो, है ना। तो इसलिए बोला कि नहीं, आप आगे भी ind as 37 पूरा नहीं लगा सकते, आपको हायर लेना पड़ेगा। अगर मान लो आगे जाके आपका ind as 37 के हिसाब से जीरो होता है, आप नहीं ले सकते। 1.5 मिलियन होता है तो भी आप नहीं ले सकते, आपको 2 मिलियन लेना ही है। मतलब आप 2 मिलियन से कम नहीं कर सकते लायबिलिटी। ऐसा क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि स्टैंडर्ड नहीं चाहता आप आगे जाके प्रॉफिट दिखाओ, क्योंकि लायबिलिटी कम करोगे तो प्रॉफिट एंड लॉस बढ़ेगा आगे, तो वो चीज अलाउड नहीं है। हाँ, अगर आपकी लायबिलिटी बढ़ रही है तो आप दिखाओ बढ़ा हुआ, बट कम लायबिलिटी नहीं दिखा सकते। तो अगर ind as 37 के हिसाब से आगे जाके अगर आपकी लायबिलिटी, क्योंकि आगे जाके तो हम ind as 37 भी लगाएंगे, आगे जाके ind as 37 के हिसाब से आपकी लायबिलिटी कम हो रही है तो आप उसे इग्नोर करना, क्योंकि 2 मिलियन जो आपका रिकॉग्नाइज हो गया वो तो रहेगा ही। अगर ज्यादा हो रही तो वो ज्यादा वाला लोगे आप, तो लायबिलिटी बढ़ सकती है आगे जाके, कम नहीं हो सकती। तो आगे जाके अगर ind as 37 के हिसाब से लायबिलिटी 3 मिलियन हो गई तो ऐसे सिचुएशन में हम 3 मिलियन को कंसिडर करेंगे, यानी लायबिलिटी को 1 मिलियन से बढ़ा देंगे, है ना, और उसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट क्या होगा, पीएल में चार्ज होगा। यानी आफ्टर एक्विजिशन लायबिलिटी बढ़ा सकते हो, कम नहीं कर सकते, ये आपको समझना है। तो क्या आपको समझ में आ गया कंटिंजेंट लायबिलिटी? जी हाँ सर, एकदम अच्छे से समझ में आ गया कंटिंजेंट लायबिलिटी। आपने बस इतना कहा कि अगर किसी भी प्रकार का एक्वायरी का कंटिंजेंट लायबिलिटी है तो एक्वायरर उसको लायबिलिटी मानेगा अपने बुक्स में कंसोलिडेशन पर्पस के लिए, प्रोवाइडेड प्रेजेंट ऑब्लिगेशन होना चाहिए, fair value of the obligation reliably measure होना चाहिए, प्रोबेबिलिटी नहीं होने से भी चलेगा। तो लायबिलिटी मान लो 2 मिलियन हमने एक्विजिशन डेट पे दिखा दिया, अब सबसेक्वेंट रिकॉग्निशन में आगे जाके लायबिलिटी बढ़ा सकते हो, कम नहीं कर सकते। तो ind as 37 के हिसाब से अगर आगे आप मेजर करोगे तो लायबिलिटी बढ़ रही है तो बढ़ा वाला ले सकते हो, कम वाला नहीं ले सकते। मतलब लायबिलिटी जो ऑलरेडी रिकॉर्डेड है वो आपका कम नहीं हो सकता। हाँ, सेटलमेंट कर दिया तब अलग बात है, सेटलमेंट कर दिया तब अलग बात है। आप रीमेजरमेंट जब करोगे तो आपका कम नहीं हो सकता। आप बोलोगे सर पैसे उसे देके सब सेटल हो गया, तब अलग बात है, तब प्रॉफिट भी बुक हो सकता है आपका। चलो तो डन, ये कंटिंजेंट लायबिलिटी मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अब नेक्स्ट पॉइंट नंबर 2 भी बहुत ही सिंपल है, इंडेमनिफिकेशन ऑफ एसेट। ये भी कंटिंजेंट लायबिलिटी से रिलेटेड ही है। जैसे मान लो आप पे कस्टमर ने केस किया 10 मिलियन का और मैंने उसका लायबिलिटी 2 मिलियन मैंने बुक्स कर दिया, मैंने बुक कर दिया, मैंने मैंने कहा प्रोबेबल नहीं है तो क्या हो, फेयर वैल्यू में मैंने 2 मिलियन बुक कर दिया। अब मैं आपको कह रहा हूं कि यार आप क्या गंदे गंदे काम करते हो, मेरा तो यहाँ पर नुकसान हो जा रहा है, मेरे को तो 2 मिलियन का लायबिलिटी दिखाना पड़ेगा। तो आपने क्या कर दिया, इंडेमनीफाई कर दिया मुझे, मुझे इंडेमनीफाई कर दिया, मतलब आपने मुझे ये कह दिया कि 2 मिलियन तक का भरपाई आप करोगे, प्रोवाइडेड अगर मेरा खर्चा आएगा तो 2 मिलियन तक की भरपाई आप करोगे या 1 मिलियन तक की भरपाई आप करोगे। आपने इंडेमनीफाई कर दिया मुझे, यानी आपने गारंटी दे दिया to the extent of some amount, अगर नुकसान हुआ तो उसकी भरपाई आप करोगे। तो इसका भी मैं एग्जांपल बना के रखा, मैं आपको एग्जांपल के हिसाब से समझाता हूं। जैसे देखो फॉर एग्जांपल मैं कौन हूं, मैं एक्वायरर हूं और आप एबीसी हो। मान लो मैं एक्स वाई जेड हूं, आप एबीसी हो। तो कस्टमर ने एक्वायरी एबीसी, आप कौन हो? एबीसी हो, कस्टमर ने आप पे 5 लाख का केस कर दिया और इसकी कंटिंजेंट लायबिलिटी जो है इसकी फेयर वैल्यू क्या 2 लाख है। तो बताओ मैं एक्वायरर क्या fair value of contingent liability अपने बुक्स में दिखाऊंगा? जी हाँ, मैं अपने बुक्स में 2 लाख की लायबिलिटी बुक करूंगा। तो देखो बैलेंस शीट जब मैं बनाऊंगा, मैं ए, मैं अपना एक्वायरर हूं, मैं जब बैलेंस शीट बनाऊंगा अपने बुक्स में, ये केस ए केस बी है, अलग अलग केस है, ठीक है, ये केस ए केस बी हो गया। मैं एक्वायरर जब अपने बुक्स में दिखाऊंगा तो मैं लायबिलिटी दिखाऊंगा, कंटिंजेंट लायबिलिटी कितने का? 2 लाख का, क्योंकि आप पे जो कस्टमर ने, अ, केस फाइल किया है उसकी फेयर वैल्यू कितनी है? 2 लाख रुपीस की है, तो 2 लाख रुपीस की मैं लायबिलिटी बुक करूंगा। अब आगे क्या हुआ, एक्वायरी ने एक्वायरर को आपने मुझे गारंटी दे दिया for losses up to rupees 1,20,000 का। केस ए में 1,20,000 का, केस बी में 2,50,000 का। मान लो आप अगर मुझे 1,20,000 का आप मुझे गारंटी दे दोगे तो ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूं पता है, मैं 2 लाख की तो लायबिलिटी दिखाऊंगा, कंटिंजेंट लायबिलिटी 2 लाख रुपीस की दिखा दूंगा, साथ ही साथ मैं अलग से इंडेमनिफिकेशन एसेट भी दिखा दूंगा 1,20,000 का। कैसे? क्योंकि अगर मेरा 2 लाख का लायबिलिटी लगता है तो टेंशन की बात नहीं, आप 1,20,000 तक की भरपाई आप करोगे। तो इसे हम नेट ऑफ नहीं कर सकते क्योंकि लायबिलिटी मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी कस्टमर को देने की और एसेट जो है वो अलग से आपको मिलेगा एक्वायरी से, तो लायबिलिटी और एसेट को अलग अलग दिखाना पड़ेगा, आप एक साथ नेट करके नहीं दिखा सकते। तो जो हमारी लायबिलिटी है 2 लाख की वो हम अलग से दिखाएंगे कस्टमर के प्रति कंसोलिडेशन करने के लिए, जो हमारे लायबिलिटी हम अलग से दिखाएंगे, और जो एक्वायरी ने वादा किया है मुझे 1,20,000 तक का वो मैं अलग से दिखाऊंगा। तो ये मैंने अलग से दिखा दिया यहाँ पर। अब केस बी में अगर मान लो 2,50,000 का आपने मुझे वादा दिया, क्योंकि कस्टमर ने तो मान लो 5 लाख का, अ, केस किया है, तो अगर मान लो भले ही इसकी fair value of liability 2 lakh है, आपने एक्वायरी ने मुझे 2,50,000 तक का वादा किया है, मतलब अगर नुकसान होगा तो दोगे, अदरवाइज आप नहीं दोगे। तो आप सुनो मेरी बात, मैंने अगर लायबिलिटी 2 लाख का दिखाया है तो क्या उससे ज्यादा का मैं एसेट दिखा सकता? नहीं दिखा सकता, क्योंकि मैं लायबिलिटी 2 लाख की मान रहा हूं और अगर लायबिलिटी 2 लाख तक आएगी, एराइज होगी, तो पैसे भी तो आप मुझे थोड़े ना 250 दोगे, 2 लाख ही तो दोगे मुझे, लॉसेस होगा तभी तो आप मुझे दोगे। तो यहां पर देखो सेकंड केस में मैंने 2 लाख का अगर लायबिलिटी दिखाया है तो आगे इंडेमनिफिकेशन एसेट 2,50,000 का नहीं, मैं 2 लाख का ही दिखाऊंगा। मतलब जो एसेट है वो लायबिलिटी से ज्यादा मैं नहीं दिखा सकता, क्योंकि जितना मेरा लायबिलिटी में मान रहा हूं मतलब उतना हमारा खर्चा लगेगा, तो उतना ही तो मैं एक्वायरी से रिकवर होगा। तो जितना to the extent of liability उतना ही हम इंडेमनिफिकेशन एसेट दिखा सकते हैं। हाँ, आगे जाके हम रीमेजर करेंगे और एक्विजिशन डेट के बाद मान लो ये 2 लाख से 3 लाख हो गया, तो हम इंडेमनिफिकेशन एसेट भी 2,50,000 तक दिखा सकते हैं। मतलब indemnification asset can not be greater than liability, ये आपको समझना है। वही मैंने लिखा हुआ है, we can not recognise indemnification asset more than liability recognise. अब सबसेक्वेंट मेजरमेंट क्या होगा? ऑब्वियस सी बात है सबसेक्वेंट मेजरमेंट वही होगा सेम बेसिस में। आप देखोगे कि आगे जाके कंटिंजेंट लायबिलिटी का तो सबसेक्वेंट मेजरमेंट मैंने सिखाई दिया आपको ऊपर कैसे करना, हायर साइड वाला लेना है। और इंडेमनिफिकेशन एसेट भी फिर आपका जितना आपको गारंटी मिला है उतना आपका हो सकता है, बस वो लायबिलिटी से ज्यादा नहीं होगा। हाँ ये बात जरूर है कि आगे जाके जो भी कुछ एडजस्टमेंट होगा वो पीएल के साथ होगा, क्योंकि एक्विजिशन डेट भी एडजस्टमेंट गुडविल या कैपिटल रिजर्व के साथ होता है, आगे जाके लेटर ऑन तो पीएल के साथ ही होता है। डन। तो ये भी मैंने आपको समझा दिया अच्छी तरीके से, है ना। और आगे यहाँ पर लिखा हुआ अब डी रिकॉग्नाइज कब करोगे, ऑब्वियस सी बात है जब आपको बेनिफिट मिल जाएगा, एसेट जो इंडेमनिफिकेशन एसेट उसका पैसा वगैरह मिल गया या सेटलमेंट हो गया, बात खत्म, डी रिकॉग्निशन तब करोगे, वो मायने नहीं रखता। यानी मेन आपको इंडेमनिफिकेशन ऑफ एसेट अच्छी तरीके से समझ में आ गया। आगे में क्वेश्चन भी रहेगा वो भी मैं आपको करवा दूंगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। बट अब हम डिस्कस करते हैं पॉइंट नंबर थ्री, यानी पॉइंट नंबर वन टू को रिलेटेड है देखा जाए तो, क्योंकि पॉइंट नंबर वन में कंटिंजेंट लायबिलिटी था और पॉइंट नंबर टू में अगर ऐसा कोई लायबिलिटी होता है उससे रिलेटेड एक्वायरी हमें गारंटी देते हैं तो वो इंडेमनिफिकेशन एसेट हम दिखाते हैं और वो हम अलग से दिखाते हैं इंडेमनिफिकेशन एसेट अगर हमें कोई गारंटी मिल रहा है तो, लेकिन वो लायबिलिटी से ज्यादा नहीं होगा। अब पॉइंट नंबर थ्री एकदम सिंपल है, asset held for sale. Ind AS 105 आपने पढ़ रखा है। ind as 105 में क्या non current assets held for sale, और आपको पता है जो भी non current asset held for sale रहते हैं उसे हम फेयर वैल्यू में नहीं, कैरिंग अमाउंट या फिर fair value minus cost to sell में मेजर करते हैं। तो जबकि आपने पढ़ा कि ind as 103 हमें क्या कहता है कि आप सारे एसेट्स को पुल करोगे फेयर वैल्यू में एक्वायरी के, और एक्वायरी के सारे लायबिलिटीज को भी आप पुल करोगे फेयर वैल्यू में। लेकिन अगर एक्वायरी का कोई ऐसा एसेट है जो कि क्लासीफाई हुआ है हेल्ड फॉर सेल, तब आप उसे फेयर वैल्यू में नहीं, fair value minus cost to sell में मेजर करो, यानी एक एक्सेप्शन की तरह, मतलब सारे assets and liabilities fair value में मेजर होंगे। लेकिन अगर कोई ऐसे एसेट है जो कि क्लासीफाई हो गया held for sale non current asset, तो उसे आप मेजर करोगे fair value less cost to sell, fair value minus cost to sell. ये ध्यान रखना, आप fair value minus cost to sell में मेजर करोगे, ना कि फेयर वैल्यू में। यानी आप बोलोगे सर अगर एक्वायरी का मान लो एक मशीनरी है, उसे क्लासीफाई करके रखा उसने एज हेल्ड फॉर सेल, और आगे भी वो वैसे चलने वाला है हेल्ड फॉर सेल क्लासिफिकेशन में, तो उस मशीनरी के फेयर वैल्यू थ्री लाख रुपीस है, तो क्या मैं थ्री लाख में दिखाऊंगा? नहीं, उसकी कॉस्ट टू सेल भी मैं देखूंगा। कॉस्ट टू सेल मान लो टेन थाउजेंड है तो टू लाख नाइन्टी थाउजेंड में मैं पुल करूंगा उसे। ये सिर्फ इकलौता ऐसा आइटम है जिसे हम fair value minus cost to sell में मेजर करते हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कंटिंजेंट कंसीडरेशन। कंटिंजेंट कंसीडरेशन जो नेक्स्ट पॉइंट है वो मैं आपको समझाऊंगा। यहाँ पर ऑलरेडी मैंने आपको कंटिंजेंट कंसीडरेशन समझाया था, जहां पर मैंने आपको ये कहा था कि अगर मैं आपको किसी भी प्रकार का कंटिंजेंट कंसीडरेशन देने का वादा कर रहा हूँ, even if it is not probable, लेकिन उसका जो भी फेयर वैल्यू रहेगा एक्विजिशन डेट पे वो पार्ट ऑफ परचेज कंसीडरेशन होगा। जैसे मैंने आपको कहा कि दो साल के बाद अगर मेरा प्रॉफिट अच्छा खासा हुआ तो मैं आपको टेन लाख रुपीस दूंगा दो साल के बाद, उसकी आज की फेयर वैल्यू मान लो टू लाख रुपीस है, तो टू लाख रुपीस मेरा पार्ट ऑफ परचेज कंसीडरेशन होगा। लेकिन उसके अंदर आपको एक चीज ध्यान में रखना है कि उसमें किसी भी प्रकार का सर्विस कंडीशन नहीं होना चाहिए। मतलब कितने बार क्या होता है कि मान लो मैंने आपको कहा है या फिर आपके शेयर होल्डर्स वगैरह को कहा है, एक्वायरी के शेयर होल्डर्स को, कि हमारी कंपनी का प्रॉफिट्स वगैरह हुआ तो हम आपको पैसा देंगे बहुत सारे फ्यूचर में, लेकिन प्रोवाइडेड आपको हमारी कंपनी में काम करना पड़ेगा, दो साल तक आप हमारी कंपनी को छोड़ के नहीं जा सकते। तो आप बताओ, तो अब अगर मैं आपको ये कंसिडरेशन दे रहा हूँ कंटिंजेंट कंसिडरेशन, देखा जाए तो ये पीसी का हिस्सा नहीं बनेगा, क्योंकि मैं फोकट में थोड़े ना दे रहा हूँ, मैं तो आपसे सर्विस लूंगा, तो ये परचेज कंसीडरेशन नहीं होगा, ये सर्विस का कंसीडरेशन है, जो फ्यूचर में मैं आपसे सर्विस लूंगा उसका कंसीडरेशन मिल रहा है। और अगर सर्विस है, अगर पोस्ट कॉम्बिनेशन आपको मुझे आप एक्वायरी जो भी है शेयर होल्डर वगैरह जो भी अगर आपको मुझे सर्विस देना पड़ेगा तो वो मैं फ्यूचर में जब जब आपसे सर्विस लूंगा तब तक उसका खर्चा बुक करूंगा, एक्विजिशन डेट पे उसका खर्चा बुक नहीं होगा। यानी कहने का मतलब अगर मैं किसी भी प्रकार का कंसिडरेशन देने का वादा कर रहा हूँ तो उसमें वादा एकदम क्लियर रहना चाहिए कि उसमें अनकंडीशनल होना चाहिए। किसी भी प्रकार का सर्विस कंडीशन अगर मैं कुछ भी डाल रहा हूं तो that means तब वो पार्ट ऑफ परचेज कंसीडरेशन नहीं होगा। तो वही चीज लिखा हुआ है, देखो contingent consideration payable to acquiree measured at acquisition date fair value में मेजर किया जाता है और वो पार्ट ऑफ परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा होगा, लेकिन उसमें कोई भी प्रकार का सर्विस कंडीशन नहीं होना चाहिए पोस्ट बिजनेस कॉम्बिनेशन। अगर किसी भी प्रकार का सर्विस कंडीशन हुआ पोस्ट बिजनेस कॉम्बिनेशन तब फिर वो पीसी का हिस्सा नहीं बनेगा। फिर आगे भी मैंने इससे रिलेटेड छोटा सा पॉइंट लिख रखा था, मैंने आपको, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो अगर मैं किसी भी प्रकार का एम्प्लॉय शेयर होल्डर को भी कंटिंजेंट पेमेंट कर दूं, चाहे एम्प्लॉय शेयर होल्डर हो या या फिर एक्वायरी हो, अगर मैं उन लोगों को, यानी वो एक्वायरी के तो शेयर होल्डर हो गए जो एम्प्लॉय शेयर होल्डर है, अगर मैं उनको कंसीडरेशन पे करता हूं या पे करने का वादा करता हूं विदाउट एनी सर्विस कंडीशन, बिना किसी सर्विस कंडीशन के, तब तो वो पीसी का हिस्सा बनेगा। लेकिन अगर मैं उनसे कंडीशन लगाता हूं कि आपको कंटिन्यूअस एम्प्लॉयमेंट देना पड़ेगा, तब वो देखा जाए तो सर्विस से रिलेटेड मैं कंसीडरेशन दे रहा हूं, वो पीसी का हिस्सा नहीं बनेगा। अब एक मुद्दा और आता है कि कंटिंजेंट कंसीडरेशन जो मैंने आपको देने का वादा किया है वो कंटिंजेंट कंसीडरेशन क्या पता कैश एसेट्स भी हो सकता है या फिर आपका इक्विटी भी हो सकता है। मान लो मैंने आपको ऐसा कहा है कि आपको, आप मेरी कंपनी में काम करो, हम आपको फ्यूचर में ना शेयर्स देंगे। रुक जाओ, गलत बोला, आप मेरी कंपनी में काम तो करना ही नहीं, आपको कंपनी में काम करोगे तो फिर वो सर्विस कंडीशन हो जाएगा। मैंने कहा कि हमारी कंपनी का फ्यूचर में दो साल तक अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ तो हम आपको इक्विटी शेयर्स देंगे, पैसे नहीं देंगे, इक्विटी शेयर्स देंगे, ठीक है, कोई सर्विस कंडीशन नहीं है, तब तो पार्ट ऑफ पीसी बनेगा। बट वो क्या बनेगा, वो कंटिंजेंट कंसीडरेशन क्या क्लासीफाई हो गया, इक्विटी क्लासीफाई हो गया, क्योंकि मुझे कैश या फिर अनदर एसेट देने की जरूरत नहीं है, वो इक्विटी क्लासीफाई होगा, मुझे शेयर्स देना है। और जब भी मेरा कुछ भी आइटम इक्विटी क्लासीफाई होता है, इक्विटी को हम सबसेक्वेंटली रीमेजर नहीं करते, ये हमने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में पढ़ा है। तो वही अगर आपने एक कंटिंजेंट कंसीडरेशन को इक्विटी क्लासीफाई किया तो ये सबसेक्वेंटली रीमेजरमेंट नहीं होता है।
बट आगे जाके हम रियल में भी आपको शेयर्स दे देंगे, आपको सेटलमेंट वगैरह भी कर देंगे, तो वो भी विद इन इक्विटी के अंदर ही एडजस्टेड होगा, रिटेन अर्निंग वगैरह के साथ ही एडजस्ट होगा। अगर आगे जाके हमने कोई सेटलमेंट कर दिया, मान लो आगे जाके हमने 2 लाख रुपीस इक्विटी में आज दिखा दिया पार्ट ऑफ पीसी, आगे जाके हमने वन लमसम 1,50,000 देके सेटलमेंट कर दिया, तो जो भी सेटलमेंट कुछ भी करेंगे वो विद इन इक्विटी ही होगा। और इक्विटी कभी भी रीमेजरमेंट नहीं होता आगे जाके at the end of each reporting period हम उसे रीमेजरमेंट नहीं करते। पर बाकी सारा मैटर में जैसे कि लाइबिलिटी वगैरह, जब भी लाइबिलिटी वगैरह होता है तो उसे हम हर रिपोर्टिंग पीरियड एंड में हम रीमेजर करते हैं और डिफरेंस को एडजस्ट करते हैं पीएल के साथ। तो देखिए अदर कंटिंजेंट कंसीडरेशन जो कि इक्विटी क्लासीफाई नहीं होगा, हम ईच रिपोर्टिंग डेट में उसे फेयर वैल्यू में मेजर करेंगे और जो भी डिफरेंस होगा, फायदा या घाटा जो भी डिफरेंस होगा वो पीएनएल में जाएगा। तो कंटिंजेंट कंसीडरेशन में आपको ये ध्यान में रखना है कि उसमें सर्विस कंडीशन नहीं होना चाहिए। अगर सर्विस कंडीशन नहीं तो किसी भी प्रकार का कंटिंजेंट कंसीडरेशन मैंने देने का वादा किया है तो वो पार्ट ऑफ पीसी होगा, परचेज कंसीडरेशन का हिस्सा होगा। अब कंटिंजेंट कंसीडरेशन में हमें ये चेक करना है वो इक्विटी क्लासीफाई हो रहा है कि लाइबिलिटी क्लासीफाई हो रहा है। अगर वो इक्विटी क्लासीफाई हो रहा है तो जितना आपका पीसी का हिस्सा वो इक्विटी में आप दिखा दोगे, विद इन इक्विटी आप डाल दोगे, वो रीमेजरमेंट नहीं होगा। सेटलमेंट भी करोगे तो विद इन इक्विटी होगा। अगर बाद में जाके आपका मन बदल के आप सेटलमेंट कर रहे हो तो वो इक्विटी के साथ ही एडजस्टमेंट करोगे, पीएल के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते। यानी एक बार इक्विटी क्लासीफाई हो गई तो पीएल के साथ छेड़छाड़ नहीं होगा। बाकी मैटर में आप हर रिपोर्टिंग पीरियड एंड में फेयर वैल्यू में मेजर करोगे, जो डिफरेंस होगा वो पीएल के साथ एडजस्टमेंट होगा। आगे जाके आप सेटलमेंट भी करोगे तो जो डिफरेंस होगा वो पीएल के साथ ही एडजस्टेड होगा, लेकिन इक्विटी के मैटर में पीएल के साथ एडजस्टेड नहीं होता, वो सीधा रिटेन अर्निंग के साथ ही एडजस्टेड होता है। चलो, तो कंटिंजेंट कंसीडरेशन मैंने आपको समझा दिया। ऐसे कुछ कुछ पॉइंट्स आपको क्वेश्चंस में भी मिलेंगे, तो क्वेश्चन जब डिस्कस करेंगे तो भी फिर आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा वहां पर जब आप क्वेश्चंस देखोगे तो। इनकम टैक्सेस के मामले में देखो सिंपल सी बात है, इनकम टैक्स में ind as 103 आपको अलाउ करता है। जब आप पहली पहली बार मैं आपके सारे एसेट्स को पुल करूंगा, सारे आपके लाइबिलिटीज को पुल करूंगा, तो जो भी वहां पर आपका टैक्सेबल टेम्परेरी डिफरेंस या डिडक्टेबल टेम्परेरी डिफरेंस है तो उसका डीटीए डिटेल बनता है। मान लो फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक बुक्स में मशीनरी है 5 लाख रुपीज की, कैरिंग अमाउंट 5 लाख का है, टैक्स बेस भी सरकार की नजर में 5 लाख ही है, तो आपकी बुक्स में भी 5 लाख है, <clears throat> सरकार की नजर में भी टैक्स बेस 5 लाख है। अब मैं आपके कंपनी को एक्वायर कर रहा हूं तो आपका फेयर वैल्यू मैं दिखाऊंगा, तो उस मशीनरी का मान लो फेयर वैल्यू 10 लाख रुपीस हो गया 5 लाख की जगह, तो अब तो 10 लाख मेरा कैरिंग अमाउंट 10 लाख रहेगा क्योंकि मैं तो 10 लाख में पुल कर रहा हूँ, लेकिन टैक्स बेस तो वही का वही 5 लाख रहेगा, तो वहां पर टेम्परेरी डिफरेंस आएगा। तो डीटीए डीटीएल जो भी बनाना है वो बनाऊंगा मैं। तो इनिशियल जब रिकॉग्निशन करते हैं हम एसेट्स या लाइबिलिटीज का, उससे रिलेटेड जो भी डीटीए डीटीएल होता है उसका रिकॉग्निशन ind as 103 अलाउ करते हैं। लेकिन आप ind as 12 पढ़ोगे तो इनिशियल रिकॉग्निशन में ये अलाउ नहीं करता, वो आपको ind as 12 में पता चलेगा। तो उस उतना इसमें डीप में जाने की जरूरत नहीं अभी फिलहाल के लिए ind as 103 के लिए। बस आप इतना समझो, जब आप एक्विजिशन डेट पे जो भी एसेट्स एंड लाइबिलिटीज रिकॉग्नाइज करते हो तो उससे रिलेटेड जो भी डीटीए डीटीएल होगा वो ind as 103 के हिसाब से आपको बनाना पड़ेगा।
अब नेक्स्ट मैं आपको लीजेस समझाता हूँ। लीजेस कुछ भी नहीं, देखो लीजेस मतलब मैं एक्वायरर हूँ, आप एक्वायरी हो, तो आपका मान लो आपने किसी से एसेट लीज पे लिया हुआ है, तो आपके लिए वो क्या होगा, आर ओ यू एसेट होगा। तो अब मैं तो ऐसे भी फेयर वैल्यू मैं सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज पुल करूंगा, तो लीज के मामले में एक्विजिशन डेट पे पता है मैं क्या करूंगा, मैं ये मानूंगा कि अगर मान लो एकदम टोटली नया लीज होता तो क्या होता, तो मैं ये देखूंगा एक्विजिशन डेट में और कितना रिमेनिंग लीज रेंटल पे करना है और आगे फ्यूचर में कितना लीज रेंटल पे करना है, उसको मैं प्रेजेंट वैल्यू में पुल करूंगा, उतना का ही मैं लीज लायबिलिटी दिखाऊंगा और उतना का ही कॉरेस्पॉन्डिंग मैं आरओयू एसेट दिखाऊंगा। मतलब मैं उसे नया लीज समझूंगा, नया लीज समझते हुए जो लीज रेंटल है और उसके हिसाब से जो भी इंटरेस्ट रेट इंप्लिसिट या इंक्रीमेंटल बोरोइंग रेट होगा उस डेट में, एक्विजिशन डेट पे, उससे मैं पुल करके लीज लायबिलिटी का वैल्यू निकाल लूंगा और कॉरेस्पॉन्डिंग उतना ही मैं आरओयू एसेट दिखाऊंगा। मतलब लीजेस के मामले में अगर आप लेसी हो, आपने एसेट लीज पे लिया है, तो हम उसे नया लीज मानते हुए एक्विजिशन डेट पे लीज लायबिलिटी दिखाऊंगा और लीज लायबिलिटी और आरओयू एसेट दिखाऊंगा। हाँ, आरओयू एसेट जो है, अब उस एसेट में मान लो कोई फेवरेबल टर्म्स होगा, मान लो आपको पहले एकदम सस्ते में मिला लीज लायबिलिटी आपका, अभी उसका दाम बढ़ चुका है, तो उस हिसाब से अगर कोई फेवरेबल टर्म्स है तो उस हिसाब से आरओयू एसेट को हम एडजस्ट भी कर सकते हैं। तो अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल ऐसा हुआ कि लीज लायबिलिटी मेरा आया, present value of lease liability मेरा आया थ्री लाख रुपीज का, तो मैं थ्री लाख रुपीज का लीज लायबिलिटी अपने बैलेंस शीट में दिखाऊंगा और आरओयू एसेट भी मैं कितने का दिखाऊंगा, थ्री लाख रुपीज का दिखाऊंगा। अब फेवरेबल टर्म्स के हिसाब से मेरा वन लाख रुपीज का फेवरेबल टर्म्स है, है ना, क्योंकि एज कंपेयर टू मार्केट मेरा फेवरेबल टर्म्स के हिसाब से मेरा बेनिफिट आ रहा है वन लाख रुपीज का, तो मतलब मार्केट के हिसाब से इसका लीज लायबिलिटी फोर लाख होता, तो मेरा तो थ्री लाख है तो लायबिलिटी तो थ्री लाख ही रहेगा, पर फेवरेबल टर्म्स के हिसाब से अब मैं आरओयू एसेट को थ्री लाख नहीं फोर लाख दिखा सकता हूँ, तो आरओयू एसेट मेरा थ्री लाख की जगह फोर लाख हो जाएगा और कॉरेस्पॉन्डिंग जो भी एडजस्टमेंट है वो तो गुडविल या कैपिटल रिजर्व के साथ हो गई। अब अगर बात होती है लेसर की, लेसर का मामला आता है तो लेसर के मामले में भी हमें वैसे ही करना है, बस हमें चेक करना पड़ेगा, क्योंकि लेसर के मामले में आपको चेक करना होता है ये ऑपरेटिंग लीज है कि फाइनेंस लीज है। तो फाइनेंस लीज या ऑपरेटिंग लीज जो भी है उसके हिसाब से आपको अकाउंटिंग करना है और बाकी सेम वैसे अकाउंटिंग। अगर मान लो आपका ऑपरेटिंग फाइनेंस लीज का मामला है तब तो फिर लेसर के लिए तो वो ऐसे डी रिकॉग्निशन हुआ रहेगा, आप लेसर हो कोई दूसरा लेस ही है आपका, वो मान लो एक्विजिशन डेट पे वो ऑपरेटिंग लीज नहीं दिख रहा है, फाइनेंस लीज दिख रहा है, तो फाइनेंस लीज के हिसाब से तो वो आपके बुक्स में होगा ही नहीं, तो मैं भी कुछ रिकॉग्नाइज नहीं करूंगा, लेकिन ऑपरेटिंग लीज हो तो मैं एसेट को रिकॉग्नाइज करूंगा। और बाकी लीज रिसीवेबल तो सेम, जो भी फ्यूचर का लीज रेंटल है उसका प्रेजेंट वैल्यू में लीज रेंटल का लीज रिसीवेबल दिखा देंगे, तो बाकी अकाउंटिंग सेम ही रहेगा ind as 116 के हिसाब से। हालांकि इतना इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं, आप इसको छोड़ दीजिए, अभी इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, जितना मैंने बताया उतना काफी है। फिर next assemble workforce. Assemble workforce मतलब ह्यूमन रिसोर्स की बात हो रही है और ह्यूमन रिसोर्स पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं रहता, तो ind as 38 भी प्रोहिबिट करता है कि आप ह्यूमन रिसोर्स एसेट नहीं दिखा सकते। सेम वैसे आपका यहाँ पर अगर एक्वायरी का कोई भी असेंबल वर्कफोर्स वगैरह जो भी है तो वो आपका नहीं आने वाला, और ऐसे भी वो गुडविल के अंदर चला जाता, सबस्यूम हो जाता गुडविल के अंदर, क्योंकि अब ऑब्वियसली बात है हम आपका बिजनेस खरीद रहे हैं, है ना, पूरा, और बिजनेस के लिए प्रोसेस भी, प्रोसेसेस भी चाहिए, that is organise workforce भी चाहिए। तो अब ऑब्वियसली बात है हम जितना का आपका एसेट्स ले रहे हैं, फेयर वैल्यू ऑफ एसेट्स मान लो 5 लाख रुपीस का ले रहे हैं, और आपको मैं पीसी अगर 6 लाख दे रहा हूँ तो 1 लाख तो मैं गुडविल ऐसे भी एसेट दिखा रहा हूँ, लेकिन अलग से ह्यूमन रिसोर्स एसेट हम नहीं दिखा सकते, बस आपको ये ध्यान में रखना है। इंटेंजिबल एसेट पॉइंट भी बहुत ही सिंपल है, ये भी मैं फटाफट सबको क्लियर करा देता हूँ। इंटेंजिबल एसेट में सब कुछ वही है, अगर मान लो वो डेफिनेशन ऑफ इंटेंजिबल एसेट को मीट कर रहा है और उसका फेयर वैल्यू डिटर्मिनेबल है, तो जितना फेयर वैल्यू उतना मैं, मैं इंटेंजिबल एसेट दिखाऊंगा। मैं आपको एकदम क्लियरली बता रहा हूँ, मान लो आप एक्वायरी हो, मैं एक्वायरर हूँ, आपने उस इंटेंजिबल एसेट्स को रिकॉग्नाइज ही नहीं किया था, मान लो रिसर्च फेज था जो भी था जिसके चलते आपने उस इंटेंजिबल एसेट्स को रिकॉग्नाइज ही नहीं किया, इससे मुझे फर्क नहीं पड़ता है। भले आपने कोई इंटेंजिबल एसेट को रिकॉग्नाइज नहीं किया, लेकिन at the date of acquisition अगर मान लो वो डेफिनेशन ऑफ इंटेंजिबल एसेट्स को मीट करता है, अगर वो आइडेंटिफाइबल है, तो ऐसा सिचुएशन में मैं उस इंटेंजिबल एसेट्स को अपने बुक्स में फेयर वैल्यू में रिकॉग्नाइज करूंगा, प्रोवाइडेड उसका फेयर वैल्यू रिलायबली मेजर होना चाहिए। तो मैं फेयर वैल्यू में इंटेंजिबल एसेट्स को बुक करूंगा, मैं ये चेक नहीं करूंगा आपने अपने बुक्स में, एक्वायरी ने अपने बुक्स में दिखाया नहीं दिखाया, मुझे फर्क नहीं पड़ता। दूसरा एक और इंपॉर्टेंट मुद्दा है, मान लो आप किसी इंटेंजिबल एसेट का खुद से ही डेवलपमेंट करो और वो रिसर्च फेज में चल रहा है, अभी तक रिसर्च फेज कंप्लीट ही नहीं हुआ, डेवलपमेंट फेज चालू ही नहीं हुआ, अभी तक वो रिसर्च फेज में चल रहा है और आपने रिसर्च फेज में अभी तक मान लो 20 लाख रुपीस का आपने खर्चा कर दिया, तो वो 20 लाख सारा का सारा आपने पीएनएल में दिखाया ind as 38 के हिसाब से, क्योंकि रिसर्च फेज चल रहा है, और जबकि अभी तक डेवलपमेंट फेज स्टार्ट ही नहीं हुआ है आपका, तो आप कुछ भी कैपिटलाइज कर नहीं सकते, आपने इंटेंजिबल एसेट्स को दिखाया नहीं है। लेकिन at the date of acquisition भले वो रिसर्च फेज में चल रहा हो, मैं at the date of acquisition ये कंसीडर ही नहीं करूंगा कि वो रिसर्च फेज है कि डेवलपमेंट फेज है। मैं देखूंगा कि क्या वो इंटेंजिबल एसेट्स का डेफिनेशन को मीट करता है और मैं देखूंगा क्या उसकी फेयर वैल्यू डिटर्मिनेबल है। मतलब कहने का मतलब आपका अगर रिसर्च फेज में चल रहा है कोई आइडिया और उसकी फेयर वैल्यू डिटर्मिनेबल है एक्विजिशन डेट पे, मान लो 2 लाख रुपीस उसका फेयर वैल्यू है, तो मैं 2 लाख रुपीस में इंटेंजिबल एसेट को दिखाऊंगा। अब क्या हुआ, एक्विजिशन डेट पे आपने नहीं दिखाया था, रिसर्च फेज चल रहा था, पर उसकी फेयर वैल्यू 2 लाख रुपीस थी, तो मैं इंटेंजिबल एसेट्स को 2 लाख रुपीस में फेयर वैल्यू में दिखा दूंगा। अब आगे जाके बिजनेस कॉम्बिनेशन तो हो गया, गुडविल कैपिटल रिजर्व सारा चीज निकाल लिया, अब आगे जाके मैं भी रिसर्च कर रहा हूँ, तो मेरा रिसर्च फीस का खर्चा क्या कैपिटलाइज होगा नहीं होगा? 2 लाख रुपीस का इंटेंजिबल एसेट तो दिखेगा। ये क्यों दिख रहा है? क्योंकि ये एक्वायर्ड इंटेंजिबल एसेट है, भले वो रिसर्च फेज का तो क्या हुआ, मैंने तो आपसे खरीदा है ना, अगर उसकी फेयर वैल्यू 2 लाख रुपीस है तो ऑब्वियसली बात है आपने मेरे से पीसी लिया है, तो एक्वायर्ड इंटेंजिबल एसेट भले वो रिसर्च फेज में हो, हमने पैसे दिए तो हम इंटेंजिबल एसेट बुक करेंगे। इसलिए ind as 103 अलाउ करते हैं कि आप भले रिसर्च फेज में चल रहा हो, आप इंटेंजिबल एसेट्स को बुक करोगे क्योंकि आपने उसके पैसे दिए। तो इंटेंजिबल एसेट्स में 2 लाख रुपीस का दिखा दूंगा। अब लेटर ऑन आगे जाके मैंने भी 15 लाख रुपए खर्चे कर दिए, 15 लाख रुपीस मैंने खर्च किया रिसर्च फेज में, क्या ये कैपिटलाइज होगा? नहीं होगा, ये पीएनएल में जाएगा।
मेरा रिसर्च फेज पीएनएल में जाएगा। हाँ, जब मेरा डेवलपमेंट फेज चालू होगा तो उसका जो भी खर्चा वो कैपिटलाइज होगा, लेकिन बाकी रिसर्च फेज मेरा पीएनएल में जाएगा। यानी दूसरों का किया हुआ रिसर्च फेज, ठीक है, और वो रिसर्च फेज में ही है, लेकिन एक्विजिशन डेट पे उसकी जो फेयर वैल्यू उतना हम इंटेंजिबल एसेट दिखा सकते हैं, क्योंकि हम मानते हैं, क्योंकि हम मानते हैं हमने उतना पीसी दिया होगा, तो इंटेंजिबल एसेट दिखाते हैं। फिर हम आगे जाके भी सोचो, रिसर्च फेज का बेसिस में मैंने 2 लाख पे इंटेंजिबल एसेट बुक किया, अब आगे जाके भी मैं खुद भी रिसर्च कर रहा हूं तो वो कैपिटलाइज नहीं होगा। मैं जब डेवलपमेंट फेज स्टार्ट होने के बाद जो खर्चा करूंगा वो कैपिटलाइज होगा। तो वही चीज मुझे इंटेंजिबल एसेट्स का छोटा सा ज्ञान देना था, मैंने दे दिया। अब देखो, an acquirer recognises as an asset separately from goodwill, यानी इंटेंजिबल एसेट्स रिकॉग्नाइज करेगा an in process research and development project, जो रिसर्च फेज का प्रोजेक्ट है, अगर वो डेफिनेशन ऑफ इंटेंजिबल एसेट को मीट करेगा और वो आइडेंटिफाइबल है तो, तो आइडेंटिफाइबल मतलब मैंने कहा ना सेपरेबिलिटी क्राइटेरिया मीट होना चाहिए, फिर कॉन्ट्रेक्चुअल लीगल क्राइटेरिया मीट होना चाहिए। वो आपने इंडस 38 में पढ़ा हुआ है, है ना, कि आइडेंटिफाइबल हम तभी मानते हैं अगर वो सेपरेट किया जा सकता है एंटिटी से, बिजनेस से, तो वो आइडेंटिफाइबल है। और या फिर मान लो लीगल राइट्स या कॉन्ट्रेक्चुअल राइट्स के तहत आपको वो इंटेंजिबल एसेट मिला है तो भी वो आइडेंटिफाइबल है। तो मतलब अगर वो आइडेंटिफाइबल है तो भले ही रिसर्च फेस हो, हम जितना फेयर वैल्यू उतना कम इंटेंजिबल एसेट दिखा देंगे। चलिए पॉइंट नंबर 9 में आपको समझाऊंगा अच्छे से रीएक्वायर्ड, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में इसके क्वेश्चन आ सकता है। डायरेक्टली इलस्ट्रेशन 20 है, इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में दिया जा सकता है, तो बहुत जरूरी है इसको समझाना। मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा कि क्या है रीएक्वायर्ड राइट, और ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसमें हम थोड़ा सा समय लेंगे। मेरी बात ध्यान से सुनो। मान लो मैं बन जाता हूँ एबीसी लिमिटेड, आप बन जाओ पीक्यूआर लिमिटेड। मान लीजिए मैंने आपको किसी भी प्रकार का लाइसेंस दिया है, कोई फ्रेंचाइजी राइट दिया मैंने आपको, जिसके चलते उस लाइसेंस का यूज करके आप बिजनेस अपना चला सकते हो। अभी तो हम देखते हैं ना, जैसे एमबीए चाय वाला भी अपना अपना हर जगह में फ्रेंचाइजी राइट बांट रहा है, डोमिनोज वगैरह इन लोग अपने अपने फ्रेंचाइजी राइट दे रहे हैं ना, मैकडोनल्ड्स वगैरह अपने अपने फ्रेंचाइजी राइट बांट रहे हैं। तो ये एक प्रकार का इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट जैसे ही हो गया है ना, राइट बांटना। तो मान लो फॉर एग्जांपल मैंने आपको एक फ्रेंचाइजी राइट दिया जिसके चलते उस लाइसेंस का यूज करके आप पार्टिकुलर जगह में मेरा नाम यूज करके आप धंधा चला सकते हो 10 साल तक। इस चीज का मैंने आपको हक दे दिया, ठीक है, लाइसेंस दे दिया मैंने आपको, और बदले में मैंने आपसे 2,50,000 रुपीज लिया। तो मेरे पास क्या है, 2,50,000 रुपीज आज आपने मुझे पैसे दे दिए, मैंने आपको 10 साल का लाइसेंस दे दिया। अब मुद्दा ये कि ये 2,50,000 में रेवेन्यू आज दिखाऊं कि तोड़ तोड़ के दिखाऊं, तो इसके लिए आपको याद होगा ind as 115 अगर आप पढ़ा है या फिर आप पढ़ोगे, रिवीजन वीडियो देखोगे, तो वहां पर एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का भी कंसेप्ट है, जहां पर मैंने एग्जांपल लिया था सचिन तेंदुलकर और विराट कोहली का, कि जहां पर सचिन तेंदुलकर के मामले में उसका आगे कोई परफॉर्मेंस की उम्मीद नहीं है तो वो at a point in time में सीधा रेवेन्यू दिखा सकता है। और अगर विराट कोहली की बात करें तो उस वहां पर हम देख रहे थे कि वो तो आगे भी उससे परफॉर्मेंस की उम्मीद रहेगी, तो वहां पर revenue at a point in time नहीं, over a period of time हम रेवेन्यू दिखाते हैं। यानी वो चीज चलो वो अगर नहीं भी समझ में आए तो कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं इस चीज को क्लियर रखता हूँ थोड़ा सा, चलो वो आपके दिमाग में नहीं भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको क्लियर रखता हूँ अभी, है ना। जो क्लास वाले वो तो समझ गए होंगे क्योंकि क्लास में हमने ये चीज समझाया था अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं। देखो।
मेरे पास बैंक में पैसे आए टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, किस बात का? आपको मैंने लाइसेंस दिया दस साल का। मैं इसको क्या करूंगा पता है? लाइबिलिटी दिखा दूंगा, कॉन्ट्रैक्ट लाइबिलिटी दिखा दूंगा, मान लो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का। क्यों आज लाइबिलिटी दिखाऊंगा? क्योंकि मैंने आपको दस साल का लाइसेंस दिया है, तो मैं over a period of ten years में क्या करूंगा, रेवेन्यू दिखाऊंगा। यानी हर साल मैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज लाइबिलिटी से कम करके रेवेन्यू दिखा दूंगा, पीएनएल में ट्रांसफर कर दूंगा, रेवेन्यू दिखा दूंगा आपका मैं यहाँ पर, है ना, पीएनएल के अंदर रेवेन्यू दिखा दूंगा मैं। तो आपका क्या होगा, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड एमोटाइज होगा एवरी ईयर। कितने साल तक? दस साल तक, क्योंकि दस साल का लाइसेंस दिया, टेन ईयर्स का। एवरी ईयर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपका एमोटाइज होगा। अब मान लो चार साल बीत चुका है, कितना साल बीत चुका? चार साल बीत चुका, तो चार सालों में लाइबिलिटी कितना एमोटाइज हो जाएगा? Twenty five thousand, twenty five thousand, twenty five thousand, twenty five thousand. चार सालों में वन लाख रुपीस आपका एमोटाइज होगी, ये पीएनएल में हम दिखा देंगे, रेवेन्यू दिखा देंगे। तो आप बताओ आफ्टर फोर इयर्स, चार साल के बाद आपका अनएमोटाइज लाइबिलिटी कितना रहेगा? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का मेरा अनएमोटाइज लाइबिलिटी रहेगा। यानी मैंने पैसे तो आपसे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड ले लिए, टोटल टेन इयर्स का लाइसेंस ग्रांट किया है, फोर इयर्स बीत चुका है, तो फोर इयर्स का मैंने रेवेन्यू दिखा दिया वन लाख। अब जो रिमेनिंग सिक्स इयर्स बचा हुआ है, उस रिमेनिंग सिक्स इयर्स का मेरा अनएमोटाइज लाइबिलिटी दिख रहा है कितने का? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का लाइबिलिटी दिख रहा है। अब मैं आपको ये क्वेश्चन लेके समझाता हूँ, इसी क्वेश्चन से मैं पूरा आपको समझा दूंगा अच्छे से कंसेप्ट, री एक्वायरेट होता है क्या, सब कुछ समझाऊंगा मैं आपको। देखिए एबीसी लिमिटेड ने एक्वायर किया पीक्यूआर को for a consideration of rupees one crore. चलो ये तो एक्वायर किया, इसके बारे में बात थोड़ा बाद में कर लेंगे। फोर इयर्स एगो, आज से चार साल पहले एबीसी लिमिटेड ने ग्रांट किया टेन ईयर का लाइसेंस। जैसे मैंने एग्जांपल लिया था, एबीसी ने ग्रांट किया पीक्यूआर को टेन ईयर का licence to operate in Europe. The cost of the licence was rupees two lakh fifty thousand. और बदले में आपको मैंने जो लाइसेंस दिया, आपने बदले में मुझे कितना पैसा दिया? टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, और मैंने आपको टेन ईयर्स का लाइसेंस दिया, वो भी कब? चार साल के बाद, चार साल के पहले, आज से चार साल पहले। तो आज की डेट में तो चार साल का एमोटाइज हम कर ही देंगे, वही मैंने एमोटाइज किया और आज की डेट में अनएमोटाइज लाइबिलिटी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है। अब आगे क्या लिखा हुआ है, the contract allows either party to terminate the franchise at a cost of the unexpired initial fee plus twenty percent. At the date of the acquisition the settlement amount is rupees one lakh eighty thousand. आगे भी पढ़ता हूँ, ABC Limited has acquired PQR because it sees high potential in European market and wishes to exploit it. आगे ABC Limited calculates it under current economic scenario condition, यानी करंट इकोनॉमिक कंडीशंस के हिसाब से इसका जो आज का मार्केट प्राइस है वो कितने का, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का है। अब मैं आपको क्या समझाना चाहता हूँ, देखो मेरी बात, आपको तो मैंने लाइसेंस दे दिया था आज से चार साल पहले, और आपसे मैंने टू लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज भी चार साल पहले ले लिया था। अब हर साल मैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का रेवेन्यू दिखा रहा हूँ, मेरा अनएमोटाइज लाइबिलिटी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का। अब मैं क्या, जो मैंने आपको लाइसेंस दिया है, क्या वो लाइसेंस मैं आपसे छीन सकता हूँ? मैं आपको ये बोल सकता हूँ कि सुन मुझे मेरा लाइसेंस दे और तेरा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड ले जा प्रोपोर्शनेटली? नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है।
तो आपको मैं लाइसेंस आपको जो मैंने दिया वो मैं आपसे छीन नहीं सकता, है ना। अगर मैं छीनने की भी कोशिश करूंगा तो आप मेरे से पता है कि आज का मार्केट वैल्यू डिमांड करोगे, क्योंकि आप कौन हो, पीक्यूआर लिमिटेड। आपका जो अभी तक छह साल का जो लाइसेंस बचा हुआ है उसका करंट मार्केट वैल्यू कितना है, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। यानी अगर आप इस लाइसेंस को किसी को वापस से दोगे, किसी को आप है ना, है ना वापस सबलेट करोगे, है ना, सबलेट करके किसी को लाइसेंस अगर आप दोगे छह साल के लिए तो आपको four lakh fifty thousand rupees मिलेगा। तो मैं चाह कर भी क्या आपसे लाइसेंस छीन सकता हूं आज के डेट में? अगर मैं छीनूंगा भी तो आप मेरे से डिमांड कितना करोगे, आप बोलोगे फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड चाहिए, क्योंकि इसका आज का करंट इकोनॉमिक कंडीशन के हिसाब से जो रिमेनिंग सिक्स इयर्स का लाइफ है इसका आज का four lakh fifty thousand market price है। तो अगर मैं आपसे छीनना चाहूं तो मुझे आपको फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज देना पड़ेगा, तभी मैं इस राइट को कैंसिल करवा सकता हूं, इस लाइसेंस को कैंसिल करवा सकता हूं, अदरवाइज मैं नहीं करवा सकता। पर रुको जरा, इसमें एक और चीज है, इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हमने एक और पॉइंट डाला था, कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हमने क्लॉज डाला था, the contract allows either party to terminate the franchise. यानी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एक ऐसा क्लोज है जहां पर आप या मैं दोनों में से कोई भी पार्टी फ्रेंचाइज को टर्मिनेट कर सकते हैं, लाइसेंस को टर्मिनेट कर सकते हैं। कैसे? At a cost of the unexpired initial fee. तो जो फी दिया था उसका अनएक्सपायर्ड पोर्शन यानी अनएमोर्टाइज पोर्शन कितना होगा? आपने टू लाख फिफ्टी थाउजेंड दिया था फीस, वन लाख तो एक्सपायर हो गया, चार साल बीत चुका है, अनएक्सपायर्ड पोर्शन कितना, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड बचा, वही मेरा यहां पर दिख रहा है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड यानी अनएक्सपायर्ड इनिशियल फी हो गया प्लस ट्वेंटी परसेंट, उस पर ट्वेंटी परसेंट और देना पड़ेगा। तो one lakh fifty thousand plus twenty percent कितना हुआ, वन लाख एटी थाउजेंड हुआ, वही यहाँ पर लिखा हुआ है वन लाख एटी थाउजेंड, क्योंकि टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का छह साल का हम लेंगे, one lakh fifty thousand plus twenty percent लगाएंगे वन लाख एटी थाउजेंड। यानी कहने का मतलब पता है मैं क्या करूंगा, आज मान लो मैं आपको बोलूंगा कि भाई मेरा लाइसेंस मुझे वापस दे दे, मुझे कैंसिल करना है, तू तेरा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड ले जा। आप बोलोगे नहीं नहीं नहीं, आप नहीं देना चाहोगे, आप मेरे से डिमांड करोगे फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का, और मुझे आपको कितना देना पड़ेगा, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड मुझे देना पड़ता, देना भी पड़ता मुझे फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। लेकिन मेरी बात सुनो, जबकि कॉन्ट्रैक्ट में क्लॉज डला हुआ है, उस क्लॉज का मैं यूज लेके मैं आपको बोल सकता हूं कि मैं तुझे फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड नहीं दूंगा, मैं आपको क्लॉज याद दिलाऊंगा, और उस क्लॉज में लिखा हुआ था जो अनएक्सपायर्ड अमाउंट है प्लस ट्वेंटी परसेंट, यानी वन लाख एट्टी थाउजेंड दे के क्या मैं इस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकता हूं? जी हाँ, मतलब मुझे फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड देने की आवश्यकता नहीं है, मैं वन लाख एट्टी थाउजेंड में ही सेटलमेंट कर सकता हूं। तो देखा जाए तो इसका फेयर वैल्यू भले ही फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड हो आज की डेट में, बट कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ऐसा क्लॉज डला हुआ है जिसके चलते मैं वन लाख एट्टी थाउजेंड में ही सेटलमेंट कर सकता हूं। यानी जो सेटलमेंट अमाउंट होगा वो कितने का होगा, वन लाख एट्टी थाउजेंड होगा। तो अब समझो, अगर मैं सेटल करना चाहूं प्री एग्जिस्टिंग रिलेशन को, क्योंकि अब मैं आपके बिजनेस को एक्वायर करना चाहता हूं, और एक्वायर करने से पहले जो हमारे बीच का जो प्री एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप है वो हमें सेटल करना होता है। तो अगर मैं हमारा पुराना एग्जिस्टिंग रिलेशन को सेटल करना चाहूं तो आप मुझे बताओ, मुझे आपको क्या फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड देना है कि वन लाख एट्टी थाउजेंड देना है? सुनो मेरी बात, अगर इसमें कोई कॉन्ट्रैक्ट कैंसिलेशन क्लॉज नहीं होता तो मुझे फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड ही देके कैंसिल करना पड़ता, क्योंकि उसकी मार्केट वैल्यू फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड है।
लेकिन जबकि कॉन्ट्रैक्ट के अंदर क्लॉज है तो उस क्लॉज का फायदा उठा के मैं वन लाख एट्टी थाउजेंड में सेटलमेंट कर दूंगा। मैं बोलूंगा तुझे दूंगा नहीं फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। ऑलरेडी हमने कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है पहले, जहां पर हमने कहा था कि दोनों पार्टी के पास ऑप्शन है टर्मिनेट करने का, उसे one lakh fifty thousand unexpired amount plus twenty percent penalty देना पड़ेगा, यानी वन लाख एट्टी थाउजेंड में हम सल्टा सकते हैं। तो इसलिए जब हम सेटल करेंगे प्री एग्जिस्टिंग रिलेशन को तो मुझे पे कितना करना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है मैं दोनों का लोअर ही तो पे करूंगा, दोनों का लोअर, यानी इसलिए स्टैंडर्ड कहता है आप दोनों का लोअर लो। आप फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड को अवॉइड कर सकते हो मार्केट वैल्यू को वन लाख एट्टी थाउजेंड रुपीज देके, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट में क्लॉज डला हुआ है। तो सेटलमेंट अमाउंट हम कितना मानेंगे, वन लाख एट्टी थाउजेंड का सेटलमेंट अमाउंट। अब मुझे अब बताओ, चलो सेटलमेंट अमाउंट तो वन लाख एट्टी थाउजेंड का है, पर मेरा लॉस कितने का हुआ? मैंने अभी तक तो मेरा लाइबिलिटी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का दिख ही रहा है, और ये लाइबिलिटी मैंने तो अभी तक प्रॉफिट में दिखाया ही नहीं है, तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का मेरा लाइबिलिटी दिख रहा है। इसको सेटल करने के लिए मैं वन लाख एट्टी थाउजेंड रुपीज अगर अमाउंट दे रहा हूं तो मेरा सेटलमेंट लॉस जो है वो थर्टी थाउजेंड का है। तो वही चीज आया, सेटलमेंट लॉस मेरा कितना आएगा, हमने अमाउंट पे करना है वन लाख एट्टी थाउजेंड, लेकिन इसकी carrying amount of liability one lakh fifty thousand है, तो सेटलमेंट लॉस कितना बनेगा, थर्टी थाउजेंड रुपीज का सेटलमेंट लॉस बनेगा। और इसके जर्नल एंट्री भी क्या होगी, सिंपल सी बात है, हमारा जो अनएमोर्टाइज लाइबिलिटी है ये देखो बैलेंस शीट में वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का, इसको हम डेबिट करेंगे, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का डेबिट किया, इसको सेटल करने के लिए हमने पैसे दे रहे हैं हम वन लाख एट्टी थाउजेंड का, तो जो डिफरेंस है ये आपका सेटलमेंट लॉस है, ये हम एंट्री पास करेंगे। और आपको पता है स्टैंडर्ड क्या कहता है, स्टैंडर्ड ये कहता है, और सही कहता है, एकदम सही कहता है, वो कहता है कि देखो आप जो वन करोड़ रुपीस मैं आपको पैसे दे रहा हूँ, <clears throat> मैं हूं एबीसी, आप हो पीक्यूआर, मैं आपको मान लो लमसम वन करोड़ रुपीस अगर आपको परचेज कंसीडरेशन दे रहा हूं, तो देखा जाए तो इसके अंदर मैं पीसी वन करोड़ नहीं दे रहा, इसके अंदर वन लाख एट्टी थाउजेंड तो मैं एग्जिस्टिंग रिलेशन को सेटल करने के लिए आपको पैसा दे रहा हूं। यानी स्टैंडर्ड आपको ये कहना चाहता है कि जो आप परचेज कंसीडरेशन दे रहे हो, आप देख लो कहीं ऐसा तो नहीं कि पुराने रिश्ते को खत्म करने के लिए पैसा दिया जा रहा है, क्योंकि अगर सोचो मैं आपको एक्वायर नहीं करता, अगर मैं आपको बिजनेस को एक्वायर नहीं करता तो मुझे अपनी पुरानी लाइबिलिटी को सेटल करने के लिए क्या मुझे आपको वन लाख एट्टी थाउजेंड देना नहीं पड़ता? जी हाँ, मुझे आपको वन लाख एट्टी थाउजेंड रुपीज देना पड़ता। तो देखा जाए तो यहां पर मैं बिजनेस खरीदने का वन करोड़ नहीं दे रहा, मैं प्री एग्जिस्टिंग रिलेशन को, प्री एग्जिस्टिंग लाइबिलिटी को सेटल करने के लिए वन लाख एट्टी थाउजेंड दे रहा हूं और बाकी का मेरा परचेज कंसिडरेशन है। तो इसलिए जो वन करोड़ रुपीस है इसमें से वन लाख एट्टी थाउजेंड तो जो है वो सेटलमेंट अमाउंट है प्री एग्जिस्टिंग रिलेशन का, बाकी जो बचा हुआ ninety eight lakh twenty thousand है वो मेरा पार्ट ऑफ परचेज कंसिडरेशन होगा। तो वही चीज आपको यहां पर लिखा हुआ है, देखो टोटल हम देखा जाए तो वन करोड़ दे रहे पैसा, लेकिन इसमें से हम वन लाख एट्टी थाउजेंड रुपीज तो पुराना रिश्ता को सेटल करने के लिए दे रहे हैं, इसलिए आपका नेट परचेज कंसिडरेशन जो है वो ninety eight lakh twenty thousand आएगा।
तो बात खत्म। यहां पर क्वेश्चन आपसे यही पूछ रहा है कि लाइसेंस को किस तरीके से अकाउंटिंग करोगे, तो हम बता देंगे देखो लाइसेंस को इस तरीके से अकाउंटिंग करेंगे। अनएमोर्टाइज्ड लायबिलिटी 1,50,000 है, सेटलमेंट लॉस आपका 30,000 आएगा, बैंक में आपको 1,80,000 गया और बाकी आपका 98,20,000 पीसी है। अब मैं देखूंगा आपका कितना नेट एसेट्स में ले रहा हूं, है ना। अब पीसी मुझे पता चल गया 98,20,000। अब मैं देखूंगा कि मान लो मैं आपका आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स मान लो मैं आपका ले रहा हूं 50 लाख का, मान लो फॉर एग्जांपल 50 लाख का आपका, अब क्योंकि मैं आपके बिजनेस को एक्वायर कर रहा हूं और आपके सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज का नेट एसेट्स का फेयर वैल्यू है 50 लाख, तो 50 लाख का आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स आ गया। अब ये जो राइट भी तो मेरे पास वापस आ जाएगा, जो मैं आपको राइट दिया था, जो मैंने आपको लाइसेंस दिया था, ये लाइसेंस भी तो मेरा हो जाएगा क्योंकि बिजनेस मेरा है। तो एक्वायरी के सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज मेरे कौन में आएंगे, तो एक्वायरी का जो ये राइट है, लाइसेंस का राइट, ये भी तो मेरा कंसोलिडेशन में आएगा। और स्टैंडर्ड कहता है अब इसे दिखाओगे भी, क्योंकि मैंने कैंसिल कर दिया पुराना रिश्ता, मैंने मान लिया 1,80,000 रुपीज देके मैंने पुराना रिश्ता कैंसिल कर दिया। अब वो लाइसेंस तो हमारे पास है ही, ये लाइसेंस हम चाहे तो किसी और को दे सकते हैं ना। तो ये लाइसेंस को हम किस वैल्यू में दिखाएंगे पता है? फेयर वैल्यू में दिखाएंगे। क्यों? क्योंकि एक्वायरी के सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में दिखाया जाता है। वैसे ये जो एक्वायरी का लाइसेंस है 4,50,000 रुपीज का, ये लाइसेंस को भी फेयर वैल्यू में दिखाया जाएगा। तो हम यहां पर लाइसेंस भी इंक्लूड कर लेंगे। कितने का? 4,50,000 का मैंने लाइसेंस भी इंक्लूड कर लिया। तो कितना आया? आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स आया मान लो 54,50,000। मान लो एनसीआई कुछ है ही नहीं, मैंने 100% एक्विजिशन किया है और 100% एक्विजिशन करने के लिए मैंने पीसी दिया 98,20,000 का, तो डिफरेंस क्या होगा? वो गुडविल हो जाएगा, है ना। तो जब मैं पीसी लूंगा तो पीसी देखा जाए तो रियल में 1 करोड़ है ही नहीं, क्योंकि मैं पुराना रिश्ता को सेटल करने के लिए आपको one eighty, one lakh eighty thousand दे रहा हूं। देखा जाए तो पुराना रिश्ता को खत्म करता अलग से इंडिविजुअली तो मुझे आपको 1,80,000 देना पड़ता है ना, क्योंकि टर्मिनेशन क्लॉज में क्या है, जितना अनएक्सपायर्ड अमाउंट है प्लस आपका 20% पेनल्टी। तो मैं 1,80,000 तो पुराना रिश्ता को सेटल करने के लिए दे रहा हूँ, बाकी पीसी जो है 1 करोड़ नहीं, 98,20,000 है। तो जो भी डिफरेंस है 54, 64, 74, 84, 94, यानी 43,70,000 आ रहा है क्या? यस, 43,70,000 का आपका क्या हो जाएगा, गुडविल हो जाएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से आपका ये पूरा अकाउंटिंग हो जाएगा। पर मैं आपको बता दूं आईसीए की यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम है। आईसीए के हिसाब से आपको फॉर्मूला अगर आप चाहो तो आपको रट्टा लगाना पड़ेगा, रट्टा नहीं भी लगाओ तो मैं आपको बता दूं आईसीए गड़बड़ क्या कर रहा है, वो ये मान के चल रहा है कि अनएमोर्टाइज लाइबिलिटी जो है वो जीरो है। अगर, अगर मान लो आपकी लाइबिलिटी की कैरिंग अमाउंट जीरो होता है यहाँ पर, तो आपका सेटलमेंट लॉस 1,80,000 होता ना, मतलब ये गलत है, पूरा ही गलत है। आप बताओ यहाँ पर सेटलमेंट लॉस किसी भी हालत में 1,80,000 नहीं होगा, क्योंकि सेटलमेंट अमाउंट 1,80,000 है। लॉस तो आपका 30,000 ही हुआ, क्योंकि 1,50,000 का तो आपका अनएक्सपायर्ड अमाउंट बचा हुआ है ही।
तो आप उसके वन लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर आप जितना पैसा दे रहे हो वही तो आपका लॉस है। पर स्टैंडर्ड पता नहीं क्या क्वेश्चन है यहाँ पर, क्या क्या आईसीए ने यहाँ पर पूरा का पूरा वन लाख एट्टी थाउजेंड को इन्होंने लॉस मान लिया, जो कि मेरे नजर में गलत है। आपको मैं दिखा भी देता हूं उन्होंने क्या किया। उन्होंने बोला सेटलमेंट गेन और लॉस कैसे निकाला जाएगा, उन्होंने ये बताया। पहला तो उन्होंने ये बोला कि amount by which contract is favourable और unfavourable compared with current market terms. यानी ये कहना चाहते हैं कि देखो मार्केट से कंपेयर करो आप, आपका कैरिंग अमाउंट ऑफ लाइबिलिटी ये भी मान रहे हैं यहाँ पर। देखो यहाँ पर इन्होंने माना, ये आधा अधूरा काम कर रहे, गलत कर रहे। इन्होंने यहाँ पर क्या बोला, carrying amount of liability one lakh fifty thousand है, फेयर वैल्यू इसका फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड है। अगर मान लो कोई भी कॉन्ट्रैक्ट क्लॉज नहीं होता तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का जो आपका अनएमोर्टाइज्ड लाइबिलिटी है उसको सेटल करने के लिए मुझे आपको कितने देने पड़ते, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड देने पड़ते, क्योंकि मेरे बैलेंस शीट में तो आपका अनएमोर्टाइज्ड लाइबिलिटी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है। और अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट कैंसिलेशन क्लॉज नहीं होता और इसकी मार्केट वैल्यू फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड है तो मुझे तो पूरा फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड देना पड़ता, जबकि अनएमोर्टाइज्ड लाइबिलिटी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की है, तो मैं एक्स्ट्रा कितना दे रहा हूं आपको, थ्री लाख रुपीस में एक्स्ट्रा दे रहा हूं, तो ये थ्री लाख रुपीस आपका सेटलमेंट लॉस होता। लेकिन हम क्या करेंगे, हम तो ये देखेंगे कॉन्ट्रैक्ट कैंसिलेशन क्लॉज है जिसके चलते यहां पर आपका वन लाख थर्टी थाउजेंड का लॉस आपका हो रहा है रियलिटी में। कैसे, one lakh eighty thousand settlement amount दे रहे हैं और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की कैरिंग अमाउंट ऑफ लाइबिलिटी है, तो आपका थर्टी थाउजेंड ही तो यहां पर आएगा सेटलमेंट लॉस सेकंड वाले पार्ट में, पर ये वन लाख एट्टी थाउजेंड को पूरा मान रहे हैं। ये क्या लिख रहे हैं, amount of any stated settlement provision to whom contract is unfavourable. तो सेटलमेंट अमाउंट पूरा कैसे ले सकते हो भाई? आपको देखा जाए तो मेरे हिसाब से, pratik Jagati के हिसाब से कितना होना चाहिए, वन लाख एटी थाउजेंड हम सेटलमेंट कर रहे हैं, क्योंकि हमें फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड देना नहीं पड़ रहा है due to contract cancellation clause, हम वन लाख एटी थाउजेंड ही देंगे। इसकी लाइबिलिटी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है तो थर्टी थाउजेंड का हमारा नुकसान हो रहा है। यानी कहने का मतलब ये है लाइबिलिटी हमारी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की बुक्स में है। अगर मान लो कोई क्लॉज नहीं होता तो मैं आपको फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड देता और मेरा थ्री लाख का नुकसान होता, लेकिन क्लॉज होने के चलते पेनल्टी लगा के मैं आपको वन लाख एट्टी थाउजेंड ही दूंगा, जिसके चलते मेरा थर्टी थाउजेंड का नुकसान हो रहा है। तो ये मुझे कंसिडर नहीं करना है, थर्टी थाउजेंड का लॉस ही मुझे कंसिडर करना है। तो सेटलमेंट गेन और लॉस क्या आएगा, हम बोलेंगे सेटलमेंट लॉस आपका कितना आएगा, थर्टी थाउजेंड आएगा। पर ये यहाँ पर वन लाख एट्टी थाउजेंड इसको पकड़ रहे हैं और ये मान रहे कि वन लाख एट्टी थाउजेंड ही सेटलमेंट लॉस है। हाँ, इन्होंने नेट पीसी सही लिया, इन्होंने बोला परचेज कंसीडरेशन आप वन करोड़ की जगह ninety eight lakh twenty thousand लो, इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं है। बस ये जो सेटलमेंट लॉस इन्होंने वन लाख एट्टी थाउजेंड लिया उसमें मुझे आपत्ति है। सेटलमेंट अमाउंट वन लाख एट्टी थाउजेंड है, लेकिन सेटलमेंट लॉस जो है वो थर्टी थाउजेंड। तो ये यहाँ पर पंगा है। अब आप बोलोगे सर एग्जाम में क्या करें, एग्जाम में आपको ये वाला पार्ट रट्टा लगाना पड़ेगा, बस इतना रट्टा लगाना है। देखो यहाँ पर एक तो मार्केट वैल्यू से कैरिंग अमाउंट को कंपेयर करोगे तो थ्री लाख आएगा, दूसरे वाले में आपको करना चाहिए वही सेटलमेंट अमाउंट से कैरिंग अमाउंट को कंपेयर करना चाहिए, तो आपका थर्टी थाउजेंड आता, दोनों का लोअर क्या है थर्टी थाउजेंड आप ले लेते। लेकिन आईसीएआई यहाँ पर क्या कर रहे हैं, वन लाख एट्टी थाउजेंड को पकड़ रहा है, है ना, गलती कर रहा है, और दोनों का लोअर क्या आ रहा है, वन लाख एट्टी थाउजेंड आ रहा है दोनों का लोअर, इसी को सेटलमेंट लॉस मान रहा है, जो कि मेरे नज़र में गलत है। और चलो परचेज कंसीडरेशन तो ninety eight lakh twenty thousand लिया जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो on the date of acquisition reacquire right, जो हम राइट आपसे ले रहे हैं उसी को री एक्वायर राइट बोला जाता है, उसे तो मेजर करेंगे फेयर वैल्यू में फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड, और ये फॉर्म होगा part of acquiree's identifiable net assets. ये नोट्स आप जस्ट गो थ्रू करोगे आपको समझ में आ जाएगा, मैंने आपको समझा भी दिया था। ये देखो लाइसेंस आपका अब एक्वायरी का आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स का हिस्सा होगा ये, और पीसी आपका वन करोड़ नहीं होगा, नाइनटी एट लाख ट्वेंटी थाउजेंड आपका पीसी होगा। यानी कहने का मतलब अब मैंने पूरा ये क्वेश्चन आपको समझा दिया, ये री एक्वायर्ड आपको मैं अब आपको एग्जाम पर्पस के हिसाब से मैं आपको समझा देता हूँ। सबसे पहली बात, मैंने अगर आपको कोई राइट दिया है और अब मैं आपका बिजनेस को एक्वायर कर रहा हूं, तो आप और हम तो एक ही हो गए, तो हम मानेंगे कि हमारा राइट वापस अब री एक्वायर होकर हमारे पास ही आ जाएगा, कॉन्सोप बनाते समय हमारे पास ही आ जाएगा वो। तो हम क्या करेंगे, हमारा जो प्री एग्जिस्टिंग रिश्ता है इसको कैंसिल करना पड़ेगा, और हम देखेंगे इसको कैंसिल करने के लिए हमें एक्विजिशन डेट पे मिनिमम कितना पैसा देना है। तो हमने देखा कि देखो ऐसे तो फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड देना पड़ता, पर फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड को देना नहीं पड़ रहा मार्केट वैल्यू, क्योंकि हमने कॉन्ट्रैक्ट कैंसिलेशन क्लॉज लगा रखा है, जिसके चलते हम वन लाख एट्टी थाउजेंड देंगे, हमारा काम बन जाएगा। तो one lakh eighty thousand rupees आपका पीसी से कम होगा, ninety eight lakh twenty thousand ही हम पीसी मानेंगे, बाकी one lakh eighty thousand settlement amount है, सेटलमेंट लॉस नहीं, सेटलमेंट अमाउंट है। और हम क्या करेंगे, ninety eight lakh twenty thousand PC दिखाएंगे, और एक्वायरीज आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स में जो आपका री एक्वायर राइट है उसको भी फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड में मेजर करेंगे, वो भी एक्वायरी का आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स का हिस्सा होगा, और उसका नाम क्या पड़ जाएगा, री एक्वायर राइट फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का, क्योंकि हम चाहे तो किसी और को इसको आज के डेट में फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड में दे सकते हैं। ये हमने दिखा दिया। अब मुद्दा बस एक ही, जो सेटलमेंट लॉस इन्होंने निकाला, सेटलमेंट लॉस मेरी नजर में क्या है, वन लाख एट्टी थाउजेंड हम दे रहे हैं, one lakh fifty thousand carrying amount of liability है, तो मेरे हिसाब से थर्टी थाउजेंड का सेटलमेंट लॉस है। पर आईसीए ने क्या बोला कि पूरा का पूरा जो सेटलमेंट अमाउंट वन लाख एट्टी थाउजेंड दिया है वही आईसीए ने मान लिया पूरा का पूरा सेटलमेंट लॉस। तो ये हमारा यहाँ पर कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है जो मैंने आपको समझा दिया। तो एग्जाम के लिए एकदम सिंपल रखना, आप क्या करना, दोनों का लोअर लेना दो अमाउंट, ऊपर आप क्या लोगे, फेवरेबल अनफेवरेबल टर्म्स देखोगे कंपेयर विद मार्केट टर्म्स, तो आप बोलोगे four lakh fifty thousand market rate है और one lakh fifty thousand carrying amount है, तो थ्री लाख आएगा। सेकंड वाले में आप सीधा सेटलमेंट अमाउंट ले लो वन लाख एट्टी थाउजेंड, दोनों का लोअर किया वन लाख एट्टी थाउजेंड को आप सेटलमेंट लॉस मानोगे एज पर आईसीआई, और आपका पीसी भी क्या होगा, one crore minus one lakh eighty thousand, ninety eight lakh twenty thousand आपका पीसी होगा। बस इतना ही आपको एग्जाम पर्पस के लिए मैंने लिख रखा, देखिए एज पर आईसीआई आपको ये प्रेजेंटेशन करना है, इतना ही आपको आंसर लिखना है, और हो सके तो हल्का सा यहाँ पर रट्टा लगा ले। बाकी मैंने अपने एंड से पूरा आपको समझा दिया एकदम अच्छे से। अब मैं आपको छोटा छोटा पॉइंट आपको समझाऊंगा, एक और पॉइंट मैं आपको समझाऊंगा, डेट इज डिटरमाइन करना एक्विजिशन डेट।
तो एक्विजिशन डेट डिटरमाइन हमें करना होता है एंड क्यों करना होता है हमें पता है, क्योंकि एक्विजिशन डेट पे तो ही हम बिजनेस कॉम्बिनेशन करेंगे, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाएंगे एक्विजिशन डेट पे। तो एक्विजिशन डेट प्रॉपर होना बहुत जरूरी, क्योंकि उसी दिन सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को फेयर वैल्यू में पुल किया जाता है, उसी दिन परचेज कंसीडरेशन डिटरमाइन किया जाता है और उसी दिन अकॉर्डिंगली अल्टीमेटली गुडविल या कैपिटल रिजर्व हम डिटरमाइन करते हैं। तो एक्विजिशन डेट कौन सा होता है? ऑब्वियसली बात है वो डेट जिस दिन एक्वायरर ने एक्वायरी पे कंट्रोल हासिल कर लिया, जिस दिन एक्वायरर एक्वायरी को कंट्रोल करेगा, जिस दिन कंट्रोल एस्टैब्लिश हो जाएगा वो डेट ऑफ एक्विजिशन है। और जनरली वो कौन सा डेट होता है, जिस दिन मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपका जिस दिन सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज मैं एक्वायर कर लूंगा, आपको परचेज कंसीडरेशन जो देना वो सारी चीज़ें दे दूंगा मैं, है ना। परचेज कंसीडरेशन मतलब मैंने आपके एसेट्स एंड लाइबिलिटीज का एक्विजिशन हो गया, परचेज कंसीडरेशन आपको ट्रांसफर हो गया। और या फिर शेयर्स, अगर मान लीजिए मैं आपका मेजोरिटी शेयर्स ले रहा हूँ जिससे मेरा कंट्रोल आ रहा है, तो मान लीजिए मेजोरिटी शेयर्स मैंने आपसे ले लिए और आपको कंसीडरेशन वगैरह दे दिया, यानी क्लोजिंग डेट। क्लोजिंग डेट को क्या माना जाएगा, आपका डेट ऑफ एक्विजिशन माना जाएगा। बट जरूरी नहीं कि हमेशा क्लोजिंग डेट ही डेट ऑफ एक्विजिशन होगा, यानी जिस दिन हमने आपके शेयर सारे ले लिए और आपको ट्रांसफर कर दिया जो परचेज कंसीडरेशन है, यानी क्लोजिंग डेट जरूरी नहीं कि वही हमेशा डेट ऑफ एक्विजिशन होगा, नॉर्मली वही होता है। बट अगर मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल हमने एग्रीमेंट कर लिया है कि हाँ ठीक है, भले ही मैं आपको परचेज कंसीडरेशन आज दे देना हूँ, पर एग्रीमेंट के तहत मुझे कंट्रोल एक महीने के बाद मिलेगा या दो महीने के बाद मिलेगा, तो जो एग्रीमेंट में डेट लिखा हुआ है उस दिन आपका डेट ऑफ एक्विजिशन होगा। एग्रीमेंट में कौन सा डेट लिखा हुआ है कि किस दिन कंट्रोल होगा, या फिर मान लो फॉर एग्जाम्पल मैं आपको आज से तीन महीने के बाद कंसीडरेशन वगैरह दूंगा, पर एग्रीमेंट के तहत आप मुझे आज से ही कंट्रोल दे रहे हो, तो ठीक है डेट ऑफ एक्विजिशन फिर आज से हो जाएगा, क्योंकि हम लीगल फॉर्म को इतना नहीं देखते, हम सब्सटेंस को देखते हैं। तो सब्सटेंस वाइज यानी पहला तो क्लोजिंग डेट को डेट ऑफ एक्विजिशन मानोगे, और अगर एग्रीमेंट में लिखा हुआ है तो जो एग्रीमेंट में डेट लिखा हुआ है उस दिन को आप डेट ऑफ एक्विजिशन मानोगे। पर यह ध्यान रखना बैक डेट में कभी भी कंट्रोल नहीं होगा। मान लो फॉर एग्जाम्पल आज हम एग्रीमेंट बना रहे हैं और आज एग्रीमेंट बना के लिख रहे हैं आज से दो महीना पहले से कंट्रोल, वो थोड़े ना पॉसिबल है, है ना। तो जी आपका बैक डेट में जाके आप कंट्रोल नहीं एस्टेब्लिश कर सकते, वो चीज नहीं चलेगा। ऐसा नहीं कि ऐसे तो एग्रीमेंट में आप 2010 में हो, आप एग्रीमेंट लिख, लिख दोगे 2009 से कंट्रोल आ गया, तो ऐसे थोड़े ना चलेगा, तो वो चीज नहीं होनी चाहिए। और कहीं कहीं पर मैं आपको बता दूं रेगुलेटरी अप्रूवल बहुत नेसेसरी होते हैं। कुछ कुछ मामलों में सेबी का इंटरफेरेंस रहता है या कोई अदर गवर्नमेंट बॉडीज का इंटरफेरेंस रहता है या कोई अदर रेगुलेटरी बॉडीज का इंटरफेरेंस रहता है, और जहां पर रेगुलेटरी अप्रूवल मैंडेटरी है, बिना रेगुलेटरी अप्रूवल के कंट्रोल आ ही नहीं सकते। तो वैसे सिचुएशन में जब तक रेगुलेटरी अप्रूवल नहीं मिलेगा तब तक कंट्रोल एस्टैब्लिश नहीं होगा, और जब रेगुलेटरी अप्रूवल मिल जाएगा उसी दिन कंट्रोल एस्टैब्लिश माना जाएगा और उसी दिन हम डेट ऑफ एक्विजिशन लेंगे। यानी अब एकदम पूरा क्लियर हो चुका है डेट ऑफ एक्विजिशन कौन सा होगा, date on which it obtains control.
और जनरली क्या होता है, कंट्रोल कब आता है जनरली, जिस दिन हमने एक्वायरर ने क्या किया, कंसीडरेशन वगैरह ट्रांसफर कर दिया, एसेट्स एंड लायबिलिटीज एक्वायर कर लिया, या शेयर्स जो लिया वो एक्वायर कर लिया, मेजोरिटी शेयर्स, यानी क्लोजिंग डेट आपका डेट ऑफ एक्विजिशन होगा। पर एग्रीमेंट में जो डेट लिखा हुआ है, अगर एग्रीमेंट में कोई दूसरा डेट लिखा हुआ है तो जो डेट एग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि एग्रीमेंट के हिसाब से किस दिन मुझे कंट्रोल मिलेगा, वो डेट ऑफ एक्विजिशन होगा, बस बैक डेट नहीं हो सकता। और कितने बार रेगुलेटरी अप्रूवल मैंडेटरी होता है, अगर रेगुलेटरी अप्रूवल मैंडेटरी है तो ऐसा सिचुएशन में रेगुलेटरी अप्रूवल होने तक हम वेट करेंगे, उसके बाद ही आपका, अ, कंट्रोल आएगा, तो कंट्रोल आने का दिन ही हम डेट ऑफ एक्विजिशन मानेंगे। इसके अलावा अब नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, अब ज्यादा थ्योरी बचा नहीं, अब मैं क्वेश्चंस कराऊंगा आगे में, एक बस बचा हुआ है मेजरमेंट पीरियड, और ये बहुत ही जरूरी चीज है, ये मैं आपको अच्छे से समझाना चाहता हूँ, ये है क्या चीज, समझो मेरी बात को। मेजरमेंट पीरियड बेसिकली एक पीरियड आपको दिया हुआ रहता है, समझाऊंगा मैं आपको आराम से। मान लो फॉर एग्जाम्पल, मान लेता हूं फॉर एग्जाम्पल फिफ्थ ऑफ अप्रैल को, फिफ्थ ऑफ अप्रैल को मान लो, एक सेकंड रुक जाओ, मान लो फिफ्थ ऑफ अप्रैल को क्या हुआ, मैंने आपकी कंपनी का कंट्रोल एक्वायर कर लिया फिफ्थ ऑफ अप्रैल को। तो फिफ्थ ऑफ अप्रैल क्या होगा, मेरा डेट ऑफ एक्विजिशन होगा, और उसी दिन मैं क्या करूंगा, आपके सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में पुल करके अपना कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाऊंगा। सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में पुल करूंगा, जो कंसीडरेशन दे रहा हूं उसको भी फेयर वैल्यू में मेजर करूंगा, और अकॉर्डिंगली उस हिसाब से जो डिफरेंस आएगा वही तो गुडविल या कैपिटल रिजर्व होगा। पर बताओ कितनी बार क्या होता है, हमें फेयर वैल्यू डिटरमाइन करना होगा ना, तो फेयर वैल्यू डिटरमाइन करने के लिए हमें प्रॉपर इंफॉर्मेशन चाहिए। अब किसी बिल्डिंग की फेयर वैल्यू डिटरमाइन करना है तो उसकी इंफॉर्मेशन मुझे प्रॉपर चाहिए कि उसकी फेयर वैल्यू क्या होगी, क्या पता उसके लिए मुझे समय लग जाएगा, है ना, उसके लिए इंफॉर्मेशन इकट्ठा करने में मुझे एक दो महीना लग जाएगा। या मान लो एक्वायरी पे किसी कस्टमर ने केस कर रखा हुआ है, तो उस केस से रिलेटेड हमारे पास पूरी जानकारी नहीं है, वो जानकारी के लिए हमने बंदे छोड़ दिए, अब उसके लिए समय लगेगा, एक से दो महीना, एक से दो महीने का समय लग जाएगा जानकारी, जानकारी निकालने में, प्रॉपर तरीके से इंफॉर्मेशन निकालने में कि रियल में उसकी क्या फेयर वैल्यू है। तो इसीलिए अब डेट ऑफ एक्विजिशन में हमें बिजनेस कॉम्बिनेशन अकाउंटिंग तो करना है, बट फेयर वैल्यू मेजरमेंट करने में कितनी बार समय लग जाता है। तो इसलिए स्टैंडर्ड आपको क्या कहता है कि अगर कुछ कुछ आइटम में आपको फेयर वैल्यू मेजरमेंट का प्रॉपर मेजरमेंट करने के लिए आपको समय चाहिए, आप एक काम करो, प्रोविजनल बेसिस में, एक एस्टिमेटेड प्रोविजनल बेसिस में फेयर वैल्यू आप ले लो और लेके आप कंसोलिडेशन करके गुडविल निकाल लो। पर टेंशन ना लो, आपको मैं एक मेजरमेंट पीरियड विंडो दे रहे, वो मैक्सिमम वन ईयर का होगा, उससे ज्यादा का नहीं होगा, मैक्सिमम वन ईयर का होगा। उस विंडो के दौरान आप उस वन ईयर के दौरान आपको अगर नई इंफॉर्मेशन मिलती है, लेकिन फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस नहीं बदलने चाहिए, यानी जो उस डेट में फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस थे। मान लो अगर मैं एक बिल्डिंग की बात करूं तो बिल्डिंग जिस जगह में वहां पर पहले रास्ता वगैरह नहीं था, एक्विजिशन डेट पे रास्ता वगैरह बनाया हुआ नहीं था, अब बाद में रास्ता बन गया तो रास्ता बन जाएगा तो वैल्यू बढ़ जाती है बिल्डिंग वगैरह की, है ना। और रास्ता वगैरह बनाया हुआ नहीं था, बहुत बहुत ही अंदर की जगह थी तो वैल्यू नहीं थी। तो बाद में भी जब इंफॉर्मेशन लोगे तो उस बेसिस में लोगे जो फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस एग्जिस्ट करते थे एक्विजिशन डेट वाले।
उसके बाद में फैक्ट्स या सर्कमस्टेंसेस में बदलाव हुआ वो हम कंसीडर नहीं करेंगे। मतलब हम जानकारी लेना चाह रहे और जानकारी लेने में समय लग रहा है तो अलग बात है, पर फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस को बदल नहीं सकते। यानी कहने का मतलब मेजरमेंट पीरियड विंडो ऐसा है जहां पर वो इंफॉर्मेशन तो थी, हमें ही पता नहीं, इंफॉर्मेशन थी हमें पता नहीं था, हमें पता करने में समय लग रहा है, इसलिए हम प्रोविजनल बेसिस में एक बार हम मेजरमेंट कर दे रहे हैं और फिर बाद में जब हमें इंफॉर्मेशन मिल जाएगी तो उस इंफॉर्मेशन के बेसिस में हम अपना वो फेयर वैल्यू को बदल सकते हैं और अकॉर्डिंगली उसका एडजस्टमेंट भी हम गुडविल या कैपिटल रिजर्व के साथ करेंगे। अब मान लो for example identifiable net assets मेरा आया फिफ्टी लाख रुपीस का, है ना, और ये मैंने प्रोविजनल बेसिस में बहुत सारे एसेट्स और लाइबिलिटीज का फेयर वैल्यू मेजर किया क्योंकि मुझे जानकारी इकट्ठा करने में टाइम लगेगा। तो फिफ्टी लाख का आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स था, मान लो एनसीआई कुछ भी नहीं है और मैंने पीसी दिया है सिक्सटी लाख रुपीस, तो गुडविल कितना होगा, टेन लाख होगा। अब ये गुडविल भी तो प्रोविजनल बेसिस ही हुआ क्योंकि आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स मैंने प्रोविजनल बेसिस में लिया। अब मैंने बंदे छोड़ दिए, मैंने उनको बोला कि जाओ जाके इंफॉर्मेशन अच्छे से लेके आओ, लेकिन इंफॉर्मेशन ऐसी होनी चाहिए जो आपका फिफ्थ अप्रैल जिस दिन हमने एक्विजिशन किया था उस दिन के फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। उस दिन के बाद का बदला हुआ फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस को कंसिडर मत करना कि उस दिन का ही हम फेयर वैल्यू निकालना चाहते हैं, बस हमें निकालने में समय लग रहा है। तो हमारे बंदे गए, लोगों से पूछताछ वगैरह कर रहे हैं, बोल रहे फिफ्थ अप्रैल, फिफ्थ अप्रैल के हिसाब से जो जो डेटा था उसके हिसाब से हमें जानना है कि इसका रियल में क्या फेयर वैल्यू है। तो तीन महीने के बाद हमारे बंदे आए और उन्होंने बोला कि फेयर वैल्यू अब हमने जेन्युइनली निकाल लिया है फिफ्थ अप्रैल के हिसाब से, उस दिन के फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से हमने जेन्युइनली फेयर वैल्यू निकाला है और इन सबका मिला के फेयर वैल्यू जो है वो फिफ्टी थ्री लाख रुपीस होता है आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स का, ना कि फिफ्टी लाख। तो हम क्या करेंगे, अब हम अपने बैलेंस शीट को बदलेंगे बिजनेस कॉम्बिनेशन वाला, हम आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स 53 लाख का पकड़ेंगे, यानी और हम थ्री लाख से नेट एसेट्स को बढ़ा देंगे। पहले से तो आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स 50 लाख का दिखाया हुआ ही है, अब हम थ्री लाख से आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स को बढ़ा देंगे और उसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट हम गुडविल में दिखाएंगे। हालांकि ऐसे अगर आपको बात करूं मैं, एक्विजिशन डेट के बाद जो भी बदलाव आता है वो प्रॉफिट एंड लॉस में जाता है, क्योंकि एक्विजिशन डेट तक ही हम जो भी आपका रहता है डिफरेंस वो हम गुडविल में दिखाते हैं, लेटर ऑन चेंज अलाउ नहीं है। लेकिन अगर वो मेजरमेंट पीरियड विंडो में फॉल कर रहा है तो आप उसके तहत आप क्या कर सकते हो, गुडविल से आप एडजस्टमेंट कर सकते हो यहाँ पर। आप तो वही चीज का थ्योरी यहाँ पर आपको लिखा हुआ है जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। देखिए Ind AS 103 specifically measurement period window provide करते हैं, जहां पर अगर मान लीजिए आपके पास सारी रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है एक्विजिशन डेट पे, तो आप परचेज प्राइस को एलोकेशन कर दो, प्रोविजनल बेसिस में गुडविल बना लो, गुडविल या कैपिटल रिजर्व निकाल लो। अब मेजरमेंट पीरियड के दौरान, मेजरमेंट पीरियड कितना होगा, एक साल मैक्सिमम। उस दौरान एक्वायरर क्या करेगा, रेट्रोस्पेक्टिवली एडजस्ट कर सकता है जो प्रोविजनल अमाउंट उसने पहले दिखाया था। अगर उसे नया इंफॉर्मेशन जो पहले नहीं था वो मिल जाए, लेकिन फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस वही रहने चाहिए जो एक्विजिशन डेट पे थे, है ना, और वो हमें पहले पता नहीं था, अब पता चल रहा है, मतलब जानकारी उस टाइम में भी थी, हमें पता नहीं था। तो आप रेट्रोस्पेक्टिवली उसका इफेक्ट दे सकते हो और इफेक्ट दे के आप जो भी उसका चेंज आएगा नेट एसेट्स में उसका एडजस्टमेंट आप गुडविल के साथ करो।
और हाँ, ऐसा भी हो सकता है कि जैसे कि मैंने कहा एक्विजिशन डेट पे नया एसेट्स नया लाइबिलिटीज भी दिखाया जा सकता है जो एक्वायरी ने नहीं दिखाया। अब मान लो पहले जानकारी थी नहीं आपके पास, है ना, आपने नया एसेट्स लाइबिलिटीज नहीं दिखाया, बाद में बंदे छोड़े तो बंदे ने पता किया कि एक और एसेट्स था, एक और लाइबिलिटी था, हमने तो वो लिया नहीं था, तो वो भी आप ले सकते हो मेजरमेंट पीरियड विंडो के दौरान। तो एक विंडो दिया गया एक साल का, उस एक साल के अंदर आप जितना आप जानकारी इकट्ठा कर सकते हो कर लो, लेकिन facts and circumstances acquisition date वाले होने चाहिए और उस हिसाब से आप रेट्रोस्पेक्टिवली एडजस्टमेंट कर सकते हो। आप आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स को रेट्रोस्पेक्टिवली ठीक कर सकते हो, उसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट भी गुडविल या कैपिटल रिजर्व के साथ दिखा सकते हो। और मेजरमेंट पीरियड विंडो कब खत्म होगा, एक तो मैंने कहा मैक्सिमम एक साल है from acquisition date, maximum one year है, और या फिर मान लो जो इंफॉर्मेशन आपके पास नहीं था जिसकी आप खोज कर रहे थे, वो इंफॉर्मेशन अगर आपको मिल जाए उससे पहले और आपको लगता है कि आगे जाके और इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगा, ठीक है, वहीं खत्म हो गया। मान लो चार महीना तक बंदे छोड़ रखे थे, उन्होंने जितना इंफॉर्मेशन निकालना था निकाल लिया और अब इंफॉर्मेशन निकलने वाला नहीं है, तो ठीक है चार महीने के बाद खत्म, उसके बाद आप क्या ही उखाड़ लोगे, तो चार महीने के बाद ही आपका मेजरमेंट पीरियड विंडो क्लोज हो जाएगा आपका। और मैक्सिमम कितना, एक साल है, यानी कोई भी एंटिटी चाहे तो एक साल तक रेट्रोस्पेक्टिव एडजस्टमेंट कर सकती है। बस ये ध्यान रखना इंफॉर्मेशन नहीं मिली हो, फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस वही होनी चाहिए जो एक्विजिशन डेट में थे, ठीक है। तो इससे रिलेटेड एक इलस्ट्रेशन TYK का क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व या थर्टीन है, उसमें एक दो पॉइंट है वो हम आगे डिस्कस कर लेंगे। चलो तो ये वाला एक अगर आप बोलोगे तो एक क्वेश्चन इसका मैं करा देता हूँ, ये अच्छा क्वेश्चन है, इसका एक क्वेश्चन मैं आपको करवा देता हूँ, एक क्वेश्चन बस करवाना चाहता हूँ, ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, एग्जाम में आ भी सकता है क्या पता, इसलिए करवा देता हूँ। चलिए इलस्ट्रेशन ट्वेंटी थ्री स्टार्ट करते हैं। एबीसी लिमिटेड यहाँ पर एक्वायरर है और एक्सवाईजेड यहाँ पर कौन है, एक्वायरी, यह ध्यान रखना। और डेट ऑफ एक्विजिशन क्या होगा, फिफ्टीन जनवरी टू थाउजेंड वन, क्योंकि उसी दिन एबीसी ने एक्सवाईजेड को एक्वायर किया। अब few days before the date of acquisition XYZ कौन हो गया, एक्वायरी। एक्वायरी के कस्टमर ने कुछ केस कर दिया अंडर पेनल्टी क्लोजेस, क्योंकि कुछ कॉन्ट्रैक्ट था जिसमें डिले हुआ है, तो एक्वायरी के कस्टमर ने कुछ केस कर दिया। अब एबीसी लिमिटेड ने एक्विजिशन डेट पे जितना उसके पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल था एक्विजिशन डेट पे, उसके बेसिस में उसने कंक्लूड किया और उसने पाया कि वन करोड़ रुपीस का लाइबिलिटी बनता है। यानी उसने ये पाया कि हाँ कुछ तो एक्वायरी ने गड़बड़ी की है जिसके चलते कस्टमर का पॉइंट वैलिड है और वन करोड़ की लाइबिलिटी बनती है। प्रोविजनल बेसिस से पकड़ लो, प्रोविजनल बेसिस में वन करोड़ की लाइबिलिटी बनती है। तो फिफ्टीन जनवरी टू थाउजेंड वन को एबीसी लिमिटेड सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को पुल करेगा, तो वो लाइबिलिटीज को वन करोड़ का फेयर वैल्यू दिखा देगा। अब आगे क्या हुआ, आगे अक्टूबर 2001, जो कि with in the measurement period इन्होंने बता दिया, क्योंकि 15 जनवरी 2001 से लेके 15 जनवरी 2002 तक 1 ईयर तक आपका मेजरमेंट पीरियड विंडो है। और with in the measurement period customer ने कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन दिया है ना, as per which ABC Limited concludes the fair value of the liability on the date of acquisition 2 crore. ये देखो डेट ऑफ एक्विजिशन का ही है, मतलब नया इंफॉर्मेशन मिला जिसके तहत हमें पता चला कि डेट ऑफ एक्विजिशन में ही उस दिन के फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से डेट ऑफ एक्विजिशन में 2 करोड़ का ही था लायबिलिटी, हमें पता नहीं था, हमें अभी इंफॉर्मेशन मिला है, यानी लायबिलिटी पहले से 2 करोड़ का था डेट ऑफ एक्विजिशन में, उस दिन के फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से हमें पता नहीं था, आज हमें पता चला और ये with in the measurement period ही हमें पता चल गया एक साल के अंदर। तो हम क्या करेंगे, हम लायबिलिटी को 1 करोड़ की जगह 2 करोड़ दिखाएंगे, रेट्रोस्पेक्टिव एडजस्टमेंट करेंगे, और जो 1 करोड़ का चेंज हुआ है उसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट हम कहाँ दिखाएंगे, गुडविल में दिखाएंगे, है ना, क्योंकि पहले आपने 15 जनवरी को तो 1 करोड़ का लायबिलिटी माना है, अब आगे जाके लायबिलिटी इंक्रीज हो रहा है 1 करोड़ से 2 करोड़ हो रहा है, तो ये जो 1 करोड़ का इंक्रीमेंट हो रहा है इसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट ऐसे तो पीएनएल में दिखाते हैं, क्योंकि लेटर ऑन जो भी लायबिलिटी में चेंजेस होता है वो पीएनएल में दिखाया जाता है, लेकिन जबकि with in the measurement period का केस है, मेजरमेंट पीरियड विंडो के अंदर आता है, तो आपको रेट्रोस्पेक्टिव एडजस्टमेंट अलाउड है, आप इसे गुडविल में एडजस्ट कर सकते हो। तो ये 1 करोड़ रुपीज का हम क्या करेंगे, लायबिलिटी बढ़ाएंगे और 1 करोड़ रुपीज का इफेक्ट हम क्या करेंगे, गुडविल के साथ एडजस्टमेंट कर देंगे। यानी लायबिलिटी बढ़ेगा तो अपने आप गुडविल भी 1 करोड़ से आपका बढ़ जाएगा। फिर आगे क्या बोला इन्होंने, फरवरी तक इनका एवोल्यूशन चेंज नहीं हुआ। अब देखो फरवरी तक तो इनका एक साल भी कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि 15 जनवरी 2002 को आपका मेजरमेंट पीरियड विंडो बंद। अब फरवरी में क्या हुआ, इन्होंने डिटरमाइन किया कि डेट ऑफ एक्विजिशन में 1.9 करोड़ ही होना था, पर कोई काम का नहीं है, क्योंकि ये डेट ऑफ एक्विजिशन के हिसाब से 1.9 करोड़ होना था, अब कोई काम का नहीं, मेजरमेंट पीरियड विंडो क्लोज। अब अगर आप करोगे तो क्या करोगे, अब आप रिपोर्टिंग पीरियड एंड जो भी आपका हो रहा है, रिपोर्टिंग पीरियड एंड में लायबिलिटी का रीमेजरमेंट होता है। अब मेजरमेंट पीरियड विंडो की बात खत्म, तो अब आगे मेजरमेंट पीरियड विंडो की बात मत करना, क्योंकि 15 जनवरी 2002 को मेजरमेंट पीरियड विंडो क्लोज हो चुका है। हाँ, अब आगे जब रिपोर्टिंग पीरियड एंड आएगा तो हम लायबिलिटी को रीमेजर करेंगे, क्योंकि लायबिलिटी हमेशा रीमेजर होता है। और जब आप अभी लायबिलिटी को रीमेजर करोगे तो क्या फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस कौन सा देख-, कौन सा देखोगे, डेट ऑफ एक्विजिशन वाला नहीं, नहीं, अब नया फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस देख सकते हो, क्योंकि आज की डेट में क्या लायबिलिटी, आज के फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से क्या लायबिलिटी है उसका हम चेंज लेंगे, वो लायबिलिटी मेजर करेंगे और जो भी डिफरेंस होगा वो पीएनएल में दिखाएंगे। वो तो गुडविल पर्पस के लिए, रेट्रोस्पेक्टिव एडजस्टमेंट पर्पस के लिए हम facts and circumstances acquisition date वाला देख रहे थे। अब तो उसका कोई काम है नहीं मेजरमेंट पीरियड विंडो का, अब तो रिपोर्टिंग पीरियड एंड हो रहा है, तो रिपोर्टिंग पीरियड एंड में आप उस दिन का, यानी ताजा ताजा फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से क्या आपका लाइबिलिटी मतलब वो देखोगे, तो वो इन्होंने दे दिया। देखो यहाँ पर इन्होंने बोल दिया ind as 37 के हिसाब से आगे इन्होंने डिटरमाइन किया, मान लो फरवरी एंड ही आपका रिपोर्टिंग पीरियड एंड होता है और उन्होंने बोला 2.2 करोड़ आपकी लाइबिलिटी हो रही है, तो 2 करोड़ तक की तो लाइबिलिटी दिखाई हुई है। अब 2 करोड़ से 2.2 करोड़ लाइबिलिटी दिखाना है, मतलब 0.2 करोड़ और बढ़ाओगे लाइबिलिटी। अब इसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट कहाँ दिखाओगे, पीएनएल में दिखाओगे। यानी कहने का मतलब पहले 1 करोड़ दिखाया डेट ऑफ एक्विजिशन में, अब 1 करोड़ से जो आपने 2 करोड़ किया, ये आपका कौन सा 2 करोड़ लिया हमने, एक्विजिशन डेट वाला फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस से, तो ये 2 करोड़ जो आपका हो रहा है, तो 1 करोड़ जो आपका इंक्रीज हो रहा है ये आपका कहाँ जाएगा, गुडविल में एडजस्ट हो जाएगा, है ना, ये मेजरमेंट पीरियड विंडो के अंदर आएगा। फिर 2 करोड़ से 1.9 को तो लेना ही नहीं क्योंकि मेजरमेंट पीरियड विंडो बंद। अब नया फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से आपका ईयर एंड में 2.2 करोड़ हो रहा है, तो ये जो 0.2 करोड़ का इंक्रीज हो रहा है ये हम कहाँ चार्ज करेंगे, पीएनएल में चार्ज करेंगे। तो मैंने पूरा क्वेश्चन आपको समझा दिया, आप एक बार इनका आंसर गो थ्रू कर लेना, बस बात खत्म। और एक क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन मैं आपको करवा देता हूँ। यस, ये भी क्वेश्चन इलस्ट्रेशन 22 भी इसी का क्वेश्चन है, करवा देता हूँ फटाफट से, एक, एक से 2 मिनट ही तो लगेगा। चलो इलस्ट्रेशन 22, एंटिटी एक्स ने एक्वायर किया 100% शेयर होल्डिंग एंटिटी वाई का 1 अप्रैल 2001 को and had complete the preliminary purchase price allocation and accordingly recorded net assets of rupees 100 million against the purchase consideration of rupees 150 million. तो नेट एसेट्स 100 मिलियन था, 150 मिलियन आपने पीसी दिया तो 50 मिलियन आपका गुडविल होगा। Entity Y had significant carry forward losses on which deferred tax asset was not recorded. कुछ कैरी फॉरवर्ड लॉस था जिसमें आपने डीटीए नहीं बनाया due to lack of convincing evidence on the acquisition date. तो एक्विजिशन डेट पे कन्विंसिंग एविडेंस नहीं था जिसके चलते डीटीए बनाना अलाउड नहीं एज पर इंडस्ट्रियल हमने पढ़ा हुआ है। लेकिन आगे जाके 31 मार्च 2001 को, तीन महीने के, सॉरी 31 मार्च 2002 को आपने लिया कब, 1 अप्रैल 2001। चलो अभी भी एक साल कंप्लीट नहीं हुआ, जस्ट ईयर एंड में एंटिटी वाई ने कोई कॉन्ट्रैक्ट जीता है, सिग्निफिकेंट कॉन्ट्रैक्ट जीता है, जिसके चलते अब उनका टैक्सेबल इनकम आएगा और ये अब डीटीए दिखाना चाहते हैं। तो ठीक है, दिखाओ शौक से, कोई दिक्कत नहीं, आप डीटीए दिखाओ, लेकिन क्या ये प्रोविजनल बेसिस में इसको ये एडजस्टमेंट कर सकता है, ये पूछना चाहता है क्या ये गुडविल में एडजस्ट कर सकता है? तो मेरी बात सुनो, ये गुडविल में एडजस्ट नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि मेजरमेंट पीरियड विंडो का खेल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर facts and circumstances acquisition date वाले नहीं है। एक्विजिशन क्योंकि बाद में आपने आफ्टर एक्विजिशन आपने कुछ कॉन्ट्रैक्ट जीता है जिसके चलते आप डीटीए बना पा रहे हो, मतलब नए फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस आ गए। ऐसा यहाँ पर केस नहीं है कि आपका एक्विजिशन डेट पे कोई इंफॉर्मेशन था हमारे पास ही नहीं था, ऐसा कुछ नहीं है। एक्विजिशन डेट में रियल में आपके पास कोई कन्विंसिंग एविडेंस नहीं था जिसलिए आप डीटीए नहीं दिखाए। बाद में तो आपने कॉन्ट्रैक्ट जीता, यानी बाद में फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस बदला जिसके चलते अब आप डीटीए दिखा पा रहे हो। तो ये तो बाद का मामला है और इसलिए मेजरमेंट पीरियड विंडो में नहीं आएगा। इसलिए मैंने कहा था कि मेजरमेंट पीरियड विंडो में वही आएगा जो facts and circumstances acquisition date वाली आप ले रहे हो, लेकिन इंफॉर्मेशन आपके पास नहीं था, तो ये आपका गुडविल से एडजस्ट नहीं हो सकता।
ठीक है, क्योंकि यहाँ पर फैक्ट्स में बदलाव आ रहा है, चेंज ऑफ फैक्ट्स हो रहा है। कैसे आप बाद में कॉन्ट्रैक्ट जीत रहे हो, जिसकी वजह से अब आप डीटीए दिखाने के लिए एलिजिबल हो रहे हो। डन। अब मैं आपको कराऊंगा क्या पता है, अब मैंने कंसेप्ट कॉमन कंट्रोल में आपको पढ़ाऊंगा थोड़ा बाद में, मैं आपको पहले इलस्ट्रेशन 40 कराऊंगा। बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है और ये जरूरी क्वेश्चन है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। तो ये इलस्ट्रेशन 40 पहले मैं आपको करवा देता हूँ, मजा आ जाएगा एकदम। इतना सिंपल वे में आपको मैं बैलेंस शीट बना के दिखाऊंगा ना, आपको भी मजा आ जाएगा, मैं गारंटी दे रहा हूँ आपको, मैं बहुत ईजी लगेगा। चलो अभी मैं इलस्ट्रेशन 40 आपको कराता हूँ। यहाँ पर जो लिखा हुआ है ये सब मैं रब कर देता हूँ, एकदम सिंपल लगेगा आपको क्वेश्चन। मैंने इसका सॉल्यूशन भी बना रखा बना रखा है, एकदम क्रिस्प सॉल्यूशन, आपको कैसे एग्जाम में लिखना है, बहुत सिंपल लगेगा आपको क्वेश्चन। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए इलस्ट्रेशन 40 देखते हैं और मैं बता दूं ये 16 नंबर का क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, अगर आया तो 16 मार्क्स का, 20 मार्क्स का भी पूछा जा सकता है, उनके ऊपर है। 16 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और मैं जैसे कराऊंगा वैसे करोगे तो चुटकियों में होगा, मैं गारंटी दे रहा हूं आपको मैं। चलो इलस्ट्रेशन 40 हम करते हैं। बैलेंस शीट दिया हुआ है प्रोफेशनल लिमिटेड और डायनामिक लिमिटेड का बैलेंस शीट दिया हुआ है थर्टी फर्स्ट मार्च 2002 का। ये रहा प्रोफेशनल लिमिटेड, ये रहा डायनामिक लिमिटेड। देखो सारे एसेट्स बता दिए इन्होंने, फिर नीचे इक्विटी एंड लाइबिलिटी दे दिया, बड़ा सारा इन्होंने बैलेंस शीट दे दिया। एकदम सिंपल लगेगा क्वेश्चन आपको। फिर आपको अदर इंफॉर्मेशन में क्या बोला कि प्रोफेशनल लिमिटेड ने 70% शेयर्स एक्वायर किया डायनामिक लिमिटेड का। पहले क्वेश्चन पूरा समझ लेते, फिर चुटकियों में सॉल्व करेंगे, पूरा बैलेंस शीट बनाएंगे। देखो प्रोफेशनल लिमिटेड यानी एक्वायरर है, डायनामिक यहाँ पर एक्वायरी होगा क्योंकि प्रोफेशनल लिमिटेड 70% शेयर्स एक्वायर कर रहा है, मोर देन 50%, यानी कंट्रोल ले रहा है प्रोफेशनल लिमिटेड। तो 70% शेयर्स एक्वायर कर रहा है तो कितना शेयर्स एक्वायर कर रहा है ये हमें पता चलेगा, उनका नंबर ऑफ शेयर्स कितना है। देखो शेयर कैपिटल क्या लिखा हुआ है, equity shares of rupees hundred each of Dynamic Limited, यानी डायनामिक लिमिटेड का फेस वैल्यू हंड्रेड रुपीज करके है, है ना, और इनका फेस वैल्यू 400 है। मतलब हमें ये समझ में आया कि 4 लाख शेयर्स हैं of rupees hundred each. Dynamic Limited का कितना है, 4 लाख शेयर्स ऑफ रुपीज हंड्रेड ईच, यानी 400 लैक्स हो गया आपका, क्योंकि ये सारे वैल्यू लैक्स में आपके। तो अब देखो यहाँ पर मैं 70% शेयर्स ले रहा हूँ तो मैं कितना ले रहा हूँ, 70% ऑफ 4 लाख, यानी कितना आ गया 2,80,000 शेयर्स मेरे पास रहेगा। तो बताओ एनसीआई वालों के पास कितना रहेगा, 1,20,000 शेयर्स होगा, क्योंकि आउट ऑफ 4 लाख शेयर्स हम 2,80,000 शेयर्स ले रहे हैं 70%, रिमेनिंग 30% यानी 1,20,000 शेयर्स एनसीआई वालों का होगा। अब हम जो ये शेयर्स खरीद रहे, किससे खरीद रहे हैं, डायनामिक लिमिटेड के जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है उनसे तो खरीदेंगे, है ना। तो अब हमारे पास कंट्रोल आ जाएगा। तो डायनामिक लिमिटेड के शेयर होल्डर जब हमें अपना शेयर्स बेचेंगे तो बदले में वो हमसे कंसीडरेशन नहीं मांगेंगे, मांगेंगे हम उनको कंसीडरेशन क्या देंगे, बाय इशूइंग, हम इशू करेंगे अपने खुद के शेयर्स, यानी प्रोफेशनल लिमिटेड अपना शेयर इशू करेगा ऐसे कंसीडरेशन, किस रेशियो में, in the ratio one share of professional limited for every two shares of dynamic limited, यानी डायनामिक लिमिटेड के दो शेयर के बदले हम अपना एक शेयर देंगे। तो हमने कितना शेयर्स लिया है, 4 लाख के बदले मत दे देना, हमने 2,80,000 शेयर्स लिया है और इसके बदले हम दो के बदले एक यानी 1,40,000 शेयर्स हम देंगे। आपको पता है एग्जाम में आप क्या गड़बड़ी करोगे, एग्जाम में आप गलती से पूरा 4 लाख का आधा दे दोगे, 2 लाख शेयर्स इशू कर दोगे, ये गड़बड़ी मत करना, क्योंकि 70% एक्वायर कर रहे हो तो आप ये मिस्टेक होगा एग्जाम में, लिख लो ये मिस्टेक होगा एग्जाम में आपका। 70% एक्वायर करो मतलब 2,80,000 शेयर्स एक्वायर करो और टू वन इस टू टू का एक्सचेंज रेशियो हमारा, दो शेयर के बदले एक शेयर हम अपना देंगे, यानी 1,40,000 शेयर्स हम उनको इशू करेंगे, है ना। मतलब प्रोफेशनल लिमिटेड अपना 1,40,000 शेयर्स देगा। मैं प्रोफेशनल, आप डायनामिक, आपके 2,80,000 शेयर्स खरीदूंगा, बदले में अपना 1,40,000 शेयर्स मैं इशू करूंगा, ठीक है। और मैं जो शेयर्स इशू करूंगा उसका भाव क्या है, प्रोफेशनल लिमिटेड का शेयर्स का फेयर वैल्यू क्या 40 रुपीज करके है, तो 1,40,000 इंटू 40 करेंगे तो कितना आएगा, 14 लाख 52 लाख आएगा, है ना, 1452 लाख। तो 52 लाख रुपीस का हम परचेज कंसीडरेशन दे रहे हैं in the form of shares, ये हमने पता करी यहाँ पर। तो आप देख लो मैंने यहाँ पर कैलकुलेशन ऑफ पीसी बनाया है, यहाँ पर 14 20 56 होगा, सॉरी गलती से 52 लिख दिया मैंने, 56 होगा, 56 लाख। तो मैंने कंसीडरेशन परचेज कंसीडरेशन में मैं डालूंगा कैलकुलेशन और परचेज कंसीडरेशन एग्जाम में मुझे दिखाना है। मैं बोलूंगा शेयर्स मैंने इशू किए अपना 1,40,000 शेयर्स मैंने इशू किए ऑफ रुपीज 10 का फेस वैल्यू एट रुपीज 40, मार्केट प्राइस 40 है, तो 56 लाख का मैंने शेयर्स इशू किया है, जिसमें शेयर कैपिटल कितना जाएगा 140 इंटू 10, फेस वैल्यू में 14 लाख का शेयर कैपिटल, बाकी सारा सिक्योरिटीज प्रीमियम में दिखाते हैं, मैं पता ही है फेस वैल्यू दिखाएंगे ना। और ध्यान रहे प्रोफेशनल लिमिटेड का शेयर का फेस वैल्यू क्वेश्चन है बता दिया यहाँ पर 10 रुपीज है, वो तो डायनामिक का 100 था, प्रोफेशनल का तो शेयर का फेस वैल्यू 10 रुपीज ही है, तो यहाँ पर 10 रुपीज करके हम दे देंगे उनको। तो ये हमने दिया और इसका ब्रेकअप भी मैंने आपको बता दिया, तो ये पॉइंट हमारा क्लियर हो गया। अब आगे हम देखते हैं, आगे इन्होंने बोला कि पीपीई जो है ना प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, उसका फेयर वैल्यू 350 लाख, ये डायनामिक लिमिटेड की बात कर रहा है, क्योंकि आपको पता है ना प्रोफेशनल लिमिटेड तो एक्वायरर है, एक्वायरी के तो सारे कैरिंग अमाउंट में जाएंगे कौन सो बैलेंस शीट में, लेकिन डायनामिक लिमिटेड के सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को हम फेयर वैल्यू में दिखाएंगे, पुल करेंगे, फेयर वैल्यू में पुल करेंगे। अगर फेयर वैल्यू नहीं दिया हुआ तो कैरिंग अमाउंट को ही फेयर वैल्यू मान लेना, अगर इन्फॉर्मेशन नहीं दिया हुआ है कैरिंग अमाउंट को ही फेयर वैल्यू मान लेना। तो यहाँ पर ये 500 लाख जो है इसको इन्होंने बोला 350 लाख है फेयर वैल्यू, तो 350 लाख रुपीज हम फेयर वैल्यू लेंगे।
है ना। ये हमने ले लिया। अब आगे पॉइंट नंबर टू डिस्कस करते हैं, क्या लिखा हुआ है, Professional Limited also agreed to pay an additional payment as consideration, यानी एक्स्ट्रा से कुछ ये कंसीडरेशन देगा, that is higher of 35 lakh and 25% of any excess profit in the first year after acquisition over its profit in the preceding 12 months made by Dynamic Limited। यानी क्या कहना चाहता हूं, मैं प्रोफेशनल हूं, आप डायनामिक हो, मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि मैं जो शेयर तो दे रहा हूं दूंगा ही, आपको और पैसे दूंगा मैं, वो क्या होगा, हायर साइड पे कौन सा होगा, या तो 35 लाख दूंगा जो भी विच एवर is higher, या तो 35 लाख दूंगा, या फिर जितना मैंने प्रीसीडिंग ईयर में कमाया उसके ऊपर जितना आने वाले नेक्स्ट ईयर में कमाऊंगा उसका 25% मैं आपको दूंगा। तो मुझे पता करना प्रीसीडिंग ईयर में मैंने कितना कमाया और एक्सपेक्टेड क्या कि फ्यूचर में कितना कमाऊंगा। मतलब अगर मान लो मैंने प्रीसीडिंग ईयर में 10 लाख रुपीस कमाया है और अगले साल अगर मान लो मैं 15 लाख कमाता हूँ तो एक्स्ट्रा कितना कमा रहा हूँ, 5 लाख कमा रहा हूँ ना, उसका 25% दिया जाएगा। वापस से पढ़ लेते हैं, देखो प्रोफेशनल लिमिटेड ने एग्री किया कि वो एडिशनल पेमेंट देगा जो कि हायर ऑफ 35 लाख होगा या फिर 25% of any excess profit in the first year after acquisition, ओ यानी एक्विजिशन के बाद जो पहला साल होगा, over its profit in the preceding 12 months made by Dynamic Limited, यानी पिछला 12 महीने में जो आपने प्रॉफिट कमाया उसके ऊपर जितना आप एक्स्ट्रा कमाओगे उसका 25%। तो अब देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, और ये अमाउंट ड्यू कब होगा, ये अमाउंट आज नहीं दिया जाएगा, this amount will be due after 2 years, 2 साल के बाद ये पैसा दिया जाएगा। डायनामिक लिमिटेड ने अर्न किया था 10 लाख प्रॉफिट प्रीसीडिंग ईयर में, तो 10 लाख के ऊपर जितना कमाया जाएगा उसका 25%। और क्या लिखा हुआ है, and expects to earn another rupees 20 lakh. अब ये एक्सपेक्ट क्या कर रहा है कि आने वाले एक्विजिशन के बाद अनादर 20 लाख कमाएगा, मतलब आने वाले साल में 10 लाख तो कमाएगा, अनादर 20 लाख भी कमाएगा, यानी आने वाले साल में 30 लाख कमाएगा। लेकिन हम जो 25% देंगे वो 10 लाख के ऊपर एक्स्ट्रा में देंगे, तो एक्स्ट्रा जो 20 लाख कमाया जाए, क्योंकि 10 लाख तो पिछले साल भी कमाया, अब आगे भी 10 लाख जो कमाएंगे उसमें कुछ नहीं दिया जाएगा, एक्स्ट्रा जो 20 लाख कमाया जाएगा उसका 25% दिया जाएगा, है ना। यानी कितना होता है, 5 लाख होता है। तो 5 लाख और 35 लाख which ever is higher, है ना, तो हायर कौन सा होगा, 35 लाख ही होगा। तो हम उनको 35 लाख का कंसीडरेशन देंगे, पर ये आज नहीं देंगे, 2 साल के बाद देंगे, लिखा हुआ है 2 साल के बाद देंगे। तो इसे हम आज प्रेजेंट वैल्यू में दिखाएंगे क्योंकि टाइम वैल्यू ऑफ मनी होता है, तो 35 लाख नहीं दिखाएंगे आपको। यहाँ पर डिस्काउंट रेट ये देखो 10% दिया हुआ है, तो हमारा जो आज तुम लाइबिलिटी मानेंगे क्योंकि आज हम पैसे दे नहीं रहे, हम 2 साल के बाद देंगे, तो आज लाइबिलिटी जो होगी प्रेजेंट वैल्यू में होगी, तो 10% से 2 बार डिस्काउंट करेंगे, 35 डिवाइडेड 1.10 इक्वल इक्वल यार 28.9256, 28.93 हम लिख सकते हैं। तो 28.93 लाख हमारा परचेज कंसीडरेशन में आएगा, क्योंकि मैंने कहा पीसी के अंदर लाइबिलिटी भी आता है, अगर मैं कुछ देने का वादा कर रहा हूँ फ्यूचर में, वो भी तो मेरा पीसी का हिस्सा है। तो अभी तक मैंने पैसे दिए नहीं तो कैश तो कम होगा नहीं, मैं अभी लाइबिलिटी दिखाऊंगा, जब दे दूंगा तो फिर मैं कैश दिखा दूंगा, है ना। तो आज मैं प्रोविजन फॉर लाइबिलिटी बना रहा हूँ क्योंकि एक प्रकार का एस्टिमेशन ही है।
प्रोविजन फॉर लाइबिलिटी कितना होगा, 35 लाख डिवाइडेड 1.10 टू द पावर 2, यानी प्रेजेंट वैल्यू में इतना दिखाया जाएगा। अब अगले साल फर्स्ट ईयर में हम क्या करेंगे, इस पे इसको अनवाइंडिंग ऑफ डिस्काउंट करेंगे, जैसे Ind as 16 में करते हैं, है ना, इस पे इंटरेस्ट चढ़ा देंगे और वो पीएनएल में चार्ज कर देंगे, सेकंड ईयर में इंटरेस्ट चढ़ा देंगे, पीएल में चार्ज कर देंगे, अल्टीमेटली सेकंड ईयर के एंड में 35 लाख हो जाएगा, 35 लाख पे कर देंगे। और कुछ एस्टिमेट्स में चेंज है तो उसका कॉरस्पॉन्डिंग इफेक्ट भी पीएल में दिखाएंगे। तो चलो ये आज के डेट में पीसी का हिस्सा तो ये रहने वाला है, है ना, ये हमने समझ लिया। तो चलो ये भी हमें समझ में आ गया पीसी का क्या हिस्सा रहेगा। अब आगे देखो पॉइंट नंबर 3 में क्या लिखा हुआ है, in addition to above Professional Limited also had agreed to pay one of the founder shareholder a payment of rupees 20 lakh provided he stays with the company. मैंने कंसेप्ट में समझाया था, ये देखो यहाँ पर सर्विस की मतलब यहाँ पर आपको सर्विस देने का ऑब्लिगेशन है एम्प्लॉय को, है ना, सर्विस कंडीशन है यहाँ पर, यानी एम्प्लॉय को सर्विस देना पड़ेगा। तो ये परचेज कंसिडरेशन नहीं दिया जा रहा है, ये सर्विस का नाम का कंसिडरेशन होगा, क्योंकि परचेज कंसिडरेशन में वो ही आता है जहां पर कोई भी प्रकार का सर्विस कंडीशन नहीं होता है। यहाँ पर देखो ये 20 लाख अगर मान लो बिना किसी कंडीशन के दिया जाता तो ये 20 लाख पीसी का हिस्सा होता, बट जबकि इसमें कंपनी में इसको स्टे करना पड़ेगा तो ये आपका पीसी का हिस्सा नहीं है, not a part of purchase consideration, है ना, बिकॉज सर्विस कंडीशन है यहाँ पर, तो आप परचेज कंसिडरेशन का हिस्सा नहीं लोगे इसे। डन। ये आगे एक्विजिशन डेट के बाद जितना पीरियड आपको सर्विस मिलेगा उतना पीरियड में हम ये खर्चा दिखाएंगे। आगे पॉइंट नंबर 4, ये मैंने आपको ऑलरेडी समझाया था, एसबीपी अवार्ड याद है आपको, तो मैं फटाफट से गो थ्रू कराऊंगा क्योंकि कंसेप्ट मैंने ऑलरेडी आपको समझाया था। देखो Dynamic Limited had certain equity settled service payment award, original award which got replaced. अच्छा देखो रिप्लेस हो रहा है, रिप्लेसमेंट अवार्ड में मैंने कहा था वो पीसी में जाते हैं, नॉन रिप्लेसमेंट अवार्ड में वो एनसीआई में जाता है, वो सारी चीजें मैंने सिखाया हुआ है, ये रिप्लेसमेंट अवार्ड है। आगे by the new awards issued by Professional Limited as per the original term, vesting period 4 साल का था, ओरिजिनल टर्म के हिसाब से वेस्टिंग पीरियड 4 साल का था और एम्प्लॉय ने ऑलरेडी 2 साल की सर्विस दे दी है। अब as per the replaced award the vesting period has been reduced to 1 year, 1 year from the acquisition date, यानी 2 साल सर्विस दे दिया और 2 साल देना था पर 1 साल रिड्यूस करके 3 साल बना दिया। अब नया वेस्टिंग पीरियड टोटल 3 साल का, ओरिजिनल था टोटल 4 साल का, है ना। Fair value award, original award का फेयर वैल्यू कितना 5 लाख है, तो मैंने कहा था पार्ट ऑफ पीसी क्या होगा, ओरिजिनल अवार्ड देखो 5 लाख है, ठीक है, आपने वेस्टिंग पीरियड 2 साल कंप्लीट कर दिया, divided by original vesting period 4 years था और आपका नया वेस्टिंग पीरियड 3 साल है, तो ग्रेटर वाला लेंगे, ये वाला, ये वाला नहीं लेंगे, यानी कितना आएगा 2,50,000 आपका पार्ट ऑफ पीसी होगा। बाकी रिमेनिंग 8 लाख से कंपेयर करेंगे आगे, बाकी remaining over the remaining vesting period दिखाएंगे। ये पार्ट मैंने करवाया भी था, आपको नोट्स में मिल जाएगा, इसी का एक्सट्रैक्ट निकाल के मैंने करवाया था। तो पार्ट ऑफ पीसी कितना होगा, 2,50,000 होगा। ये 2,50,000 भी हम क्या करेंगे, पीसी का पार्ट मानेंगे क्योंकि रिप्लेसमेंट अवार्ड है, और ये जाएगा कहां पर, एसबीपीआर में, तो ये भी पीसी का हिस्सा होगा। देख लो आप यहाँ पर एसबीपी रिप्लेसमेंट अवार्ड 2,50,000, ये भी पीसी का हिस्सा हुआ।
हमने ये समझ लिया। अब ये वाला पॉइंट एग्जाम में आप भूलोगे, ये वाला को स्टार देना, ये भी बहुत जरूरी पॉइंट है। देखो, Dynamic Limited had a lawsuit pending with a customer who had made a claim of rupees 50 lakh. Dynamic Limited पे कस्टमर ने केस ठोक दिया 50 लाख रुपए का। तो मैंने कहा ना, इवन if आपका यहां पर ऐसा है कि किसी भी प्रकार की प्रोबेबिलिटी नहीं है, even if it is not probable, हम उसको फेयर वैल्यू में पुल करेंगे अपने कौन सा बैलेंस शीट में एक्विजिशन डेट पे। मैनेजमेंट ने रिलायबली एस्टिमेट किया इसका फेयर वैल्यू कितना 5 लाख है, तो 5 लाख रुपीस हमारा लाइबिलिटी के अंदर आएगा, ये हमारा लाइबिलिटी में आएगा, 5 लाख रुपीस आएगा। अब देखो यहाँ पर टैक्स रेट दिया हुआ है हमें 30%, मतलब ये चाहते हैं हम डीटीए डीटीएल बनाएंगे, डीटीए डीटीएल बनाना पड़ेगा हमें। अब देखो इनके बैलेंस शीट के हिसाब से तो इनका डीटीए डीटीएल जो भी बना हुआ होगा, ये देखो डेफर टैक्स लाइबिलिटी के अंदर है, मतलब ये डीटीएल बना हुआ है इनका, अपने अपने डिटेल बना हुआ है। तो अगर मैं बताऊं, अगर मैं ये सारा सेम फिगर ले लूं तब तो मुझे नया से कोई डीटीए डिटेल बनाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर मैं फिगर कुछ अलग लेता हूं तब तो मेरा टैक्स बेस और कैरिंग अमाउंट में फर्क आ जाएगा। अब मुद्दा क्या देखो, अब इनका हिसाब से कैरिंग अमाउंट 500 था, अब मान लेते टैक्स बेस भी 500 था, क्योंकि इनका जो डिफरेंस था उसका तो इन्होंने डीटीए डीटीएल बना ही रखा हुआ है, है ना। तो मान लेते हैं कि इनके हिसाब से टैक्स बेस भी 500 था, बट अब हम कैरिंग अमाउंट को 500 से 350 कर रहे हैं, तो आपका यहाँ पर डीटीए डीटीएल बनेगा। और दूसरी चीज, हम यहाँ पर एक लाइबिलिटी नया से दिखा रहे हैं 5 लाख का फेयर वैल्यू में, पर सरकार की नजर में तो ये कोई लाइबिलिटी है ही नहीं, तो इसमें भी डीटीए डीटीएल बनेगा। तो दो चीज में डीटीए डीटीएल बनेगा, क्योंकि बाकी जगह कुछ चेंज नहीं कर रहे। बाकी तो देखो पॉइंट किस चीज का है, पहले वाला पॉइंट तो पीसी का हिस्सा है, पीसी में तो कोई डीटीए डीटीएल का बात नहीं आता, पीसी दे रहे हैं हम यहाँ पर, है ना। तो ये सब में डीटीए डीटीएल आएगा नहीं। एक तो पीपीई का फेयर वैल्यू चेंज हुआ, इसका डीटीए डीटीएल बनेगा, और दूसरा आपका ये जो लॉ सूट है इसका डीटीए डीटीएल बनेगा। दो चीजों का डीटीए डीटीएल बनेगा। चलो हमने इतना समझ लिया, अब आराम से हम सारा चीज को समअप करते हैं। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मेरी बात सुनो, सबसे पहले प्रोफेशनल लिमिटेड का हूबहू बैलेंस शीट बना लेंगे, हूबहू same to same. Professional limited का टोटल एसेट्स कितने का, 2000 का, कैरिंग अमाउंट सारे एसेट्स हम ले लेंगे कैरिंग अमाउंट में। प्रोफेशनल लिमिटेड का इक्विटी अदर इक्विटी भी हूबहू सेम टू सेम लेंगे और उनका सारा लाइबिलिटी भी लेंगे। एक काम करते सारा लाइबिलिटी को एक साथ टोटल कर लेता हूँ, 300, 440, 540, 640, 690 आ रहा है। यानी क्या मैं ये कह सकता हूँ प्रोफेशनल लिमिटेड के सारे एसेट्स 2000 के हैं, है ना। तो मैं यहाँ पर सारे एसेट्स 2000 के डाल दूंगा। ये देखो सारे एसेट्स 2000 के मैंने एक्वायरर का प्रोफेशनल का डाल दिया। अब प्रोफेशनल का क्या करूंगा, शेयर कैपिटल 500 है, अदर इक्विटी 810 है और लाइबिलिटी सब मिला के एक साथ कर रहा हूँ एक बार शॉर्ट बनाने के लिए। 690 का लाइबिलिटी है, मैं बताऊंगा एग्जाम में भी कैसे करना है, एक बार आप समझ तो लो पूरा अच्छे से। तो देखो 500 का शेयर कैपिटल ले लिया, अदर इक्विटी 810 का ले लिया, लाइबिलिटी 690 का एक साथ ले लिया मैंने। अब देखो इधर टोटल करो कितना आ रहा है, 2000 आ रहा है, 500 प्लस 810 प्लस 690, और इधर भी 2000 आ रहा है, यानी प्रोफेशनल का बैलेंस शीट मैंने करवा दिया मैच।
अब मैं क्या करूंगा, इसमें डायनामिक का एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को इंक्लूड करूंगा इसके अंदर। तो डायनामिक का कैसे मैं इंक्लूड करूंगा, क्या मुझे डायनामिक का शेयर कैपिटल अदर इक्विटी से मतलब है? नहीं है, मुझे डायनामिक के सिर्फ और सिर्फ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज से मतलब है। इवन if वो रिकॉग्नाइज किया हुआ हो नहीं किया हुआ डजेंट मैटर, मैं सारा एसेट्स एंड लाइबिलिटीज जो भी है वो मैं पुल करूंगा, भले उसने अपने बुक्स में रिकॉग्नाइज किया हो या नहीं किया हो, मैं दिखाऊंगा। तो यहां पर मैं क्या करूंगा, सबको फेयर वैल्यू में दिखाऊंगा। फेयर वैल्यू तो सिर्फ पीपी का दिया हुआ है, तो बाकी का कैरिंग अमाउंट को ही मैं फेयर वैल्यू मान लूंगा। तो कितना आएगा देखो, ये ऑब्वियसली बात आएगा वन टू थ्री जीरो आएगा, टोटल करके देख लो four fifty five six hundred nine thousand one two three zero, यानी वन टू थ्री जीरो का टोटल एसेट्स आ रहा है। तो मैं एसेट्स में वन टू थ्री जीरो जोड़ दूंगा यहाँ पर, प्लस वन टू थ्री जीरो मैंने जोड़ दिया, ये मैंने जोड़ दिया वन टू थ्री जीरो का। फिर क्या इसका इक्विटी से मुझे मतलब है? नहीं है। अदर इक्विटी से मुझे मतलब नहीं है, इनके सारे लाइबिलिटी से मतलब है। तो इनके सारे लाइबिलिटी कितने हो रहे हैं, two seventy, four twenty, seven twenty, seven fifty five का इनका लाइबिलिटी हो रहा है। तो ये सेवन फिफ्टी फाइव का लाइबिलिटी भी मैं ले लूंगा, है ना। तो सेवन फिफ्टी फाइव का लाइबिलिटी मैंने यहाँ पर लिख दिया। तो देखो इसका सारा एसेट्स एंड लाइबिलिटीज मैंने फेयर वैल्यू में ले लिया। इसके अलावा कोई ऐसा लाइबिलिटी जो इन्होंने रिकॉग्नाइज नहीं किया हमें करना चाहिए? हाँ, याद है लॉ सूट पेंडिंग वाला, ये रहा फाइव लाख, है ना, ये लाइबिलिटी हम दिखाएंगे ना फेयर वैल्यू में, तो फेयर वैल्यू ऑफ लाइबिलिटी ये वाला भी हम ले लेंगे। बाकी तो देखो ये पीसी का पार्ट है, ये तो आएगा ही नहीं, ये पीसी का पार्ट था, है ना, बाकी सारे पीसी के पार्ट थे। अब ये फाइव लाख का भी लाइबिलिटी मैं क्या करूंगा, यहाँ पर इंक्लूड करूंगा, मैंने ये भी ले लिया। ये वाला एग्जाम में ध्यान रखना, मिस मत कर देना, या भूल जाओगे, क्या पता मिस कर दो। इसमें तो परेशानी नहीं आएगी, इसमें परेशानी नहीं आएगी, या आप स्किप करोगे क्या पता। मैंने लिख के भी रखा नीचे कहाँ कहाँ मिस्टेक करोगे, तो टेंशन की कोई बात नहीं, वो आपका आप एक बार देख लेना या मिस मत करना। मतलब एक्वायर, एक्वायरी के सारे एसेट्स ले लिए, एक्वायरी का सारा लाइबिलिटी ले लिया, और एक्वायरी का जो लॉ सूट वाला लाइबिलिटी वो भी ले लिया। अब मुझे एक और एसेट या लाइबिलिटी लेना है, डेट is DTA या फिर डीटीएल जो भी बनेगा वो मुझे लेना है। वो दो चीजों में बनेगा, वो कैसे बनेगा मैं रफ में आपको दिखा रहा हूँ। देखो हम, हम ये मानते हैं डायनामिक का पीपी का कैरिंग अमाउंट था फाइव हंड्रेड और टैक्स बेस भी मान लेते हैं फाइव हंड्रेड ही था, बट हम इसको कैरिंग अमाउंट थ्री फिफ्टी बना रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम फेयर वैल्यू में पुल कर रहे हैं। तो प्रोफेशनल के लिए कैरिंग अमाउंट अब थ्री फिफ्टी होगा क्योंकि वो फेयर वैल्यू में पुल कर रहे हैं, पर सरकार की नजर में तो टैक्स बेस फाइव हंड्रेड ही होगा। तो कैरिंग अमाउंट यहाँ पर ऑफ एसेट, ये पीपी एसेट है, carrying amount of asset less than tax base of asset होता है तो डीटीए बनता है। तो डीटीए यहाँ पर बनेगा कितने का, वन फिफ्टी का थर्टी परसेंट, यानी फोर्टी फाइव का डीटीए बनेगा। एक और है लॉ सूट वाला। अब हमने कैरिंग अमाउंट ऑफ लाइबिलिटी दिखा दिया फाइव का, सरकार ने कुछ भी नहीं दिखाया लाइबिलिटी। क्यों? सरकार बोली कि आपने तो प्रोविजन बनाया, हम प्रोविजन वगैरह को नहीं मानते, जब रियल में आपकी लाइबिलिटी होगी तब मानेंगे। तो सरकार अभी डिडक्शन देने वाली नहीं है, हम ये लाइबिलिटी दिखाएंगे, सरकार अभी नहीं देगी, तो हमारी नजर में तो लाइबिलिटी की कैरिंग अमाउंट है, सरकार की नजर में कोई भी टैक्स बेस नहीं है इसका, क्योंकि बैलेंस शीट में भी ऐसे भी फिगर ही नहीं कुछ, तो कोई टैक्स बेस ही नहीं। अब कैरिंग अमाउंट ऑफ लाइबिलिटी अगर greater than tax base of liability होता है तो हम डीटीए ही बनाते हैं। तो यहाँ पर भी फाइव का थर्टी परसेंट कितना होगा, फोर, पॉइंट फोर फाइव का।
1.5 क्या, 1.5 का डीटीए बनेगा। तो यहाँ पर भी 45 का डीटीए बना, यहाँ पर भी 1.5 का डीटीए बना, टोटल डीटीए 46.5 का बन रहा है। आपको ये रफ जरूरत नहीं है, मैंने देखो यहाँ पर लिख रखा हुआ ये देखो, हम जब डीटीए डिटेल बनाएंगे तो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में बन रहा है और एक जो आपका लॉ सूट पेंडिंग में बन रहा है, दो ही में डीटीए डिटेल बनेगा। हम फेयर वैल्यू के हिसाब से हमारा कैरिंग अमाउंट नया वाला ये हुआ, सरकार की नज़र में तो यही रहेगा, है ना, उस हिसाब से carrying amount less than tax base of asset है, डीटीए बना दिया। अब लाइबिलिटी के मामले में भी हम तो लाइबिलिटी 5 का दिखाएंगे जो फेयर वैल्यू है, सरकार की नज़र में जीरो है, तो इसका भी डीटीए बना है। अल्टीमेटली टोटल डीटीए 46.5 आया। ये 46.5 का जो डीटीए है ये भी यहाँ पर आ जाएगा, ये भी आपका 46.5 का आ गया। तो अब देखो, अब मेरी बात सुनो, हम ये देखेंगे कि हमने नेट एसेट्स कितने का लिया, हमें ये देखना है। हमने ले लिया सारा सारा एसेट्स ले लिया, ये एसेट्स एक्वायर हुआ है, ये लाइबिलिटी एक्वायर हुआ है, ये लॉ सूट पेंडिंग का लाइबिलिटी एक्वायर हुआ, लॉ सूट पेंडिंग का, और ये डीटीए इतना बना हमारा। तो अब मेरे मुझे बताओ, 1230 का एसेट है, माइनस सेवन फिफ्टी फाइव का लाइबिलिटी है, माइनस एक और फाइव का लाइबिलिटी है, प्लस हमने 46.5 का डीटीए बनाया, यानी 516.5 का हम नेट एसेट्स ले रहे हैं। तो अगर हम 516.5 का नेट एसेट्स ले रहे हैं, एनसीआई के बारे में कुछ कहा नहीं गया, तो हम एनसीआई को मेजर करेंगे सबसे पहले किसमें, प्रोपोर्शनेट में मेजर कर लेते हैं। तो अब यहाँ पर इसके लिए भी मैंने लिख रखा हुआ, देखो ये देखो यहाँ पर अब हम ये बोलेंगे कि हमने आइडेंटिफाइबल नेट एसेट जो एक्वायर किया वो 516.5 का किया है ना, एसेट्स प्लस डीटीए माइनस आपका जो लाइबिलिटी है इतने का हमने नेट एसेट्स एक्वायर किया। इसमें से एनसीआई के खाते में कितना जाएगा, जितना नेट एसेट्स है उसका 30% हम एनसीआई दिखाएंगे, तो 154.95 का मैं एनसीआई दिखा दूंगा। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बैलेंस शीट में 154.95 का मैंने एनसीआई दिखा दिया, ये मैंने लिख दिया। तो आप सुनो मेरी बात, अगर मैंने टोटल इतना नेट एसेट्स एक्वायर किया है एक्वायरी का, जिसमें से एनसीआई को इतना चला जाएगा, तो मेरे हक में कितना आया, मेरे हक में आया 361.55, ये मेरे हक में शेयर ऑफ नेट एसेट्स आया। अब मैं देखूंगा कि कितना मैं पीसी दे रहा हूं, ये हक को हासिल करने के लिए मैं कितना पीसी दे रहा हूं। पीसी तो मैंने निकाल रखा है, ये रहा, ये रहा 8743, शेयर्स में इतने का दे रहा हूं, है ना, प्रोविजन फॉर लाइबिलिटी इतने का, एसबीपीआर का जो पार्ट ऑफ पीसी बना ये आपका 87.43 लाख आपका आ गया। तो 87,43,000 यानी 87.43 लाख का मैं पीसी दे रहा हूँ। तो जितना मुझे हक मिल रहा है उससे तो कम मैं पीसी दे रहा हूँ, तो ये गुडविल नहीं बनेगा, गेन ऑन बार्गेन परचेज बनेगा 274.12 का। तो वही मैंने यहाँ पर ये ब्रेकअप दिखाया। तो आपको कुछ नहीं करना, आप जब एग्जाम में बनाओगे बैलेंस शीट, अपना एसेट्स लाइबिलिटी पूरा दिखा दिया, अपना पूरा का पूरा बैलेंस शीट बना दिया, एक्वायरी का एसेट्स और लाइबिलिटी सारा उठा लेंगे हम, एनसीआई अब नेट एसेट्स में एनसीआई एलोकेट कर देंगे, कर दिया। अब पीसी हम बांटेंगे, तो पीसी हम कैसे देंगे, हम बोलेंगे हमने शेयर्स दिया, 14 का शेयर कैपिटल था, 42 का सिक्योरिटीज प्रीमियम था, ये मैंने डाल दिया, ये देखो ये मैंने डाल दिया। और मेरा प्रोविजन फॉर लाइबिलिटी है 28.3993 लाख का, जो मैं बाद में दूंगा, तो ये लाइबिलिटी के अंदर चला जाएगा।
चलो अलग पेन से लिख देता हूँ। 14 का शेयर कैपिटल, 42 का अदर इक्विटी सिक्योरिटीज प्रीमियम हो गया आपका ये। और मैं क्या दे रहा हूँ, मैंने फ्यूचर में 28.93 दूंगा मैं इनको, ये मैंने दिखा दिया। और एक एसबीपीआर है, एसबीपीआर याद है, ये भी पीसी का हिस्सा बनेगा, ये इक्विटी के अंदर जाएगा एसबीपीआर 2,50,000 का, तो इक्विटी मतलब अदर इक्विटी में दिखा देता हूँ 2.5 का। तो ये देखो ये सारा पीसी है, ये जो मैंने किया ग्रीन पेन से लिखा, ये सारा क्या है, पीसी है आपका, ठीक है, ये पीसी और पीसी मिला के टोटल कितना है, 87.43 है। अब ऑब्वियस सी बात है हमारे बैलेंस शीट में twenty seven two seventy four point one two का डिफरेंस आएगा और वो जाना चाहिए कैपिटल रिजर्व। कैपिटल रिजर्व भी अदर इक्विटी का हिस्सा होता है, क्योंकि मैं बता दूं सिक्योरिटीज प्रीमियम हो, एसबीपीआर हो, कैपिटल रिजर्व हो, सब अदर इक्विटी के तो हिस्से हैं, है ना, अदर इक्विटी के हेड के अंदर जाएंगे। 274.12 मेरा ये आ गया यहाँ पर। तो अब मुझे क्या करना हो गया मेरा बैलेंस शीट मैच, अब देख लो, देख लो मेरा बैलेंस शीट मैच है, मुझे कुछ नहीं करना पड़ा। मतलब कितना सिंपल है। इसी बैलेंस शीट को अब हम डिटेल में लिखेंगे एग्जाम में, बस बात कर रहा हूँ, इतना ही था बैलेंस शीट। मुझे अपना पूरा बैलेंस शीट बनाना है, बना दिया मैंने। फिर मैं दिखाऊंगा आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स मैंने कितना एक्वायर किया। मैंने कहा देखो एसेट्स इतने का एक्वायर किया, लाइबिलिटी इतने का एक्वायर किया, एक लॉस और पेंडिंग का एक लाइबिलिटी था वो ले लिया, और जो डीटीए डीटीएल बना वो ले लिया। ये दो चीज में आप एग्जाम में मिस्टेक करोगे कैलकुलेशन करने में, जो मैंने नोट डाउन करने को बोला यहाँ पर लिखा हुआ भी देखो। एक तो आप डीटीए कैलकुलेशन भूलोगे एग्जाम में, पीपी और जो प्रोविजन फॉर सूट डैमेजेस है उसमें डीटीए का कैलकुलेशन करना मत भूलना। दूसरा जो प्रोविजन फॉर सूट डैमेजेस है ना 5 लाख का, वो आप लेना मत भूलना लाइबिलिटी में, तो ये चीज आप भूलोगे नहीं। और एनसीआई को बैलेंस शीट में लेना भी क्या पता भूल जाओगे, ये नहीं भूलोगे आप। ये दो चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप स्टार देना, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, या भूल सकते हो, भूलना मत आप। और एसबीपीआर भी आप इतना नहीं भूलोगे क्योंकि ये पीसी का हिस्सा है, तो ये भी आप नहीं भूलोगे आप, है ना। तो मेन ये दो चीजें आप भूलोगे। तो अब आपको ये समझा दिया मैंने कि हाँ सर अब हम नहीं भूलेंगे, हमें समझ में आ गया। तो हम यहाँ पर ये आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स हमने ले लिया है ना, इससे मुझे आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स पता चल गया कितना है, 516.5 का मेरा आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स है। उसी का 30% एनसीआई को दे दिया, बात खत्म। तो आइडेंटिफाइबल माइनस एनसीआई करूंगा तो net share of net assets मुझे इतना मिल रहा है। उसके लिए मैं पीसी कितना दे रहा हूं, उसके लिए मैं पीसी दे रहा हूं 87.43 लाख। वही 87.43 मैंने एलोकेट कर दिया, जो जो मैं दे रहा हूं मैंने एलोकेट कर दिया। अब जो डिफरेंस आया, अगर ज्यादा देता पीसी तो गुडविल होता, कम दिया तो कैपिटल रिजर्व हुआ, ये कैपिटल रिजर्व मैंने डाल दिया, बस बात खत्म। तो कितना आराम से जो मैंने स्टेप आपको पहले कराया था, लिखाया था, मुझे याद है, वही स्टेप तो मैं आपको बता रहा हूं। वो स्टेप अगर आप दिमाग में डालोगे तो आप कभी भी गलती करने का कोई स्कोप ही नहीं बनेगा। यही तो सारे स्टेप्स मैंने पहले भी लिखाए थे एकदम डे वन में, एकदम स्टार्टिंग में जब वीडियो में स्टार्ट किया था हमने। ये देखो मैं आपको एक बार दिखाना चाहूंगा फटाफट से।
ये देखो मैंने क्या कहा, एक्वायरर का पूरा बैलेंस शीट बना लो, फिर एक्वायरी के सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को पुल कर लो, है ना। इवन if उन्होंने नहीं दिखाया तो भी आपको तो दिखाना पड़ेगा। डीटीए डीटीएल भी कुछ है तो वो भी बना लेना। ये देखो ये स्टार देना, ये देखो डीटीए डीटीएल भी जो बनाना है बनाओगे, हमने बनाया पर 46.5 आया। फिर एनसीआई दिखाएंगे, फिर हम क्या करेंगे, हम देखेंगे पीसी कितना दे रहे हैं, है ना। अब गुडविल या कैपिटल रिजर्व क्या आएगा, net assets minus NCI minus PC, goodwill या कैपिटल रिजर्व आएगा। तो ये पांच स्टेप को अगर अपनी दिमाग में रखते हो और उस हिसाब से अगर आप बैलेंस शीट बनाते हो तो I can hundred percent say कि हाँ आपका आराम से कोई परेशानी आपको नहीं आने वाली है। रुक जाओ, ये देखो कोई परेशानी आपको नहीं आएगी यहाँ पर, और आप आराम से बैलेंस शीट बना लोगे। तो यहाँ पर ये बैलेंस शीट तो हम बना लेंगे, हमने समझ लिया अच्छे से, मेरा क्वेश्चन खत्म। अब गुडविल कैपिटल रिजर्व हमने निकाल लिया, अदर इक्विटी जो हमने ये लिखा हुआ है एग्जाम में बस क्या करना है, इसको तोड़ के दिखा देना। ये पेरेंट का था, ये सिक्योरिटीज प्रीमियम था, ये एसबीपीआर था, ये कैपिटल रिजर्व था, उसी को मैंने तोड़ के दिखा दिया। देखो पेरेंट्स का इक्विटी इतने का था, पेरेंट्स का तो हुबहू बैलेंस शीट बनता है, सिक्योरिटीज प्रीमियम दिखा दिया, एसबीपीआर दिखा दिया, कैपिटल रिजर्व। ये आप एग्जाम में दो जरूर से दिखाना वर्किंग, ये दो point number one point number two का वर्किंग आप एग्जाम में जरूर से दिखाना। अब एग्जाम में क्या सर ऐसा बैलेंस शीट बनाया? नहीं नहीं, ये तो आपको बस आपके दिमाग में डालने के लिए कितना सिंपल है। एग्जाम में हम क्या करेंगे पता है, यही सारी जो लाइबिलिटीज है इसको तोड़ के दिखा देंगे, सारे एसेट्स को तोड़ के दिखा देंगे, बस बात खत्म। देखो शेयर कैपिटल तो वही होगा 514, अदर इक्विटी भी वही लिखना है, एनसीआई भी वही लिखना है, एसेट्स बस सारे तोड़ के दिखाओगे, लाइबिलिटी सारी तोड़ के दिखाओगे बैलेंस शीट एग्जाम में, बस उतना ही है। तो हम यही जो बैलेंस शीट यहाँ पर मैं बनाया हूँ देखिए आप, तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, पहले तो मैंने एक्वायरर के सारे आइटम तोड़ के डाल दिए, जो मेरा एज it is हूबहू मेरा बुक में है वही का वही मैंने डाल दिया। हाँ मैंने इसको क्लासिफिकेशन जरूर किया है, non current assets current assets मुझे पता है कैसे करना है ना, शेड्यूल 3 आपको पता ही होगा, ऑब्वियसली बात है। तो non current assets current assets को क्लासीफाई करना है, उधर आप इक्विटी एंड लाइबिलिटी में share capital other equity NCI दिखाओगे, फिर non current liability current liability classify आपको करना आता है। तो ये देखिए ये आपका पूरा का पूरा मैंने बैलेंस शीट से उठाया है। ये देखो 300, 400, 250, 450, 200, 400, 500, 800, 10, पूरा का पूरा वही लिखा हुआ है। देखो 500, 800, 10, 250, 50, 40, सब वही का वही है, तोड़ा हुआ 40, 100, 250 सब वही का वही है जो बुक में लिखा हुआ है, एज it is डाल दिया। फिर मैं क्या करूंगा, डायनामिक का भी तोड़ के दिखा दूंगा, है ना, 350, 100, 150 जो भी एसेट्स मैंने लिया, 350, 100, 150, 300, 100, ऐसे तोड़ के मैंने दिखा दिया। तो ये तोड़ के मैंने सारा दिखा दिया। और फिर बाद में यहाँ पर लाइबिलिटी सारे मैंने तोड़ के दिखा दी, यहाँ पर 35 भी दिखा दिया, ये सारा दिखा दिया। फिर अब मैं क्या करूंगा, जब मैंने एसेट्स एंड लाइबिलिटीज दिखा दिया, अब दो चीज जरूरी है। एक तो ये जो शॉर्ट टर्म प्रोविजन बनेगा हमारा, जो प्रोविजन फॉर सूट डैमेजेस था, और एक डीटीए, याद है हमने डीटीए बनाया था 46.5, जबकि यहाँ पर डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी क्रिएट हो रहा है, ठीक है, क्योंकि 40 पहले से है और 35 भी पहले से, दोनों का डीटीएल बना हुआ। ये देखो 40 और 35 का डीटीएल बना हुआ है पहले से। तो ये जो 40 और 35 का डीटीएल बना हुआ, अब, अब हम नेट पे दिखाते हैं, या तो नेट डीटीए दिखाते हैं, नेट डीटीएल दिखाते हैं, तो दोनों मिला के 75 का डीटीएल बन रहा है और हमने 46.5 का डीटीए निकाला था, तो हम इसको नेट कर देते हैं। तो ये वाला आप एग्जाम में नेट करके दिखाओगे और नेट करने पर आपका ये फिगर आ जाएगा। मतलब ये 46.5 को आप अलग से डीटीए मत दिखाना, नेट पे दिखाना। तो नेट हमने डीटीएल से इसको माइनस कर दिया, अगर डीटीए होता तो प्लस हो जाता, डीटीएल तो माइनस डीटीए होगा ना, तो डीटीए को डीटीएल से माइनस कर दिया, ये मैंने नेट दिखा दिया। ये सारा करने के बाद अब क्या करूंगा, मैंने आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स डाल दिया, उसी का 30% मैं क्या करूंगा, एनसीआई दिखा दूंगा, है ना। जितने मैंने रेड पेन से एसेट्स या लाइबिलिटीज लिखे हुए हैं उस उतना वो जो आएगा उसका 30% आपने एनसीआई दिखा दिया। फिर पीसी आपने क्या दिया, शेयर कैपिटल सिक्योरिटीज प्रीमियम, ये एसबीपीआर हो गया, ये आपका जो, जो आप 2 साल के बाद 35 लाख दोगे उसका प्रेजेंट वैल्यू, ये सारा आपने दिखा दिया। अब डिफरेंस गुडविल नहीं आएगा, कैपिटल रिजर्व आएगा, ये आपने दिखा दिया। आप ये करने पर ही आपको बस क्या करना, टोटल करना, बस बैलेंस शीट मैच है। तो कितना सिंपल एग्जाम में बनाना। एक तो ये दिमाग में पहले रखना जब भी रिवाइज करोगे शॉर्टकट, और फिर बाद में एग्जाम में शॉर्टकट नहीं करना, एग्जाम में आप आराम से बना सकते हो। अपना बैलेंस शीट पूरा बना लिया, एक्वायरी के सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज के आइटम मैंने दिखा दिए, है ना, वन बाई वन मैंने सारा दिखा दिया फेयर वैल्यू में। तो ये देखो, ये 350 को मैं मार्क कर रहा हूँ, जो मैं हाईलाइट नहीं कर रहा हूँ मतलब वो वही का वही जाएगा, ठीक है। ये बाकी तो मैंने हाईलाइट किया है ये वाला चीज, तो जो जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ वो आप एग्जाम में गड़बड़ मत करना बस। बाकी ये तो पीसी का पार्ट है, ये आप संभाल लोगे आराम से, मुझे भरोसा है। ये पीसी है, पीसी है, ये भी पीसी है, ये भी पीसी का पार्ट है, आप संभाल लोगे। ये आपका कैपिटल रिजर्व था, है ना, आपका जो डिफरेंस है कैपिटल रिजर्व है वो हो गया आपका, बस बात खत्म। तो कुछ नहीं इस क्वेश्चन में, मैंने पूरा अच्छे से करवा दिया, कुछ भी नहीं इस क्वेश्चन में। ये दो वर्किंग जरूर से बना लेना आप, और वापस से इसको एक बार अच्छे से रिवाइज कर लो। देखो हमने इसी का ही इफेक्ट दिखाया, एक्वायर का पूरा बैलेंस शीट बना और ये इफेक्ट दिखाया, सारे नेट एसेट्स को तोड़ के 516.5 दिखाया, जिसमें ये डीटीए और ये लाइबिलिटी, इसमें मुझे डर लगता है, स्किप मत कर देना। NCI proportionately, share of net assets, PC मैंने इतना दिया, मेरा कैपिटल रिजर्व इतनी का आ गया। तो अब तो मुझे पक्का से पक्का से यकीन है कि आप एग्जाम में कर लोगे। तो एग्जाम में करना है क्या, देखो एक तो कैलकुलेशन ऑफ पीसी का वर्किंग बनेगा आपका, डीटीए डीटीएल का वर्किंग बनेगा, दो वर्किंग बन गया आपका। तीसरा वर्किंग आपका कैलकुलेशन ऑफ गुडविल या गेन ऑन बार्गेन परचेज का वर्किंग बनेगा आपका। चौथा अदर इक्विटी का भी आप दिखाते हैं, ये statement of changes in equity जैसा हो गया, छोटा छोटा सा है ना, अदर इक्विटी आपने दिखा दिया यहाँ पर। ये चार वर्किंग दिखाओगे और बैलेंस शीट बनाओगे, डेट शीट, बस बात खत्म। और आप आराम से अब ये बना लोगे, एक बार प्रैक्टिस जरूर से कर लेना, आराम से हो जाएगा क्वेश्चन, मैंने पूरा समझा दिया आपको। तो चलिए नेक्स्ट मैं अच्छा सा क्वेश्चन एक डिस्कस करूंगा। चलिए नेक्स्ट मैं क्वेश्चन आपको कराऊंगा टेस्ट योर नॉलेज का क्वेश्चन नंबर टू, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, और ये रिवर्स एक्विजिशन का क्वेश्चन है। रिवर्स एक्विजिशन करके कंसेप्ट होता है, उसका ये क्वेश्चन है जो मैं आपको करवाने वाला हूँ। चलिए मैं समझाता हूँ यहाँ पर हो क्या रहा है क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल लगेगा आपको, एकदम सिंपल लगेगा। देखो क्वेश्चन नंबर टू TYK का थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2001 को एंटिटी ए ने क्या किया, 2.5 शेयर्स इशू किए in exchange for each ordinary share of entity B. यानी एंटिटी ए यहाँ पर एक्वायरर है, एंटिटी बी यहाँ पर एक्वायरी है। एंटिटी ए क्या कर रहा है, एंटिटी बी को एक्वायर कर रहा है, यानी एंटिटी बी के सारे शेयर्स खरीद ले रहा है, एंटायर शेयर्स खरीद ले रहा है, और हर शेयर के बदले वो उसे क्या दे रहा है, 2.5 शेयर दे रहा है। यानी for each ordinary shares purchase consideration कितना दिया जा रहा है, 2.5 शेयर्स दिया जा रहा है। तो यहाँ पर एनसीआई का तो मामला रहेगा नहीं, क्योंकि सारे के सारे शेयर्स ही हम खरीद ले रहे हैं और बदले में एक शेयर के बदले 2.5 शेयर्स दे रहे हैं। आगे all of entity B share holder exchange their shares in entity B, है ना। तो जितने भी आपके एंटिटी बी के शेयर होल्डर है वो सारे के सारे ने एक्सचेंज करवा लिया शेयर्स, है ना, वो सारे अपने शेयर्स बेच दिया और एंटिटी ए से शेयर्स ले लिया। देयरफॉर एंटिटी ए ने इशू किया है 150 ordinary shares in exchange for all 60 ordinary shares of entity B. तो ये तो हमें नीचे पता चल जाएगा। ये देखो यहाँ पर इशूड इक्विटी दिया हुआ है, इशूड इक्विटी दिया हुआ है एंटिटी ए का, एंटिटी बी का। एंटिटी ए का देखो 100 ऑर्डिनरी शेयर्स है, ये 300 तो चलो share capital plus other equity इन्होंने मिला के लिखा हुआ है, ठीक है। और एंटिटी बी का 60 ऑर्डिनरी शेयर्स है। तो वही एंटिटी ए का 100 ऑर्डिनरी शेयर्स है, एंटिटी बी का 60 शेयर्स है। तो एंटिटी ए क्या कर रहा है, जो एंटिटी बी के सारे 60 शेयर्स है ना, वो सारे के सारे 60 शेयर्स खरीद ले रहा है और बदले में उनको उनके एक शेयर के बदले 2.5 शेयर्स दे रहा है। कितने, एक शेयर के बदले 2.5 दे रहा है। तो 60 के बदले कितना देगा बताओ मुझे, 60 के बदले देगा इंटू 2.5, 150 ऑर्डिनरी शेयर्स देगा 60 शेयर्स के बदले। ये हमें समझ में आया। अब मैं आपको समझाता हूँ हो क्या रहा है। यहाँ पर देखो, अगर मैं यहाँ पर सोल्यूशन की तरफ जाऊँ, टेस्ट योर नॉलेज का क्वेश्चन नंबर 2, यहाँ पर ए जो है ना वो लीगल एक्वायरर है, बी यहाँ पर लीगली एक्वायर है, क्योंकि ए तो बी के शेयर्स खरीद रहा है और बदले में परचेज कंसीडरेशन में अपने शेयर्स दे रहे हैं। तो ई ए यहाँ पर एक्वायरर हुआ, बी यहाँ पर एक्वायरी हुआ। लेकिन पता है एक्विजिशन के बाद क्या होगा, देखो आफ्टर एक्विजिशन क्या होगा, total number of shares outstanding कितने रहेंगे एक आफ्टर एक्विजिशन। देखो ए लिमिटेड का अपना 100 शेयर्स है, वो तो अपना रहेगा ही 100 शेयर्स, और उसने क्या किया, बी के शेयर होल्डर को उनके 60 शेयर्स के बदले 150 शेयर्स इशू कर दिया।
तो ए के जो शेयर होल्डर है उनके पास 100 शेयर्स अपने पहले से हैं और उन्होंने बी के शेयर होल्डर को 150 शेयर्स दे दिया, तो टोटल मिला के 250 शेयर्स हो गए। तो यानी आउट ऑफ 250 शेयर्स ए के शेयर होल्डर 100 शेयर होल्ड करेंगे और बी के शेयर होल्डर 150 शेयर होल्ड करेंगे। तो आप बताओ गद्दी पे कौन बैठेगा, यानी बॉस हॉट सीट पे कौन बैठेगा? यहां पर देखो ना, ए के शेयर होल्डर भले ए भले यहां पर बी को खरीद रहा है, पर ए का आप जितने शेयर्स जो रहेंगे, ए के टोटल शेयर्स अब आउटस्टैंडिंग कितने होंगे, 250 शेयर्स रहेंगे, क्योंकि मैं ए हूं आप बी हो। मैंने मेरे अपने शेयर होल्डर के पास 100 शेयर्स है और मैंने आपके शेयर होल्डर को 150 शेयर्स दे दिया। तो अब ए और बी तो मर्ज हो गया है ना। अब यहां पर बताओ total shares 250 shares A limited ने इशू किया है, जिसमें ए के शेयर होल्डर के पास 100 शेयर्स है, बी के शेयर होल्डर के पास 150 शेयर्स है। तो बी के शेयर होल्डर के पास तो मेजोरिटी शेयर्स आ गया ना, है ना, क्योंकि 250 शेयर्स में 150 शेयर्स तो आपके पास है। तो ये रिवर्स एक्विजिशन का मामला है जहां पर बी के शेयर होल्डर ही मालिक बन जाएंगे, आगे जाके बॉस बी के शेयर होल्डर होने वाले। तो इसलिए रिवर्स एक्विजिशन के बेसिस में हम पता है क्या करेंगे, हम यहां पर ये कहेंगे कि बी यहां पर एक्वायरी लीगली तो ये एक्वायरी है, बट अकाउंटिंग पर्पस के लिए बी यहां पर अकाउंटिंग एक्वायरर है और ए यहां पर अकाउंटिंग एक्वायरी होगा। यानी for the purpose of Ind AS, Ind AS के पर्पस के लिए हम क्या कहेंगे, हम यहां पर ये कहेंगे कि एंटिटी बी यहां पर एक्वायरर माना जाएगा अकाउंटिंग पर्पस के लिए और एंटिटी ए यहां पर अकाउंटिंग एक्वायरी माना जाएगा, क्योंकि बी के शेयर होल्डर ज्यादा शेयर होल्ड करेंगे आफ्टर एक्विजिशन, इसलिए बी यहां पर अकाउंटिंग एक्वायरर हो गया। ये हमने पूरा अच्छे से समझा। अब यहां पर हम करेंगे कैसे इसको सॉल्व, देखो यहां पर अब देखो ए जो है वो बी को कितने शेयर्स दे रहा है, आप ये समझो एक्सचेंज रेशियो क्या हो रहा है। मैं ए हूं आप बी हो, मैं आपको आपके एक शेयर के बदले 2.5 शेयर्स दे रहा हूं, तभी तो आपको 60 शेयर्स के बदले 150 शेयर्स मिला। आपको आपके एक शेयर के बदले 2.5 शेयर्स दे रहा हूं, यानी रेशियो जो है एक्सचेंज रेशियो 2.5:1 है। तो देखा जाए तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये कि अगर आप मेरे से 2.5 टाइम स्ट्रॉन्गर हो, क्योंकि मैं आपको आपके एक शेयर के बदले 2.5 शेयर्स दे रहा हूं, मतलब मेरे कंपैरिजन में आप 2.5 टाइम स्ट्रॉन्गर हो, तभी तो आपको आपके एक शेयर के बदले 2.5 शेयर्स दे रहा हूं। अब जबकि रिवर्स एक्विजिशन का मामला है, तो हम ये सोचेंगे कि अगर मान लो आप मुझे शेयर्स देते, क्योंकि अकाउंटिंग एक्वायरर तो आप बन जा रहे हो रिवर्स एक्विजिशन के मामले में, तो उस हिसाब से हमें ये डिटरमाइन करना पड़ेगा, हमें ये सोचना पड़ेगा आप ही एक्वायरर हो अकाउंटिंग पर्पस के लिए, और हम ये देखेंगे कि अगर आप हमें शेयर्स देते तो आप कितना देते। तो ऑब्वियसली बात है, अगर मैं आपको दे रहा हूँ two point five is to one के रेशियो में, तो आप मुझे देते हो one is to two point five के रेशियो में, क्योंकि जबकि आप मेरे से two point five time two point five time stronger हो, तो आप मुझे मेरे 2.5 शेयर के बदले एक शेयर देते, यानी आप मुझे मेरे एक शेयर के बदले 0.4 शेयर देते। देखिए देखा जाए तो, तो यहां पर वही लिखा हुआ है, अगर मान लो बी, क्योंकि बी को हमें अकाउंटिंग एक्वायरर बनाना है, तो हम बी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचेंगे, अगर एक बी को शेयर्स दे रहा है, अगर बी ए को शेयर्स देता तो कितना देता, तो जबकि यहाँ पर ए बी को शेयर्स दे रहा है 2.5 एक के बदले, तो बी देता तो बी उसे एक शेयर देता 2.5 के बदले, उल्टा हो जाता, 2.5:1 की जगह 1:2.5 हो जाता, और 1:2.5 को ब्रेक करे तो ये आता 0.4:1।
यानी यहाँ पर हमें बी के पर्सपेक्टिव से सोचना है क्योंकि बी यहाँ पर अकाउंटिंग एक्वायरर है और बी यहाँ पर क्या देगा, point four is to one shares देगा। तो यानी अल्टीमेटली अब देखो बी अगर ए को शेयर्स देगा तो कितना, बी अगर ए को शेयर्स देगा तो ए के एक शेयर के बदले उसको पॉइंट फोर शेयर्स देगा और ए का टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितना वो तो हमें पता ही है, ए का टोटल नंबर ऑफ शेयर्स है हंड्रेड शेयर्स, तो ए को कितना शेयर्स दिया जाएगा, अगर एक के बदले पॉइंट फोर दिया जाएगा तो हंड्रेड के बदले फोर्टी शेयर्स दिया जाएगा। तो यहाँ पर जो बी है वो शेयर इशू करेगा ए को कितना, फोर्टी शेयर्स। हम ये उल्टा काम क्यों करें, क्योंकि रिवर्स एक्विजिशन का मामला है, इसलिए यहाँ पर बी को अकाउंटिंग एक्वायरर बनाना है, तो बी यहाँ पर परचेज कंसीडरेशन देगा ना, तो हमें इसलिए उस बेसिस में सोचना है कि बी यहाँ पर अगर ए को शेयर्स देगा तो वो उसके हंड्रेड शेयर्स के बदले फोर्टी शेयर्स देगा। और यहाँ पर क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है, क्वेश्चन में हमें इन्होंने दिया हुआ है कि एक शेयर का दाम कितना है, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है the fair value of each ordinary share of entity B forty है और आपका एंटिटी ए का सिक्सटीन है। तो बी के पॉइंट ऑफ व्यू से तो सोच रहे बी यहाँ पर ए को कितना शेयर दे रहा है, फोर्टी शेयर दे रहा है और बी का एक शेयर का दाम है फोर्टी, मतलब आप मुझे शेयर्स दे दोगे तो आप मुझे कितने शेयर्स दोगे, फोर्टी शेयर्स दोगे और आपका एक शेयर का दाम है फोर्टी रुपीज, तो आप मुझे परचेज कंसिडरेशन कितना दे रहे हो, क्योंकि अब आप एक्वायरर बन जा रहे हो, मैं एक्वायरी हूँ, और आप मुझे यानी फोर्टी शेयर्स और रुपीज फोर्टी ईच आप मुझे सिक्सटीन हंड्रेड का परचेज कंसिडरेशन दे रहे हो। ये हमने परचेज कंसिडरेशन निकाल लिया सिक्सटीन हंड्रेड का, आप मुझे क्या दे रहे हो, परचेज कंसिडरेशन दे रहे हो। यानी हमें थोड़ा सा हमें उल्टा वे में सोचना है, रिवर्स वे में सोचना है, क्योंकि रिवर्स एक्विजिशन है। तो मैं फिर से रिपीट करते रहा हूँ, मैं आप, मैं ए हूँ, आप बी हूँ, मैं आपको आपके एक शेयर के बदले टू पॉइंट फाइव दे रहा हूँ, लेकिन जबकि रिवर्स एक्विजिशन का मामला है तो आप एक्वायरर बनोगे, तो आप अगर मुझे देते हो तो कितना देते हो, उल्टा आप मुझे मेरे टू पॉइंट फाइव शेयर के बदले एक शेयर देते, यानी आप मुझे मेरे एक शेयर के बदले पॉइंट फोर शेयर देते, मेरे टोटल शेयर है हंड्रेड, तो हंड्रेड इंटू पॉइंट फोर आप मुझे फोर्टी शेयर दोगे और आपका एक शेयर का दाम है फोर्टी, क्योंकि बी शेयर इशू करेगा है ना रिवर्स एक्विजिशन के बेसिस में, है ना। हमें इस तरीके से सोच के अकाउंटिंग करना है। और बी का एक शेयर का दाम फोर्टी है तो फोर्टी शेयर और रुपीज फोर्टी यानी सिक्सटीन हंड्रेड का परचेज कंसीडरेशन यहाँ पर है। हमने ये समझ लिया यहाँ पर। अब, अब हम क्या करेंगे, बैलेंस शीट बनाएंगे। तो आप बताओ बैलेंस शीट बनाते समय मैं किसका डेटा पहले लिखूं और एज इट इज लिखूं? बी का लिखूंगा, क्योंकि बी यहाँ पर अकाउंटिंग एक्वायरर है, तो इसलिए मैं बी का लिखूंगा हूबहू एज इट इज। तो बी का आप देखो यहाँ पर क्या करूंगा, वही एसेट्स लिखूंगा पहले, नॉन करंट एसेट्स थ्री थाउजेंड है, करंट एसेट सेवन हंड्रेड है, है ना। शेड्यूल थ्री के हिसाब से पहले लिखते हैं ना, नॉन करंट एसेट्स देखो थ्री थाउजेंड मैंने लिखा और करंट एसेट्स मैंने लिख दिया सेवन हंड्रेड। एक्वायरर का एज इट इज लिखेंगे। फिर अगर इधर हम देखें तो देखो इनका जो और शेयर कैपिटल जो है, शेयर कैपिटल सिक्स हंड्रेड का है और रिटेन अर्निंग फोर्टीन हंड्रेड का। और मैं आपको यहाँ पर बता दूं, यहाँ पर इन्होंने जैसे इशूड इक्विटी में हंड्रेड शेयर्स का थ्री हंड्रेड लिखा, चलो ये फेस वैल्यू है, फेस वैल्यू इनका थ्री है, जो भी हमें मतलब नहीं है, तो पहले वो बात नहीं करता हूँ। पहले मैं ये समझाना चाहता हूँ कि बी अकाउंटिंग एक्वायरर है, बी का balance sheet as it is बनेगा, पूरा का पूरा एज इट इज बनेगा। और बी का यहाँ पर क्या होगा, Current assets non current assets पूरा दिखा दिया और शेयर कैपिटल 600 का दिखाएंगे, अदर इक्विटी में 1400 दिखाएंगे और लाइबिलिटी भी देखो नॉन करंट लाइबिलिटी 1100 का, करंट करंट लाइबिलिटी 600 का, वही मैं दिखा दूंगा यहाँ पर। ये देखो share capital 600, other equity 1400, non current liability 1100 और करंट लाइबिलिटी 600 का। ये मैंने एज इट इज डाला बैलेंस शीट से, बी का डाला क्योंकि बी यहाँ पर अकाउंटिंग एक्वायरर है। आप देखो एसेट हो रहा है 3700, इक्विटी एंड लाइबिलिटी भी हो रहा है 3700, बैलेंस शीट मैच हो रहा है। अब क्या करेंगे, अब इसमें हम ए ए जबकि यहाँ पर अकाउंटिंग एक्वायरी बन गया, ए के सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को पुल करेंगे किसमें, फेयर वैल्यू में। तो हमें देखना है क्या फेयर वैल्यू दिया हुआ है। जी हमें देखो फेयर वैल्यू दिया हुआ है। फेयर वैल्यू किसका, एंटिटी ए का चाहिए क्योंकि एंटिटी एक्वायरी यहाँ पर अकाउंटिंग एक्वायरी। एंटिटी ए का आइडेंटिफाइबल एसेट्स और लाइबिलिटीज का फेयर वैल्यू बोला सेम एज कैरिंग अमाउंट है, बोला जो कैरिंग अमाउंट है वही फेयर वैल्यू है, एक्सेप्ट that जो नॉन करंट एसेट है उसका फेयर वैल्यू बोला 1500 होगा। तो ये जो नॉन करंट एसेट 1300 नहीं लेंगे हम, 1500 लेंगे। तो देखो नॉन करंट एसेट्स 1500, बाकी का कैरिंग अमाउंट ही फेयर वैल्यू है। तो यहाँ पर करंट एसेट्स 500 लिख दूंगा मैं, तो 1500 और 500 लिखना है मुझे। देखो नॉन करंट एसेट्स 1500 लिख दिया, करंट एसेट्स मैंने 500 लिख दिया। अब क्या हम एक्वायरी का इक्विटी एंड लाइबिलिटी लेते हैं? नहीं, sorry equity and other equity नहीं लेते, हम सिर्फ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को पुल करते हैं। तो इनका लाइबिलिटीज क्या है, नॉन करंट लाइबिलिटीज 400 का है, करंट लाइबिलिटीज 300 का, तो मैंने ये भी डाल दिया 400 और 300 का। तो इससे मुझे पता चल गया कि मैंने आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स कितना लिया मैंने। देखो 2000 का एसेट्स है, 700 का लाइबिलिटी है, तो आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स मैंने 1300 का लिया है ना, 1300 का मैंने आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स लिया। और मैं पीसी कितना दे रहा हूँ, मैं पीसी तो मैंने पहले से निकाल रखा हुआ, मैं 1600 का पीसी दे रहा हूँ। एनसीए यहाँ पर होगा नहीं क्योंकि एंटायर शेयर यहाँ पर ए बी का खरीद रहा था और रिवर्स एक्विजिशन के हिसाब से फिर एनसीए मानेंगे नहीं हम कुछ भी। तो यहाँ पर आईएनए 1300 है और पीसी हम दे रहे हैं 1600, तो डिफरेंस जो है वो क्या होगा, गुडविल, यानी 300 का क्या हो जाएगा, गुडविल हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स तो मैंने डाल दिया, अब परचेज कंसीडरेशन 1600 डालना है मुझे। तो यहाँ पर बी का एक शेयर का देखा जाए तो हम बोलेंगे परचेज कंसीडरेशन हम सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन हंड्रेड दिखा रहे हैं ना, हम इसको ऐसे लिख सकते थे 40 शेयर अगर फेस वैल्यू 10 है तो 400 हम शेयर कैपिटल में डालेंगे, बाकी 40 शेयर का 30 रुपीज 1200 अब सिक्योरिटीज प्रीमियम में डालेंगे। पर मैं आपको बता दूं आईसीआई क्या कर रहा है, पूरा का पूरा 1600 इस क्वेश्चन में पूरा शेयर कैपिटल में डाल रहा है। और मैं भी आपको एग्जाम पर्पस के लिए सजेस्ट करूंगा आईसीआई के हिसाब से करो, जब तक आईसीआई अपना मटेरियल को ठीक नहीं कर देते हैं हम पूरा का पूरा शेयर कैपिटल के अंदर ही डाल देंगे 1600 का पीसी को। हालांकि मैं ब्रेक करके दिखाना होता है पर आईसीआई ने ऐसा नहीं किया तो हम भी नहीं करेंगे। तो हम क्या करेंगे, पीसी जो है पूरा का पूरा हमने शेयर कैपिटल में डाल दिया। तो अब देखो नेट एसेट्स हमने एक्वायर किया 1300 का, पीसी हमने 1600 दिखा दिया, डिफरेंस आएगा गुडविल, गुडविल कितने का आएगा, 300 का गुडविल आ जाएगा। बात खत्म। यहाँ पर बैलेंस शीट को क्लोज करेंगे। अब यहाँ पर मैं क्लोज करता हूँ, गुडविल मेरा आएगा 300 का, ये आ गया 4500 का, ये आ गया 1200, टोटल करके देख लेते हैं।
एक बार रुक जाओ, गुडविल कितना 300 का, ये आपका 4500 हो गया, ये आपका 1200, कितना आ गया 6000। और इधर share capital 2200, other equity 1400 ही रहेगा, 1500 हो गया, ये 900 हो गया, ये भी 6000 हो रहा है बैलेंस शीट में। तो वो कितना सिंपल है, क्वेश्चन टफ नहीं है, बिल्कुल सिंपल है। मैं आपको फिर से एक बार रिवाइज करा दे रहा हूँ, कुछ नहीं करना आपको, ये देखना है कि ए बी को कितना शेयर दे रहा है, ए बी को एक के बदले 2.5 दे रहा है, तो बी अगर ए को देगा तो 2.5 के बदले एक देगा, यानी एक के बदले 0.4, इसलिए बी ए को उसके 100 शेयर के बदले 40 शेयर देगा और एक शेयर का बी का दाम है 40, 40 इंटू 40 1600। पीसी मैंने निकाल के बैठ गया, मैं 1600 का पीसी है। अब मैं क्या करूंगा, बी का बैलेंस शीट हूबहू बना दूंगा, ए के सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में दिखाऊंगा, बस ये वाला ध्यान रखना, ये फेयर वैल्यू दिया हुआ है तो हमने लिया, बाकी सारे तो कैरिंग अमाउंट को फेयर वैल्यू लिया। पता चला आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स कितने का आया, 1300 का आया। अब पीसी 1600 निकाला हुआ वो दे रहे, और डिफरेंस क्या होगा, 300 का गुडविल हो जाएगा, वो डाल दिया, बस बैलेंस शीट बना दिया, बात खत्म। यहाँ पर नीचे वर्किंग भी दिखा दिया, कैलकुलेशन ऑफ गुडविल में आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स इतना लिया, पीसी इतना पे किया तो गुडविल आ गया, बस बात खत्म। तो ये क्वेश्चन भी हमारा फाइनली खत्म होता है एकदम अच्छे से, डन। चलिए मैं आपको क्वेश्चन नंबर 10 अभी करवाता हूँ टेस्ट योर नॉलेज का, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि कई बार आरटीपी एमटीपी में ये क्वेश्चन देखा गया, आरटीपी नवंबर 22 में, आरटीपी मई 2019, एमटीपी के अंदर भी पूछा गया। तो आप समझ सकते हो क्वेश्चन कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस क्वेश्चन के अंदर जो कंटिंजेंट कंसीडरेशन का मैंने आपको कंसेप्ट समझाया था ना, और हल्का सा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स का भी कंसेप्ट है। जैसे कि फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर हम क्या करते थे, मान लीजिए मैं आपको कोई इक्विटी, अपने ही ओन इक्विटी शेयर्स देने का वादा कर रहा हूँ, मैं फ्यूचर में दूंगा आपको। मैं अगर मान लीजिए मैंने आपको कहा कि मैं आपको कॉन्ट्रैक्ट किया कि मैं आपको fix number of equity shares दूंगा, कंसीडरेशन भी फिक्स्ड है, तब तो उसे हम इक्विटी क्लासीफाई करते हैं। और अगर मान लीजिए कंसीडरेशन या नंबर ऑफ शेयर्स वेरिएबल है, फिक्स नहीं है, तब हम उसे फाइनेंशियल लाइबिलिटी मानते हैं। और मैंने कंटिंजेंट कंसीडरेशन के अंदर भी आपको समझाया था कि अगर वो इक्विटी क्लासीफाई होगा तो इक्विटी के मामले में हम रीमेजरमेंट नहीं करते, ये हमने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में भी देखा है। और मैंने ये कंसेप्ट ऑलरेडी कंटिंजेंट कंसीडरेशन का पढ़ा है, है ना, कि सबसेक्वेंट मेजरमेंट इनिशियली तो हम क्या करेंगे, फेयर वैल्यू में मेजर कर देंगे, अब सबसेक्वेंटली आगे जाके रीमेजरमेंट नहीं होता अगर वो इक्विटी क्लासीफाई हुआ तो। लेकिन अगर फाइनेंशियल लायबिलिटी क्लासीफाई हुआ तो सबसेक्वेंटली आगे जाके at the end of each reporting period हम उसे रीमेजर करते हैं, है ना, एवरी बैलेंस शीट डेट में, यानी हर रिपोर्टिंग पीरियड एंड में हम उसे रीमेजर करते हैं और जो भी उसका डिफरेंस एडजस्टमेंट होता है वो पीएनएल के साथ होता है। हाँ ये बात है कि इक्विटी के मामले में रीमेजरमेंट नहीं होगा, लेकिन सेटलमेंट होगा तो वो भी विद इन इक्विटी होगा। जैसे मान लीजिए मैंने आपसे वादा किया कंटिंजेंट कंसीडरेशन, मैंने आपसे वादा किया कि फ्यूचर में अगर मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ तो मैं आपको 2 लाख शेयर्स दूंगा।
तो ये फिक्स नंबर ऑफ शेयर्स है, 2 लाख शेयर्स दूंगा तो मैं, और आज की उसकी ये जो कंटिजेंसी है इसकी फेयर वैल्यू आज के डेट में मान लो 5 लाख रुपीस है, तो मैं इसे विद इन इक्विटी में 5 लाख रुपीस दिखा दूंगा मैं, है ना, फाइव ये पीसी का हिस्सा होगा और विद इन इक्विटी ये 5 लाख रुपीस दिखाया जाएगा। अब आगे जाके मान लीजिए अब मुझे आपको शेयर्स देना पड़ा, जो मैंने आपको 2 लाख शेयर्स देने का वादा किया है, तो मैं इस जहां पर मैंने 5 लाख रुपीस अदर इक्विटी में दिखा के रखा है वहां से मैं शेयर कैपिटल और सिक्योरिटीज प्रीमियम उतना अमाउंट ट्रांसफर कर दूंगा, बात खत्म। और अगर लाइबिलिटी हुआ तो ये रीमेजरमेंट होगा। तो वैसे ही क्वेश्चन है जो कि एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। देखते हैं, How should contingent consideration payable in relation to a business combination be accounted for on initial recognition पूछा और सबसेक्वेंट मेजरमेंट भी मेजरमेंट भी पूछा एज पर Ind AS. मान लो फर्स्ट अप्रैल 2001 को ए लिमिटेड ने बी लिमिटेड का 100% एक्विजिशन कर लिया, मतलब कोई भी एनसीआई नहीं है। As per the terms of the agreement purchase consideration payable होगा फॉलोइंग टू ट्रांचेस में। पहला, एक तो इमीडिएटली 10 लाख शेयर्स इशू किया जाएगा, ए लिमिटेड बी लिमिटेड को इमीडिएटली 10 लाख शेयर्स इशू करेगा और इसका फेस वैल्यू 10 है, तो फेस वैल्यू से हमें थोड़ी ना मतलब है, हमें तो फेयर वैल्यू से मतलब है, है ना, क्योंकि परचेज कंसीडरेशन निकालेंगे तो फेयर वैल्यू चाहिएगा। आगे नीचे में दिया हुआ है देखो, the fair value of the shares of A limited on the date of acquisition is INR twenty percent. तो हम क्या करेंगे, इमीडिएटली 10 लाख शेयर्स देंगे और एक का फेयर वैल्यू 20 यानी 200 लाख का तो हमने शेयर्स इमीडिएटली दे दिया। फर्दर हमने कहा कि हम 2 लाख शेयर्स और देंगे एक साल के बाद, अगर कंपनी का profit before interest and tax जो है वो एक्सीड कर जाएगा 1 करोड़, यानी एक साल के बाद कंपनी का प्रॉफिट एक्सीड कर गया 1 करोड़ तो हम 2 लाख शेयर्स देंगे। तो ये तो कंटिंजेंट कंसीडरेशन हुआ ना, तो ये कंटिंजेंट कंसीडरेशन हुआ। अब इसको हम आज के एक्विजिशन डेट पे मेजर करेंगे, हाँ हम देखेंगे इसकी फेयर वैल्यू क्या है, है ना, इसकी फेयर वैल्यू क्या है। तो फेयर वैल्यू इसका दिया हुआ देखो नीचे, at the date of acquisition fair value 25 lakh है, तो ये 25 लाख जो ये पार्ट ऑफ पीसी होगा और ये विद इन इक्विटी हम दिखा देंगे कंटिंजेंट कंसीडरेशन 25 लाख का ये पार्ट ऑफ पीसी होगा। तो पार्ट ऑफ पीसी क्या होगा, एक तो 200 लाख हो गया और एक 25 लाख का कंटिंजेंट कंसीडरेशन है, 225 लाख हो गया। अब पहली बात ये कि कंटिंजेंट कंसीडरेशन इक्विटी क्लासीफाई होगा कि लाइबिलिटी होगा। देखो यहाँ पर 2 लाख शेयर्स फिक्स दिया जाएगा तो ये इक्विटी क्लासीफाई होगा और इक्विटी के मामले में रीमेजरमेंट नहीं होता है। तो आगे जाके क्वेश्चन ने बोला कि इसका फेयर वैल्यू अगर शेयर का 20 का 25 भी हो जाएगा हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे, क्योंकि ये जो 2 लाख शेयर्स हम बाद में देंगे ना, इसका अगर इसका वैल्यू भी तो 20 से 25 हो रहा है तो इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे, क्योंकि कंटिंजेंट कंसीडरेशन में अगर आपका जो उसका फेयर वैल्यू चेंज होगा, अगर वो इक्विटी क्लासीफाई हो तो रीमेजर नहीं होगा। तो वही का वही 25 लाख की ये पड़ा रहेगा, ये रीमेजर नहीं करना आपको। और जब शेयर्स दे दोगे तो ये आपका अदर इक्विटी से निकल के शेयर कैपिटल और सिक्योरिटीज प्रीमियम में चला जाएगा, बात खत्म। तो यहाँ पर इतना ही था। अब देखो एक और सेकंड पार्ट भी चालू होता है यहाँ पर।
सेकंड पार्ट में इन्होंने क्या बोला, ये सेकंड पार्ट ये सीडी काट देना, सीडी नहीं है, ये पॉइंट नंबर थ्री से सेकंड पॉइंट नंबर थ्री भी नहीं, अब इसको सी पकड़ो, ये सेकंड पार्ट है आपका पॉइंट नंबर सी से। पॉइंट नंबर सी में सेकंड पार्ट में इन्होंने बोला कि पॉइंट नंबर ए को तो सेम टू सेम लो, मान लो टेन लाख शेयर्स आपने इशू किया, फेयर वैल्यू ट्वेंटी रुपीज है, टू हंड्रेड लाख का तो पीसी आपका हो गई है ना। लेकिन आप ये समझ लो कि अगर मान लो नंबर ऑफ शेयर्स फिक्स नहीं हुआ तब तो हम इक्विटी क्लासीफाई नहीं करेंगे, तब तो हम लाइबिलिटी क्लासीफाई करेंगे। यानी जो कंटिंजेंट कंसीडरेशन जो एक साल के बाद दिया जाएगा वो तो कंटिंजेंट कंसीडरेशन है, number of shares to be issued after one year, मतलब ये कंटिंजेंट कंसीडरेशन है। और कंटिंजेंट कंसीडरेशन में अगर आपका नंबर ऑफ शेयर्स फिक्स नहीं है तो ये लाइबिलिटी क्लासीफाई होगा। तो इनिशियल रिकॉग्निशन में तो वही होगा, इनिशियल रिकॉग्निशन में तो हम बोलेंगे 200 लाख का शेयर्स दे रहे हैं और जो कंटिंजेंट कंसीडरेशन उसका फेयर वैल्यू 25 लाख है, तो 225 लाख का पीसी होगा। हाँ, अब सेकंड केस में ये जो 25 लाख ये इक्विटी के अंदर नहीं जाएगा, लाइबिलिटी के अंदर हम दिखाएंगे, विद इन लाइबिलिटी दिखाएंगे क्योंकि ये लाइबिलिटी क्लासीफाई हो रहा है। तो ये कंटिंजेंट कंसीडरेशन का प्रोविजन जो दिखाएंगे हम इक्विटी के अंदर नहीं लाइबिलिटी के अंदर दिखाएंगे। 25 लाख का बात खत्म, 225 लाख दिखा देंगे। अब लेटर ऑन अगर मान लीजिए इसका फेयर वैल्यू चेंज हो जाता है, देखो यहां पर लिखा हुआ है एक साल के बाद, ये, अच्छा इन्होंने ये बोला rather A limited agree to issue variable number of shares having a fair value equal to rupees forty lakh after one year. तो एक साल के बाद बोल रहे कि 40 लाख का शेयर्स देंगे, जिसका फेयर वैल्यू तो आज के डेट में 25 लाख ही है। हम फ्यूचर में आपको, हमने कहा कि हम आपको 40 लाख रुपीस का शेयर्स देंगे, शेयर्स का दाम जो होगा होगा, मतलब नंबर ऑफ शेयर्स फिक्स नहीं है। अब जो 40 लाख रुपीस का हम शेयर्स देंगे दे भी तो सकते, नहीं भी दे सकते, वो तो फ्यूचर में डिपेंड करेंगे। और आज का उसका फेयर वैल्यू 25 लाख है, तो हम तो आज का फेयर वैल्यू ही कंटिंजेंट कंसीडरेशन को पीसी का हिस्सा मानेंगे, तो 225 लाख की आपका पीसी होगा। अब फ्यूचर में मान लो हमें 40 लाख रुपीस देना पड़ा तो हम बोलेंगे लाइबिलिटी तो रीमेजर होता है, तो 25 लाख की जगह 45 लाख, 40 लाख देना पड़ेगा, 40 लाख का शेयर्स, तो बाकी जो 15 लाख है ये आपका और नुकसान हो गया। ये पीएनएल में आप दिखाओगे कि लाइबिलिटी का सबसेक्वेंट रीमेजरमेंट होगा या पीएनएल में दिखाओगे। तो इस सेकंड केस में हम 15 लाख रुपया पीएनएल में दिखाएंगे क्योंकि लाइबिलिटी क्लासीफाई हुआ है। तो मैंने पूरा क्वेश्चन आपको समझा दिया, मैं आपको आंसर के लिए आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ से आपको समझना है, पॉइंट नंबर वन का आंसर देखो 225 लाख है, और पॉइंट नंबर वन में देखो ये अगर इक्विटी क्लासीफाई होगा, मैंने हाईलाइट करके छोड़ दिया, आप भी हाईलाइट कर लो इसको देख के, ठीक है। अगर ये इक्विटी क्लासीफाई होगा तो ये रीमेजरमेंट नहीं होगा, ये रीमेजर नहीं होगा और सबसेक्वेंट सेटलमेंट भी विद इन इक्विटी होगा। तो जब हम 25 लाख का शेयर दे देंगे तो ये आपका शेयर कैपिटल सिक्योरिटीज प्रीमियम चला जाएगा। लेकिन अगर सेकंड केस की बात करें तो सेकंड केस में भी 225 लाख ही होगा आपका पीसी, लेकिन ये कंटिंजेंट कंसीडरेशन फाइनेंशियल लायबिलिटी का हिस्सा होगा। अब जबकि लायबिलिटी का हिस्सा है तो ये रीमेजरमेंट होगा, आगे जाके 15 लाख का नुकसान आएगा और ये जो 15 लाख का नुकसान आएगा ये पीएनएल में जाएगा, 15 लाख रुपीस पीएनएल में जाएगा। मैंने पूरा जो ज्ञान मैंने आपको पहले ही समझा दिया था जो इसमें लिखा हुआ है, तो इसका दो हिस्सा है, अच्छे से समझा दिया है। आंसर भी एक बार इनका गो थ्रू कर लेना, मैंने अपने एंड से पूरा समझा दिया। I hope अब आप क्वेश्चन नंबर 10 अगर एग्जाम में आएगा तो पूरा सिक्योर कर लोगे। अब मैं आपको क्या करूंगा पता है, अब मैं आपको करवाऊंगा, आ, मुझे आपको पढ़ाना है अभी कॉमन कंट्रोल, अब बचा हुआ एक टॉपिक वो मुझे आपको करवाना है, कॉमन कंट्रोल।
चलिए हम समझते हैं कॉमन कंट्रोल बिजनेस combination. देखो मैं पहले आपको समझाता हूँ कि कॉमन कंट्रोल बिजनेस combination क्या चीज़ होती है। इसके लिए एक एग्जांपल लेता हूँ मैं आपके साथ। देखो यहाँ पर मान लो एक जगाती लिमिटेड एक एंटिटी है, एक कंपनी है जगाती लिमिटेड, उसमें एक इंडिविजुअल प्रतीक है, ये प्रतीक लिमिटेड नहीं है, कोई कंपनी नहीं है, एक इंडिविजुअल प्रतीक जो है वो होल्ड करता है सेवेंटी परसेंट जगाती लिमिटेड का। तो बताओ क्या जगाती लिमिटेड को इंडिविजुअल प्रतीक कंट्रोल करता है? हाँ, इंडिविजुअली प्रतीक कंट्रोल करता है। अब जब भी जगाती लिमिटेड का कोई भी रिसोल्यूशन पास होना होगा, प्रतीक अकेला वोट कर देगा तो वो रिसोल्यूशन पास हो जाएगा। तो यहाँ पर प्रतीक जो है वो जगाती लिमिटेड को कंट्रोल करता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन क्या प्रतीक यहाँ पर पेरेंट है और जगाती लिमिटेड यहाँ पर सब्सिडरी नहीं? क्यों नहीं? क्योंकि प्रतीक थोड़े ना कोई कंपनी है। अगर प्रतीक लिमिटेड होता ना तब हम कह सकते हैं प्रतीक लिमिटेड पेरेंट होता और जगाती लिमिटेड सब्सिडरी होता। प्रतीक तो यहाँ पर इंडिविजुअल है और इंडिविजुअल कभी भी पेरेंट एंटिटी नहीं होती, इंडिविजुअल में थोड़े ना कोई इंटरेस्ट लगता है। तो यहाँ पर ये समझो प्रतीक इंडिविजुअल जगाती लिमिटेड को कंट्रोल करता है, बट यहाँ पर पेरेंट सब्सिडरी का रिलेशन नहीं है। सेम वैसे मान लो एक और कंपनी है प्रियंका लिमिटेड, जिसको भी इंडिविजुअल प्रतीक कंट्रोल करता है, तो प्रतीक यहाँ पर देखा जाए तो जगाती लिमिटेड को भी कंट्रोल करता है, प्रियंका लिमिटेड को भी कंट्रोल करता है। बट यहाँ पर, यहाँ पर आप समझो प्रतीक यहाँ पर पेरेंट नहीं है और जगाती लिमिटेड प्रियंका लिमिटेड यहाँ पर सब्सिडरी नहीं है। तो अगर इन लोग सब्सिडरी नहीं तो क्या ये Jagati limited Priyanka limited fellow subsidiary हुए नहीं हुए? ये ग्रुप एंटिटीज भी नहीं हुई यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर पेरेंट सब्सिडरी का कोई रिलेशन नहीं है। लेकिन जबकि यहाँ पर सेम इंडिविजुअल दोनों जगाती लिमिटेड और प्रियंका लिमिटेड को कंट्रोल कर रहे हैं, तो यहाँ पर अगर मान लो अगर ऐसा हुआ कि जगाती लिमिटेड ने एक्वायर कर लिया प्रियंका लिमिटेड को, या फिर प्रियंका लिमिटेड ने एक्वायर कर लिया जगाती लिमिटेड को, इसे फिर भी हम क्या मानते हैं पता है? कॉमन कंट्रोल बिजनेस combination. इसके पीछे का कारण भी, लॉजिक भी है। क्यों? क्योंकि प्रतीक क्या पता ये इंडिविजुअल प्रतीक ही सारा खेल रच रहा है, वो ऐसा खेल रच रहा है कि वो जगाती लिमिटेड में भी उसका कंट्रोल है, प्रियंका लिमिटेड में भी उसका कंट्रोल है, तो वो जानबूझ के जगाती लिमिटेड के थ्रू प्रियंका लिमिटेड को एक्वायर कर रहा है, है ना। जगाती लिमिटेड को पेरेंट बना देगा, प्रियंका को सब्सिडरी बना देगा। और ऐसा इसलिए भी कर सकता है क्योंकि वो चाहता है कि प्रियंका लिमिटेड के सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में दिखाए, है ना। तो यहां पर जबकि दोनों में कॉमन कंट्रोल है, है ना, कॉमन कंट्रोल मतलब जगाती लिमिटेड और प्रियंका लिमिटेड <clears throat> दोनों को कॉमन, कॉमनली प्रतीक कंट्रोल करता है। और इसीलिए अगर मान लो जगाती लिमिटेड प्रियंका लिमिटेड आपस में मर्जर होते हैं, या जगाती लिमिटेड प्रियंका लिमिटेड को एक्वायर करता है, या प्रियंका लिमिटेड जगाती लिमिटेड को एक्वायर करता है, तो हम इसे क्या मानते हैं? कॉमन कंट्रोल बिजनेस combination मानते हैं। और जब कॉमन कंट्रोल बिजनेस combination होता है ना तो अकाउंटिंग अलग होता है, जो मैं आपको समझाऊंगा। जैसे हम बाकी बिजनेस combination में तो हमने देखा था कि अकाउंटिंग किस तरीके से होता है, एक्वायरी के एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में दिखाते हैं, गुडविल वगैरह दिखाते हैं। ये चीज यहाँ पर नहीं होगा। कॉमन कंट्रोल बिजनेस combination का अकाउंटिंग अलग होता है पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड से, जो मैं आपको समझाऊंगा। पर पहले हम समझ तो लेते कौन सा कौन सा बिजनेस combination को कॉमन कंट्रोल बिजनेस combination माना जाएगा। तो आप समझ लो अगर कोई इंडिविजुअल दो अलग अलग एंटिटी को कंट्रोल करता है, तो वैसे सिचुएशन में वो दो एंटिटी जबकि कॉमन कंट्रोल में है, वो दो एंटिटी आपस में मर्जर या एक्विजिशन होगी तो वो कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन माना जाएगा। इसके अलावा भी इसके अलावा भी मान लो दो फेलो सब्सिडरी है, मान लो एक प्रतीक लिमिटेड है, इस बार प्रतीक लिमिटेड एक कंपनी है, वो क्या कर रहा है, जगाती लिमिटेड को भी कंट्रोल कर रहा है, प्रियंका लिमिटेड को भी कंट्रोल कर रहा है। तो इस बार जबकि प्रतीक लिमिटेड है तो Jagati limited Priyanka limited subsidiary हुए और आपस में वो फेलो सब्सिडरी हुए, तो जबकि उन दोनों का पेरेंट जो है वो सेम है, तो वहां पर भी ये जो फेलो सब्सिडरी के बीच में कोई मर्जर हुआ वो कॉमन कंट्रोल माना जाएगा। और या फिर ग्रुप एंटिटीज के अंदर आपस में किसी भी प्रकार का मर्जर हो, है ना, आपस में किसी भी प्रकार का within the same group merger हो आपका या एक्विजिशन, वो भी कॉमन कंट्रोल होगा। इसके लिए भी मैं समझा देता हूं आपको। मैं मान लो एक ए लिमिटेड कंपनी है, मान लो एक कंपनी है ए लिमिटेड, इसका पेरेंट है ए लिमिटेड, एक पेरेंट है जो B limited, C limited, D limited तीनों को कंट्रोल करता है। फिर बी लिमिटेड को एफ लिमिटेड कंट्रोल करता है, C limited sorry B limited F limited को कंट्रोल करता है, सी लिमिटेड कंट्रोल करता है जी लिमिटेड को, आई लिमिटेड को, जे लिमिटेड को कंट्रोल करता है, और डी यहाँ पर एक्स लिमिटेड को कंट्रोल करता है, वाई लिमिटेड को कंट्रोल करता है, इधर एक्स लिमिटेड जेड लिमिटेड को कंट्रोल कर रहा है। तो ये देखो ये सारे क्या ग्रुप एंटिटीज हो गए, ये सारे ग्रुप एंटिटीज हो गए, ये सेम ग्रुप के एंटिटीज हो गए। तो इनमें अगर मैं बता दूं, इनमें कोई भी अगर मान लो जी जो है वो एक्स को एक्वायर कर रहा है, या वाई जो है वो एफ को एक्वायर कर रहा है, या जेड जो है वो बी को एक्वायर कर रहा है, कोई भी किसी को अगर एक्वायर करेगा या आपस में किसी का भी मर्जर होगा, जबकि ये सेम ग्रुप के हो गए, तो इनके बीच में कुछ भी प्रकार का एक्विजिशन या मर्जर होगा वो कॉमन कंट्रोल माना जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी ये सेम ग्रुप के अंदर ही है, है ना। और या फिर मान लो फेलो सब्सिडरी के अंदर कोई मर्जर हो तो वो भी कॉमन कंट्रोल माना जाएगा। तो आप देखिए यहाँ पर वही लिखा हुआ है, मर्जर बिटवीन फेलो सब्सिडरी, या फिर मान लीजिए पेरेंट और सब्सिडरी का रिलेशन है। मान लो कैसे हुआ, देखो एक्स लिमिटेड जो है वो ए लिमिटेड का 70% इंटरेस्ट लेके रखा हुआ है, तो यहाँ पर एक्स लिमिटेड क्या हो गया, पेरेंट हो गया, और ये सब्सिडरी हो गया, ए लिमिटेड सब्सिडरी हो गया, एक्स लिमिटेड पेरेंट हो गया। अब एक्स लिमिटेड ने क्या सोचा पता है, इसने सोचा मैं एक काम करता हूँ, ए लिमिटेड का अस्तित्व मिटा देता हूँ और एक्स और ए पूरा का पूरा मर्ज होकर एक सिंगल कंपनी बन जाएगी। अभी तो दोनों अलग अलग कंपनी है, बस हाँ एक्स जो है सेवेंटी परसेंट इंटरेस्ट लेके कंट्रोलिंग इंटरेस्ट ले रखा हुआ है, जिसलिए पेरेंट सब्सिडरी का रिश्ता है। पर अब ए लिमिटेड को ये अस्तित्व ही मिटा देना चाहते हैं। तो अगर ये जैसे कि यहाँ पर हुआ था, अपोलो म्यूनिच एक कंपनी थी, तो पहले एच डी एफ सी ने उसको एक्वायर कर लिया, उसके शेयर्स एक्वायर कर लिए, है ना। अब अपोलो म्यूनिच जो वो एच डी एफ सी के अंदर ऑपरेट करने लग गई, फिर बाद में अपोलो म्यूनिच का पूरा अस्तित्व मिटा दिया, पूरा मर्ज कर दिया, है ना, एच डी एफ सी के अंदर। अब अपोलो म्यूनिच का नाम ही नहीं कुछ, तो वैसे ए लिमिटेड को पूरा मर्ज करके एक्स लिमिटेड के अंदर घोल दिया जाएगा। तो ये भी क्या है, कॉमन कंट्रोल है, क्योंकि पहले से इनके बीच में पेरेंट सब्सिडरी का रिश्ता था।
तो ये कॉमन कंट्रोल का मामला हो जाएगा। फिर वही acquisition of an entity from an entity within the same group, इसका तो मैंने एग्जांपल आपके साथ ले ही लिया था। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये वाला है और इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी, वो भी मैं आपको करवा दूंगा कि यहाँ पर अगर सेम इंडिविजुअल या कोई कंपनी से अगर दो अलग अलग एंटिटी को कंट्रोल करती है तो उनके बीच में अगर कुछ भी प्रकार का बिजनेस कॉम्बिनेशन हुआ तो वो कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन माना जाएगा। अब कॉमन कंट्रोल जब भी होगा तो क्या होगा आपको पता है, पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड लगाएंगे, जहां पर हम क्या करेंगे पता है, मैं एक्वायरर हूं मान लो, आप एक्वायरी हो, और हमारे बीच में कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन हो रहा है, हमारे बीच में कॉमन कंट्रोल रिलेशनशिप है, तो मैं क्या करूंगा पता है, आपके सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को पुल करूंगा फेयर वैल्यू में नहीं, कैरिंग अमाउंट पे, यानी fair value allowed sorry fair value allowed नहीं है, मैं आपके सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को पुल करूंगा फेयर कैरिंग अमाउंट पे। मतलब हमने तो अभी तक ये पढ़ा था कि बिजनेस कॉम्बिनेशन होने पर एक्वायरी के सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में पुल करते हैं, लेकिन जब कॉमन कंट्रोल की बात आएगी तब आपके सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को कैरिंग अमाउंट में पुल किया जाएगा, फेयर वैल्यू अलाउड नहीं है। और हमने देखा था कि नॉर्मल बिजनेस कॉम्बिनेशन में अगर आपने कोई एसेट्स एंड लायबिलिटीज को रिकॉग्नाइज नहीं किया हुआ तो भी हम रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, वो पॉसिबिलिटी नया एसेट्स या लायबिलिटीज भी रिकॉग्नाइज किया जा सकता है। लेकिन in case of common control business combination कोई भी नया एसेट्स या लायबिलिटीज को रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते। जो एक्वायरी के बुक्स में एसेट्स या लायबिलिटीज है सिर्फ वही रिकॉग्नाइज होंगे, वो भी at book value, at carrying amount. बाकी कोई नया एसेट्स एंड लायबिलिटीज आप रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते, क्योंकि इसके पीछे कारण भी है ना, क्या पता जानबूझ के एंटिटी नए नए एसेट्स लायबिलिटीज को रिकॉग्नाइज करने के लिए आपस में कॉमन कंट्रोल एंटिटीज को मर्जर या एक्विजिशन करवा रही है। इसलिए स्टैंडर्ड ने बोला हम ऐसा धोखाधड़ी हो सकता है, स्टैंडर्ड ने बोला हम आपको आप अगर मर्जर या एक्विजिशन करोगे भी तो एसेट्स एंड लायबिलिटीज सारे कैरिंग अमाउंट में दिखने चाहिए, कोई भी नया एसेट्स या लायबिलिटीज नहीं दिखेगा। और इवन जब हम कंसिडरेशन आपको देंगे तो सिक्योरिटीज जो है वो नॉमिनल वैल्यू में दिखाया जाएगा, ताकि सिक्योरिटीज प्रीमियम हेड के अंदर कोई पैसा ना जाए, नॉमिनल वैल्यू में दिखाना। अगर मैं आपको कोई आपका बिजनेस एक्वायर कर रहा हूँ, बदले में आपको कोई मैं शेयर्स वगैरह भी दे रहा हूँ, सिक्योरिटीज दे रहा हूँ, वो नॉमिनल वैल्यू में हमें दिखाना पड़ेगा, यानी फेस वैल्यू में हम दिखाएंगे। हाँ, अगर हम कोई कैश दे रहे हैं तो कैश जितना अमाउंट है उतना हमें दिखाएंगे, कोई दूसरा एसेट्स दे रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है वो एसेट्स का एग्जिस्टेंस होगा, उसका फेयर वैल्यू होगा, वो हम फेयर वैल्यू में दिखा देंगे। अब जो डिफरेंस आएगा, क्या हम उसे गुडविल दिखा सकते? नहीं, भले वो नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, आपको कैपिटल रिजर्व ही मानना पड़ेगा, है ना। और यहां पर अगर एसेट्स को फेयर वैल्यू में दिखाते तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं। मैं आपको बता दूं, मान लो मैंने आपका आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स एक्वायर किया 50 करोड़ का, वो भी कैरिंग अमाउंट में, और मान लो मैंने आपको पीसी दिया 30 करोड़ का, तो 20 करोड़ कहां जाएगा? कैपिटल रिजर्व में जाएगा, अदर अदर इक्विटी में। और अगर मान लो मैं आपको 60 करोड़ भी देता हूं ना, तो भी 10 करोड़ आपका गुडविल होना चाहिए देखा जाए तो, पर वो गुडविल हम दिखा नहीं सकते, हम उसे भी कैपिटल रिजर्व में नेगेटिव 10 करोड़ दिखाएंगे। यानी आप समझ लो कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन में गुडविल दिखाना प्रोहिबिटेड है।
No goodwill is recognized in case of common control business combination. It is adjusted with capital reserve even if it is negative. हम एडजस्ट करेंगे कैपिटल रिजर्व के साथ। और मैं आपको एक बात बता दूं, मैंने आपको पढ़ाया था कि जब नॉर्मल बिजनेस कॉम्बिनेशन है, कॉमन कंट्रोल का मामला नहीं, मैंने आपको पढ़ाया था कि एक्वायरी का इक्विटी, एक्वायरी का शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी से में मतलब नहीं होता, हम सिर्फ एक्वायरी का एसेट्स और लाइबिलिटीज को फेयर वैल्यू में पुल करते हैं। लेकिन in case of common control business combination हम क्या करते पता है, एक्वायरी के सारे एसेट्स को तो लाएंगे कैरिंग अमाउंट पे, एक्वायरी के सारे लाइबिलिटीज को लेके आएंगे कैरिंग अमाउंट पे, और साथ साथ एक्वायरी के जितने अदर इक्विटी है ना, जैसे सिक्योरिटीज प्रीमियम हो गया, रिटेन अर्निंग हो गया, कैपिटल रिजर्व हो गया, इन सबको भी पुल करेंगे कैरिंग अमाउंट। यानी कहने का मतलब सिंपल है, मेरा बैलेंस शीट और आपका बैलेंस शीट हम दोनों को सिंपल वे में मर्ज कर देंगे। मेरा जो रिटेन अर्निंग का, कैपिटल रिजर्व का, सिक्योरिटीज प्रीमियम का बैलेंस है वो आपके retain earning, securities premium, capital reserve के साथ मर्ज हो जाएगा। मेरे एसेट्स आपके एसेट्स मर्ज हो जाएंगे, सब कुछ मर्ज हो जाएगा। हाँ, बस जो नंबर ऑफ शेयर्स है उसमें चेंजेस आ सकता है, तो उसका भी कुछ एडजस्टमेंट होगा, वो कैपिटल रिजर्व में चला जाए। यानी कुल मिला के एकदम सिंपल बैलेंस शीट बनेगा। ऐसा हम क्वेश्चन भी कर लेंगे, टेंशन की कोई बात नहीं, एकदम सिंपल बैलेंस शीट बनेगा जहां पर किसी भी प्रकार का आपका नया एसेट्स या लाइबिलिटीज नहीं दिखाएंगे, कोई गुडविल वगैरह नहीं होगा। और सिर्फ कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन में ही हम एक्वायरी के अदर इक्विटी को भी खींचते हैं कैरिंग अमाउंट। तो वही चीज यहां पर लिखा हुआ देखिए, जो ट्रांसफरर, आप एक्वायरी यहां पर ट्रांसफरर है और कॉमन कंट्रोल में एक्वायरर एक्वायरी नहीं बोला जाता क्योंकि कॉमन कंट्रोल रिलेशन है, ट्रांसफरर ट्रांसफरी नाम दे दिया जाता है यहाँ पर। तो ट्रांसफरर मतलब एक्वायरी, मैं आपको बार बार एक्वायरी इसलिए बोल रहा हूं ताकि आपको दिमाग में क्लियर हो जाए। एक्वायरी मतलब ट्रांसफरर और एक्वायरर मतलब ट्रांसफरी, ट्रांसफर मतलब जो अपने बिजनेस को ट्रांसफर कर रहा है, है ना, एक्वायरी। तो जो भी रिटेन अर्निंग इसका होगा वो ट्रांसफरी के रिटेन अर्निंग से मर्ज हो जाएगा। General reserve, revaluation reserve, capital reserve जो भी ट्रांसफरर का रहेगा वो ट्रांसफरी के general reserve, revaluation reserve, capital reserve respectively उनसे मर्ज हो जाएगा। समझ में आया? तो यहां पर एकदम सिंपल वे में common control business combination accounting होगा। ध्यान रखना पुलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड है, जहां पर एसेट्स लाइबिलिटीज कैरिंग अमाउंट, कोई गुडविल नहीं दिखा सकते, कोई नया एसेट्स लाइबिलिटीज नहीं दिखा सकते। आपका नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो कैपिटल रिजर्व ही आएगा, डिफरेंस जो भी रहेगा आपका, और जो भी अदर इक्विटी के जो भी आइटम है वो एक्वायरर के अदर इक्विटी से मर्ज हो जाएंगे, बस बात खत्म। तो ये मैंने अगर आपको समझा दिया तो मैं आपको अब एक दो क्वेश्चन करवाऊंगा, सिंपल सिंपल क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा कॉमन कंट्रोल के, फिर एक दो आपको बड़े क्वेश्चन भी कराऊंगा कॉमन कंट्रोल के। फिर हमारा लगभग ये ind as 103 का टॉपिक तो लगभग हमारा खत्म हो जाएगा। इलस्ट्रेशन 30 है I think, yes, illustration 31 मुझे पहले डिस्कस करना।
ये देखो यहाँ पर मैं आपको समझा रहा हूँ हो क्या रहा है। मान लो एक कंपनी है एबीसी लिमिटेड और इधर एक कंपनी है एक्सवाईजेड लिमिटेड। अगर सोचो एबीसी लिमिटेड पे बी एक इंडिविजुअली इसका 25% स्टेक है, सी का 25% स्टेक है, डी का मान लो 25% स्टेक है, ई का भी 25% स्टेक है। बताओ क्या कोई भी एबीसी लिमिटेड को कंट्रोल कर रहा नहीं? बी भी कंट्रोल नहीं कर रहा, सी भी कंट्रोल नहीं कर रहा, डी भी कंट्रोल नहीं कर रहा, ई भी। मान लो ये चारों के पास इंडी, चारों इंडिविजुअल अलग अलग पर्सन है, बी अलग पर्सन है, सी अलग पर्सन है, डी अलग पर्सन है, ई अलग पर्सन है, चारों के पास 25% का वोटिंग राइट है। तो यहाँ पर एबीसी को कोई भी कंट्रोल नहीं कर रहा। सेम वैसे एक्सवाईजेड में भी चारों के पास 25% का वोटिंग राइट है, मान लो 25%, 25%, 25%, 25%, और कोई भी एक्सवाईजेड को कंट्रोल नहीं कर रहा। तो अगर एबीसी लिमिटेड एक्वायर करती है एक्सवाईजेड को तो ये कॉमन कंट्रोल नहीं है। अगर एक्सवाईजेड एबीसी को एक्वायर करती है तो भी ये कॉमन कंट्रोल नहीं है। कॉमन कंट्रोल तो तब होगा जब दोनों को कोई कंट्रोल करे सेम पर्सन। यहां पर तो एबीसी को कोई कंट्रोल नहीं कर रहा। क्या एबीसी में कोई भी रिसोल्यूशन पास करना होगा, बी सी डी मिलके ले लेंगे या बी सी और ई मिलके ले लेंगे, है ना, मेजोरिटी, या सी डी ई मिलके ले लेंगे, किसी भी रेशियो में हो सकता है, क्योंकि किसी का भी कंट्रोल नहीं है और ना ही यहाँ पर किसी का कंट्रोल है। तो इंडिविजुअली कंपनी में किसी का कंट्रोल नहीं, तो वहां पर फिर कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन कैसे हुआ? हाँ, यहाँ पर एक पॉसिबिलिटी है, मान लो बी सी और डी इन तीनों ने मिलके क्या किया, ज्वाइंट अरेंजमेंट कर लिया और ये मिलके गैंग बना लिया इन्होंने। इन्होंने बोला हम एक गैंग बन जाते हैं और हम ई को हमेशा से हटाएंगे, इसकी बात ही नहीं सुनेंगे। ये बी सी और डी मिलके पता है एकजुट हो गए और इन्होंने एक एग्रीमेंट कर लिया, रिटर्न एग्रीमेंट, कि आगे से जो भी डिसीजन लेंगे हम तीनों मिलके ही लेंगे। तो जॉइंट अरेंजमेंट कर लिया, जॉइंट कंट्रोल करते, जॉइंटली इन्होंने ऐसा अरेंजमेंट कर लिया कि ये तीनों मिलके जॉइंटली एबीसी को कंट्रोल करते। सेम वैसे यहाँ पर एक्स वाई जेड को भी बी सी डी जो है मिलके कंट्रोल करते जॉइंट अरेंजमेंट के तहत। तो अब यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एबीसी लिमिटेड को कौन कंट्रोल करता है, बी सी डी मिलके कंट्रोल कर रहा है, और वैसे ही एक्स वाई जेड को भी बी सी डी मिलके कंट्रोल कर रहा है। तो अब अगर एबीसी एक्स वाई जेड को एक्वायर करेगा तो कॉमन कंट्रोल है, एक्स वाई जेड अगर एबीसी को एक्वायर करेगा तो कॉमन कंट्रोल है। वही चीज यहाँ पर लिखा हुआ देखिए, एबीसी और एक्स वाई जेड को चार share holder B C D E मिलके चारों के पास 25% का वोटिंग राइट है। अब शेयर होल्डर्स, ये लाइन इंपॉर्टेंट देखो, शेयर होल्डर्स बी सी और डी इन्होंने शेयर होल्डर एग्रीमेंट कर लिया in terms of governance of ABC and XYZ due to which they exercise joint control. तो अगर ये एग्रीमेंट नहीं करते तो इन दोनों के बीच में कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन नहीं होता, जबकि इन्होंने एग्रीमेंट कर लिया तीनों ने आपस में, तो ये तीन नहीं है, ये एक खिलाड़ी है, ये तीन मिलके एक हो गए।
है ना, और इधर भी ये तीनों मिलके एक हो गए यहाँ पर। तो अब हम कह सकते हैं कि हाँ, अगर एबीसी एक्स वाई जेड को एक्वायर करेगा तो वो कॉमन कंट्रोल होगा, क्योंकि बी सी डी ये तीनों मिल गए ज्वाइंट अरेंजमेंट के तहत, ये दोनों को कंट्रोल कर रहे हैं। वही अगर इलस्ट्रेशन 32 की बात करें तो यहाँ पर ये लिखा हुआ कि कोई प्रकार का अगर एग्रीमेंट नहीं होता तो क्या होता। अगर वही सेम क्वेश्चन ही है, अगर मान लो इन तीनों के बीच में एग्रीमेंट नहीं होता तब एबीसी लिमिटेड को कोई कंट्रोल नहीं करता, एक्स वाई जेड को भी कोई कंट्रोल नहीं करता, और अगर इन दोनों के बीच में मर्जर या एक्विजिशन होता तो वो कॉमन कंट्रोल नहीं माना जाता। डन, तो ये हमने समझ लिया। अब एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो भी आपका यहाँ पर एक्विजिशन हो रहा है वो टेम्पररी नहीं होना चाहिए। जो भी कंट्रोल आपके, आप कितने बार क्या हो रहा है कि कंट्रोल आ रहा है पर कंट्रोल टेम्पररी नेचर का, जिसे हम ट्रांजिटरी वर्ड बोलते हैं, तो वो वैसा नेचर का नहीं होना चाहिए, ट्रांजिटरी नेचर का नहीं होना चाहिए। वो भी मैं आपको समझा रहा हूँ, एक क्वेश्चन है उसका भी मैं आपको समझा रहा हूँ, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है। यस, ये देखो, ये क्वेश्चन मैं फटाफट गो थ्रू करके समझा दूंगा आपको। ये देखो यहाँ पर, यहाँ पर क्या पता है एबीसी लिमिटेड जो वो एक्स लिमिटेड को एक्वायर करके रखा हुआ है, तो एबीसी यहाँ पर क्या है, पेरेंट है, और एक्स लिमिटेड यहाँ पर सब्सिडरी है। अब पता है क्या एबीसी ने क्या किया पता है, एबीसी ने एक, एक वाई लिमिटेड करके कंपनी थी, और एबीसी लिमिटेड वाई लिमिटेड का पहले से कोई रिश्ता नहीं था। अब एबीसी ने वाई लिमिटेड को खरीदा, तो आप बोलो कि ठीक है खरीदा तो ये कॉमन कंट्रोल का मामला नहीं है। तो अगर एबीसी लिमिटेड वाई लिमिटेड को एक्वायर करेगी तो ये बिजनेस कॉम्बिनेशन होगा, ये कॉमन कंट्रोल नहीं है, क्योंकि एबीसी अलग पार्टी है, वाई लिमिटेड अलग पार्टी है। तो वाई लिमिटेड ने क्या किया, एबीसी को पहले खरीदा, पहले उसे अपनी सब्सिडरी बनाया, नॉर्मल बिजनेस कॉम्बिनेशन लगाया, फिर बाद में क्या किया इसने वाई लिमिटेड को एक्स लिमिटेड में ट्रांसफर कर दिया। देखो एबीसी लिमिटेड ने वाई लिमिटेड को एक्स लिमिटेड में ट्रांसफर कर दिया। तो देखा जाए तो एबीसी लिमिटेड जो वाई लिमिटेड को कंट्रोल कर रहा है वो तो टेम्परेरी है, क्योंकि यहां पर लिखा हुआ है फर्स्ट अप्रैल को इसने क्या किया, वाई लिमिटेड को खरीदा और सेकंड अप्रैल को ट्रांसफर कर दिया एक्स लिमिटेड को। तो एक दिन के लिए वाई लिमिटेड को ही कंट्रोल कर रहा है, तो ये तो टेम्परेरी नेचर का हुआ ना। तो स्टैंडर्ड बोलता है ऐसे नहीं चलेगा। मतलब पता है, मैं आपको फिर से समझा रहा हूं मैंने करा क्या। एक सर्कल है जिसके अंदर एबीसी और एक्स लिमिटेड है, क्योंकि एबीसी एक्स को कंट्रोल करता है, तो ये दोनों एक ही एंटिटी हो गई। अब इसने क्या किया, फर्स्ट अप्रैल को वाई लिमिटेड को खरीदा, फर्स्ट अप्रैल को वाई लिमिटेड को खरीद लिया, ठीक है, चलो ठीक है, नॉर्मल ये बिजनेस कॉम्बिनेशन ही है क्योंकि एबीसी अलग है, वाई लिमिटेड अलग है, कॉमन कंट्रोल का मामला है नहीं, नॉर्मल बिजनेस कॉम्बिनेशन है। अब सेकंड अप्रैल को क्या किया, सेकंड अप्रैल को एबीसी ने क्या किया, एक्स लिमिटेड के अंदर वाई लिमिटेड को बेच दिया, ट्रांसफर कर दिया। तो देखा जाए तो जो एबीसी ने वाई लिमिटेड को पहले खरीदा फिर एक्स को ट्रांसफर किया एक दिन के बाद, ये तो टेम्परेरीली तो क्यों किया ऐसा, सीधा ही एक्स लिमिटेड के थ्रू खरीदवा, खरीदवा देता। तो स्टैंडर्ड यहां पर ये बोलना चाहता है कि एबीसी यहां पर बिजनेस कॉम्बिनेशन नहीं करेगा अकाउंटिंग।
ये माना जाएगा कि सीधा एक्स लिमिटेड ने ही वाई लिमिटेड को खरीदा है और यहाँ पर एक्स लिमिटेड को कॉमन कंट्रोल नहीं लगाना है, एक्स लिमिटेड सीधा नॉर्मल बिजनेस combination होगा। पर अदरवाइज अगर आप ऐसे सोचते तो आप पता है क्या सोचते, मतलब मतलब प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर, क्वेश्चन में प्रॉब्लम क्या है, एक सर्कल था जिसके अंदर एबीसी और एक्स था, एबीसी और एक्स था पहले से। अब वाई लिमिटेड को खरीद के वाई लिमिटेड को भी सर्कल के अंदर डाल दिया, वाई लिमिटेड को खरीद लिया। अब एबीसी, एक्स और वाई लिमिटेड तीनों ग्रुप मेंबर्स है। अब अगर एक्स वाई को खरीदेगा तो आप बोलोगे सर यहाँ पर एक्स और वाई के बीच में तो कॉमन कंट्रोल हो रहा है, पर ये चीज अलाउड नहीं है, क्योंकि ये वाई जो है ये यहाँ पर आया टेम्पररीली एबीसी के अंदर आया। ये मान लो शुरुआत से ही कि एबीसी ने कभी वाई लिमिटेड को खरीदा ही नहीं, सीधा मान लो सीधा एक्स ने ही वाई को खरीदा है, क्योंकि एबीसी ने जो वाई को खरीदा वो सिर्फ एक दिन के लिए खरीदा, वो टेम्पररी नेचर का, ट्रांजिटरी नेचर का है, वो अलाउड नहीं है। सीधा मानेंगे कि एक्स ने ही वाई को खरीदा है, मतलब वो कोई भी खरीदारी हो रही है एक या दो दिन के लिए, वो टेम्परेरी, उसे कंसीडर ही मत करो आप। सीधा ये मान लो कि एक्स ने ही वाई को खरीदा है, एबीसी ने कभी खरीदा ही नहीं। मतलब मान लो क्या हुआ, मैं आपको सिंपल सी बात एकदम अच्छे से समझा रहा हूँ। मान लो आप मेरे दोस्त हो, ठीक है, आप मेरे, हम दोनों भाई भाई है, हम दोनों भाई भाई है। मैंने क्या किया, एक लड़की पटाया, मैंने एक लड़की पटाया, एक दिन के लिए मैंने गर्लफ्रेंड बनाया, फिर उसको आपको सौंप दिया मैंने, समझ में आया? लड़की एक दिन के लिए पटाया, फिर उसको आपको सौंप दिया, तो वो मेरी गर्लफ्रेंड थी नहीं, मैं मानूँगा एक दिन के लिए बस आपके लिए पटाया देखा जाए तो, तो मैं ये मानूँगा नहीं कि वो मेरी कभी गर्लफ्रेंड थी, मैं मानूँगा वो सीधा आपकी गर्लफ्रेंड है, मैंने आपके लिए उसको पटाया था। तो मैं हट जाऊँगा सेट से, मैं बोलूँगा सीधा आप ही उसको एक्विजिशन करो, नॉर्मल एक्विजिशन, कॉमन कंट्रोल वगैरह कुछ नहीं है। मैं मानूँगा मेरे जीवन में वो कभी आई नहीं, है ना, वही वाला चीज़ यहाँ पर हो रहा है, क्योंकि वो मेरे जीवन में एक दिन के लिए उसका कोई महत्व नहीं है, सीधा वो आपके जीवन में ये मान लेंगे। डन, मैंने बस आपकी मदद की ऐसे मीडिएटर बन के। चलो, तो ये मैंने आपको पार्ट समझा दिया अच्छी तरीके से। अब मैं आपको कॉमन कंट्रोल का कोई क्वेश्चन होगा, कुछ अच्छा है क्वेश्चन, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। डीमर्जर का भी क्वेश्चन कराऊँगा आपको मैं, कॉमन कंट्रोल का भी, डीमर्जर मर्जर दोनों का एक ही क्वेश्चन कराऊँगा। मर्जर अलग चीज है, डीमर्जर अलग चीज है। चलिए इलस्ट्रेशन 38 देखते हैं, और ये क्वेश्चन मैं बता दूं दो बार पूछा जा चुका ऑलरेडी पहले, और ये आगे भी पूछा जा सकता है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। A X limited and B X limited amalgamated from first January 2002, यानी दो कंपनी थी, एक का नाम था ए एक्स लिमिटेड और दूसरी का नाम था बी एक्स लिमिटेड। अब दोनों कंपनी एमालगमेट हो गई और नई कंपनी फॉर्म हो गई ए बी एक्स लिमिटेड। यानी ये दोनों कंपनी देखा जाए तो लीगल एक्वायरी है, है ना, दोनों कंपनी ए एक्स और बी एक्स लिमिटेड क्या है, लीगल एक्वायरी है, और ये लीगल एक्वायरर हो गया। तो ए एस के हिसाब से पुराना बात करें तो पुराने ए एस में तो ये क्या होता था, ये एक्वायरर होता था, इन दोनों को पुल किया जाता था, है ना, बैलेंस शीट, है ना, इन दोनों का एसेट्स एंड लायबिलिटीज पुल किया जाता था। पर अब ind as में ऐसा नहीं होता है। ind as में हमें इसी दोनों, क्योंकि ये तो नई एंटिटी, इनका क्या अस्तित्व है, हमें इसी में देखना होता है कि ए एक्स एक्वायरर है कि बी एक्स एक्वायरर, हमें ये चेक करना होता है, है ना। अकाउंटिंग एक्वायरर कौन सा, अकाउंटिंग एक्वायरी कौन सा, इन दोनों में हमें वो चेक करना होता है। तो उसके लिए हमने कई सारे पॉइंट्स पढ़े थे ना कि हमने देखा था कि कौन मेजोरिटी वोटिंग रेट्स रखेगा आगे, ए एक्स रखेगा कि बी एक्स रखेगा, या लार्जेस्ट माइनॉरिटी वोटिंग रेट किसका है, या फिर साइज किसका बड़ा है, है ना, कौन, या फिर आपके जो मैनेजमेंट को कौन डोमिनेट करेगा, हमने देखा था, है ना, या फिर पावर किसके पास है अपॉइंट रिमूव वगैरह करने का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का, तो वो सारी चीज़ों को देखते थे। और प्रीमियम कौन दे रहा है, है ना, तो उन सारी चीज़ों को देख के हम डिटरमाइन कर सकते हैं कि कौन यहाँ पर एक्वायरर, या फिर अगर शेयर्स का इशू है तो हम देखेंगे कि किसके पास मेजोरिटी वोटिंग रेट रहेगा। तो उसके बेसिस में हमें ढूंढना पड़ेगा, हमें क्या करना पड़ेगा, ढूंढना पड़ेगा कि कौन अकाउंटिंग एक्वायरर है। अब आगे देखो ए एक्स और बी एक्स दोनों का बैलेंस शीट हमें दिया हुआ है, नीचे अदर इक्विटी, ये जो है ना अदर इक्विटी, इसका बाइफर्केशन भी हमें दिया हुआ है, general reserve, PL, investment allowance reserve, export profit reserve, दोनों का बाइफर्केशन दिया हुआ है। देखो three thousand fifty, twenty seven hundred है, ये रहा अदर इक्विटी का बाइफर्केशन। अब देखो आगे क्या लिखा हुआ है, ABX limited issued requisite number of shares to discharge the claim of the equity share holder. अब ABX, AX और BX को शेयर्स देगा ये बोला जा रहा है, तो लीगल एक्वायरर है ABX तो ऐसे भी। Also the new debentures were issued in exchange of the old series of both the companies. हमसे पूछा क्या गया है, prepare a note showing purchase consideration and discharge thereof and draft the balance sheet of ABX limited का बैलेंस शीट बनाना है। दो केस में बनाना है, एक एज्यूम करो कि दोनों एंटिटीज कॉमन कंट्रोल में। अच्छा, अगर दोनों एंटिटीज कॉमन कंट्रोल में तब तो आपको एक्वायरर एक्वायरी ढूंढने की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि दोनों के बैलेंस शीट को मिला तो डेट्स ऑल, बात खत्म। क्योंकि अगर कॉमन कंट्रोल का मामला होगा तो एक्वायरर एक्वायरी दोनों के carrying amount of assets and liabilities लेने, दोनों के अदर इक्विटी को भी मिला देना है, और जो आपका ओवरऑल शेयर कैपिटल लेगा वो दोनों में बंटवारा हो जाएगा। और दूसरे वाले में बोला पॉइंट नंबर बी में देखो, एज्यूम करो कि B X limited larger entity है और उसके मैनेजमेंट कंट्रोल करेंगे ABX को। तो सेकंड केस, दो केस में हमें सॉल्यूशन करना, दो अलग अलग सॉल्यूशन करना है। सेकंड केस में BX को बोला गया लार्जर एंटिटी, मतलब BX यहाँ पर एक्वायरर होगा, BX यहाँ पर क्या होगा, अकाउंटिंग एक्वायरर होगा। यानी सेकंड केस में ये बोलना चाहते हैं कि सेकंड केस में कॉमन कंट्रोल नहीं है, आप समझ लो। सेकंड केस में बोलना चाहते हैं कि BX को आप नॉन कॉमन कंट्रोल का केस नहीं है, BX आपका अकाउंटिंग एक्वायरर है और AX आपका अकाउंटिंग एक्वायरी होगा।
ठीक है। अब देखो fair value of net assets दिया हुआ है ए एक्स और बी एक्स का, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का दोनों का फेयर वैल्यू दिया हुआ है, इन्वेंट्री का दोनों का फेयर वैल्यू दिया हुआ है और बिजनेस का भी फेयर वैल्यू दिया हुआ है। मैं आपको बता दूं, अगर हम पहला केस करेंगे पॉइंट नंबर ए तो कोई जरूरत नहीं है फेयर वैल्यू का, क्योंकि मैंने कहा ना हम जब कॉमन कंट्रोल अकाउंटिंग करेंगे तो दोनों के मिला देंगे एसेट्स, कैरिंग अमाउंट ऑफ एसेट्स को। तो देखो पीपीएम कितना दिखाएंगे, दोनों का मिला के कितना हो रहा है सिक्सटीन थाउजेंड का हम पीपीए दिखा देंगे। इन्वेस्टमेंट दोनों का मिला के सिक्सटीन हंड्रेड हो रहा है वो दिखा देंगे कैरिंग अमाउंट पे। इन्वेंट्री दोनों का मिला के कितना हो रहा है फोर थाउजेंड हो रहा है, ये हम दिखा देंगे। ट्रेड रिसीवेबल्स फिफ्टी एट हंड्रेड हो रहा है दोनों का मिला के। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट दोनों का मिला के एट फिफ्टी हो रहा है, नहीं दोनों का प्लस कर दिया हमने, बस बात खत्म, है ना। और अगर मैं अदर इक्विटी की बात करूं तो मैंने कहा था ना कि दोनों का अदर इक्विटी भी मिला देंगे, ट्रांसफर और ट्रांसफर के जितने रिटेन अर्निंग है सब कुछ मिला देंगे, तो ये भी मिला दिया हमने। तो अदर इक्विटी भी फाइव सेवन फाइव जीरो आ जाएगा। इवन मैं बता रहा हूँ इक्विटी शेयर कैपिटल भी थर्टीन थाउजेंड ही रहेगा, six thousand plus seven thousand. हाँ बस फर्क इतना है कि इस थर्टीन थाउजेंड में से हम ए एक्स को कितना शेयर्स देंगे, बी एक्स को कितना शेयर्स देंगे, वो बस हमें निकालना है, क्योंकि रिक्विसाइड नंबर ऑफ शेयर्स दिया जाएगा, ये बोला गया क्वेश्चन में, A B X requisite number of shares देगा, तो मानेंगे ठीक है वो थर्टीन थाउजेंड का शेयर कैपिटल ही होगा, जो कि दोनों में बंटवारा हो जाएगा उनके रेशियो ऑफ नेट एसेट्स पे, है ना। तो सब कुछ टोटल कर दिया, देखो मैंने इधर भी ये सेवन थाउजेंड हो जाएगा टोटल में, इधर ये ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो जाएगा। तो कॉमन कंट्रोल में तो बैलेंस शीट बनाना चुटकियों का खेल है, दोनों के एसेट्स लायबिलिटीज इक्विटी सबको प्लस कर दो। तो वही चीज यहाँ पर देखो मैंने ऑलरेडी बना रखा, मैंने ये किया, देखो पीपी दोनों का कैरिंग अमाउंट प्लस कर दिया, इन्वेस्टमेंट दोनों का कैरिंग अमाउंट प्लस कर दिया, इन्वेंट्रीज भी प्लस कर दिया, ट्रेड रिसीवेबल सारे एसेट्स दोनों का प्लस करके मैंने वैल्यू निकाल लिया। इक्विटी एंड लायबिलिटी में बता रहा हूँ शेयर कैपिटल जो है ना ये वही का वही ले लेना थर्टीन थाउजेंड जो यहाँ पर है, है ना। ये देखो six thousand plus seven thousand thirteen thousand है ना, थर्टीन थाउजेंड है। और ये कैसे हुआ, ये thirteen hundred shares of rupees ten each होगा। अब मुद्दा ये है कि ये जो थर्टीन हंड्रेड शेयर्स है दोनों में कैसे बांटे, क्योंकि ये थर्टीन हंड्रेड शेयर्स टोटल रहेगा। अब ये कौन इशू करेगा, ए बी एक्स इशू करेगा। ये किसको किसको मिलेगा, ए एक्स और बी एक्स को मिलेगा, है ना। तो उनके नेट एसेट्स के हिसाब से दे देंगे। और मैं बता दूं सारी ये जो वैल्यूज है इन थाउजेंड्स है, क्योंकि बैलेंस शीट जो दिया हुआ है इन्होंने वैल्यूज वो थाउजेंड्स में दिया हुआ है, ट्रिपल जीरो में। ये देखो आप, डन। अब आगे हमने पूरा बैलेंस शीट बना लिया, ये भी हमने मिला दिया दोनों का, यानी जनरल रिजर्व भी दोनों का प्लस हो जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस दोनों का प्लस हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट अलाउंस रिजर्व दोनों का प्लस हो जाएगा, एक्सपोर्ट प्रॉफिट रिजर्व भी दोनों का प्लस हो जाएगा। ये देखो मैंने इसका नीचे बना के भी रखा है टेबल। अब नोट्स टू अकाउंट्स बनाओगे ना तो share capital total thirteen hundred shares और रुपीज टेन इज थर्टीन थाउजेंड होगा। अदर इक्विटी में देखो मैंने दोनों का प्लस करके दिखा दिया और फाइव सेवन फाइव जीरो आएगा, वही तो मैंने लिखा हुआ है।
ये रहा, ये दोनों मिला के फाइव सेवन फाइव जीरो होना है, यानी अदर इक्विटी ट्रांसफर है, ट्रांसफर ही दोनों का मिला दिया, बात खत्म। बोरोइंग्स दोनों का मिला दिया, ट्रेड पेबल्स दोनों का मिला दिया, बात खत्म। तो कुछ नहीं है क्वेश्चन में। कॉमन कंट्रोल में तो बैलेंस शीट बनाना बस प्लस करने का खेल है, ये तो हम, अ, क्लास फाइव सिक्स के स्टूडेंट होते तो भी कर लेते। अब हम ये देखेंगे कि नेट एसेट्स हमने कितना लिया ए एक्स और बी एक्स का। तो यहाँ पर नेट एसेट्स के time share capital other equity मत देखो, आप ये देखो कि ए एक्स का carrying amount of net assets कितना आया, बी एक्स का carrying amount of net assets कितना है। उसके लिए आप क्या करोगे, ये सारे एसेट्स दोनों के ले लेंगे, है ना। ये मैंने लिख लिया, देखो सबके कैरिंग अमाउंट ऑफ एसेट्स और जो लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी ये रहा, इक्विटी नहीं लेना, लाइबिलिटी दोनों का ले लिया। तो हमें पता चल गया कि नेट एसेट्स जो ए एक्स का आया है वो नाइन थाउजेंड फिफ्टी का है और बी एक्स का है नाइन्टी सेवन हंड्रेड। तो एक काम करेंगे, जो थर्टीन हंड्रेड शेयर्स इशू होगा ना इसी रेशियो में इशू कर देंगे। तो हमने जो थर्टीन हंड्रेड शेयर्स इशू करना है वो हम क्या करेंगे, इसी रेशियो में हम इशू कर देंगे। तो हमने क्या किया, देखो थर्टीन हंड्रेड शेयर्स को इनका जो शेयर होल्डिंग है नाइन थाउजेंड फिफ्टी और इधर नाइन्टी सेवन हंड्रेड, दोनों का मिला के वन एट सेवन फाइव जीरो होता है। उसी प्रो राटा नेट एसेट्स के प्रो राटा में हमने इनको शेयर्स एलोकेट कर दिया। तो इसको मिला six to seven shares of rupees ten each, यानी सिक्स टू सेवन जीरो हुआ, और इसका हुआ सिक्स सेवन थ्री जीरो, दोनों मिला के थर्टीन थाउजेंड हो जाएगा। यहाँ पर ए एक्स को कितना मिला, मैं यहाँ पर दिखा भी सकता हूँ, six two seven zero share capital है, ठीक है, और दूसरे वाले को मिला है सिक्स सेवन थ्री जीरो, थर्टीन थाउजेंड आ गया। तो कॉमन कंट्रोल में बिल्कुल सिंपल था, मर्जर करना है और कुछ नहीं, दोनों का एसेट्स लाइबिलिटी अदर इक्विटी सब मिला दो। बस शेयर कैपिटल का बंटवारा करने के लिए हमने नेट एसेट्स डिटरमाइन किया, और आप एग्जाम में दिखा देना तभी आपको नंबर मिलेंगे। ये नेट एसेट्स हमने डिटरमाइन किया, बात खत्म, है ना। और ये इसका ब्रेकअप दिखा दिया इसी प्रोराटा में। नोट्स टू अकाउंट्स आप आराम से बना लोगे। अदर इक्विटी वही ट्रांसफर और ट्रांसफर ही दोनों के सारे रिजर्व को हमने प्लस कर दिया और टोटल दिखा दिया, बात खत्म। अब यहाँ पर ये तो था हमारा कॉमन कंट्रोल का मामला। अब दूसरा वाला केस हम डिस्कस करेंगे जहां पर कॉमन कंट्रोल नहीं है। ये देखो यहां पर ये सेकंड केस हो गया। सेकंड केस में कॉमन कंट्रोल का मामला नहीं, तो सेकंड केस भी एकदम सिंपल है, टेंशन की कोई बात नहीं है। सेकंड केस में बी एक्स लार्जर एंटिटी, तो बी एक्स अकाउंटिंग एक्वायरर होगा। तो आप बताओ हम क्या करेंगे, क्या बी एक्स का हमें सारा share capital other equity liability asset सारा कैरिंग अमाउंट में लेना चाहिए? मैंने आपको समझाया था स्टेप वाइज कि एक्वायरर के सारे आइटम कैरिंग अमाउंट पे आएंगे, तो मैंने वही किया, एक्वायरर के सारे आइटम, सारे के सारे आइटम एक्वायरर के मैंने कैरिंग अमाउंट में डाल दिए, even share capital other equity भी मैंने लिया, सब कुछ मैंने कैरिंग अमाउंट में डाला, है ना। और कौन है एक्वायरर यहाँ पर, ध्यान से सुना, ये बी एक्स है, बी एक्स ये यहाँ पर अकाउंटिंग एक्वायरर है। तो seven thousand five hundred, five fifty two seven five zero, four thousand four hundred, ये सभी कुछ मैंने लिया यहाँ पर, देख सकते हो आप, सभी कुछ ये मैंने लिया। राइट साइड वाला जो है, राइट कॉलम वाला है ना, ये एक्वायरर ले लिया, seven thousand twenty seven hundred, four thousand fifteen hundred.
ये देखो सारा ले लिया। अब सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, एक्वायरी कौन है यहाँ पर, ए एक्स है। ए एक्स से सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू में लेना है। अगर फेयर वैल्यू दिया हुआ नहीं तो कैरिंग अमाउंट को फेयर वैल्यू मान लो। तो देखो फेयर वैल्यू यहाँ पर नीचे दो ही जन का दिया हुआ है, एक तो पीपी का दिया हुआ, ए एक्स का देखना, ए एक्स का ये रहा, पीपी का दिया हुआ 9500 फेयर वैल्यू, इन्वेंट्री का 1300 दिया हुआ है। तो आप ध्यान से सुन लो, पीपी का मैंने 9500 लिया, ये फेयर वैल्यू दिया हुआ था जो मैंने ले लिया, और इन्वेंट्री का भी फेयर वैल्यू दिया हुआ था जो मैंने ले लिया। अब बाकी का फेयर वैल्यू दिया हुआ नहीं तो मैं क्या करूंगा, बाकी का जो कैरिंग अमाउंट है उसी को फेयर वैल्यू मान लूंगा। यहाँ पर आप देखो इसका 9500 फेयर वैल्यू दिया हुआ था, मैंने ये वाला लिया, इसका भी इन्वेंट्री का भी फेयर वैल्यू 1300 दिया हुआ था, ले लिया। बाकी का जो कैरिंग अमाउंट है ना 1050, 1800, 450, वही ले लूंगा मैं, 1050, 1800, 450 देखो। और लाइबिलिटीज भी लेंगे, लाइबिलिटीज भी वही ले लेंगे, 3000, 1000। शेयर कैपिटल अदर इक्विटी तो नहीं लेते, कॉमन कंट्रोल में लेते थे, यहाँ पर तो लेंगे नहीं, तो यहाँ पर तो ये लेंगे नहीं, बस 3000 और 1000 ले लिया हमने। तो इससे मैंने 3000 1000 ले लिया, इससे मुझे पता चल जाएगा कि नेट एसेट्स मैंने कितना एक्वायर किया। तो देखो ये सारे एसेट्स मैंने लिए और ये लाइबिलिटी, मुझे इससे पता चल जाएगा कि नेट एसेट्स मैंने कितना एक्वायर किया। तो मैंने सारे एसेट्स और लाइबिलिटी को एडजस्ट किया, यानी प्लस माइनस किया, तो मेरा 10,100 का आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स आया। तो मुझे पता चला कि 10,100 का आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स मैंने लिया है। अब मैं पीसी कितना दूंगा, एनसीआई यहाँ पर है नहीं, है ना, क्योंकि पूरा का पूरा यहाँ पर मर्जर हो रहा है, एनसीआई यहाँ पर है नहीं। तो 10,100 का नेट एसेट्स, अब ये सारा प्लस और इन दोनों को माइनस करना, 10,100 का नेट एसेट्स आपने लिया। अब पीसी कितना दोगे, ऑब्वियसली बात है, क्वेश्चन ने बोला नहीं पीसी कितना देंगे, पर हम मानेंगे जो एएक्स का बिजनेस का फेयर वैल्यू वही पीसी देंगे। अब एएक्स लिमिटेड का बिजनेस का फेयर वैल्यू बता दिया 11,000, तो ऑब्वियसली बात है एएक्स अपना धंधा को तो 11,000 में बेचेगा, तो हम ये मानेंगे कि 11,000 ही इसका परचेज कंसीडरेशन होगा, जो कौन चुकाएगा, बीएक्स चुकाएगा। अब बीएक्स इसको किस फॉर्म में चुकाएगा, मानेंगे नंबर ऑफ शेयर्स, क्योंकि यहाँ पर ए बी एक्स भी रिक्विजिट नंबर ऑफ शेयर्स ही दे रहा है। तो हम ये एज्यूम कर लेंगे कि बी एक्स ए एक्स को शेयर्स देगा, क्योंकि बी एक्स यहाँ पर अकाउंटिंग एक्वायरर है। तो बी एक्स ए एक्स को कंसीडरेशन कितना देगा, सबसे पहले 11,000 देगा। अब 11,000 जो कंसीडरेशन देगा बी एक्स, वो किस फॉर्म में देगा, बी एक्स अपने शेयर्स देगा। तो हमें ये पता करना पड़ेगा कि बी एक्स का अपना एक शेयर का दाम कितना है, तभी तो पता चलेगा नंबर ऑफ शेयर्स कितना देगा। तो देखो बी एक्स का बिजनेस का फेयर वैल्यू 14,000 है, बी एक्स का एंटायर बिजनेस का फेयर वैल्यू जो है 14,000 है, और बी एक्स का नंबर ऑफ शेयर्स कितना है, 700 शेयर्स है ऑफ रुपीज 10 ईच, क्योंकि 7,000 लिखा हुआ है ना शेयर कैपिटल, तो 700 शेयर्स ऑफ रुपीज 10 ईच है, यानी इसका बिजनेस का फेयर वैल्यू 14,000 है, नंबर ऑफ शेयर 700 है, यानी एक शेयर का फेयर वैल्यू 20 रुपीज।
मतलब आप हो बी एक्स अकाउंटिंग एक्वायरर, मैं हूं ए एक्स, आप मुझे इलेवन थाउजेंड रुपीज कंसीडरेशन दोगे जो मेरा बिजनेस का फेयर वैल्यू है, किस फॉर्म में दोगे? आपके शेयर्स। अब आपका बिजनेस का फेयर वैल्यू फोर्टीन थाउजेंड है, आपके टोटल नंबर ऑफ शेयर्स है सेवन हंड्रेड, तो एक शेयर का आपका ट्वेंटी रुपीज हुआ। तो आप मुझे जो इलेवन थाउजेंड कंसीडरेशन दोगे in the form of shares, और एक शेयर का दाम ट्वेंटी है, तो मतलब फाइव फिफ्टी शेयर्स दोगे एट रुपीज ट्वेंटी करके, तो उसका दस रुपया शेयर कैपिटल में चला जाएगा, दस रुपया सिक्योरिटीज प्रीमियम में चला जाएगा। तो पता चल गया कि फाइव फिफ्टी शेयर्स दिया जाएगा। ये देखो मैंने यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है इसको, देखिए यहाँ पर फेयर वैल्यू बिजनेस फोर्टीन थाउजेंड है, नंबर ऑफ शेयर्स सेवन हंड्रेड है बी का, बी एक्स का, तो आपका पर शेयर फेयर वैल्यू आ जाएगा कितना, ट्वेंटी पर शेयर। अब नंबर ऑफ शेयर्स कितना दिया जाएगा, इलेवन थाउजेंड उनको पीसी देना है और ट्वेंटी रुपीज हमारा एक शेयर का दाम है, तो फाइव फिफ्टी शेयर्स हम उनको देंगे। अब five fifty into ten, fifty five hundred का शेयर कैपिटल है और फिफ्टी फाइव हंड्रेड का सिक्योरिटीज प्रीमियम। तो अब देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर टेन थाउजेंड वन हंड्रेड का हमने नेट एसेट्स लिया है। अब इनको हम पीसी देंगे कितना, पीसी हम इनको देंगे इलेवन थाउजेंड जो इनका फेयर वैल्यू बिजनेस है। किस फॉर्म में, शेयर कैपिटल फिफ्टी फाइव हंड्रेड का होगा, सिक्योरिटीज प्रीमियम फिफ्टी फाइव हंड्रेड का होगा, यानी इलेवन थाउजेंड का पीसी दे रहे हैं। तो अब बताओ गुडविल कितना होगा। मैंने टेन थाउजेंड वन हंड्रेड का नेट एसेट्स डाल दिया, इलेवन थाउजेंड पीसी दिखा दिया, तो बच्चा कितना नाइन हंड्रेड ज्यादा दिया ना नेट एसेट्स के ऊपर, तो वो नाइन हंड्रेड क्या होगा, गुडविल होगा। तो नाइन हंड्रेड का हम क्या दिखा देंगे, गुडविल दिखा देंगे। इसको मैं एक काम करता हूँ, एसेट्स को मिटा देता हूँ, इधर ऊपर लिख देता हूँ गुडविल। गुडविल आएगा नाइन हंड्रेड। कैसे आया, आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स हमने एक्वायर किया टेन थाउजेंड वन हंड्रेड का और इलेवन थाउजेंड का हम पीसी दे रहे हैं, तो जितना एक्सेस दे रहे हैं नाइन हंड्रेड वो हमारा गुडविल हो गया। नाइन हंड्रेड का मैंने गुडविल दिखा दिया, बात खत्म। देखो मैंने छोटा सा बैलेंस शीट भी बनाया आपको समझाने के लिए। अल्टीमेटली हम क्या करें, ए बी ए एक्स का हम टेन थाउजेंड वन हंड्रेड का नेट एसेट्स ले रहे हैं, उनको पीसी दे रहे हैं हम इलेवन थाउजेंड जो उनका fair value business in the form of shares है ना, इलेवन थाउजेंड दे रहे हैं। अब डिफरेंस जो है वो गुडविल हो गया। तो यही तो मैंने बैलेंस शीट में बिठाया, मैंने आईने पहले तोड़ के दिखा दिया सारा, है ना, और मैंने फिर पीसी डाल दिया इलेवन हंड्रेड का और फिर डिफरेंस मैंने नाइन हंड्रेड का गुडविल दिखा दिया। तो कितना सिंपल है बैलेंस शीट बनाना, सोचो ना आप, बस तोड़ा हुआ नहीं तो, तो छोटा सा बैलेंस शीट बनता। पहले एक्वायरर बी एक्स का पूरा बैलेंस शीट बना लो, सारे आइटम्स डाल दो। अब ए एक्स का एसेट्स लायबिलिटीज फेयर वैल्यू में डाला टेन थाउजेंड वन हंड्रेड, पीसी दिया इलेवन थाउजेंड का, नाइन हंड्रेड का डिफरेंस गुडविल दिखा दिया, तो बैलेंस शीट तो झक मार के भी मैच होगा, किसी भी हालत में मैच होगा, ये समझो आप। तो कितना इजी हो गया हमारे लिए। और इसका वर्किंग थोड़ा बहुत मैंने यहाँ पर लिखा वो आप डाल देना। देखो शेयर कैपिटल मैंने दिखा दिया, जो हमारा खुद का सेवन हंड्रेड शेयर्स था हमने उनको फाइव फिफ्टी शेयर्स दिए, तो ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो गया।
ये देखो हमारा खुद का सेवन हंड्रेड शेयर्स था, उनको फाइव फिफ्टी शेयर्स दे दिया हमने, तो ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड का शेयर कैपिटल है। अदर इक्विटी में इस बार दोनों का मत मिला देना क्योंकि कॉमन कंट्रोल नहीं है। अदर इक्विटी में हम एक्वायरी का इक्विटी से हमें मतलब नहीं है, हमें अपने ही इक्विटी से मतलब होता है। तो हमने सारा बी एक्स का लिया, ये सारे किसके पता है, ये सारा बी एक्स का लिया हुआ है, और ये भी बी एक्स का ही है सिक्योरिटीज प्रीमियम, जो शेयर इशू किया ना, तो जो सिक्योरिटीज प्रीमियम आया फिफ्टी फाइव हंड्रेड, ये देखो ये पहले ट्वेंटी सेवन हंड्रेड का ब्रेकअप दिखा दिया हमने, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड का ब्रेकअप दिखा दिया, और जो फिर आपका फिफ्टी फाइव हंड्रेड का सिक्योरिटीज प्रीमियम है ये मैंने दिखा दिया आपका आ गया। तो ये वर्किंग का बस आपको दिखाना है। तो देखो ना क्वेश्चन कितना सिंपल है, क्वेश्चन बिल्कुल भी टफ नहीं है, और ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, आप आराम से प्रैक्टिस कर लोगे हो जाएगा। एक कॉमन कंट्रोल का मामला में सब मिला दो, बात खत्म। और सेकंड वाले केस में एक्वायरर कौन है, बी एक्स का पूरा आइटम डाल दो, एक्वायरी कौन है, ए एक्स, उसके एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को डाल दिया फेयर वैल्यू में, टेन थाउजेंड वन हंड्रेड हुआ, पीसी दिया इलेवन थाउजेंड और गुडविल नाइन हंड्रेड का हो गया। सोचो रिवीजन वीडियो में भी बार बार रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में घुस जाए, एकदम छप जाए आपके दिमाग में, और एग्जाम में अगर क्वेश्चन है तो सिक्सटीन मार्क्स पूरा का पूरा आप सिक्योर कर लो। इसलिए मैं एफर्ट देता हूँ, थोड़ा सा बार बार रिपीट कर देता हूँ, इसलिए थोड़ा वीडियो लंबा हो जाता है, बट वो आपके दिमाग में छप जाएगा बार बार कहने से, और वो आपके अच्छे के लिए मैं करता हूँ। अगर आपको पसंद नहीं आता है बार बार रिपीट करना तो मुझे बता देना, आगे से मैं रिपीट नहीं करूंगा, पर मैं शायद आप लोग के अच्छे के लिए रिपीट करता हूँ बार बार। चलो तो ये क्वेश्चन हमने कर लिया। अब हम नेक्स्ट कोई क्वेश्चन देखते हैं, करेंगे हम, जो कि डीमर्जर का मैं क्वेश्चन एक करवाऊंगा। मर्जर का तो मैंने क्वेश्चन, सॉरी मर्जर का क्वेश्चन कॉमन कंट्रोल का मैंने करवा दिया, प्राय मैंने सारे अच्छे क्वेश्चन आपको करवा दिया। आपको मैं एक बात बता दूं, टी वाई के का क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है और थर्टीन है, ये दोनों का सेपरेट वीडियो आपको यूट्यूब में मिल जाएगा, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वो मैं भी कराऊंगा नहीं, तो उसके चक्कर में एक एक घंटा बर्बाद हो जाएगा, है ना, तो वो मैं करवाऊंगा नहीं। या फिर हमारा जो आ, सारे ऑल बिग क्वेश्चन का वीडियो है ना, उसमें भी वो क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मैंने सारा करवा दिया मेन में, ठीक है। बस एक टीवाई के क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और थर्टीन वो बहुत ज़्यादा ही बड़ा है, तो वो अभी करवाने का सेंस नहीं बनता इस वीडियो में। अदरवाइज बाकी सारे बड़े क्वेश्चन मैंने करवा दिया आपको। और एक क्वेश्चन है जो इंपॉर्टेंट लगता है मुझे, वो करवा दूंगा, तो फिर सारे बड़े क्वेश्चंस आपके कवर हो जाएंगे इसी वीडियो में। तो सोचो ना, इस वीडियो के अंदर हमने कंसेप्ट प्लस क्वेश्चन दोनों हमने कवर कर लिया इस वीडियो के अंदर। एक बार रुक जाओ, मैं देख लेता हूँ कौन सा मुझे करवाना था। यस, मुझे करवाना है आपको ये वाला करवा देता हूँ, इलस्ट्रेशन थर्टी सिक्स करवाऊंगा आपको मैं। ये डिमर्जर है, डिमर्जर में देखो कहानी थोड़ी सी अलग होती है, मर्जर में कहानी, अभी तक हमने डिमर्जर का एक भी क्वेश्चन नहीं किया, ये आप ध्यान में रखना। तो डिमर्जर में कहानी थोड़ी सी अलग होगी, मैं अच्छे से करवा दूंगा ये क्वेश्चन आपको, थोड़ी सी कहानी अलग होगी।
इलस्ट्रेशन 36 स्टार्ट करते हैं। Illustration 36, Enterprise Limited has two division, laptop and mobile. Division laptop has been making constant profits while division mobile has been invariably suffering losses. यानी एक ही कंपनी है जिसका नाम है एंटरप्राइज लिमिटेड, उसके दो डिवीजन है। मान लो दो फ्लोर, एक, एक ही बिल्डिंग में दो डिवीजन, एक फर्स्ट फ्लोर में मान लो लैपटॉप का काम होता है, सेकंड फ्लोर पे मोबाइल का काम होता है। कंपनी एक ही है, इसलिए टोटल वैल्यू ही हमें लेना है। हालांकि इन्होंने डिवीजन वाइज हमें बता दिया, अब इसको ऐसे समझ सकते हो जैसे मैं pratik Jagati एक ही हूँ, मेरी कंपनी एक ही है, मैं दो सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ ना, fr और एसएफएम। तो मान लो अभी मेरी कंपनी का नाम है जगाती लिमिटेड, तो जगाती लिमिटेड के अंदर ही fr और एसएफएम दोनों चलते हैं। अब मैंने क्या सोचा कि एसएफएम को मैं स्प्लिट करके दूसरी कंपनी बना देता हूँ, तो दूसरी कंपनी मैंने मान लो जेडी नाम रख दिया, जेडी लिमिटेड। तो अलग कंपनी के अंदर मैंने क्या किया, एसएफएम को डाल दिया। तो अब क्या मालिक कौन, अगर ऐसे इंडिविजुअल देखो तो मैं ही मालिक हूँ, जो जगाती लिमिटेड का मालिक है वही जेडी लिमिटेड का मालिक होगा, बस कंपनी स्प्लिट करके दो बना दिया हमने। तो वही यहाँ पर हो रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है, डिमर्जर इसी को कहते हैं। डिमर्जर का मतलब एक कंपनी के अंदर जहां दो डिवीजन थे, हमने उसमें से एक डिवीजन मोबाइल डिवीजन को निकाल के उसको एक नई कंपनी फॉर्म करके उसके अंदर डाल दिया, डेट is called demerger. यानी डिमर्जर से कभी फायदा वगैरह नहीं होता है, बस दो डिवीजन दो सेपरेट कंपनी में बन जाती है, बस यही होता है, स्प्लिट होता है, है ना। जैसे कितने बार आप देखना भाई भाई का धंधा चल रहा है, एक ही कंपनी है, तो एक ही कंपनी उन्होंने बोला चलो ठीक है हमें ना दो स्प्लिट कर देते हैं। तो यहाँ पर तो ऐसा भी नहीं, यहाँ पर तो मालिक एक ही रहेगा, बस कंपनी दो अलग अलग हो जाएगी। तो देखो डिवीजन मोबाइल जो है along with its assets and liabilities was sold for rupees 25 crore to Turn Around Limited. और ये टर्न अराउंड लिमिटेड एक नई कंपनी इन्होंने खुद फॉर्म किया। यानी एंटरप्राइज लिमिटेड ने क्या किया, एक कंपनी फॉर्म किया नया टर्न अराउंड, और उसमें मोबाइल डिवीजन के सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज डाल दी, स्प्लिट कर दिया, जिसे हम डिमर्जर कहते हैं। आगे अब जो नई कंपनी वो क्या करेगी, एग्जिस्टिंग जो शेयर होल्डर है ना एंटरप्राइज लिमिटेड के, उनको ही 1 करोड़ इक्विटी शेयर्स दे देगी और rupees 10 each at a premium of rupees 15 percent to the members of Enterprise Limited. देखो जो एंटरप्राइज लिमिटेड के मालिक लोग हैं, मेंबर्स है, उनको ही शेयर्स दे दिया जाएगा। आगे क्या लिखा हुआ है, one of the members of Enterprise Limited was holding 52% share holding of the company. यानी एंटरप्राइज लिमिटेड का एक मेंबर है जो अकेले 52% होल्ड करता है, तो वो अकेला मेंबर जो वो कंट्रोल भी लेके रखा हुआ है। तो मैं इसको इस तरीके से समझाता हूँ। देखो एंटरप्राइज लिमिटेड है, मान लो इसके चार शेयर होल्डर है ए बी सी डी, और भी बहुत सारे शेयर होल्डर है अदर्स में डाल दिया मैंने। ए 52% होल्ड करता है, बी 10%, सी 15%, डी 5% और बाकी बहुत सारे रिमेनिंग शेयर होल्डर है जो 18% होल्ड करते हैं। अब इसमें कंट्रोल किसके पास है, ए के पास कंट्रोल है। यहाँ पर ए कंट्रोल करता है एंटरप्राइज लिमिटेड। अब क्या हुआ, इसमें से एक डिवीजन निकाला गया और वो टर्न अराउंड में डाल दिया। तो टर्न अराउंड जब शेयर होल्डर जब टर्न अराउंड 1 करोड़ शेयर इशू करेगा ना, यहाँ पर बोला गया वन करोड़ शेयर्स ये देगा तो किसको कितना देगा, ए को पॉइंट फाइव टू करोड़ देगा, इसको पॉइंट वन जीरो करोड़ देगा, इसको पॉइंट वन फाइव करोड़ देगा, इसको पॉइंट जीरो फाइव करोड़ देगा, इसको पॉइंट वन एट करोड़ देगा। तो उसी प्रोपोर्शन में, जिस प्रोपोर्शन में इनका यहाँ होल्डिंग है उसी प्रोपोर्शन में यहाँ इनका होल्डिंग होगा। तो देखो ना, ए अकेला इंडिविजुअल यही एंटरप्राइज लिमिटेड को कंट्रोल करता है और यही आगे जाके टर्न अराउंड को कंट्रोल करेगा। तो देखा जाए तो यहाँ पर कॉमन कंट्रोल का मामला है, क्योंकि एक मेंबर अकेला 52% इंटरेस्ट होल्ड कर रहा है, तो इसी ने ये खेल रचा होगा, इसी ने एक नया कंपनी टर्न अराउंड बनाया और उसमें डिवीजन मोबाइल को स्प्लिट कर दिया। हालांकि कंपनी एक ही, बस उसको स्प्लिट किया गया। तो ये कॉमन कंट्रोल का मामला है, लेकिन कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन ये डिमर्जर है, यानी यहाँ पर मर्जर नहीं हो रहा है, यहाँ पर डिमर्जर हो रहा है। और मैं डिफरेंस बताऊं क्या है मर्जर और डिमर्जर में। मर्जर में हम क्या करते थे, सारे एसेट्स को मिला देते थे, ए लिमिटेड का बी लिमिटेड का एसेट्स मिला दिया, लाइबिलिटी मिला दिया, सब मिला देते थे, इवन अदर इक्विटी को भी मिला देते थे। पर यहाँ थोड़े ना मिला सकती है, तो डिमर्जर हो रहा है। अब यहाँ पर कितने बच्चों का सवाल आता है, सर यहाँ पर भी आपने अदर इक्विटी वगैरह को प्लस क्यों नहीं किया, दोनों का मिलाया क्यों नहीं यहाँ पर? अरे भाई यहाँ पर मर्जर नहीं हो रहा है, डीमर्जर है, तो कैसे मिलाएंगे हम यहाँ पर, है ना। एक कंपनी तो निकल के जा रही है, तो वो जो जाएगी तो वो अपना वो लेके जाएगी जो भी सामान है, तो यहाँ पर डीमर्जर होने वाला है। तो यहाँ पर हम कैसे डीमर्जर करेंगे, ध्यान रहे डीमर्जर हम करेंगे तो हम सारे कैरिंग अमाउंट के हिसाब से डीमर्जर होगा और कोई गुडविल दिखाया नहीं जाएगा। सबसे पहले मैं क्या करूंगा पता है, मैं एक बैलेंस शीट बनाऊंगा पूरा एंटायर एंटरप्राइज लिमिटेड के, जिसके पीपी कितना है, नेट वाला ले लेंगे, नेट वाला ये रहा नेट पीपी, डेप्रिसिएशन के बाद इफेक्ट जो आएगा नेट पीपी, नेट पीपी कितना 125 करोड़ का है, करंट एसेट 700 करोड़ का है। तो मैंने देखो वो यहाँ पर देख लिया, मैंने कहा पीपी 125 करोड़ का है, करंट एसेट 700 करोड़ का, टोटल दोनों डिवीजन मिला के टोटल है ये, ये टोटल मैंने लिख दिया। फिर इसके अलावा आप देखो यहाँ पर करंट लाइबिलिटी 425 का है, ये तो नेट करंट एसेट जरूरत नहीं है, करंट लाइबिलिटी 425 करोड़ का है और लोन फंड टोटल 300 करोड़ का है। तो देखो करंट लाइबिलिटी 425, लोन 300 का यहाँ पर डाल दिया मैंने। और इसके अलावा शेयर कैपिटल 25 का, सरप्लस 75 का। मैं ये फिगर नहीं ले रहा, मैं टोटल ले रहा हूँ पूरे एंटरप्राइज लिमिटेड का बैलेंस शीट, इससे मैंने बना लिया। तो देखो मैंने एज इट इज हूबहू फिगर लिखा है, share capital 25, other equity 75 जो है ये रहा, ये देखो ये, ये तो टोटल है, इसका कोई काम नहीं है, जो टोटल है उसको मैं कट कर देता हूँ। ये तो टोटल है, ये मैंने ले लिया, ये भी टोटल है, है ना। ये नेट करंट एसेट्स भी कोई काम का नहीं है, ये तो नेट करके current assets minus current liability से निकाला, ये हमने ले लिया, ये हमने ले लिया, net property plant and equipment ले लिया, ये दोनों लेना नहीं क्योंकि ग्रॉस माइनस डेप्रिसिएशन है। तो देखो इससे मैंने बैलेंस शीट बना लिया, हूबहू मेरा बैलेंस शीट बन गया। अब मैं क्या करूंगा पता है, अब ये जो आइटम है वैल्यूज, ये जो एसेट्स एंड लाइबिलिटीज के वैल्यू ये दोनों डिवीजन का मिला के, लैपटॉप और मोबाइल दोनों डिवीजन का मिला के, इसमें से मैं क्या करूंगा, अब जबकि मैं मोबाइल डिवीजन बेच दे रहा हूं तो मोबाइल डिवीजन का एसेट्स एंड लाइबिलिटीज इसमें से निकल के टर्न अराउंड में चला जाएगा। तो मोबाइल डिवीजन की जो भी एसेट्स एंड लाइबिलिटीज है वो मुझे निकाल देना है। देखो मोबाइल डिवीजन का पीपी कितने का, हंड्रेड का निकाल दूंगा, करंट एसेट्स फाइव हंड्रेड का निकाल दूंगा। तो मैं यहाँ से मोबाइल डिवीजन को जो हंड्रेड का पीपी है और करंट एसेट जो फाइव हंड्रेड का है ये यहाँ से निकाल के यहाँ पर आ जाएगा। यानी देखो यहाँ से माइनस हुआ और यहाँ पर टर्न अराउंड को मिल गया, ये तो इनका चला गया, टर्न अराउंड को मिल गया। इसके अलावा लाइबिलिटी अगर हम देखें तो देखो लोन फंड पूरा का पूरा तीन सौ मोबाइल डिवीजन का ही है, और आपका करंट लाइबिलिटी अगर देखेंगे फोर हंड्रेड मोबाइल डिवीजन का है। तो देखो लोन फंड लोन फंड पूरा का पूरा माइनस हो जाएगा और इसको मिल जाएगा। करंट लाइबिलिटी फोर हंड्रेड का मोबाइल डिवीजन का है, यहाँ पर माइनस होगा, यहाँ पर इसको मिल जाएगा। तो अब मेरी बात सुनो, अब मेरी बात सुनो, इसका एंटरप्राइज लिमिटेड का हुआ क्या, इसके सिक्स हंड्रेड के एसेट्स गए और सेवन हंड्रेड का लाइबिलिटी गया। क्या इसको बदले में कोई कंसीडरेशन मिला? नहीं। आप बोलो सर दे रहे हैं ना कंसीडरेशन वन करोड़, शेयर्स दे रहे हैं ना वन करोड़ कंसीडरेशन, ये जो टर्न अराउंड है ये कंसीडरेशन दे तो रहा है। मेरी बात सुनो, ये कंसीडरेशन जो टर्न अराउंड दे रहा है ये एंटरप्राइज लिमिटेड को नहीं दे रहा है, उसके शेयर होल्डर को दे रहा है। समझ में आया? एंटरप्राइज लिमिटेड को नहीं मिलेगा, जो एंटरप्राइज लिमिटेड के मालिक लोग हैं शेयर होल्डर उसको मिलेगा ना। अब मान लो फॉर एग्जाम्पल प्रतीक, प्रियंका, ऋषभ, अंकित, इन लोग बहुत जन एंटरप्राइज लिमिटेड के शेयर होल्ड करते थे। अब टर्न अराउंड एक नया कंपनी बनेगा तो वो मोबाइल डिवीजन के सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज लेके जाएगा, तो उसके जो भी शेयर्स पैसे होंगे वो तो उनके मेंबर को देगा, कंपनी को थोड़े ना देगा। कंपनी तो स्प्लिट हो रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये समझना कि एंटरप्राइज लिमिटेड को कोई कंसिडरेशन नहीं मिल रहा, उसके मेंबर्स को मिलेगा। तो इनका हुआ क्या, इनका सिक्स हंड्रेड का एसेट गया तो सेवन हंड्रेड का लाइबिलिटी का, इसका तो फायदा हो गया मेरे भाई। जितना का एसेट गया उससे ज्यादा का लाइबिलिटी चला गया। सिक्स हंड्रेड का एसेट गया तो ज्यादा लाइबिलिटी डिस्चार्ज किया इन्होंने, इनका तो हंड्रेड का फायदा हुआ क्योंकि नेट एसेट पे माइनस हंड्रेड का इसका फायदा हो गया हंड्रेड का। तो जो फायदा हो गया हंड्रेड का वो यहाँ पर सरप्लस दिखा देंगे हंड्रेड अदर इक्विटी में, और इनका बैलेंस शीट क्लोज हो जाएगा। ये आएगा ट्वेंटी फाइव, ये आएगा टू हंड्रेड, दोनों मिला के हो जाएगा कितना टू ट्वेंटी फाइव, और इधर शेयर कैपिटल भी ट्वेंटी फाइव का ट्वेंटी फाइव ही रहेगा, वन सेवेंटी फाइव का other equity loan fund zero हो जाएगा और ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ये भी आपका टू ट्वेंटी फाइव हो गया। तो देखो दोनों साइड मैच हो रहा है, इनका बैलेंस शीट तो मैच, किस्सा खत्म, इनका किस्सा खत्म। अब टर्न अराउंड की बारी आती है। टर्न अराउंड क्या कर रहा है, इसको ये एसेट्स मिले है ना, सॉरी गलती से मैंने फाइव हंड्रेड लिख दिया, ये हंड्रेड, ये भी मैंने गलती से गलत लिख दिया मैंने, माफ करना। हंड्रेड मिला ना, हंड्रेड मिला और इधर फाइव हंड्रेड मिला, लिखने में गलती हो गई। तो हंड्रेड मिला और इधर ये फाइव हंड्रेड मिला, मेरे से मिस्टेक हो गया लिखने में। तो देखो सिक्स हंड्रेड का इसको एसेट मिला, सेवन हंड्रेड का लाइबिलिटी मिला, ऊपर से इसने कंसीडरेशन भी दे दिया कितने का, इसने वन करोड़ शेयर्स दिए और रुपीज टेन ईच, और जबकि हमने देखा है कि कॉमन कंट्रोल के मामले में नॉमिनल वैल्यू में शेयर इशू होता है तो प्रीमियम को हमें इग्नोर करना चाहिए। तो हम ये बोलेंगे कि वन करोड़ शेयर्स दिया जा रहा है, फेस वैल्यू टेन है तो टेन करोड़ का ये पीसी दे रहा है, तो टेन करोड़ इसका शेयर कैपिटल में चला जाएगा। तो अब मेरी बात सुनो, इसका हो क्या रहा है, देखो इसका नेट एसेट्स आया, आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स अगर मैं बात करूँ उसको कितना मिला टर्न अराउंड को, सिक्स हंड्रेड का एसेट मिला तो सेवन हंड्रेड का लाइबिलिटी मिला, तो माइनस हंड्रेड का नेट एसेट मिला। और इसने पीसी भी ऊपर से टेन का दे दिया तो इसका तो डबल लॉस, एक तो इसको नेट पे लाइबिलिटी मिला हंड्रेड करोड़ का और ऊपर से इसने टेन का पीसी भी दे दिया, तो इसका नो लॉस कितने का हुआ, हंड्रेड टेन करोड़ का। आप बोलोगे गुडविल दिखा दे, नहीं दिखा सकते, कॉमन कंट्रोल का मामला है, आप गुडविल नहीं दिखाओगे, आप हंड्रेड टेन करोड़ का नेगेटिव कैपिटल रिजर्व दिखा दोगे, हंड्रेड टेन का, बात खत्म, आपका इधर भी बैलेंस शीट मैच करेगा। ये देखो सिक्स हंड्रेड हुआ और इधर भी आपका सिक्स हंड्रेड ही होगा, इधर भी सिक्स हंड्रेड होगा, बात खत्म। लेकिन मैं आपको बता दूं आईसीएआई ने यहाँ पर गड़बड़ किया, उन्होंने क्या किया पता है, उन्होंने ऐसा नहीं किया, उन्होंने क्या किया मैं आपको बता देता हूँ, उन्होंने ये सिक्योरिटीज प्रीमियम को भी कंसिडर किया। तो आईसीएआई के हिसाब से पीसी दिया गया कितने का पता है, one crore shares of rupees ten each at a premium of rupees fifteen, यानी दस रुपया का मैं प्रीमियम भी पंद्रह रुपया, यानी टोटल पच्चीस करोड़ इन्होंने पीसी माना है, ट्वेंटी फाइव करोड़ इन्होंने पीसी माना माना है, जिसमें से टेन करोड़ का शेयर कैपिटल है और फिफ्टीन करोड़ का क्या होगा, सिक्योरिटीज प्रीमियम होगा। तो अगर हम आईसीएआई के हिसाब से हम पूरा ले ट्वेंटी फाइव करोड़, तो हम ये बोलेंगे कि देखो इनका सिक्स हंड्रेड का एसेट आया, सेवन हंड्रेड का लाइबिलिटी आया, तो आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स इनको कितने का आया, हंड्रेड करोड़ का नेट लाइबिलिटी इनको मिला। और ये पीसी दे दे रहे, पीसी कितना दे दे रहे, टेन करोड़ का तो ये दे दे रहे शेयर कैपिटल, और फिफ्टीन का इनका आ गया सिक्योरिटीज प्रीमियम। तो ट्वेंटी फाइव का अगर ये पीसी दे देंगे तो इनका ओवरऑल लॉस तो वन ट्वेंटी फाइव का आ जाएगा। ओवरऑल लॉस कितने का आ गया, क्योंकि नेट लाइबिलिटी लिया हंड्रेड का और ट्वेंटी फाइव पीसी दे दिया, तो ओवरऑल नुकसान वन ट्वेंटी फाइव। ये गुडविल तो दिखा नहीं सकते हम, कैपिटल रिजर्व में दिखाएंगे तो माइनस वन ट्वेंटी फाइव में दिखाएंगे। तो अभी भी इनका नेट पे वही आएगा, फिफ्टीन माइनस वन ट्वेंटी फाइव कितना आएगा, हंड्रेड टेन ही आएगा, जो मैंने पहले लिखा था, बस लिखने का स्टाइल थोड़ा सा अलग हो जाए। तो यहाँ पर आप देखो आईसीएआई के हिसाब से अगर मैं आपको बताऊं तो इनकी एंट्रीज क्या होगी, ये देखो यहाँ पर एंट्रीज मैंने यहाँ पर लिख रखा हुआ है, मैं फिर से आपको लिखा देता हूँ। इन्होंने पीपी एंड करंट एसेट्स मिला के सिक्स हंड्रेड का इन्होंने एसेट लिया और लाइबिलिटी इनको सेवन हंड्रेड का मिला, तो नेट एसेट्स इनके पास माइनस हंड्रेड का आया। अब इन्होंने क्या किया, परचेज कंसीडरेशन जो दिया शेयर कैपिटल और सिक्योरिटीज प्रीमियम कितने का दिया, शेयर कैपिटल टेन का, सिक्योरिटीज प्रीमियम फिफ्टीन का, ट्वेंटी फाइव का पीसी दिया, तो इनका कैपिटल रिजर्व कितने का आएगा, कैपिटल रिजर्व इनका डेबिट में आएगा क्योंकि गुडविल दिखा नहीं सकते हम, तो यहाँ पर डेबिट में कैपिटल रिजर्व आएगा हंड्रेड टेन का।
रुक जाओ, सॉरी कैपिटल रिजर्व इनका हंड्रेड टेन ही हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का आएगा ना, वन ट्वेंटी फाइव का इनका कैपिटल रिजर्व आ रहा है, आप देख सकते हो। हाँ परफेक्ट। तो कैपिटल रिजर्व वन ट्वेंटी फाइव का आया इनका, और वही तो मैंने यहाँ पर लिखा, ये देखो सिक्योरिटीज प्रीमियम फिफ्टीन था, कैपिटल रिजर्व वन ट्वेंटी फाइव का आ गया क्योंकि वन ट्वेंटी फाइव का नुकसान है। तो वही अब यहाँ पर आप इसको नोट्स टू अकाउंट्स में जब आप दिखाओगे तो आपको ये दिखाना पड़ेगा, एक तो जो आपने सिक्योरिटीज प्रीमियम पंद्रह का है ये रहा, ये आपने दिखाया, और कैपिटल रिजर्व वन ट्वेंटी फाइव का ये आपने दिखा देंगे अलग से। ये दोनों मैंने नोट्स टू अकाउंट्स में दिखा। अल्टीमेटली मेरा हंड्रेड टेन ही नेगेटिव होगा, ये मुझे बस आपको समझाना है। अदरवाइज आप डायरेक्टली भी एग्जाम में कर सकते हो, हंड्रेड टेन लिख सकते हो, पर क्या पता नंबर देना दे, तो अब आईसीए के हिसाब से इसको अदर इक्विटी में दिखाना। फिफ्टीन सिक्योरिटीज प्रीमियम हुआ और जो भी डिफरेंस है वो गुडविल नहीं होगा, कैपिटल रिजर्व होगा। ये हमने कर लिया। अब ये भी बैलेंस शीट बन गया हमारा, बात खत्म। सिक्स हंड्रेड और इधर भी आपका सिक्स हंड्रेड ही होगा। अब देखो इन्होंने पूछा क्या क्या हमसे, इन्होंने पूछा कि प्रिपेयर करो बैलेंस शीट एंटरप्राइज लिमिटेड का, कर दिया। टर्न अराउंड का भी बैलेंस शीट बनाओ, बना दिया। अब ये पूछ रहे कि एंटरप्राइज लिमिटेड का जर्नल एंट्रीज भी बताओ, तो जर्नल एंट्रीज में वही बताएंगे हम, क्या बताएंगे हम, ये बताएंगे जो इनका पीपीई गया, करंट एसेट्स गया, तो अगर पीपीई जाएगा तो डेबिट नहीं होगा, क्रेडिट होगा। तो पीपीई हंड्रेड का क्रेडिट होगा, करंट एसेट्स फाइव हंड्रेड का क्रेडिट होगा, लाइबिलिटी जो इनका गया, लाइबिलिटी जाने पर डेबिट होते हैं, तो लोन फंड डेबिट होगा, करंट लाइबिलिटी डेबिट होगा। तो वही यहाँ पर लिखना है। देखो लोन हमने डेबिट किया थ्री हंड्रेड का, करंट लाइबिलिटी डेबिट किया फोर हंड्रेड का, पीपी हमने हंड्रेड का क्रेडिट किया गया, करंट एसेट्स फाइव हंड्रेड का हमने क्रेडिट किया गया। तो देखो सेवन हंड्रेड का लाइबिलिटी गया, सिक्स हंड्रेड का एसेट गया, तो सरप्लस आया ना, तो वो सरप्लस हमने यहाँ पर दिखा दिया। अब इसको कैपिटल रिजर्व की जगह सरप्लस वर्ड भी यूज कर सकते हो, जाएगा अदर इक्विटी में, कैपिटल रिजर्व में जाएगा, आप सरप्लस लिख देना। लेकिन यहाँ पर मैं बता दूं आईसीए का करने का तरीका थोड़ा सा अलग है। आईसीए ने क्या किया, मैंने पीपी जो है ना, मैंने नेट दिखाया यहाँ पर कि हंड्रेड का पीपी था, मैंने नेट दिखा दिया हंड्रेड का पीपी, बात खत्म। आईसीए ने ऐसा नहीं किया, उन्होंने ग्रॉस पीपी दिखाया और डेप्रिसिएशन अलग से दिखाया, इन्होंने पीपी अलग से दिखाया, डेप्रिसिएशन अलग से दिखाया। तो यहाँ पर देखो मैंने सीधा एक लाइन में खत्म किया, पीपी नेट दिखा के। इन्होंने क्या किया, फाइव हंड्रेड का ग्रॉस दिखाया और डेप्रिसिएशन अलग से दिखाया। जब एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन जो क्रेडिट बैलेंस रहता है उसको डेबिट किया, पीपी जो डेबिट बैलेंस है उसको इन्होंने क्रेडिट किया। ये डेप्रिसिएशन भी नहीं देखा जाए तो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है, तो इन्होंने ये दोनों दिखाया, मैंने नेट पे एक लाइन पे दिखाया। तो ये जर्नल एंट्री आप एग्जाम में पास कर लोगे, बात खत्म, तो बन ही गया। अल्टीमेटली बैलेंस शीट एंटरप्राइज का आराम से बनेगा, आपको कुछ नहीं करना, टोटल फिगर लिखने हैं, उसमें से आप माइनस करके इधर डालते जाना, बस बात खत्म। इधर इनका सरप्लस हंड्रेड का आएगा, इनका बैलेंस शीट मैच करेगा, इनका आपका जो है वन ट्वेंटी फाइव का अगर ये पीसी देंगे, है ना, तो सॉरी ट्वेंटी फाइव का अगर ये पीसी देंगे तो ओवरऑल इनका फिफ्टीन तो सिक्योरिटीज प्रीमियम का और वन ट्वेंटी फाइव का इनका नुकसान आएगा, है ना, जो कि आपका कैपिटल रिजर्व में माइनस आ जाएगा। तो अगर यहाँ पर आप चाहो तो छोटा सा एक बैलेंस शीट भी यहाँ पर बना सकते हैं हम एक और।
तो टर्न अराउंड को क्या मिला, इनको आइडेंटिफाइबल नेट एसेट जो मिला इनको, इनको 100 नेगेटिव मिला आइडेंटिफाइबल नेट एसेट। और इन्होंने पीसी कैसे दिया, इन्होंने पीसी में शेयर कैपिटल दिया 10 का, सिक्योरिटीज प्रीमियम दिया 15 का, 25 का पीसी दिया। तो जो भी डिफरेंस होगा आप बोलोगे गुडविल, पर गुडविल हम वर्ड लिख नहीं सकते, हमें कैपिटल रिजर्व ही लिखना पड़ेगा, और वो कैपिटल रिजर्व ऑब्वियस सी बात है इधर ही होता है लेफ्ट साइड में। तो कैपिटल रिजर्व क्या होगा, बैलेंसिंग फिगर 125 आपका आ जाएगा। देखो इधर भी मैच करेगा, इधर भी 100 आया नेगेटिव, बैलेंसिंग फिगर डाल दिया मैंने कैपिटल रिजर्व, इधर भी 100 आएगा, है ना। और ये तो नोट्स टू अकाउंट्स में जाएगा, सिक्योरिटीज प्रीमियम अलग से, ये भी अदर इक्विटी का ऐसे है, ये भी अदर इक्विटी का ऐसे है, तो दोनों को मिलाने पर आपका अदर इक्विटी माइनस हंड्रेड टेन का होगा, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा है 110 का। सिक्योरिटीज प्रीमियम कैपिटल रिजर्व, बात खत्म। तो मैंने ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से करवा दिया, एकदम बेहतरीन तरीके से करवा दिया। तो डिमर्जर में ध्यान रहे, यहाँ पर हमें पुलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड नहीं लगाना है, है ना। तो हम ऐसा नहीं कि उन दोनों का रिजर्व को जोड़ देंगे, हम ऐसा नहीं करेंगे। हम यहाँ पर जो गया गया, जो आएगा एंटरप्राइज लिमिटेड का सरप्लस हो जाएगा और वो भी अपना दिखाएगा जो उसे मिला नेट पे, और जो भी डिफरेंस होगा वो कैपिटल रिजर्व भी दिखाएगा, गुडविल नहीं दिखाएगा। तो थोड़ा सा अलग होगा डिमर्जर में, डिमर्जर के क्वेश्चन थोड़े अलग तरीके से हो रहे, कॉमन कंट्रोल में मर्जर के क्वेश्चन थोड़े से अलग तरीके से हो रहे हैं। चलिए फटाफट क्वेश्चन नंबर 37 यानी इलस्ट्रेशन 37 भी करा देता हूँ। ये इलस्ट्रेशन 36 जैसा ही है, सिंपल, वो डीमर्जर का क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर मैक्सी मिनी लिमिटेड के दो डिवीजन है, एक मैक्सी डिवीजन एक मिनी डिवीजन, कंपनी एक ही है, दो डिवीजन है, टोटल दिया हुआ है, हमें टोटल से मतलब होगा यहाँ पर, ठीक है। फिर बाद में बोला कि एक डिसाइड किया कि एक नई कंपनी फॉर्म होगी मिनी लिमिटेड, और वो क्या करेगी, मिनी डिवीजन के सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को एक्वायर कर लेगी और बदले में 5 करोड़ इक्विटी शेयर्स दिया जाएगा of rupees 10 each in the company to the members, यानी मेंबर्स को दिया जाएगा कंसीडरेशन जो है। जैसे पिछले क्वेश्चन में भी ऐसा था कि एंटरप्राइज लिमिटेड के मेंबर्स को दिया गया था। अब आगे तो जो members of maxi mini limited होंगे वही बाद में मिनी लिमिटेड के मेंबर्स बनेंगे। हमें बोला गया कि जर्नल एंट्रीज बनाओ, बैलेंस शीट बनाओ, तो ये सारी चीज़ें हमें बनाना है। तो हम क्या करेंगे, पहले ये डेटा डाल देंगे। जैसे आप देखो यहाँ पर क्या है, इक्विटी कैपिटल 50 का है, अदर इक्विटी 650 का, ये तो टोटल है। शेयर कैपिटल 50, अदर इक्विटी 650 है, लोन फंड्स 100 का है, करंट लाइबिलिटी आप देख सकते हो 200 का है, यानी 50, 650, 100, 200। तो ये सारा डेटा मैंने यहाँ पर लिख रखा हो। देखो ये देखो 50, 650, 100, 200, मैंने पूरा आंसर है, मैं आपको बस यहाँ पर ऑडिट ही करवा दे रहा हूँ यहाँ पर इस क्वेश्चन में। देखो 50, 650, 100, 200 एज इट इज डाला, और एसेट्स भी जो जो है वो हम डाल देंगे। ये देखो थ्री हंड्रेड, ये तो डेप्रिसिएशन है, कॉस्ट आपका सॉरी कॉस्ट नाइन हंड्रेड का, डेप्रिसिएशन सिक्स हंड्रेड है, डब्ल्यू डी बी थ्री हंड्रेड का है और करंट एसेट सेवन हंड्रेड का है, यानी पीपी थ्री हंड्रेड का है, करंट एसेट सेवन हंड्रेड का है। ये सारे तो हमने एज इट इज डाल दी, इधर भी थाउजेंड है, इधर भी fifty six fifty seven hundred eight hundred, इधर भी थाउजेंड हो गया, यहाँ पर मैच कर रहा है हमारा। अब क्या होगा, ये पूरा बैलेंस शीट हमारा मैच कर रहा है, एसेट थाउजेंड का है, इक्विटी एंड लाइबिलिटी भी थाउजेंड का है यहाँ पर। अब हम क्या करेंगे, इसमें से ये जो मिनी डिवीजन है ये निकल के चला जाएगा मिनी लिमिटेड में। तो मिनी डिवीजन देखो, लोन फंड चला जाएगा हंड्रेड निकल के, करंट लाइबिलिटी हंड्रेड का निकल के चला जाएगा, और एसेट्स भी देखो पीपी टू हंड्रेड का, करंट एसेट थ्री हंड्रेड का निकल जाएगा, PP two hundred current asset three hundred का निकल गया। देखो PP two hundred current asset three hundred का निकल गया और ये निकल के मिनी लिमिटेड में चला गया, टू हंड्रेड और थ्री हंड्रेड निकल के चला गया। सेम वैसे यहाँ पर आपका जो लोन फंड है हंड्रेड का, ये भी निकल के चला जाएगा मिनी लिमिटेड पे। तो देखो लोन फंड भी हंड्रेड का निकल के चला गया, और एक करंट लाइबिलिटी भी तो था, ये रहा करंट लाइबिलिटी, यानी मैं कहना चाहता हूँ टू हंड्रेड का पीपी निकल के गया, करंट एसेट थ्री हंड्रेड का निकल के गया, करंट लाइबिलिटी हंड्रेड का और लोन फंड हंड्रेड का निकल के चला जाएगा किसमें, मिनी लिमिटेड में। तो ये सारे देखो टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड निकल के गया और लोन फंड और अदर करंट लाइबिलिटी भी हंड्रेड हंड्रेड का निकल के यहाँ पर चला गया। अब इसका हम देखेंगे मैक्सी मिनी लिमिटेड का हुआ क्या, इसका टोटल फाइव हंड्रेड का एसेट गया और इसका टू हंड्रेड का लाइबिलिटी गया, तो डिफरेंस कितना है, थ्री हंड्रेड फायदा हो गया कि नुकसान, नुकसान हो गया, सॉरी फाइव हंड्रेड का एसेट गया, टू हंड्रेड का लाइबिलिटी गया, तो नेट पे थ्री हंड्रेड का नुकसान हो गया ना, एसेट ज़्यादा चला गया, तो ये जो नुकसान है डेफिसिट, ये हम थ्री हंड्रेड अदर इक्विटी में एडजस्ट कर देंगे, तो हमारा बैलेंस शीट मैच हो जाएगा। ये तो मेरा बिफोर डिमर्जर वाला बैलेंस शीट है, जो ये सारा फिगर डाला था ना three hundred seven hundred fifty six fifty, देखो ये बिफोर वाला डाल दिया हमने हंड्रेड टू हंड्रेड। अब ये एडजस्टमेंट हमने क्या दिया, बस ये दो एसेट्स पाँच सौ का गया, दो सौ का लाइबिलिटी गया, तो नेट पे थ्री हंड्रेड का घाटा हो गया। ये घाटा को अदर इक्विटी से एडजस्ट कर देंगे, तो six fifty minus three hundred three fifty आ गया, ये हमारा बैलेंस शीट बन गया, बात खत्म। तो यहाँ पर मैक्सी मिनी लिमिटेड में तो कुछ करना ही नहीं है आपका। बिफोर डिमर्जर ये थे आइटम्स, उसमें से क्या गया, मिनी डिवीजन के जो एसेट्स एंड लाइबिलिटीज गए, तो नेट एसेट्स गया थ्री हंड्रेड का, थ्री हंड्रेड का नुकसान अदर इक्विटी से मैच कर हमने माइनस कर दिया और हमारा नया फिगर आ गया, ये बैलेंस शीट मैच है। अब अगर हम इसकी बात करें मिनी लिमिटेड, देखो मिनी लिमिटेड को पाँच सौ का एसेट मिला, ये दोनों अभी नहीं है। मिनी लिमिटेड को पाँच सौ का एसेट मिला, दो सौ का लाइबिलिटी मिला, मतलब थ्री हंड्रेड को उसको नेट एसेट मिला है। और इसने क्या दिया, इसने पीसी में क्या दिया, इसने five crore shares of rupees ten each दिया पीसी में, तो मतलब फिफ्टी करोड़ का इसने पीसी दिया, फिफ्टी करोड़ का इसने क्या दिया, पीसी दिया।
तो स्टिल फायदा है क्योंकि इसको 500 का एसेट मिला, 200 का लाइबिलिटी मिला, मतलब आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स इसको 300 का मिला और इसने पीसी दिया सिर्फ 50, तो बचा हुआ 250 इसका कैपिटल रिजर्व हो गया जो कि अदर इक्विटी में चला जाएगा। बात खत्म, हमने ये डाल दिया। तो ये पूरा का पूरा हमारा बैलेंस शीट बना दिया हमने यहाँ पर। अब क्वेश्चन ने बोला कि जर्नल एंट्री भी बताओ, तो जर्नल एंट्री भी हम आराम से बता पाएंगे। देखो मैक्सी मिनी लिमिटेड की बात करेंगे तो इसका 200 का पीपी गया, 300 का अदर करंट एसेट्स गया और लाइबिलिटी 100 100 का गया, तो लोन फंड डेबिट गया, अदर करंट लाइबिलिटी डेबिट होगा, पीपी और करंट एसेट्स क्रेडिट होगा। तो देखो लोन फंड डेबिट हो गया, करंट लाइबिलिटी डेबिट हो गया और पीपी इन्होंने ग्रॉस में दिखा दिया यहाँ पर, जैसे पिछले क्वेश्चन में भी था ना, ग्रॉस में पूरा 300 दिखाया, डेप्रिसिएशन अलग से दिखाया, तो 300 और 100 200 ही होता है, जो कि 200 नेट पे गया है। तो ये दोनों इन्होंने ग्रॉस में दिखाया, दोनों फिगर पिछले बार की तरह, और करंट एसेट्स इनका 300 का गया। और मैंने कहा था ना इसका नुकसान जो 300 का हुआ ये कैपिटल रिजर्व में डेबिट हो गया। देखो आप डेफिसिट भी लिख सकते हो इसके जगह पे। तो ये एंट्री तो आप आराम से बना लोगे, यहाँ पर कोई टेंशन वाली बात है नहीं। Loan fund debit, other current liability debit, और पीपीई के मामले में ग्रॉस में दिखाने के चक्कर में हम क्या करेंगे, पहले 300 का पीपी हम दिखाएंगे गया और 100 का डेप्रिसिएशन, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन को डेबिट कर देंगे। तो ये देखिए 300 और 100 ये वाला, यानी ये लोन फंड दोनों हो गया, पीपी का ये दो आइटम हो गया और करंट एसेट्स हमारा 300 का गया ये वाला, तो अल्टीमेटली कैपिटल रिजर्व में नुकसान आ गया है ना, 300 का जो डेफिसिट है ये वाला आ गया। अब अगर मिनी लिमिटेड की बात करें तो मिनी लिमिटेड को 500 का एसेट मिला है, पीपी करंट एसेट्स मिला है और इसको लाइबिलिटी भी मिला, लोन फंड और करंट लाइबिलिटी इसको मिला, इसने पीसी दिया 50 का, बचा हुआ फायदा जो हुआ कैपिटल रिजर्व दिखा दिया, बात खत्म। तो ये इनका जर्नल एंट्री भी मैंने पास कर दिया, बैलेंस शीट भी मैंने आपको समझा दिया, बात खत्म। अब मुझे बस एक चीज इन्होंने जो पूछा है वो मुझे बताना है, क्या पूछा इन्होंने मैं बता देता हूँ। ये पूछ रहे हैं यहाँ पर the, the directors of the two companies ask you to find the net asset value of equity share pre and post demerger. बोला आप प्री और पोस्ट डिमर्जर इनका नेट एसेट वैल्यू बताओ, हम बता देंगे। तो देखो pre demerger net asset value क्या था, देखो प्री डिमर्जर इनकी, ये बिफोर डिमर्जर है, बिफोर डिमर्जर इनका एसेट था 1000 का और इनका लाइबिलिटी था 300 का, तो नेट एसेट 700 का था। और नेट एसेट रिप्रेजेंट क्या करता है पता है, शेयर होल्डर फंड। तो देखो 700 का शेयर होल्डर फंड था, यानी नेट एसेट 700 का था बिफोर डिमर्जर। और नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे, 5 करोड़ थे, 5 करोड़ इंटू 50, 5 करोड़ इंटू 10 यानी 50 करोड़, 5 करोड़ शेयर्स और रुपीज 10 ईच। तो यानी 700 करोड़ का इनका नेट एसेट्स था और नंबर ऑफ शेयर्स थे 5 करोड़। ये देखो आप ये सारे एसेट्स माइनस लाइबिलिटी क्या हुआ है, तो ये आएगा वही 700 करोड़ का नेट एसेट्स था, नंबर ऑफ शेयर्स था 5 करोड़, तो इससे इनका नेट एसेट एनएवी पर शेयर आ गया, नेट एसेट वैल्यू पर शेयर आ गया कितना, 140 पर शेयर। लेकिन आगे क्या हुआ, आफ्टर डिमर्जर क्या हुआ, आफ्टर डिमर्जर इनके पास 500 का एसेट बचा है और 100 का लाइबिलिटी, यानी 400 का नेट एसेट्स बचा है। और ये देखो यहाँ पर भी शेयर होल्डर फंड से पता चल रहा है 400 का नेट एसेट्स बचा है। तो जो 400 का नेट एसेट्स बचा है अगर, तो यहाँ पर नंबर ऑफ शेयर्स तो वही है, नेट एसेट्स 400 का, तो 400 डिवाइड बाय 5 80 हो चुका हमारा, ये आ गया हमारा। तो बोलोगे ऐसा कैसे हुआ, यहाँ पर पहले तो 140 पर शेयर था, अब डिमर्जर के बाद 80 क्यों हो गया, क्योंकि मिनी डिवीजन चला गया ना उधर, तो उधर बाकी का आ जाएगा। अब देखो उधर मिनी डिवीजन की बात करें तो इनका एसेट्स था 500 का, लाइबिलिटी था 200 का, नेट एसेट्स इनका 300 का, जो कि शेयर होल्डर फंड में दिख रहा है। 300 का नेट एसेट्स है और नंबर ऑफ शेयर्स है 5 करोड़। तो यहाँ पर आप देखो नंबर ऑफ शेयर्स 5 करोड़ है, यानी 300 डिवाइड बाय 5 करोड़ होगा यहाँ पर, है ना, तो ये 60 पर शेयर हो गया। अब मान लो फॉर एग्जांपल मैं पहले मैक्सी मिनी डिवीजन का एक शेयर होल्ड करता था, आउट ऑफ 5 करोड़, ये 5 करोड़ इंटू 10 है ना, आउट ऑफ 5 करोड़ मैं 1 शेयर होल्ड करता था और मेरा एक शेयर का वैल्यू था बिफोर डिमर्जर 140। अब बाद में क्या हुआ, आफ्टर डिमर्जर मैं यहाँ पर भी एक शेयर होल्ड करता हूँ, यहाँ पर भी 5 करोड़ शेयर इशू हुआ है, 5 करोड़ के बदले 5 करोड़, तो यहाँ पर भी मुझे एक शेयर मिला, तो मैं दोनों कंपनी में एक एक शेयर होल्ड करता हूँ। अब आफ्टर डिमर्जर इस कंपनी में मेरा वर्थ रहेगा 80 रुपीज का, इस कंपनी में मेरा वर्थ रहेगा 60 रुपीज का। तो पहले सिर्फ एक कंपनी में था वर्थ 140 का, अब दो कंपनी में मिला के 80 प्लस 60 भी 140 होता है। तो बताओ क्या इंपैक्ट हुआ शेयर होल्डर वेल्थ में? कुछ भी इंपैक्ट नहीं हुआ। तो वही थर्ड वाले पार्ट में इन्होंने पूछा है कि बताओ comment on the comment on the impact of demerger on share holders fund, तो कोई इंपैक्ट नहीं है। तो यहाँ पर देखो demerger into two companies had no impact, क्योंकि डीमर्जर से पहले 140 पर शेयर था वैल्यू, आफ्टर डीमर्जर दो कंपनी में एक में 80 एक में 60, दोनों मिला के भी 140 हो रहा है। तो यहाँ पर जस्ट कंपनी का सेपरेशन हो रहा है, दो डिस्टिंक्ट कंपनीज बन रही है, लेकिन आपका इसे शेयर होल्डर के वर्थ में कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा। मैं मानता हूँ मैंने फटाफट से करा है, पर मैंने एटलीस्ट क्वेश्चन को टच करके करवा तो दिया आप लोगों को, क्योंकि ये पिछले वाले क्वेश्चन से सिमिलर था। और मैं आपको एक बात बता दूं, डीमर्जर के मामले में आप एज्यूम कर लेना कॉमन कंट्रोल का मामला है। क्यों? क्योंकि जो पिछले कंपनी के ओनर्स थे वही नई कंपनी के ओनर्स होते हैं। और बेसिकली यहाँ पर डीमर्जर में आप एग्जाम में कोई भी डीमर्जर का क्वेश्चन है तो एजम्पशन लेना कॉमन कंट्रोल और उसी बेसिस में सॉल्व कर देना, ज्यादा सही रहेगा, ज्यादा सुखी जीवन रहेगा आपका, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप बस ध्यान रखना, मर्जर में pooling interest, pooling of interest method है, डीमर्जर की कहानी थोड़ी सी अलग है। डीमर्जर का हमने दो क्वेश्चन किया है, मर्जर थोड़ा सा अलग है, डीमर्जर थोड़ा सा अलग है, ये ध्यान में रखना। ए एक्स बी एक्स लिमिटेड जो हमने क्वेश्चन किया उससे आपका वहां पर हमने पुलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड लगा के मर्जर किया था, यहाँ पर ये डीमर्जर का दो क्वेश्चन करा है, इलस्ट्रेशन 36 और 37। तो मैंने सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपको करवा दिए। अब मैं आपको बस एक डेफिनेशन ऑफ बिजनेस यानी कंसंट्रेशन टेस्ट का क्वेश्चन करवा दूंगा, और मैं बता दूं प्रैक्टिकल तो मैंने सारे क्वेश्चन इसी वीडियो में कवर कर लिए, बस TYK का क्वेश्चन नंबर 12 और TYK का क्वेश्चन नंबर 13 मैंने नहीं करा है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आप कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी क्योंकि वो बहुत ज्यादा ही बड़ा है उसको छोड़ दे तो बाकी सारे क्वेश्चन ऑलमोस्ट मैंने सारे करा दी 103 के जितने प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। एंड ये टॉपिक कराऊंगा फिर ये वीडियो हमारा खत्म हो जाएगा।
चलिए अब एक लास्ट कंसेप्ट बस मुझे समझाना है, बिजनेस का डेफिनेशन, बिजनेस का मतलब समझाऊंगा, फिर आपको एक कंसंट्रेशन टेस्ट एक कंसेप्ट है, उसके क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो वो मैं करवाऊंगा, फिर हमारा वीडियो खत्म हो जाएगा। मुझे पता है वीडियो थोड़ा लंबा हो गया, बट फिर भी आप समझो हमने सारे कंसेप्ट भी तो कवर किए हैं, क्वेश्चंस भी सारे मैंने करवा दिए इसी सिंगल वीडियो के अंदर, तो उस हिसाब से सोचिए तो चलो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, इस बहाने हमारा पूरा ind as 103 सिक्योर हो जाएगा। चलिए अभी हम डेफिनेशन ऑफ बिजनेस समझते हैं। डेफिनेशन ऑफ बिजनेस के लिए मैं एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ। मान लीजिए मैंने एक जेरोक्स का मशीन खरीदा, क्या वो बिजनेस हो गया? नहीं, मैं जेरोक्स का मशीन खरीद रहा हूँ, फिर उसे किसी दुकान में लगा रहा हूँ, एक्टिविटी कर रहा हूँ, जेरोक्स वगैरह करके दे रहा हूँ, है ना, खुद वहां पर इन्वॉल्व हुआ, किसी लड़के को एक वर्क फोर्स को मैंने लगाया वहां पर, और उससे फिर वो बिजनेस बन रहा है, उससे रिटर्न्स आ रहे, आउटपुट्स आ रहे, तब वो बिजनेस कहलाता है। इसीलिए बिजनेस का मतलब क्या, एसेट और साथ ही साथ इंटीग्रेटेड सेट ऑफ एक्टिविटीज, है ना, तब जाके वो बिजनेस बनता है, जिससे आपका अल्टीमेटली इनकम जनरेट होता है, आउटपुट जनरेट होता है। इसी वजह से बिजनेस के तीन एलिमेंट होते हैं, इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट। इनपुट का मतलब सारे इकोनॉमिक रिसोर्सेस हो गए, जैसे कि non current assets, property, plant and equipment, intangible asset, जो भी एसेट्स हो गए, जो भी रिसोर्सेस हो गए, उसे हम इनपुट बोलते हैं। अब वो अकेला इनपुट कभी बिजनेस नहीं हो सकता, वो तो एसेट्स है, उस पर अगर हम अपना क्या करें, प्रोसेसेस लगा दे, है ना, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस हो गया, जैसे कि आपका और भी बहुत सारा प्रोटोकॉल्स, रूल्स वगैरह लगा के बिजनेस, यानी हम अल्टीमेटली ऑर्गेनाइज वर्कफोर्स अगर उसमें लगा दे, एक प्रॉपर प्रोसेस लगा दे, तब वो बिजनेस बन सकता है। मतलब ऐसा मैंने प्रोसेस लगा दिया उसमें जिससे इनपुट और प्रोसेस मिला के आउटपुट जनरेट करके दे, यानी बिजनेस को प्रॉफिट दे, तब वो बिजनेस कहलाता है। यानी इसीलिए बिजनेस के तीन एलिमेंट होते हैं, एक हो गया इनपुट यानी एसेट्स वगैरह, दूसरा हो गया प्रोसेस जैसे कि स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस हो गया, ऑपरेशनल प्रोसेस हो गया, जो टॉप मैनेजमेंट जो आपके स्ट्रेटेजिक डिसीजंस वगैरह लेते हैं ना, और जो टॉप लेवल के हमारे जो एम्प्लॉइज होते हैं, जो ऑर्गेनाइज वर्कफोर्स है। जैसे अगर मैं एक मिठाई की दुकान की बात करूं तो मिठाई की दुकान में ऑर्गेनाइज वर्कफोर्स कौन हो गया, जो कारीगर हो गए जो स्वादिष्ट स्वादिष्ट मिठाइयाँ बना रहे, और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस जो स्ट्रेटेजी वगैरह लगा रहे कि कैसे इनको बेच सकते हैं जिससे हम अच्छा खासा मुनाफा कमाएं, क्योंकि सिर्फ कारीगर की स्वादिष्ट मिठाइयाँ बनाने से काम नहीं चलेगा, उसमें प्रॉपर स्ट्रेटेजी भी होनी पड़ेगी। अगर मैं अपने बिजनेस की बात करूं तो मैं पढ़ाता हूं, तो मैं भी ऑर्गेनाइज वर्कफोर्स के अंदर आता हूं, मैं भी प्रोसेस के अंदर आता हूं, मैं इनपुट बहुत सारे कैमरा वगैरह सब चीज़ का यूज लेके मैं पढ़ाता हूँ, और साथ में हमारे कोई कोई मैनेजर है जो कोशिश करते हैं कि ना इसको प्रमोट किया जा सके प्रॉपर तरीके से, ताकि प्रॉपर तरीके से वो बिजनेस चले। तो यहाँ पर इनपुट प्रोसेस दोनों का मिलन होता है, तब जाके रिटर्न्स आता है जिसे हम आउटपुट कहते हैं। और ध्यान रहे आउटपुट नहीं होने से भी चलता है, अगर एबिलिटी टू जनरेट आउटपुट है ना इन फ्यूचर तो भी काम बन जाएगा। तो अगर एग्जाम में कभी क्वेश्चन है वहां पर बोले कि इनपुट है प्रोसेस भी है लेकिन आउटपुट नहीं है, एबिलिटी टू जनरेट आउटपुट है, तब भी आप उसे बिजनेस मान सकते हो। क्योंकि बहुत सारे धंधे में तो आप देखना प्रॉफिट्स होते ही नहीं, वो लॉसेस में चल रही है, पर उनमें एबिलिटी है कि फ्यूचर में प्रॉफिट कमा सकती है, तो फिर वो भी फिर बिजनेस कहलाएगी। लेकिन ध्यान रहे, ये जो मैं ऑर्गेनाइज वर्कफोर्स की बात कर रहा हूँ ना, इसके अंदर जो हमारे जैसे फोन कॉल उठाने वाले हो गए, जो अकाउंटिंग का काम करते हैं, वो इतने अहमियत नहीं रखता क्योंकि उन्हें तो बदला भी जा सकता है, तो वो प्रोसेसेस का हिस्सा नहीं। प्रोसेसेस का हिस्सा हो गया क्या हो गए, जो टॉप मैनेजमेंट हो गए, है ना, टॉप लेवल के मैनेजमेंट हो गए, जो टॉप लेवल के एम्प्लॉय हो गए, जिनके बिना हमारा धंधा नहीं चलेगा, है ना, वो वो लोग आपके ऑर्गेनाइज वर्कफोर्स यानी प्रोसेसेस के अंदर आते हैं, जो अकाउंटिंग का काम करते हैं, बिलिंग, प्री पे रोल या फिर अदर एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम वगैरह का, इन सब चीज़ों का काम करते हैं, ये प्रोसेसेस नहीं है, ध्यान रखना, ये प्रोसेसेस नहीं है। तो चलिए मैंने इसका मतलब फटाफट से शॉर्ट में आपको रिवाइज करा दिया फॉर योर एग्जाम। अब मैं आपको समझाता हूँ कंसंट्रेशन टेस्ट। ये ऐसे तो ऑप्शनल है पर ये बहुत मदद करता है। ये कंसंट्रेशन टेस्ट अगर पास हो जाए ना तो मैं पता चल जाता है बिजनेस नहीं है, फिर फिर आप एसेट एक्विजिशन ही मानोगे। स्टार्टिंग में याद है मैंने एसेट एक्विजिशन और बिजनेस कॉम्बिनेशन का डिफरेंस का क्वेश्चन भी करवा दिया था। तो अभी हम वही पढ़ेंगे कि आपका कंसंट्रेशन टेस्ट आपको मदद करेगा। ये टेस्ट करके पता कर लो, अगर ये टेस्ट पास हो गया मतलब आप उसे बिजनेस कॉम्बिनेशन ही मानोगे, आप उसे एसेट एक्विजिशन मानोगे। ये कैसे करना वही मैं आपको समझाऊंगा। इसके लिए मैं आपको एक काम करता हूँ, छोटा सा एक एग्जाम्पल के साथ मैं आपको समझाता हूँ, ध्यान देना एकदम अच्छे से। चलिए मान लो मैंने एक कंपनी, एक बिजनेस मैंने एक्वायर किया, पता नहीं वो बिजनेस है या नहीं, पर समझ लो मैंने एक बिजनेस एक्वायर किया जिसका मैंने आइडेंटिफाइबल एसेट्स एक्वायर किया थाउजेंड करोड़ का। मतलब आपकी कंपनी मैंने खरीदा है, अब मुझे नहीं पता वो बिजनेस या एसेट एक्विजिशन, इसलिए मैं डिटरमाइन करने के लिए चेक कर रहा हूँ। मैंने आपकी कंपनी खरीदा जिसके थाउजेंड करोड़ के ओवरऑल टोटल एसेट थे, नेट एसेट नहीं, टोटल एसेट थे। आइडेंटिफाइबल एसेट्स मुझे थाउजेंड करोड़ का मिला, लाइबिलिटीज भी मैंने एज्यूम किया सेवन हंड्रेड करोड़ का मैंने लाइबिलिटीज एज्यूम किया। आप बताओ आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स कितना हुआ, थ्री हंड्रेड करोड़ का आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स हुआ। अब मैं परचेज कंसीडरेशन थ्री हंड्रेड करोड़ से ज़्यादा भी दे सकता हूँ, कम भी दे सकता हूँ, या थ्री हंड्रेड भी दे सकता हूँ। मान लो मैंने परचेज कंसीडरेशन पे किया थ्री फिफ्टी करोड़ का, तो मतलब क्या होगा, आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स मैंने एक्वायर किया थ्री हंड्रेड करोड़, पीसी मैंने दिया थ्री फिफ्टी करोड़, तो आप बोलोगे गुडविल है, बाकी फिफ्टी करोड़ क्या है, गुडविल है, तो गुडविल मैंने क्या दिया फिफ्टी करोड़ का, बाकी का मेरा गुडविल हो गया आपके यहाँ पर। तो आपको ये समझ में आ गया कि ठीक है, ये आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं, आपको समझ में आ गया पूरा का पूरा। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आप बताओ ना ग्रॉस एसेट्स मैंने कितना एक्वायर किया, मुझे बता सकते हो? आप लोग सर ग्रॉस एसेट मतलब नेट एसेट की बात नहीं कर रहे, नेट एसेट का मतलब होता है asset minus liability, gross asset का मतलब होता है पूरा का पूरा एसेट, उसमें लाइबिलिटी माइनस हुआ हुआ ना हो। तो अगर मैं आपसे पूछूं एकदम पूरा का पूरा ग्रॉस एसेट, तो आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे ग्रॉस एसेट हमने थाउजेंड करोड़ का एक्वायर किया है ना। इसको मैं बैलेंस शीट का भी रूप दे सकता हूं। अगर मैं बैलेंस शीट बनाऊंगा तो मैं ऐसे तो लिखूंगा, देखो मैं लिखूंगा आइडेंटिफाइबल नेट एसेट्स नहीं, टोटल एसेट्स। मैं लिखूंगा एसेट्स मुझे पूरा का पूरा थाउजेंड करोड़ का मिला है और लाइबिलिटी मेरे सर पे बाहर आया सेवन हंड्रेड करोड़ का। तो नेट एसेट थ्री हंड्रेड है, पर ग्रॉस में तो थाउजेंड करोड़ का एसेट्स है और गुडविल भी तो ग्रॉस एसेट का हिस्सा होगा। गुडविल भी मुझे फिफ्टी करोड़ का हुआ है, है ना, तभी तो मैंने पीसी दिया थ्री फिफ्टी करोड़ का। अब पीसी यहां पर मैं नीचे लिख देता हूं थ्री फिफ्टी करोड़ मैंने जो दिया, ताकि बैलेंस शीट हमारा मैच है। इसका काम नहीं, इसको मैं बाद में देखूंगा, इसका काम नहीं। मैं ये कहना चाहता हूं कि आप मुझे बताओ ग्रॉस एसेट मैंने थाउजेंड फिफ्टी करोड़ की मेरा ग्रॉस एसेट मैंने एक्वायर किया है ना, ग्रॉस एसेट मैंने एक्वायर किया इतना। अब इसको निकालने का एक और तरीका है, एक और तरीका है। जैसे मैंने आपको ये कहा कि मैंने कैश भी तो पे किया पीसी के रूप में, मैंने 350 करोड़ का कैश पे किया है पीसी के रूप में। देखो मैं दो तरीके से समझ सकता हूं, जितना मैं ग्रॉस एसेट एक्वायर करूंगा उतना मैं पैसा भी तो दे रहा हूं, जितना मैं ग्रॉस एसेट एक्वायर करूं उतना मैं पैसा भी तो दूंगा। अगर आपसे मैं थाउजेंड फिफ्टी का ग्रॉस एसेट एक्वायर करूंगा तो बताओ आप मेरे से थाउजेंड फिफ्टी नहीं लोगे। मैं तो कह रहा हूं थाउजेंड करोड़ मैं एसेट ले रहा हूं और फिफ्टी करोड़ का मैं गुडविल खरीद रहा हूं। अब गुडविल ले लिया मतलब मैंने पूरा इतना ही पीसी दे रहा हूं, मतलब मैं तो थाउजेंड फिफ्टी करोड़ का मैं पीसी दे रहा हूं किस फॉर्म में? एक तो थ्री फिफ्टी करोड़ मैंने पीसी दे दिया और दूसरा सेवन हंड्रेड करोड़ मैं फ्यूचर में दूंगा। तो इसको निकालने का, ग्रॉस एसेट को निकालने का दो तरीका है, एक तो टोटल एसेट प्लस गुडविल करके डायरेक्टली निकालो, पर ये हमारे काम नहीं आएगा। अभी जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ आईसीए ओरिएंटेड वे में लॉजिक जो देना चाहता हूँ उसमें ये काम नहीं आएगा। अभी तो लॉजिक देने के लिए ऐसा समझा दिया, पर आईसीए का ओरिएंटेड सॉल्यूशन करने में ये हम तरीका नहीं लगाएंगे। हम यहाँ पर आईसीए वे से जाना चाहता हूँ, वो समझाना चाहता हूँ मैं आपको। तो ग्रॉस एसेट निकालने का एक तो सिंपल तरीका ये, थाउजेंड करोड़ का ग्रॉस एसेट मिला, गुडविल फिफ्टी करोड़ का मिला, थाउजेंड फिफ्टी करोड़ हो गया। दूसरा मैं ये समझ सकता हूँ जितना मैं एक्वायर करूंगा उतना पैसे भी तो दूंगा आपको, कंसीडरेशन दूंगा। तो कंसीडरेशन इतना तो मैं दे रहा हूं आज 350 करोड़ का परचेज कंसीडरेशन, और ये जो 700 करोड़ मेरे सर पे बाहर है ये मुझे फ्यूचर में चुकाना भी तो पड़ेगा। तो मैं ऐसा नहीं कर सकता मैं पीसी प्लस लाइबिलिटी ले लूं तो भी मेरा ग्रॉस एसेट आ जाएगा। तो यहां पर मैं ऐसे निकालूंगा, मैं जब निकालूंगा calculation of fair value of gross asset acquire, net नहीं ग्रॉस एसेट एक्वायर, मैं हमेशा एग्जाम में ऐसे निकालूंगा, मैं लिखूंगा मैंने पीसी कितना दिया, पीसी मैंने दिया 350 करोड़ का, प्लस मैं इस पे लाइबिलिटीज कितना मैंने लिया वो मैं इसमें प्लस कर दूंगा। तो मेरा 700 करोड़ का मैंने लाइबिलिटी लिया वो मैंने प्लस कर दिया, मेरा 1050 करोड़ आ गया, जो कि आप देखो यहाँ पर भी आ रहा है। ये हो गया मेरा fair value of gross asset acquire. तो अब आप एग्जाम पर्पस के लिए ये समझोगे कि कभी भी आपको ग्रॉस एसेट एक्वायर निकालना है तो आप क्या बोलोगे कि कंसीडरेशन कितना दिया और साथ साथ आपने लाइबिलिटी कितना एज्यूम किया, उस कंसीडरेशन में प्लस लाइबिलिटी कर दोगे तो आपका ग्रॉस एसेट एक्वायर आ जाएगा।
लाइबिलिटी प्लस कर दोगे क्योंकि ये आपने आज दे दिया है पीसी, ये फ्यूचर में आपका देने का आपका सर पे भार है। तो ये करने पर ग्रो, मैं नेट की बात नहीं कर रहा, ग्रॉस की बात कर रहा हूं, इससे मेरा ग्रॉस एसेट आ जाएगा। अब मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाना चाहता हूं, अब मेरी बात ध्यान से सुनो, एग्जांपल के थ्रू मैं जो आपको समझाना चाहता हूँ। देखो एक बैलेंस शीट दिया हुआ है, ये बैलेंस शीट, ये मान लो एक बिजनेस मैंने खरीदा है जिसमें लैंड 900 करोड़ का है, डीटीए 20 करोड़ का है, कैश 200 करोड़ का है, लाइबिलिटीज 800 करोड़ का है, डीटीएल 10 करोड़ का है। अब मेरी बात समझ लो, हम डीटीएल और डीटीए को कंसीडर नहीं करते यहाँ पर, हम डीटीएल और डीटीए को कंसीडर नहीं करने वाले यहाँ पर। तो अब मैं लास्ट में बता दूंगा, अभी इतना समझो डीटीए डिटेल आपका नहीं आने वाला। अब मेरी बात सुनो, यहाँ पर लिखा हुआ है कि मैंने कंसीडरेशन जो ट्रांसफर किया वो 300 करोड़ का कंसीडरेशन ट्रांसफर किया। अब मैं आपसे सीधा पूछूं कि अब बताओ मुझे डायरेक्टली ग्रॉस एसेट्स कितना एक्वायर किया। आप बोलोगे सर डायरेक्टली कर ले, कर लेते हैं, इतना आपने पीसी दे दिया है और इतना फ्यूचर में दोगे, तो आप बोलोगे 300 प्लस 800 1100 ग्रॉस एसेट हो गया। यस करेक्ट, 300 प्लस 800 कर दो, क्योंकि 300 हमने पीसी दिया और 800 हम फ्यूचर में देंगे, 1100 हो गया। और ये डीटीएल तो हम लेंगे नहीं, अगर इसके अंदर डीटीएल होता तो माइनस कर देते। मान लो ओवरऑल लाइबिलिटी की अगर मैं बात करूं 810 है, ओवरऑल लाइबिलिटी मेरा 810 का इंक्लूडिंग डीटीएल, पर डीटीएल मैं माइनस कर दूंगा, डीटीएल में लेने वाला नहीं हूं, मैं सिर्फ और सिर्फ लाइबिलिटीज लूंगा एक्सेप्ट डीटीएल, डीटीएल को मैं नहीं लेने वाला। तो मेरा लाइबिलिटीज 800 करोड़ का वो मैं लूंगा। अब मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ, लॉजिकली बताना, मुझे जवाब देना। देखो मैं अगर बोलूं मैंने कंसीडरेशन कितना दिया, आज मैंने 300 दे दिया, 800 फ्यूचर में दूंगा, तो आपको पता है फ्यूचर में मैं 800 दूंगा ही नहीं, क्योंकि इनके बिजनेस से भी मुझे 200 करोड़ पैसा मिला है। तो जब मैं फ्यूचर में 800 करोड़ दूंगा तो मेरे पॉकेट से तो 600 जाएगा, क्योंकि 200 तो इनके बिजनेस से मैं दे दूंगा। तो मेरे पॉकेट से जितना जाएगा वही ग्रॉस एसेट्स एक्वायर है, मतलब तो मेरे पॉकेट से कितना जाएगा, 300 तो गया और फ्यूचर में 800 जाएगा, लेकिन उसमें से 200 को आप माइनस कर दो, 200 तो आप इससे ही दे दोगे। या फिर आप ऐसे भी समझ लो 300 मैं दे रहा हूं तो 200 मुझे मिल भी तो रहा है, तो नेट में आज कितना दे रहा हूं, नेट तो आज मैं 100 ही दे रहा हूं। इसलिए हम कैश को माइनस कर देते, क्योंकि भाई आप वो चाहता तो मुझे कैश को निकाल के भी बेच सकता था धंधा। तो अगर वो मुझे 200 कैश इसमें बिजनेस पे दे रहा है और मैं 300 करोड़ उसको दे रहा हूँ, तो देखा जाए तो मैं 300 करोड़ दे नहीं रहा, मैं उसे 100 करोड़ दे रहा हूँ यहाँ पर। तो 100 करोड़ दे रहा हूँ नेट पे और 800 बाद में दूंगा, 900 ही होते हैं। और या फिर आप सिंपल ऐसे समझो 300 आज दे दिया, फ्यूचर में 800 हम चुकाएंगे लाइबिलिटी, जिसमें से तो 200 उनका यूज कर लेंगे कैश, तो हम 600 ही हमें देना पड़ेगा। तो 300 प्लस 600 क्या हुआ, 900 हुआ। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, हम बोलते हैं कि आज हमने पीसी इतना दिया प्लस लाइबिलिटीज हमने इतना एज्यूम किया है, 1100 करोड़ हमारा fair value of gross assets है, लेकिन इसमें से कैश माइनस कर दो। और मैंने कहा ना डीटीए भी आपका डीटीए डीटीएल को हम इंक्लूड नहीं करते, ये कोई काम की चीज नहीं, तो इसको भी हम माइनस करेंगे। डीटीएल तो हमने इसमें लिया ही नहीं था, अगर लिया भी होता पूरा लाइबिलिटीज 810 होता तो माइनस टेन कर देते, और डीटीए भी देखो हमने 20 करोड़ माइनस कर दिया। तो ध्यान रखना डीटीएल डीटीए कभी नहीं आएगा। और ऑब्वियसली बात है, ये जो ग्रॉस एसेट्स आपका आया 1100, इसके अंदर तो सारे एसेट है, डीटीए भी होगा इसके अंदर, और हमें डीटीए निकालना है इसलिए माइनस कर रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि आप इनडायरेक्टली एक ग्रॉस एसेट निकाल रहे हो। डायरेक्टली भी मैंने आपको निकाल के दिखाया था, सारे एसेट प्लस गुडविल मिला के ग्रॉस एसेट होता है, पर हम इनडायरेक्टली पीसी प्लस लाइबिलिटी से ग्रॉस एसेट निकाल रहे हैं, और ग्रॉस एसेट के अंदर डीटीए भी होगा, वो डीटीए मुझे निकाल देना है, वो डीटीए मुझे निकाल देना है। तो इससे अब मुझे समझ में आ गया कि ग्रॉस एसेट निकालने का तरीका मैं समझ गया, ग्रॉस एसेट निकालने का मैं तरीका समझ गया। मैं आपको एकदम रफ में यहां पर बता रहा हूं। देखो पीसी कितना दिया प्लस लाइबिलिटी है ना, माइनस आपका लाइबिलिटी एक्सक्लूडिंग डीटीएल, ध्यान रखना एक्सक्लूडिंग डीटीएल, माइनस आप क्या करोगे कैश अगर कुछ है उनका धंधा से हमें कुछ कैश मिला है, है ना, माइनस कैश ऑफ एक्वायरी, ठीक है, माइनस डीटीए, क्योंकि डीटीएल डीटीए दोनों हटेगा, आपका इससे ग्रॉस एसेट एक्वायर निकल के आ जाएगा। तो एक बार आपको यही समझना है ग्रॉस एसेट एक्वायर क्या, हमें ये समझना है। तो ग्रॉस एसेट एक्वायर हमारा निकल के आ जाएगा। अब मैं पीसी में भी ब्रेकअप करूंगा। देखो पीसी जो आएगा ना परचेज कंसीडरेशन, वो पूरा हंड्रेड परसेंट आना चाहिए। अब मान लो फॉर एग्जांपल मैंने सेवेंटी परसेंट खरीदा आपके धंधे का, थर्टी परसेंट कोई और ने खरीदा जो कि एनसीआई है, तो वो एनसीआई भी लेना है क्योंकि हम ओवरऑल ग्रॉस एसेट निकाल रहे हैं। ग्रॉस एसेट मतलब पूरे बिजनेस का ग्रॉस एसेट निकाल रहे हैं। तो अगर मैं आपका सेवेंटी परसेंट बिजनेस खरीद रहा हूं, थर्टी परसेंट एनसीआई के पास है, तो ग्रॉस एसेट निकालना है तो एनसीआई को भी तो लेना पड़ेगा, क्योंकि मैं सेवेंटी परसेंट एसेट के लिए आपको पेमेंट कर रहा हूं, एनसीआई थर्टी परसेंट के लिए पेमेंट करेगा, पूरा ग्रॉस एसेट निकालना तो मैं एनसीआई भी लेना पड़ेगा। इसलिए ध्यान रखना। अब आपको मैं समझा रहा हूं fair value of gross assets acquire निकालने का क्या फॉर्मूला है, अब आपको आराम से समझ में आएगा। देखो मान लो फॉर एग्जांपल मैंने क्या किया, मैंने अभी फिफ्टी परसेंट ही खरीदा है, क्योंकि पहले से मैं ट्वेंटी परसेंट खरीद के रखा हुआ था। मेरा पहले से fair value previously held interest twenty percent मैंने पहले से खरीद रखा था, अभी मैंने और फिफ्टी परसेंट खरीदा, तो सेवेंटी परसेंट मेरा उसका धंधा का वैल्यू आ जाएगा, और एनसीआई का थर्टी परसेंट है, मतलब मेरा पहले से ट्वेंटी परसेंट था, फिफ्टी परसेंट मैंने अभी खरीदा, एनसीआई का थर्टी परसेंट, ये तीनों मिलाएंगे तभी तो पीसी होगा, तो ये तीनों मिला के पीसी होगा, है ना, ये तीनों मिला के पीसी होगा। ध्यान रखना जो भी आप पीसी ऐड करोगे, मैंने कहा था ना पीसी जो लोगे हंड्रेड परसेंट लोगे, यानी पीसी के अंदर एनसीआई प्रीवियसली हेल्ड इंटरेस्ट वो भी आ जाएगा ताकि वो हंड्रेड परसेंट रहे। तो अब अब आपको क्लियर है सर कैसे निकलेगा fair value of gross assets, indirectly, directly तो आपने बताया, इनडायरेक्टली कैसे निकलेगा। आप एक काम करो पीसी ले लो, पीसी पूरा लेना पड़ेगा आपका, पीसी पूरा मतलब उसके अंदर हमने जो पैसे दिए पहले आज सब मिला के प्रीवियसली हेल्ड इंटरेस्ट और आज सब मिला के और एनसीआई ने जितने दिए पूरा का पूरा हंड्रेड पीसी, हंड्रेड परसेंट पीसी ले लो। चलो ठीक है सर हंड्रेड परसेंट पीसी ले लेंगे, उसमें सर लाइबिलिटी जोड़ देंगे, प्लस लाइबिलिटी कर देंगे, कर दिया हमने, लेकिन लाइबिलिटी में ध्यान रहे डीटीएल प्लस नहीं करेंगे, एक्सक्लूडिंग डीटीएल, और माइनस क्या करेंगे सर, कैश तो उनका आ रहा है तो नेट होने वाला है, माइनस कैश कर देंगे, माइनस डीटीएल कर देंगे, बात खत्म।
तो आपका अब देखो आराम से बन जाएगा। देखो जब भी fair value gross asset निकालना है, पीसी पूरा हंड्रेड परसेंट लेंगे, हमारा पहले का पुराना ट्वेंटी परसेंट, अभी फिफ्टी परसेंट, एनसीआई थर्टी परसेंट, पूरा पीसी आ गया। इसमें लाइबिलिटी प्लस किया, excluding DTL minus cash and cash equivalent minus DTA के आपका fair value gross asset acquire आ गया। तो सर अब हम निकालना सीख गए कि fair value of gross asset acquire क्या है। अब ये मैं इसको कंप्लीट नहीं करूंगा, उससे पहले मैं क्या चाहूंगा पता है, एक एग्जाम्पल वन है जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है। मैं इस एग्जाम्पल वन के बेसिस में आपसे ग्रॉस एसेट निकालने की मैं आप में कोशिश करूंगा कि हम ग्रॉस एसेट निकाल पाए। उसके लिए मैं एक काम करता हूं, थोड़ा सा आंसर को मैं रब कर देता हूं, आप मेरी मदद करना निकालने में। चलो हम पढ़ते हैं। एंटिटी है पहले से ट्वेंटी परसेंट होल्ड करता है और इसने फर्दर फिफ्टी परसेंट अभी एक्वायर किया बाय पेइंग थ्री हंड्रेड करोड़। तो थ्री हंड्रेड करोड़ इसने जो भी पैसे दिए वो तो फिफ्टी परसेंट के लिए पैसे दिए, और पुराना जो ट्वेंटी परसेंट, याद है हम पहले भी तो लेते थे स्टेप एक्विजिशन में, पुराना ट्वेंटी परसेंट को मानते थे बिक गया उसको फेयर वैल्यू में लेते थे, पीसी का हिस्सा मानते थे। वैसे ये ट्वेंटी परसेंट पीसी का हिस्सा है, तो ट्वेंटी परसेंट जो उसका फेयर वैल्यू नीचे दिया हुआ है हमें, ये देखो जो फेयर वैल्यू एंटिटी का प्रीवियसली हेल्ड इंटरेस्ट है उसका एट्टी परसेंट है, तो बाकी एटी करोड़ है, तो बाकी ट्वेंटी परसेंट जो हम पहले से होल्ड कर रहे हैं उसका फेयर वैल्यू एटी करोड़ है, और एनसीआई वाले का थर्टी परसेंट इंटरेस्ट जो है उसका वन ट्वेंटी करोड़ है। तो आप मुझे बताओ पीसी टोटल कितना हो गया, हंड्रेड परसेंट पीसी कितना हो गया, फाइव हंड्रेड करोड़ हो गया, क्योंकि पीसी में हम सब कुछ लेंगे है ना। तो आपका क्या आएगा, हमारा पुराना जो है एट्टी करोड़ का है, हम अभी फिफ्टी परसेंट खरीद रहे हैं थ्री हंड्रेड करोड़ पे, एनसीआई जो है वन ट्वेंटी करोड़ है, ये तीनों मिला के आपका हंड्रेड परसेंट होगा। कितना आ रहा है तीनों मिला के, फाइव हंड्रेड करोड़, मतलब पीसी देखा जाए तो फाइव हंड्रेड करोड़ पीसी हमने निकाल लिया, हंड्रेड परसेंट पीसी क्या है, फाइव हंड्रेड करोड़ है। इसमें हम लाइबिलिटी प्लस करेंगे एक्सक्लूडिंग डीटीएल, तो देखो लाइबिलिटी अलग से दिया हुआ, डीटीएल अलग से दिया हुआ, डीटीएल नहीं लेंगे, सिर्फ फाइनेंशियल लाइबिलिटी लेंगे। अगर इंक्लूसिव ऑफ डीटीएल बताता तो डीटीएल को माइनस करते हैं, अलग अलग से बताया चलो ठीक है, लाइबिलिटी एट हंड्रेड करोड़ हम ले लेंगे, ये मैं एट हंड्रेड करोड़ ले ले रहा हूँ। मैं यहाँ पर ऐसे भी लिख देता हूँ, टोटल तो नाइन फिफ्टी करोड़ का लाइबिलिटी था, उसमें से वन फिफ्टी डीटीएल था, तो एट हंड्रेड करोड़ का हमने डीटीएल ले लिया, ठीक है, प्लस कर दिया, इससे कितना आएगा, थर्टीन हंड्रेड करोड़ आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट उनका कुछ ले रहे क्या, यस, एक्वायरी का टू हंड्रेड करोड़ का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट ले रहे हैं, तो ये तो ये माइनस हो जाएगा हमारा। और डीटीए भी कुछ उनका है, उनका डीटीए नॉट गिवन, अगर दिया हुआ रहता तो माइनस करते, दिया हुआ कुछ भी नहीं है, तो यानी fair value of gross assets acquire कितना का आया, इलेवन हंड्रेड करोड़ का आया हमारा। चलो हमने ये निकाल लिया। अब कंसंट्रेशन टेस्ट क्या कहता है, मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ। कंसंट्रेशन टेस्ट ये कहता है कि आप चेक करो कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने जो पीसी दिया है, ये जो आपने यही ग्रॉस एसेट्स इलेवन हंड्रेड करोड़, आपने जो ग्रॉस एसेट्स एक्वायर किया है मतलब कुल मिला के हमने ग्रॉस में लाइबिलिटी हटाओ, पूरा का पूरा ग्रॉस एसेट्स कुल मिला के कुल मिला के हमने 1100 करोड़ का ग्रॉस एसेट्स लिया है। तो स्टैंडर्ड ये बोलना चाहता है कंसंट्रेशन टेस्ट कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने सिंगल एसेट्स पे ही 90% से ज्यादा खर्चा किया हो। ये जो 1100 का करोड़ का ग्रॉस एसेट्स है इसमें एक सिंगल एसेट्स ही अच्छा खासा पोर्शन का कहीं ऐसा तो नहीं है। तो आप देखो यहाँ पर हमारा बैलेंस शीट क्या दिया, देखो हमने एक बिल्डिंग लिया, थाउजेंड करोड़ का हमारा बिल्डिंग आ रहा है। अब बताओ जो हमारा ओवरऑल ग्रॉस एसेट्स कितने का, 1100 करोड़ का हमारा ग्रॉस एसेट्स है, उसमें से तो भाई सिर्फ थाउजेंड करोड़ का तो एक बिल्डिंग हम ले रहे हैं। तो यानी हम बोलेंगे 91% ऑफ जो ग्रॉस एसेट्स है, यानी 1100 करोड़ का टोटल ग्रॉस एसेट्स है, उसमें से एक थाउजेंड करोड़ का बिल्डिंग है। तो थाउजेंड डिवाइड बाय 1100 अगर हम करें तो 91% के आसपास तो आपका सिर्फ बिल्डिंग का वैल्यू है ग्रॉस एसेट्स का। और स्टैंडर्ड कहता है कि अगर आपने सब्सटेंशियल पोर्शन, जो ग्रॉस एसेट का सब्सटेंशियल पोर्शन आप एक सिंगल आइडेंटिफाइबल एसेट में यूज कर रहे हो, कंज्यूम कर रहे हो, तो मतलब वो एसेट खरीद रहे हो आप। देखा जाए तो यहाँ पर हम इसको धंधा बना रहे, ये देखा जाए तो एक बिल्डिंग ही खरीदा जा रहा है, क्योंकि अगर मैं एक बिल्डिंग खरीदता तो थाउजेंड करोड़ रुपीस मेरा लगता है ना, और यहाँ पर मैं इसको बिजनेस का रूप दे रहा हूँ, इलेवन हंड्रेड करोड़ का मेरा ग्रॉस एसेट्स आ रहा है। तो भाई मैं तो इलेवन हंड्रेड करोड़ का जो ग्रॉस एसेट ले रहा हूँ उसमें से तो एक इकलौता बिल्डिंग ही थाउजेंड करोड़ का है। तो स्टैंडर्ड ये कहता है कि अगर 85% से ज्यादा या 90% से ज्यादा अगर आप एक सिंगल आइडेंटिफाइबल एसेट में एलोकेट हो रहा है तो फिर मतलब हम मानेंगे कंसंट्रेशन टेस्ट पास हो गया, हम मानेंगे ये बिजनेस कॉम्बिनेशन का मामला नहीं है, ये एसेट एक्विजिशन का मामला है। तो वही यहाँ पर अगर मैं इस एग्जांपल को समाप्त करूं तो मैं ये बोलूंगा कि मैंने 1100 करोड़ का ग्रॉस एसेट एक्वायर किया, ये मैंने निकालना सीख लिया। इसमें से थाउजेंड करोड़ का तो सिर्फ एक बिल्डिंग है, यानी जो 1100 करोड़ का ग्रॉस एसेट है इसमें से तो सिर्फ थाउजेंड करोड़ का एक एक बिल्डिंग सिंगल आइडेंटिफाइबल एसेट है जो कि 91% कैरी करते हैं। इसी वजह से हम मानेंगे कि ये क्या है, ये आपका कंसंट्रेशन टेस्ट पास हो रहा है, ये बिजनेस कॉम्बिनेशन का मामला नहीं। हाँ, अगर मान लो ऐसा होता है यहाँ पर कि बिल्डिंग 500 करोड़ का होता, बाकी दूसरा मशीनरी वगैरह 200 करोड़ 300 करोड़ का होता, तब हम बोल देते चलो ठीक है। तब हम क्या बोलते पता है, हम ये कहते हैं 1100 करोड़ का ग्रॉस एसेट लिया, उसमें से बिल्डिंग 500 करोड़ का है, मशीन 200 करोड़ का है, है ना, और आपका अलग अलग एसेट्स कोई 100 करोड़ का है, कोई 50 करोड़ का है, तब हम बोल देते कि कोई भी एक सिंगल एसेट सब्सटेंशियल पोर्शन नहीं है। क्योंकि अगर मैं सिंगल बड़ा एसेट की बात करूं, ये ये भी आपका अराउंड 45% हो रहा है, सब्सटेंशियल पोर्शन नहीं है। मतलब अगर एक single asset substantial portion consume कर रहा है ग्रॉस एसेट का, मतलब कंसंट्रेशन टेस्ट पास, वो आपका आपका बिजनेस कॉम्बिनेशन नहीं है। तो यहां पर यही हुआ। यहां पर क्या हो रहा है कि जितना मैंने ग्रॉस एसेट एक्वायर किया, लैंड अकेला उसका 91% है, 90% से ज्यादा अकेला लैंड है, और इसी वजह से हम बोलेंगे क्या, यहां पर हम बोलेंगे फेयर वैल्यू बिल्डिंग थाउजेंड करोड़ जो है ये ग्रॉस एसेट का 91% है, मतलब substantial portion of gross asset acquire is concentrated in a single identifiable asset that is land.
सब्सटेंस जो ग्रॉस असेट का सब्सटेंशियल पोर्शन है वो लैंड अकेला 91% कंज्यूम कर रहा है, इसलिए ये बिजनेस combination का मामला नहीं है, आप एसेट एक्विजिशन अकाउंटिंग ही करोगे यहाँ पर। तो इस मामले में ये जो आपने बिजनेस खरीदा ये बिजनेस माना नहीं जाएगा, आप एसेट एक्विजिशन का अकाउंटिंग करोगे। अब मैं अपना एग्जाम्पल की बात करूँ, मेरा एग्जाम्पल यहाँ पर जो मैंने बना रखा था, मैंने जो आपको समझाया था, यहाँ पर आप देखो 880 करोड़ का मैंने ग्रॉस एसेट्स एक्वायर किया। अब मान लो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर तो 900 करोड़ का लैंड ही मैं अकेला ले रहा हूँ, तो जितना मैंने ग्रॉस असेट एक्वायर किया उससे ज्यादा तो मैं लैंड ही अकेला ले रहा हूँ, तो यहाँ पर भी मैं बोलूंगा क्या, सिंगल एसेट्स 100% से ज्यादा उल्टा है यहाँ पर, तो यहाँ पर भी मैं बोलूंगा कि एसेट एक्विजिशन का मामला है। बस इतना समझ लेना। अगर मान लो ये सारे लैंड वगैरह के वैल्यू 400-500 करोड़ होते, यानी 90% के आसपास नहीं होता, तब फिर हम बिजनेस combination फिर भी मान लेते हैं। तो अब आपको मैं रिवाइज करा देता हूं, कंसंट्रेशन टेस्ट आप एग्जाम में आराम से कर लोगे। सबसे पहले आपको निकालना है fair value of gross assets acquire. कैसे निकालोगे सर? पीसी पेड कितना, पीसी में क्या क्या आ जाएगा, सब कुछ, प्रीवियसली हेल्ड इंटरेस्ट का फेयर वैल्यू, अभी करंटली हमने जो पीसी दिया, एनसीए, सब मिला के 100% पीसी। उसमें लाइबिलिटीज प्लस करोगे एक्सक्लूडिंग डीटीएल, माइनस करोगे क्या, cash and cash equivalent acquiree का माइनस होगा, डीटीए भी माइनस होगा, आपका ग्रॉस एसेट्स एक्वायर आ गया। अब देख लो कोई आपने जो बहुत सारे एसेट्स लिए, कहीं सिंगल एसेट ऐसा तो नहीं है जो कि कंसंट्रेटेड हो रहा है, सब्सटेंशियल पोर्शन ग्रॉस एसेट्स का वो अकेला कंसंट्रेट कर दे रहा है। जैसे लैंड हमने देखा था इस मामले में कि 1100 करोड़ का ग्रॉस एसेट आया था और लैंड अकेला 1000 करोड़ का है, 90% से ज्यादा है। अगर 90% से ज्यादा है तो ऐसा सिचुएशन में, मतलब यहाँ पर इन्होंने ऐसा लिखा नहीं कि 85%, 90, 90%, हम 85% से ज्यादा होगा तो मान लेंगे कि हाँ सब्सटेंशियल पोर्शन आपका कंसंट्रेट हो रहा है, है ना, ग्रॉस एसेट का सब्सटेंशियल पोर्शन सिंगल एसेट में कंसंट्रेट हो रहा है, हम बोलेंगे बिजनेस combination का मामला नहीं है। तो I hope अब आपको ये समझ में आ गया अच्छी तरीके से, और मैंने अब आपको सब कुछ करवा दिया, अब कुछ भी नहीं बचा। एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अच्छे से हमने सारे कंसेप्ट्स भी कवर किए इस वीडियो के अंदर, हमने सारे क्वेश्चंस भी कवर किए। एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है तो जरूर से लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। चलिए थैंक यू सो मच। और नेक्स्ट वीडियो में अब हम मिलेंगे बहुत जल्द, जहां पर मैं आपको सेम इसी तरीके से ind as 110 भी मैं आपको डिटेल्ड रिवीजन वीडियो में डिटेल में रिवाइज कराऊंगा, और वंस वो वीडियो अपलोड भी हो जाएगा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दूंगा। चलो thank you so much everyone.